हाई गाईस, करंट अफेर्स फंडा में आप सभी का स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ अभिशेक शर्मा और इस वीडियो में हम जून महीने के सभी करंट अफेर्स एक साथ कवर करेंगे जो भी एकस्पिरेंट्स हमारे डेली करंट अफेर्स नहीं देख पाते हैं, वो इस वीडियो के थून महीने के सभी करंट अफेर्स कवर कर सकते हैं और जो experience हमारे daily current affairs देखते हैं या weekly current affairs देखते हैं वो इस वीडियो के तुरू अपने current affairs को revise कर सकते हैं साथी guys इस session को सुरू करने से पहले आप सभी को बदाना चाहूंगा यह दिया आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और monthly PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के first comment में दिये गए link पर click करके पा सकते हैं ज्यादा जानकारी के लिए आप इस slide पर दिये गए सभी points को अवश्य पढ़ें कुछ भी आप जानना चाहें कोई भी आपकी query हो तो हमें comment box में जरूर लिखें चलिए फिर करते हैं सुरूबात इस video session की Nitin Rakesh और Jerry Wind ने किस पुस्तक के लिए International Business Book of the Year Award 2021 जीता options आपके सामने है और correct answer होगा option D so Nitin Rakesh and Jerry Wind won the prestigious International Business Book of the Year Award for 2021 for their recently launched book Transformation in Times of Crisis published by Notion Press तो बुक का नाम है Transformation in Times of Crisis तो इसके लिए Nitin Rakesh और Jerry Wind ने International Business Book of the Year Award 2021 जीता है तो Notion Press द्वारा ये publish किया गया है आगे बढ़ते हैं निम लिखित में से किस ने Belgrade Open का खिता है टैनिस की यहाँ पर बात हो रही है options आपके सामने है और correct answer होगा option D so Novak Jokovic won Belgrade Open title देखे जो यह Novak हैं यह सर्विया के हैं और सर्विया की capital है Belgrade तो Belgrade Open इन्होंने जीता है और इन्होंने स्रोवाकिया के Alex Morgan को हराया है आपको बता दें जो यह Belgrade है यह Danube और Sawa River इन दोनों के संगम पर इस्थित है तो यह आपके लिए important point है याद रखेगा अच्छा हमने अब तक कौन-कौन से tennis titles पड़े है Italian Open और Barcelona Open यह Rafael Natal जीत चुके है सर्विया Open यह Matteo Berrettini यह जीत चुके है Monte Carlo Masters यह Estefanos Sid Sipas इन्होंने जीता है Australian Open नवाक जोकोविच ने जीता है Geneva Open Casper Rudd ने जीता है तो यह सभी 2021 के हैं और हम इनको MCQs में cover कर चुके हैं तो यहाँ से आप इसको revise कर सकते हैं आगे बढ़ते हैं Lawrence Deskars दुनिया के सबसे बड़े करास संग्राले जिसका नाम है Louvre की अध्यक्षन न्यूक्त होने वाली पहली महिला बन गई है इस संग्राले की location क्या है या यह संग्राले किस सहर में इस्तित है यह आपको बताना है options आपके सामने है और correct answer होगा option A so Lawrence Deskars has become the first woman to be appointed the president of Louvre the world's largest art museum the museum is located in Paris France तो यह है वो museum और इसका नाम है Louvre तो first woman president बन गई है यह इसकी यह आप याद रखिएगा Paris में है यह COVID-19 के कारण माता पिता को खोने वाले बच्चों के कल्यान के लिए किस राज्य ने सीसू सेवा योजना शुरू की है options आपके सामने है और correct answer होगा option B so Assam launched सीसू सेवा scheme for the welfare of those children who lost parents due to COVID-19 तो यह Assam के chief minister है हाल ही में बने है हिमांता बिस्वा सर्मा तो इन्होंने chief minister सीसू सेवा scheme इसको launch किया है जो भी बच्चे अपने माबाप को खोच चुके हैं तो इसमें जिन भी माबाप के जो माफ कीजेगा जिन भी बच्चों के कोई अभी भावक के तोरक पर जो हैं जैसे कि किसी के ताउजी हो सकते हैं ताई जी या फिर चाचा चाची तो अगर इस तरह के बच्चे हैं तो उनको 35 रुपे पर मंद दिये जाएंगे और अगर इस तरह का कोई भी उनका relative नहीं है तो उनको residential educational facilities में move किया जाएगा साथी जो लड़िक्या है जब वो उनकी जो आयू है वो विवा योग हो जाएंगी जब तो उनको एक तोला गोर्ड दिया जाएगा और 50,000 रुपे उनके marriage में दिये जाएंगे एक तोला गोर्ड मतलब लगब 10 ग्राम के असपास और साथी जो इस त फिर से एक बार रिवाइज हो जाए और बिल्कुल याद हो जाए आसाम के कवंडर जगदीश मुखी है capital दीशपूर है आसाम को पहले प्रग जोतिशा या कामरूप के नाम से जाना जाता था और आसाम को land of red river and blue hills के नाम से जाना जाता है काफी important fact है SST exam में पूछा जा साथी आसाम में काफी famous कामाख्या temple है जो की निलाचल hill पर located है ऐसे ही जो मातावैश्णो देवी का जो temple है वो त्रिकुटा hills पर located है Global Day of Parents किस दिन मनाया जाता है? Options आपके सामने है और correct answer होगा option D So Global Day of Parents is observed on June 1st और इस बार 2021 में इसका theme है Appreciate all parents throughout the world किस IIT ने एक तक्नीकी पत्री का सास्त्र launch की? Options आपके सामने है और correct answer होगा option C So IIT मदरास launched a tech magazine सास्त्र तो इस magazine में जो भी scientific और technological developments हुई है उनके बारे में जानकारी दी जाएगी नाम याद रखेगा सास्त्र किसके दुआर लौंची गई है? IIT मदरास के दौरा साथ ही हमने IIT मदरास से रिलिकेट किया current affairs पड़ा था कि IIT मदरास ने हाल ही में एशिया की first international memory studies workshop इसको host किया है और हाल ही में IIT मदरास ने industry conclave 2021 इसको भी host किया था इसको launch किया था casino, online gaming portal और race course दौरा दी गई सेवाओं के बहतर मुल्यांकल और GST लगाने के लिए सरकार दौरा गठित राज्य मंत्रियों के पैनल का नेतरतु कौन करेगा? options आपके सामने है और correct answer होगा option A So, Nitin Patel will head the panel of state ministers set up by the government for better valuation of services by casinos, online gaming portal and race courses for levying GST देखें, जैसे ये casinos जो अपनी service देते हैं या online gaming portal है और race courses हैं तो इन सभी की जो services है इन पर GST रखता है तो इसी का फिर से मुल्यांगन किया जाएगा कि क्या ये structure सही है ठीक है या फिर इसमें कुछ बदलाव की जरूत है जो GST rate है तो इस बारे में एक seven member panel यहां पर set up किया गया है और इसको head करेंगे गुजरात के deputy chief minister नितिन पठील तो यह सभी इसके members है आप देख सकते हैं इसमें ठीक है और आपको बता दें कि हाली में जो यह casinos हैं और horse racing है online gaming है इन पर 18% GST लगता है इसी तरह का question यह वाला भी है तो दोनों ही question important है इसलिए मैंने साथ में इनको रखा है ताकि आपको easily differentiate भी कर पाएं और आसानी से आपको याद भी हो जाए पढ़ते हैं इस question को कोवीड राहत सामगरी पर GST छूट का मुल्यांगन करने के लिए सरकार द्वारा गठित आठ सजस्य मंत्री इस्तरिय पैनल का नित्रुत कोन करेगा options आपके सामने हैं और correct answer होगा option C देखे जो कोवीड रिलीफ मैटिरियल हैं जैसे की ड्रक्स हो गया hand sanitizer हो गये mask हो गये PPE kits हो गये और oxygen हो गया और यह जो vaccine हो गया ठीक है oxygen related equipment हो गया तो इन सभी पर कुछ ना कुछ GST आता है लेकिन opposition की भी demand रही है और कई लोगों की भी demand रही है आम जनता की कि इन पर GST जो है cut होना चाहिए तो इसी को देखते हुए इसी का मुल्यांगर करने के लिए कि क्या यह demand जायस है अगर cut होना चाहिए तो कितना होना चाहिए तो इसी लिए एक eight member minister panel का गठन किया गया है जिसको head करेंगे जिसकी अधक्षता करेंगे मेखाले के chief minister comrade सांग्वा और यह बाकी के member से इनको आप देख सकते हैं फिलाल exam में या तो यह पूछा जाता है कि कितने member वाली committee कठीत की गई है और या फिर यह पूछा जाता है कि उसकी अधक्षता कौन करेंगे तो यह दोनों आपके लिए point important रहेंगे Italian Grand Prix 2021 किसने जीता है options आपके सामने हैं और correct answer होगा option D so Fabio Quartatraru won Italian Grand Prix 2021 so motor race की आपर बात हो रही है और इसको Grand Prix नहीं पढ़ते हैं इसको Grand Prix पढ़ते हैं यह आप याद रखेगा इसका जो pronunciation है वह है Grand Prix तो जो Fabio है यह France के हैं और Yamamoto GP के लिए यह drive करते हैं ठीक है racing करते हैं तो इन्होंने जीता है Italian Grand Prix 2021 प्रसिद्ध ग्रैमी विजेता गायक बीजे थोमस का हाली में निदन हो गया वह किस देशके थे options आपके सामने हैं और correct answer होगा option B so famous Grammy winner singer BJ Thomas passed away recently he was from USA तो अमेरिकी singer BJ Thomas इनका हाली में निदन हो गया है और पांच बार यह Grammy Awards जीत चुके हैं NPCI ने देश भर में cashless भुकतान के लिए निमनी कित्मे से किसके साथ भागेदारी की है options आपके सामने हैं और correct answer होगा option C so NPCI has partnered with pay core for cashless payments across the country देखिए NPCI मतलब National Payments Corporation of India जो की भारत में जो भी retail payment होता है तो उसके लिए एक umbrella organization है ठीक है इसको संचालित करती है तो इसने पे core जो की टर्की की एक global payment solution company है इसके साथ partnership की है किसलिए जो इसका रूपे card है तो उसके द्वारा जो soft POS जो service होती है उसको लागू करने के लिए soft POS इसका मतलब होता है software point of sale तो देखिए इसके तयात क्या होता है यह soft POS क्या है देखिए अब इसमें क्या होता है कि मान लीजे कोई merchant है कोई व्यापारी है वो अपने customer से जो है payment देना चाहता है तो अब वो अपने जो भी required app होगी उस app को केवल install करेगा इसके लावा उसको और बी और कुछ करने की जुरूत नहीं है बिल्कुल contact less payment वो कर सकता है तो अब जो merchant जो customer है उसके पास जो card है उस card को केवल जो आपका mobile है वो एक POS की तरह ही काम करेगा तो उसमें बस हलका सा tap करना है या फिर उपर से wave करना होता ह है और payment हो जाता है जो भी आपका bank account है उसमें direct payment चली जाती है तो इसमें आपको कोई machine नहीं चाहिए कि उसमें card insert करना है इस तरह कोई requirement नहीं है बस जो आपका customer है उसके पास यदी card है तो उस card को केवल हलका सा tap करना होता है और payment हो जाती है जो merchant का mobile है उस पर tap करना होता है त तो इस तरह की जो जो यह आपका टेकनीक है इसको बोलते है soft POS solutions NPCI के अगर हम बारे में बात करें friends तो NPCI जासे मैंने आपको बताया कि भारत में retail payments and settlement system इसको संचालित करने वाली एक organization है और NPCI की सुरुवात Reserve Bank of India और Indian Banks Association इसके द्वारा की गई थी under provisions of the payment and settlement systems act 2007 और यह एक not for profit company है under section 8 of companies act 2013 साथी जो NPCI हैं इसके MD और CEO हैं दिलीब असपे EDLI योजना के तहित बीमा लाब 6 लाख रुपे से बढ़ा कर कितनी राशी कर दी गई है options आपके सामने हैं और correct answer होगा option A So insurance benefits under the EDLI scheme have been increased from Rs. 6 lakh to Rs. 7 lakh देखे जानते हैं इसके बारे में सबसे पहले आप यह देखिए कि Employees State Insurance Corporation ESIC तो इसकी एक pension scheme होती है किसलिए जो भी employment related death cases होते हैं उनके लिए यानि कि कारे करते हुए यदि किसी करमचारी की मृत्ति हो जाती है तो उसको ensure किया जाता है उसका insurance करके रखते हैं कि यदि कारे छेत्र में किसी व्रक्ति की मृत्ति हो जाए किसी करमचारी की तो उसको फिर जो है insurance की जो रकम है वो दी जाती है तो अब यह जो सुवीदा ह यह COVID-19 के कारण अगर इनका कोई करमचारी उसकी डैथ हो जाती है तो वहाँ पर extend कर दी गई है यह वाली service तो इसमें क्या होगा जो भी करमचारी जो उसका daily wage है जो daily वो कमाता है तो उसका 90% तक उस हिसाब से जो है उसको pension दी जाएगी तो यह यहाँ पर provision किया गया है और इस retrospectively जो है जारी किया जाएगा with effect from 24 3 2020 यानि 24 March 2020 से इसको effect में लाये जाएगा retrospectively इसका मतलब होता है कि आपने कोई कानून आज पास किया है लेकिन वो लागो किसी पिछली rate से होगा मान लीजिए एक कानून आज पास हुआ है ठीक है और एक जुन को आज एक कानून पास हुआ है तो ज़्यादा तर संभावना यह है कि आगे आने वाली किसी rate को सरकार क कर दे कि वो 2018 से लागो होगा 2018 से उसका benefit मिलना सुरू होगा बले ही वो आज लागो हुआ है लेकिन 2018 में जो भी जो भी उससे प्रभावित लोग है उन सभी को इसका फायदा मिलेगा तो इसका मतलब है कि उसको retrospectively लागो किया जा रहा है यानि पिछले साल से लागो किया जा employees deposit linked insurance scheme EDLI जो चलाई जाती है तो इसके बारे में यह कहा गया है कि इसमें जो maximum insurance benefit है इसके करमचारियों को इलिए उसको 6,00,000 से बढ़ा कर साथ लाग कर दिया गया है और जो minimum insurance benefit है 5,00,000 रुपे इसको restore किया गया है और यह भी 15 फरवरी 2020 से जो है लागो किया जाएगा retrospectively जा जो भी आश्रित लोग है ठीक है उनको 24 तीन 2022 तक मिलेगी युद्धपोत उत्पादन और अधिग्रहण नियंत्रक के रूप में किसने पदभार समाला है options आपके सामने है और correct answer होगा option D तो इसमें इतना ही जानने के लिए है किस IIT ने MB Tech विक्सित किया है options आपके सामने है और correct answer होगा option B so IIT Roper has developed MB Tech तो क्या है यह it is India's first indigenous temperature data logger for the cold chain management जानते हैं इसके बारे में तो देखे MB Tech इसको launch किया है IIT Roper ने यह क्या करेगा जो भी देखे इस तरह के products होते हैं जैसे vaccine हो गया या फिर body organs हो गया या blood हो गया तो उनका जो real time ambient temperature है तो ambient temperature करा मतलब है कि जिस भी temperature में उनको रखा गया है मान लीजिए कोई organ है तो उस organ को एक जगह से दूसरी जगह पर ले जा जा रहा है तो फिलाल वो ambulance के अंदर है तो उस ambulance के अंदर के temperature के हिसाब से बताया जाएगा कि वो किस condition में उसके बाद वो hospital चला गया तब फिर उसके बाद जो है वहां की जो air का temperature है वो temperature यह record करेगा तो उसके को दो तीन घंटे पहले निकला था तब उसका temperature इतना था उसी हिसाब से हम उसको यूज़ कर रहे हैं ऐसा नहीं है जो real temperature है उसको यह measure करेगा MB-tech तो यह vaccine के लिए तो काफी फायदा मंद रसकता है क्योंकि vaccine वेस्टे जो चल रहा है वह ज्यादा तर इसी वज़े से चल रहा है क्योंकि temperature के वज़े से vaccine काफी वेस्ट हो रही है साथी हमने IIT roper के बारे में हाल ही में क्या पढ़ा था कि IIT roper ने एक fake booster detector इसको launch किया है ठीक है जो डी फेक जो लोग करते हैं उनके लिए डी फेक यह आप word सुरेंगे डी फेक इसका मतलब होता है आपने देखा होगा कही तरह की ऐसी apps होती है जिसे मान लीजे बोल तो कोई और रहा है लेकिन उस पर किसी और का face लगा दिया जाता है तो ऐसा लगता है कि यह दूसरा person बोल रहा है तो इस तरह की जो काम है यह राजनेता हों के face पर किये जाते हैं ज्यादातर मान लीजे रिलिजियस कोई आपको violence करना है तो बोल कोई कोई देगा किसी धर्म के बारे में कोई और बोल देगा लेकिन उस पर किसी राजनेता का चेरा लगा दे जाता है उसके होट भी फिर उ बुद्ध इन गांधार नामक पुस्तक के लेखा कौन है ओप्शन्स आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन डी सो सुनीता तिवेदी इस दा ओथर ऑफ दबुग टाइटल्ड अबुद्ध इन गांधार असम राइफल्स के महा निदेशक के रूप में किसने पदभार समाला ओप्शन्स आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन डी सो परदीब चंदरन नायर टूख ओवर एस दे डारेक्टर जनरल ओफ आसम राइफल्स देखे आपको बता दें कि असम राइफल्स बारत की सबसे पुरानी पैरा मिलिटरी फोर्स है या सही सब्द कहीं तो आर्म फोर्स है और कौन-कौन सी आर्म फोर्स है भारत में जैसे बी-एस-एफ, सी-ए-एस-एफ, सी-ार-पी-एफ, आई-टी-बी-प, एन-एस-जी, सीमा सुरक्षा बन तो असम राइफल्स जो है यह नौर्थिस्ट रीजन जो है हमारा यहां पर सुरक्षा परदान करती है साथी असम राइफल्स को सेंटिनल्स ओफ दा नौर्थिस्ट के नाम से जाना जाता है यानि नौर्थिस्ट का पहरेदार सेंटिनल्स का मतलब होता है पहरेदार सिपाही सोलजर या फिर गार्ड तो इसको जो है 1835 यानी 1835 में इसका गठन किया गया था तब इसका नाम था कछार लेवी और उसके बाद 1917 1970 में इसको असम राइफल्स के नाम करतिये आता है आगे बढ़ते हैं राष्टिय मानवादिकार आयों के नए अध्यक्ष कोन होंगे ओप्शन्स आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन सी सो अरुन कुमार मिश्रा विल बिदा निव चेर परसन ऑफ तन नेस्टन यूमन राइट्स कमिशन एन एच आर सी देखिए यह फॉर्मर सुप्रीम कोड जज हैं अरुन कुमार मिश्रा और अब यह नेस्टनल हूमन राइट्स कमिशन के चेर परसन नियुक्त कर दिये गए हैं यह एचल दत्तु को रिप्लेस करेंगे इससे पहले एचल दत्तु थ और उसके बाद से यह पत खाली था आपको बता दें कि जो यह कमिटी होती है जो स्ट्रेक्शन कमिटी होती है तो इसमें कौन-कौन सामील होते हैं प्राइम मिरिश्टर ओफ इंडिया यानि रेंद्र मोदी होम मिरिश्टर जो होते हैं यानि अमिच शा डिप्टी चेरपर इंड़र ऑफ और राज्यसवा यानि हरिवन्स जी लोकसवाई स्पीकर ओम बीडला और लिडर ऑफ ओपोजिशन इन राज्यसवा मलियक आरज़ुन खडगिये त्साती इसमें जो लोकसवामें opposition leader है वो भी सामील होते हैं बात करें कर हम नेस्थन थान की तो यह स्टैचु ना की गई थी और अगर हम इसकी composition की बात करें तो एक chair person होता है और इनके लावा 5 member होते हैं तो इन में जो है 5 member में एक woman होना जरूरी है यह इसमें इसकी शर्त है साथी अगर इन सभी जो chair person है और जो members हैं इनकी अगर हम बात करें इनका tenure कितना रहता है तो 3 साल के लिए नुक बच्चों के लिए बाल सहायता योजना की सुरुवात की है जिन्होंने अपने माता-पिता में से किसी एक को कोविड-19 के कारण खो दिया है options आपके सामने हैं और correct answer होगा option A So Bihar state launched बाल सहायता योजना for those children who have lost either of their parents to COVID-19 देखे इस तरह की कई योजनाई चली हुई है और हम दिरे-दिरे सब को देख लेंगे ठीक है कुछ same नाम से भी है और कुछ अलग नाम से भी है तो देखे पिहार Chief Minister निदेश कुमार ने उन सभी बच्चों को जिन्होंने अपने माता-पिता को या फिर केवल माता को या फ मतलब जो Children's Home होते हैं वहाँ पर उनको रहने की विवस्ता कराई जाएगी और जो औरफन गर्ल्स हैं जो अनात पालिकाएं हैं उनको कस्तुर्बा गांधी पालिका Residential School यहाँ पर उनको एंडूल किया जाएगा बिहार की बात करें तो बिहारी Capital पटना है और Governor है फागू चुहान अच्छा यह सभी आप याद रखेगा वालमी की नेसल पार्क यह बहुत बार फ्रेंड्स एक्जाम में पूछा जाता है कि कहां पर है तो यह बिहार में है साथी गोतम बुद्ध बर्ड सेंचुरी ने कवर किये हुए हैं तो देखिए अगर हम बात करें सबसे आदा फीमेल पूलिस ऑफिसर्स किस स्टेट में है तो उसमें बिहार सबसे टोप पर है यह इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2020 के नुसार आपको बताया गया है साथी कबड़ताल यह बिहार का फस्ट रामसर एंड लो कार्बन डेवलप्मेंट से रिलेटेड एक MOU को साइन किया था साथी यहां के चीफ मिस्टर नितीश कुमार ने बिहार का पहला बर्ड फेस्टिवल जिसका नाम है कल्रो इसको नागी नक्टी बर्ड सैंचुरी में इन्होंने उदगाटन किया था साथी बिहार स कि हमने हाली में हिट कोविड एप को भी लॉंच किया है तो यह सभी हमने MCQS फॉर्मेट में कवर किये हुए हैं यहां पर आपको रिविजन परपस के लिए बताए गए हैं आगे बढ़ते हैं सीरम इंस्टिटुट ऑफ इंडिया के CEO आदार पुनावाला को किस NBFC का अध अधार पुनावालों को अपना चेर्मेन न्यूक्त किया है और पुनावाला को आप जानते होंगे जैसे कि मैंने आपको बताया है कि सीरम इंस्टिट ऑफ इंडिया के चीफ एक्जेकुटिव ऑफिसर हैं और कोविशिल्ट वैक्सीन भी इसी सीरम इंस्टिट ऑफ इंडि वैक्सीन मैनुफेक्चरर है सीरिम इंस्टिट ऑफ इंडिया यह आप याद रखे है आप पुने में इसका है ट्वाटर से है इसने बात कहिए ग्लोबल एकोनोमी के बारे में यानि वैस्टिट जो अर्थविवस्ता है उसके बारे में तो वो 2021 में 5.8% से ग्रो करेगी जबकि अगले साल यानि 2022 में 4.4% से ग्रो करेगी बात करें OECD की तो इसका हैटकॉर्टर स्पेरिस फ्रांस में है और इसके जो सेकरेटरी चनरल है इनका नाम है मैथियास कॉर्मेन भारतिय उद्योग परिसंग के नए अध्यक्ष के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है ओप्शन आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा का ओप्शन सी सो टीवी नरेंदर्ण हैस बिन अपोइंटेड एस दा न्यू प्रेजिडेंट ऑफ दा कंफिटरेशन ओफ इंडियन इंडूस्टी सी आई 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 तो जो यह टीवी नरेंदर्ण है यह टाटा स्टील के सी यो एंड एमडी है और इनको दोजार इकिस बाइस पीरेड के लिए सी आई आई का नया प्रेजिडेंट बनाया गया है और यह उद्धे को टक को रिप्लेस करेंगे इससे पहले उद्धे को टक थे साथ ही आपको बता दे कि 2021-22 के लिए CII ने अपना एक थीम भी बनाया हुआ है इस थीम का नाम है Building India for a New World Competitiveness, Growth, Sustainability, Technology केंद्रिय प्रतक्ष कर बोड यानि CBDT के अंतरीम प्रमुक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है Options आपके सामने हैं और Correct Answer होगा Option D So J.B. Mohapatra has been appointed as the Interim Chief of the Central Board of Direct Taxes CBDT तो J.B. Mohapatra इनका नाम है जगनात बिद्ध्यादर मोहापात्रा तो इनको Central Board of Direct Taxes यानि CBDT के Interim Chief के रूप में नियुक्त किया गया है तीन महीने के लिए जो ये अंतरिम Chief बनाते हैं ये इसलिए बनाते हैं मानली ये किसी का कारेकाल पुरा हो गया है तो उसके बाद आप जो है अभी तक किसी की नियुक्ती पर्मानेंट नियुक्ती नहीं कर पाए हैं लेकिन उस Office का कारेबार भी किसी की देखना है तो इसलिए आप एक temporary basis पे या फिर कुछ time period के लिए जब तक की कोई पर्मानेंट आप नियुक्ती नहीं कर देते तब तक के लिए आप किसी को वहाँ पर उस position पर बिठा देते हैं कि इसका आप कारेबार देखिए तो उसी को बोलते हैं अंतरिम Chief या फिर interim Chief और आपको बताने कि जो CBD है इसके चेर्मेन होते हैं और इसमें छे मेंबर हो सकते हैं नोसेनाई डॉक्यार्ड के एड्मिरल अधिक्षक के रूप में किसने कारेबार ग्रेंड किया options आपके सामने है सही answer होगा option A देखे जो यह नवल डॉक्यार्ड है विसाका पत्नम आंधर परदेश में है और आईबी उताईया इनको एड्मिरल सुप्रिटेंडन यहां पर बनाया गया है यह रियर एड्मिरर स्रीकुमार नायर को रिप्लेस करेंगे आइसलेंड गंडराज्य में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है सही answer होगा option A so B. Shyam has been appointed as the next ambassador of India to the Republic of Iceland और आइसलेंड के अगर हम बात करें तो आइसलेंड की जो capital है यह है रेकविक यहाँ पर जो यह J है यह silent रहता है तो इसका सही pronunciation होगा रेकविक capital है रेकविक और इसकी currency है आइसलेंडिक क्रोना तो यह आप देख सकते हैं यह आइसलेंड है ये रोप में आता है यह किस दिन मनाया जाता है options आपके सामने है और correct answer होगा option C सो word milk day is celebrated on June 1st तो एक जून को मनाया जाता है word milk day किसके द्वारा food and agriculture organization द्वारा यह इसकी स्थापना की गई थी जो food and agriculture organization यानि फाव भी इसको बोलते हैं इसका headquarters Rome Italy में है कई वार exam में पूछा गया है याद रखेगा साथी आपको बता दें इस बार जो word milk day इसका जो थीम रहा है या फीज जो focus रहा है वो रहा है sustainability in the dairy sector with messages on nutrition साथी आपने डॉक्टर वर्गिस क्यूरियन का नाम सुनाओगा इन्हे father of the white revolution इंडिया कहा जाता है white revolution का मतलब क्या है operation flood operation flood 13 जनवरी 1970 यानि 13 जनवरी 1970 को launch किया गया था और यह वर्ड का largest dairy development program था इसने milk sector में भारत की बिल्कुल इस्तिती जो है जीरो से और सबसे उचाई तक ले गया किस तरह से देखिए यहां पर किवल भारत ने milk production करने में सबसे नंबर वन नहीं बना बलकि जो यहां पर आपके जो लोग थे वो काफी संख्या में इस sector से ज यूड गए तो दोनों तरह से चला ठीक है अच्छा और 1998 में United States of America को सरपास कर दिया था भारत ने और नंबर वन प्रोडूसर कंट्री बन गया था और फिलाल भी इंडिया जो है वर्ड का largest milk producer है और इसके बाद यूएस से आता है फिर चाइना फिर पाकिस्तान और फिर ब् निम लिखित में से किस भारवर्ग में पारते मुख्यवाज संजीत कुमार ने ASBC एशियाई चैंपियंशिप में स्वंड पतक जीता है ओप्शन्स आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन डी सो इन 91 kg weight category इंडियन बॉक्सर संजीत कुमार वोन गोल्ड मेडल इन ASBC Asian Championship काफी important question है याद रखेगा एक तो इसमें यह important question है कि जो यह Asian Championship हुई है जो Asian Boxing Championship हुई है यह कहाँ पर हुई है तो यह दुबई UAE में हुई है और यहाँ पर इन्होंने gold medal जीता है संजीत ने तो इन्होंने कजागस्तान के boxer को और आया है वैसिली लेवित को अच्छा यहाँ पर और कौन-कौन से gold medal या फिर silver medal या bronze medal जीते हैं तो देखे women's category में पूजा रानी ने gold medal जीता है ठीक है अभी हमने देखा था previous session में कि यहाँ पर इन्होंने MCQ format में हमने देखा था साथी silver medal किस ने जीता मेरी कॉम ने जीता और लद बॉत शाही ने जीता अनुपमानी जीता साथी मैंस में भी अमित पंगल और सीवा थापा ने यहाँ पर silver medal जीता है ठीक है तो इन्होंने मैंस उसमें जीता है इवेंट में और bronze medal किस-किस ने जीता है सिमरन जीत कौन ने लॉबली ना बॉर्गोई ने जैस्मिन ने शाक्षी शोदरी ने मोनिका ने और सभी टी ने तो इन सभी ने यहाँ पर bronze medal जीता है तो यह आप याद रखेगा यह तो देखना जरूई नहीं है यह आपके लिए याद रखना है कि यह किस sports से जुड़े हुए है ठीक है तो अनुपवा किस से जुड़ी हुए है आपके लिए bank of hope LPGA match play 2021 किस ने जीता options आपके सामने है और correct answer होगा option B so Ellie Ewing won the bank of hope LPGA match play 2021 तो ये golf event है और friends इस तरह question काफी important होते हैं आपके लिए देखने से आसे लगता है कि ना तो हमने सुना है और ना ही इस तरह question पुछे जाते हैं लेकिन friends इस तरह एक question पूछ ले जाते हैं ये आप याद रखेगा the Hindu के sport section में जो है ये दिया हुआ था इसलिए मैंने यहाँ पर इसको cover किया है और main बात ये है कि इस question की importance इसलिए भी है क्योंकि ये inaugural event था यानि पहली बार ये खेला गया था event पहली बार आयोजन किया गया था इसका इसलिए ठीक है तो इसको आप याद रखेगा यहाँ पर गोल्फ की बात हो रही है तो bank of hope LPGA match play ये जीता है अमेरिका की एली विंग ने राष्टिय सांखी की कारेयले के अनुसार 2020-21 में भारत की GDP में कितने पर्तिशत की कमी आई है ओप्शन्स आपके सामने है और correct answer होगा option D so as per the national statistical office इंडिया's GDP contracted by 7.3% in 2020-21 जानते हैं इस पुरी नियूस के बारे में तो देखी जो national statistical office है तो इसने national income estimates जारी किये है इसके हिसाब से इसने कहा है कि जो भारत की GDP है 2020-21 में यह 7.3% से contract हुई है यह फिर संकुचन इसमें देखा गया है और इन्होंने इसमें कहा गया है कि 2019-20 में जब pandemic की शुरुआत नहीं हुई थी कोरोना pandemic की तो इससे पहले 4% की growth यहां पर देखी जा रही थी लेकिन उसके बाद जो है 7.3% जो है contraction देखा गया है साथ ही यहां पर बात की है gross value added GVA की तो इन्होंने काया है कि 2020-21 में जो GVA है यह 6.2% से जो है contraction इसमें देखा गया है श्रेंक इसी का मतलब होता है जबकि previous year में 4.1% का rise इसमें देखा गया था इसी तरह के arc difference पेपो ने पुछे जाते हैं banking वालों के लिए ध्यान रखेगा साथी इसमें यह भी बताए गया है कि वल दो ही ऐसे sector है जिरोंने negative trend नहीं दिखाया है कौन-कौन से sector ने एक तो agriculture, forestry और fishing जो की 3.6% से ग्रो किया है दूसरा है electricity, gas, water supply and other utility service यह 1.9% से इसने ग्रो किया है तो याद रखिया कि वल दो sector ऐसे हैं जिरोंने negative trend नहीं दिखाया है अच्छा यह gross value edit क्या होता है देखे ग्रोस value edit में हम जो है अलग-अलग sector की जो है output उनका measure करते हैं आप फिर contribution देखते हैं किसी particular sector का मान लिजे कोई एक particular sector है तो उसका contribution हम उसमें major करते हैं अब इसी तरह से मान लिजे एक sector X हो गया एक sector Y हो गया एक sector Z हो गया तो तीन हो गया हमने अलग-अलग contribution यानि कि उसका output जो है वो हमने calculate कर लिया उन सभी को हमने जोड दिया अब इन सभी को जोडने के बाद जो भी हमारे product से जो calculation हमन कर दिया तब यह फूरा बन जाता है GDP at market price तो यह अंतर होता है GDP और gross value added में हाला कि इस तरह की चीज़े लिखने से ही समझाई जा सकती है जब economy के जब हम वो शुरू करेंगे अपने lecture सुरू करेंगे तो उसमें अच्छे से बताया जाएगा साथी यह देखिए आप यह भी आप याद रखेगा 2021 की बात की जा रही है जो first quarter था यानि अप्रेल से जून तक का जो quarter था अप्रेल मही जून इसमें 24.4% से जो GDP है उसमें गिरावट देखने के लिए मिली थी ठीक है यह आप याद रखेगा है तो हम सब होगों पताए कि काफी बड़ी गिरावट यहां पर देखने के मिली थी quarter जो second quarter था उसमें यानि की जुलाई से सितमबर तक जुलाई अगस सितमबर इसमें 7.4% का contraction देखने के लिए मिले था लेकिन जो third quarter था October, November, December इसमें 0.5% का rise देखने के लिए मिले था यह याद रखेगा और अब जो fourth quarter हमारा गया है जनवरी, फरवरी और मार्च का इसमें 1.6% का rise देखने के लिए मिला है, growth देखने के लिए मिला है, तो यह आप याद रखेगा 1.6%, fourth quarter में जो है GDP कितने से grow की, 1.6% से grow की है, यह आप याद रखेगा, USPGA Tour Charles Swap Challenge किसने जीता है, options आपके सामने है, और correct answer होगा option A, तो यहाँ पर golf की बात की जा रही है, तो यह event जीता है, जैशन को correct ने, यह भी आपके दहिंदू नियूस पर अपर से लिया गया है, तो इस तरह की events पूछ ले जाते हैं, याद करने में तो देखे कोई कुछ ज कीजिए, एक्जाम में हम बिल्कुल नहीं बता सकते कि कब क्या पूछ लिया जाए, तो इसलिए हमें हर तरह के question के लिए तयार रहना चाहिए, नेक्ट question है मारे पास, 2021, Copa America किस देश में खेला जाएगा, options आपके सामने है, और correct answer होगा, option A, तो 2021 का Copa America football event होता है, यह ब्रा दोनों मिलकर करने वाली थी, लेकिन अब इन दोनों ने हाथ खड़े कर दिये हैं, और इसके बाद अब ब्राजिल इसको host करेगा, ठीक है, तो football event होता है, आप सभी जानते भी होंगे, अर्जेंटिना करने वाला था, लेकिन अब ब्राजिल इसको host करेगा, तमबाकु निय हर्षवर्धन has been awarded the WHO Director General Special Recognition Award for Tobacco Control, देखे, World Health Organization यानी WHO द्वारा डॉक्टर हर्षवर्धन को ये अवार्ड टोबाकु निया तमबाकु कंट्रोल करने के लिए, उनके द्वारा किये गए परियासों की सफलता के लिए दिया गया है, आपको बता दें कि वर्ड नो टोबैको ये 31 मई को मनाया गया है, हर साली 31 मई को ये मनाया जाता है, और इस पार 2021 में इसका theme रहा है, Commit to Quit, साथ ही आपको बता दें जो डॉक्टर हर्षवर्धन है, इनके पास तीन ministries हैं, तीन वंत्राले हैं, एक तो Minister of Science and Technology, Minister of Health and Family Welfare, और थर्ड है Minister of Earth Sciences, आगे बढ़ते हैं, नि पहला देखते हैं, Eastern Naval Command, मनोज पांडे, B है, Deputy Chief of Naval Staff, रवनीत सिंग, C है, Chief of Material of Indian Navy, संदीप नेथानी, D है, All are correct, तो इसका सही answer होगा option, D, All are correct, देखे, सभी हाल ही में अपोइंट किये गए हैं, देखे, Lieutenant General, मनोज पांडे, इन्हें Eastern Command जो हैं, आपकी विसाका पढ़नम Chief बनाया गया है, साथी, Vice Admiral, रवनीत सिंग, इन्हें डिप्टी Chief of Naval Staff, मनाया गया है, और Vice Admiral, संदीप नेथानी, इनको Chief of Material, Indian Navy, बनाया गया है, आगे बढ़ते हैं, State Bank of India के अनुसार, वित्यवर्स 2021-22 में भारत के लिए अनुमादित GDP विकासतर क्या है, ओप्शन आपके सामने हैं, और correct answer होगा, ओप्शन C, So, 7.9% is the estimated GDP growth rate for India, in fiscal year 2021-22, as per the State Bank of India, तो देखिए, SBI जो अपनी report निकालता है, ECOREP report, तो इसमें इन्होंने काया है कि, 2021-22 के लिए भारत की GDP रहेगी, 7.9% से grow करेगी, पहले इन्होंने काता है कि, 10.4% से grow करेगी, तो क्योंकि second wave के कारण, यहाँ पर इन्होंने, इसमें, जो है, cut होती की है, साथी, इस report में यह भी कहा गया है, कि जो भारत की GDP है, यह W-shaped रहेगी, ना कि V-shaped रहेगी, देखिए friends, यह हमने newspaper में या फिर news में सुना होगा, कि V-shaped recovery, या U-shaped recovery, जल्दी से देख लेते हैं, कि क्या होता है, ज्यादा समय नहीं लेंगे, important है यह आपके लिए इसलिए GDP है, यह मानगे चलिए टाइम है, यह पहला है हमारे पास V-shaped, तो देखिए, sharp decline हुआ GDP में, पहले GDP हमारी सही कार्य कर रही थी, यहाँ पर थी, उसके बाद sharp decline हुआ, और sharp ही उसमें rise हुआ, धडाम से गिरी, और काफी तेजी से recover भी हुई, तो इसको बोलते हैं, V-shape, U-shape ने काफी तेजी से recovery की, लेकिन यहाँ पर recovery भी काफी, recovery होने में काफी longer time इसने लिया है, इसे बोलते हैं, U-shape, यानि steep slope नहीं है, जितना इसका steep था, यहाँ पर थोड़ा gradual slope है, डबलू की बात करें, तो sharp decline हुआ GDP में, और sharp rise भी हुआ, फिर से sharp decline हुआ, और फिर से sharp rise गई है, आपर SBI के report में की W-shaped recovery रहने वाली है, यानि कि एक बार तो देखे, GDP काफी गिर गई थी, उसके बाद फिर recover हुई, फिर दुबारा गिर गई, फिर दुबारा recover होगी, ऐसा का आ गया है, L-shaped recovery, L-shaped recovery क्या है, देखे फिर से वही है, कि decline हुआ है, sharp decline हुआ है, और की तरह से कभी भी economy recover नहीं कर पाती है, काफी लंबे समय तक, यह याद रखेगा L-shaped में, दूसरी है हमारी last, Swoos, या फिर tick-shaped recovery, तो इसमें देखे फिर से sharp decline है, लेकिन जो recovery है, यह काफी steady है, और gradual recovery है, यानि stable आप कह सकते हैं, धीरे-धीरे बढ़ रही है, ठीक है, ना तो पांच लाक रुपे की सायता की घोशना की है, options आपके सामने है, और correct answer होगा, option D, so Tamil Nadu has announced रुपीज 5 lakh assistance to children who lost both the parents due to COVID-19, तो तमिलाडू के चीफ मिनिस्टर है, M.K. स्टैलिन, आपको मालू होगा, और तमिलाडू की जो governor है, यह है, बनवारी लाल पुरोहीत, capital है, चेन नह आपको पता होगा कि तमिलाडू में हाली में 5th Tiger Reserve बनाया गया है, यह आप याद रखेगा, यह प्रूव कर दिया गया है, तो इससे पहले 4 Tiger Reserve कौन से है, यह है, कलाकड, मदन्तुराई Tiger Reserve, अनमलाई Tiger Reserve, मदुमलाई Tiger Reserve, और सत्यमंगलम Tiger Reserve, और अब जो यह 5th बना है, यह कौ पार्क, गल्फ ओफ मननार, मरी नेसल पार्क, पॉइंट कैलिमेर, वाइल लाइफ सेंचुरी, और कलाकड वाइल लाइफ सेंचुरी, यह सभी तमिलनाडू में है, और मिनाक्षी टेमपल, ब्रेधिश्वार टेमपल, स्री रंगनत स्वामी टेंगपल, और मॉनोलिथिक, रोग टेमपल, महाबलीपुरम, यह सभी तमिलनाडू में है, टेमपल फ्रेंड्स आपकर आप खासकर याद रखेगा केरल और तमिलनाडू के, इन दोनोई स्टेट्स के जो टेमपल हैं, यह एक्जाम में पोशे जाते हैं, साथी भरतनाट्यम आप जानते होंगे, तमिलन यूरिया फोर फार्मर्स, तो इसको किये नैनो बायो टेक्नलरजी रिसर्च सेंटर है, कलोल गुजराद में, तो इसने वर्ड का पहला नैनो यूरिया इसको लॉंच किया है, तो यह लिक्विट फोम में है, और जो यूरिया के जो कन्वेंशनल बैग जो आते हैं, जिन ब इसको की बात करें, यानि इंडियन फार्मर्स, फर्टिलाइजर, कोपरेटिव लिमिटेट, अगर हम इसकी बात करें, तो 1967 में इसकी स्थापना की गई थी, इसके चेर्मेन बलविंदर सिंग नकई है, और मैनेजिंग डिरेक्टर है, यूएस अवस्ति, पूछ ले जाता ह है, और सिधे सही आंसर होगा, ओप्शन ए, तो नेटो, कंड़क्टेड, स्टीड फर्स्ट, डिफेंडर 21, वार गेम्स, एक तरह की ये मिलिटरी एकसाइज आप कह सकते हैं, नेटो, मतलब नोर्थ अट्लैंटिक ट्रेटी और्गनाइजेशन, तो इसने जो है, सामिल हैं, कुछ यूरोप के हैं, और कुछ नोर्थ अमेरिका के हैं, तो इनका मोटो यह है, कि हमारे यदि किसी मेंबर कंट्री पर कोई दूसरी कंट्री हमला करती है, या फिर अग्रेशन दिखाती है, तो यह हम सभी की कलेक्टिव रिस्पॉंसिबिटी है, कि हम उस जो जो एनिमी कंट्री है, उससे जो है निपटे, उसके खिलाफ लड़े, तो अगर मान लिजे यह 30 कंट्री है, किसी एक के उपर भी, मान लिजे दूसरी कंट्री हमला बोलती है, तो यह जो साथी कंट्री है, यह सभी उसका सहयोग करने के लिए आ गया जाएंगी, और इसकी स सेकरेटरी जनल है, जेन्स स्टोल टेनवर्क, विश्व साइकल दीवस किस दिन मनाया जाता है, ओप्शन आपके सामने है, और करेक्ट आंसर होगा, ओप्शन दी, सो वर्ड बाइसेकल डे इस सेलिबरेटेड ओन जून थर्ड, और इस बार इसका थीम राय दोजार इकिस मे यूनिकनेस, वर्साइटिलिटी, और लोंगेविटी ऑफ दा बाइसेकल एस सिंपल, सस्टेनेबल, एकोनोमिकल, एंड रिलायबल मोड ओफ ट्रांसपोर्टेशन, अच्छा ये आप याद रखेगा, यून सस्टेनेबल ट्रांसपोर्ट कॉन्फरेंस, ये इसी साल अक्तो साहता प्रदान करने के लिए, शक्षम योजना सुरू की है, जिन्होंने कोविट महमारी के कारण इकलोते कमाने वाले को खो दिया है, ओप्शन आपके सामने हैं, और करेक्ट आंसर होगा, ओप्शन दी, सो जम्मो एंड कश्मीर हैट्स लॉंच्ट सक्षम इसकीम तो प्र वो कोई मेल भी हो सकता है, और फीमेल भी हो सकती है, तो देखिए, जम्मो एंड कश्मीर के लेफ्ट एंड कवेंडर है मनोसीना, तो इन्होंने स्पेशल असिस्टेंस स्कीम फोर कोविड मॉर्टैलिटीज, S.A.S.C.M. या फिर हिंदी में इसको सक्षम इन्होंने कहा है, इसको लॉंच किया है, जिसके तहित ये फाइनेंसल असिस्टेंस प्रोवाइट कराएंगे, किस तरह की, 1000 पर मन्त दिया जाएगा, किसको, मान लिजे, कोई व्यक्ति है, वो अकेला कमाता था, तो उसकी वाइफ को दिया जाएगा, यदि कोई लेड़ी कमाती थी, उसकी ड प्रोवाइट होई तो माता-पिता को दिया जाएगा, तो इस तरह से दिया जाएगा, और अगर इस तरह की, जो स्कूल कोईंग स्टूडेट्स हैं यदि इस तरह की, जिनके माता-पिता ही नहीं रहे हैं, तो उनको 20,000 पर एनम की स्कॉलर्शिप दी जाएगी, और अगर जार 1. Chuck की जो यह साहदा परदान की जाएगी देखिये अगर आप नैशनल लेवल के एक्जाम के तैयारी कर रहे हैं या फिर आप बैंक एक्जाम के तैयारी कर रहे है तो उसके तेहट आपके लिए यह information इत्नी important नहीं उसके लिए आपके लिए किवल इत्नी important है कि इसकीम का नाम क्या है, किस से संबंदित है और किस राज्य ने लौंच की है, केवल तीन चीज़े आपके लिए जानने वाली है, हाँ अगर आप जम्मो एंड कश्मीर का कोई एक्जाम दे रहे हैं, तो उसमें इस तरह की डिटेल आपके लिए जाननी चाहिए, साथे अगर हम बात करें जम्मो एंड कश्मीर की, तो समर कैपिटल स्रीनगर है और विंटर कैपिटल जम्मो है, आपको बता दे कि जम्मो एंड कश्मीर, ये किस तारिक से यूनियन टेरेट्री के रूप में अस्तित्व में आया, 31st October 2019, ये डेट याद रखेगा, कब से भावित बच्चों के लिए एक online portal बाल स्वराज त्यार किया है, options आपके सामने है, और सही answer होगा option C, so NCPCR has devised an online portal बाल स्वराज for children affected by COVID-19, तो NCPCR, इसका मतलब क्या है, National Commission for Protection of Child Rights, तो इसने जो ये portal बनाया है, बाल स्वराज, तो इसमें जो भी देखे, अलग-अलग states, इसने कहा है कि इस portal पर आप उन सभी बच्चों का registration कर दीजिए, या फिर उनकी list डाल दीजिए, फिर उसी साब से, यदि कोई दूसरा व्यक्ति donation देना चाता है, तो वो दे सकता है, तो यहां से एक data मिल जाएगा, कि कौन-कौन से बच्चे हैं, किस state से हैं, जिनको help चाहि होते हैं, अगर हम बात करें NCPCR की, तो यह एक statuary body है, यानि इसको सम्विधान द्वारा नहीं बनाया गया, इसको पार्लेमेंट में एक act के द्वारा बनाया गया है, Commission for Protection of Child Rights Act 2005 के तैद बनाया गया है, और यह Ministry of Women and Child Development के अंतरगत आती है, किस कंपनी ने हर मोहन सानी को अपने Realty कारोबार का मुख्य कारेकारी अधिकारी यानि CEO नियुक्त किया है, सही आंसर होगा Option B, और साथी रेमंड के जो चेर्मेन एंड मैनेजिंग डिरेक्टर हैं यह हैं, गोतम हरी सिंगानिया, रिजर्व बैंक ओफ इंडिया ने सिवाची राव भोसले सहकारी बैंक का लाइसेंस रद कर दिया है, यह बैंक किस सहर में इस्तित है, ओप्शन आपके सामने हैं और सही आंसर होगा Option A, So, RBI has cancelled the license of सिवाची राव भोसले सहकारी बैंक, इस बैंक इस बेस्ट इन पूने, पूने बेस्ट यह बैंक है, और इसका लाइसेंस रिजर्व बैंक ओफ इंडिया ने रद कर दिया है, Reserve Bank of India ने कहा है कि इसके पास परियाप्त मातरा में Capital नहीं है, और नहीं इसको फ्यूशर में कुछ इस तरह से लग रहा है कि यह अपना जो कारिय है, उसको सही रूप से संजालित कर सकता है, अच्छा इसके तरह आप एक चीज जो Banking Esperance से खास करकी वो तो जरूर सुनिएगा, देखे एक यह संस्था होती है, DICGC, इसके बारे में भी जानेंगे, तो मान लिजे कोई बैंक का अगर लाइसेंस रद कर दिया जाता है, तो यह जो DICGC है, यह जो है, जितने भी मान लिजे आपका किसी बैंक में अकाउंट खुला हुआ है, तो यह आपके, जो आपका amount है उसमें, उसको यह insured करके रखती है, उसको यह insurance दे करकती है, DICGC, पांच लाग रुपे तक का maximum यह insurance देती है, मान लिजे आपका deposit है किसी बैंक में, और RBI ने उस बैंक का license रथ कर दिया है, तो जो भी आपके deposit amount है, उसके इसाब से पांच लाग रुपे तक का यह आपको उसका भुकतान करती है, तो यह insurance देती है, कौन से act के तुरू बनाया गया था इसको, DICGC Act 1961, अब जानते हैं, देखे, इसका पूरी full form क्या है, deposit insurance and credit guarantee corporation, DICGC, तो पूरी तरह से Reserve Bank of India के control में है, यह आप याद रखेगा, कभी-कभी इस तरह के भी पूछ ले जाते हैं, कि किसके control में है, किसकी subsidiary firm है, तो याद रखेगा, Reserve Bank of India की है, तो यह जो है, आपका जो भी bank में amount होता है, उसको insured करके रखती है, उसका बीमा करके रखती है, और जो RBI के deputy governor हैं, one of the deputy governors जो है, Dr. MD Patra, यह इसके chairman है, के अंदर सरकार ने MSME 6-3 साइथा के लिए ECLGS के दायरे का विस्तार किया है, इसके तहट कितनी रासी तक के रिणों पर 100% guarantee cover परदान किया जाएगा, options आपके सामने हैं और correct answer होगा, option D, So, the union government has expanded the scope of ECLGS to aid the MSME sector, under this 100% guarantee cover will be extended to loans of up to Rs. 2 crore, देखें, जो यह emergency credit line guarantee scheme है, ECLGS, तो इसको जो है, micro, small and medium enterprises sector, तो इनके तहट इनके लिए जो है, expand कर दिया गया है, और इसमें क्या कहा गया है, देखें, तो ECLGS 4.0, तो यह scheme तो देखें, पहले से launch रखी है, तो अलग-अलग sector को अलग-अलग इस तरह से categorize किया गया है, तो ECLGS 4.0, इसके तहट, मान लिजे, 2 crore रुपे तक का loan दिया गया है, hospital setup करने के लिए, या nursing homes को, या फिर clinics को, या medical colleges को, किसलिए, मान लिजे, oxygen generation plant किसी को मनाना है, तो इस तरह की जो setup किया जाएगा, तो उसके लिए, 2 crore रुपे तक का, जो भी loan दिया जाएगा, तो उस पर 100% guarantee देगी, ये वाली firm, national credit guarantee trustee company, फिर से वही वाली बात होगी, जैसे हमने पिछले देखा था, मान लिजे, 2 crore रुपे तक का loan दिया गया, तो उस पर उसकी guarantee कौन लेगा, उसकी guarantee लेगी ये, national credit guarantee trustee company, अब जो ये 2 crore का loan है, ये कौन देगा, मान लिजे, जो ये schedule commercial bank होते हैं, या फिर जो ये non banking financial company होती है, ये सभी 2 crore रुपे का loan देगे, अब मान लिजे, ये loan जो है, recover नहीं हो पा रहा है इन से, तो उसकी guarantee देगा, national credit guarantee trustee company, 100% guarantee देगा, तो उन bank को ये 100% पैसा वापस लोटाएगा, ये इसका फाइदा है, इस scheme का, और साथी जो civil evasion sector है, इसको रखा गया है, ECLGS 3.0 के अंतरकत, और interest rate भी हाँ पर cap कर दिया गया है, limit लगा दिया गया है, 7.5% रहेगा interest rate, जो भी loan दिया जाएगा, और साथी आपको बता दें कि, जो ये ECLGS scheme है, इसको 30 सितंबर 2021 तक, जो है extend कर दिया गया है, या फिर कब तक कर दिया गया है, जब तक की 3,00,000 क्रोड रुपे तक का loan, आवंटित नहीं हो जाता, इस scheme के तहट, यानि insured नहीं हो जाता, आयोप आप इसको समझ गई होंगे, अगर नहीं समझे हैं, तो फिर से आप एक बार सुनिए, आपको समझ में आ जाएगा, परधार मंत्री गरीब कल्यान पैकेच, बीमा योजना का उद्देश, सभी स्वास्त सेवा परदाताओं को, कितने रुपे तक का व्यक्तिकत, दुर्गटना कवर परदान करना है, ओप्शन आपके सामने है, और करेक्ट आंसर होगा, ओप्शन बी, परधार मंत्री गरीब कल्यान पैकेच, इंशुरेंस स्कीम, एम्स तु प्रोवाइट कॉंप्रिएंसिव पर्सनल एक्सिदेंट कवर ओफ रुपीज, 50 लाग तु ओल हेल्थ केर प्रोवाइडर्स, देखिए इसकीम इसलिए नियूज में है, परधार मंत्री गरीब कल्यान पैकेच, इंसुरेंस स्कीम, ये हेल्थ वर्कर्स के लिए लॉँज जो की गई थी, तो ये इसको एक साल के लिए और बढ़ा दिया गया है, कबसे 24 अपरेल 2021 से एक साल के लिए बढ़ा दिया गया था इसको, और पहले इसको केवल 90 डेस के लिए ही लॉँज किया गया था, जब इसको 30 मार्ट 2020 में लॉँज किया गया, तब 90 डेस के लिए इसको लॉँज किया गया था, अब इसको एक साल के लिए और बढ़ा दिया गया है, यानि 2022 अपरेल तक बढ़ा दिया गया है, तो इसने 50 लाग रुपे तक का पर्सनल एक्सिडेंट इंसुरेंस दिया जाता है जो हेल्थ केर प्रोवाइडर्स हैं उनको और यह स्कीम किसके द्वारा इंप्लिमेंट की जा रही है New India Assurance Company के द्वारा N.I.A.C.L. के द्वारा यह आप याद रखे हैं काफी important है आपके लिए उस मुख्यमंत्री का नाम बताइए जिसने अलपन बंदो पाध्याय को परधान सलाकार न्युक्तिया है options आपके सामने हैं और सही answer होगा option B so ममताव अनर्जी has appointed अलपन बंदो पाध्याय as हर principal advisor तो देखिए आपको पता होगा कि काफी खीस्तान चल रही है Central Government और West Bengal में इनी को लेकर आलपन बंदो पाध्याय को लेकर तो यह जो है रिटायर हो गए हैं और ममताव अनर्जी ने इनको अपना principal advisor बना लिया है इससे पहले ममताव अनर्जी के ही जो है आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option B सुप्रिया पॉल इन्होंने ये बुक लिखी है All You Need Is Joe's Stories of Courage आपके सामने हैं और करेक्षियान का नाम बताइए जिसे चीन ने Long March 7 रोकेट से हाल ही में लॉंच किया है आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option B त्यांजोव 2 ये वो कार्गो इस्पेस क्राफ्ट है जिसे चाइना ने हाली में लॉंच किया है देखे मैं आपको पुरा बता देता हूँ पहली बात तो यह है कि चाइना जो है अपना एक इंटरनेशनल इस्पेस इस्टेशन बना रहा है जो कि 2022 तक बनकर त्यार हो जाएगा इसका नाम है त्यांगों यानि इसे बोलते हैं Heaven's Palace क्योंकि जो फिलाल जो कारे कर रहा है इंटरनेशनल इस्पेस इस्टेशन तो यह अमेरिका और यूरोपें कंट्रीज का इस पर पुरा कंट्रोल है और चाइना को इन्होंने इससे बाहर रखा हुआ है ठीक है तो अब चाइना जो है अपना ही इंटरनेशनल space station बना रहा है तो इसके लिए कुछ components भी उपर भेजने पड़ेंगे ठीक है space में तो उसी के लिए जो ये 11 mission इसके तहती है लॉंच करेगा तो सबसे पहले तो ये त्यान है इस तरह का एक ये module लॉंच किया था कुछ component ये उपर ले कर गया space में अब इसके बाद इन्होंने लॉंच किया है इसको त्यान जो वू टू को तो कुछ component अब ये उपर ले कर जाएगा तो इसी तरह से 11 बार कुछ ना कुछ component ले जाएंगे उस हिसाब से फिर चाइना वहाँ पर अपना जो है एक इंटरनेशनल इस्पेस इस्टेशन सेट अप कर देगा तो ये है इसका पूरा मतलम और हाली में चाइना ने मंगल पर अपना जुरोंग रोवर ये भी उता रहा है ये आप याद रखेगा और चाइन प्रशिना में जो है वन चाइल्ड पोलिसी लाग हुई थी नाइंटीन इटी से उन्निस सो असी से केवल एक ही बच्चा पैदा कर सकते हैं उसके बाद 2016 में फिर इसको जो है खतम कर दिया गया था वन चाइल्ड पोलिसी और टू चाइल्ड पोलिसी नों ने ला दी थी तो क्या है ओप्शन्स आपके सामने है और सई आंसर होगा ओप्शन डी सो 9.3% मोडी ने कहा है कि भारत की जीटीपी ग्रोथ रहने वाली है फिसकल ये 22 में तो फिसकल ये 22 यानि 2021 में 9.3% रहेगी और अगले साल यानि 2022 में रहेगी 7.9% बाकिया आप देख सकते हैं जैसे मैंने आपको बताया है SBI का 7.9% फिसकल ये 22 या फाइनशल ये 22 के लिए बताया गया है ICRA ने इतनी लिमिट दी है केर ने इंडिया रेटिंग्स, RBI और एकनोमिक सर्वे अंडमान और निकोबार कमान के कमांडर इंचीफ के रूप में किसे निकोबार कमांड किया गया है रखेगा कि जो अंडमान और निकोबार कमांड है ये पोर्ट ब्लेर में है और ये जो है इकलोती ट्राइ सर्विस थीटर कमांड है इंडिया की जा फिर आम्ड फोर्स की आप कह सकते हैं आम्ड फोर्स में आती हैं इंडियन आर्मी, इंडियन नेवी, इंडियन एर फोर्स coastal जो security है यह सबी armed forces में आती हैं तो यह इकलोती tri service theater command है इंडिया की इसका क्या मतलब हुआ इसका मतलब हुआ कि Indian Army Indian Air Force और Indian Navy यह jointly यहाँ पर operate करते हैं तो इस तरह की और कहीं पर भी इस तरह का setup नहीं बनाया गया है पूरे भारत में केवल यह पोर्ट ब्लेर में है ठीक है अंडबान निकोबार में है तो jointly operation करते हैं अलग-अलग training होती है तो इसलिए जो यह तीनों है जो armed forces हैं जो Indian Army, Indian Navy और Indian Air Force तो इनके commander in chief बनाये गई है Lieutenant General Ajay Singh तो आयोब आप समझ गयोंगे क्या मतलब है only tri service theater command का और अभी हमने क्या पड़ा था कि जो मनोज पांडे हैं इनको eastern command Indian Army का जो है इनको चाड़ दिया गया है और जो vice admiral रवनीत सिंग है इनको deputy chief of naval staff मनाया गया है Indian Navy में और vice admiral संदीप नेथानी इनको chief of material of Indian Navy बनाया गया है सार्वनी छेत्र के bank covid-19 उपचार के लिए कितनी राशी तक के व्यक्तिकत रिंड दे रहे हैं options आपके सामने हैं और correct answer होगा option D so public sector banks are offering personal loans of up to rupees 5 लाग for the covid-19 treatment देखिए covid-19 के treatment के लिए या फिर किसी के family members को treatment चाहिए तो उसके लिए जो public sector banks है यह personal loans दे रहे हैं maximum amount रहेगी इसमें 5 लाग रुपे तक की और इसमें interest rate यह charge करेंगे 8.5% का और minimum loan amount रहेगी 25,000 की आपको बता दें generally 14-18% का interest चार्ज करते हैं लेकिन यहाँ पर 8.5% का charge करेंगे साथ ही आप कोई भी जानना चाहिए कि अगर कोई व्यक्ति loan चाहता है जैसे hospitals के लिए कोई organization loan चाहती है या nursing homes को set up करने के लिए चाहती है या फिर oxygen plant लगाने के लिए चाहती है तो उसके लिए जो 2 करोड रुपे तक के loan दी जाएंगे तो उस पर 7.5% का ही interest चार्ज कर सकता है bank इस तरह की cap यहां पर लगा दी है तो यह आप याद रखेगा यह काफी important है आपके लिए और यह तो आप जानती होंगे कि भारत में 12 public sector banks है फिलाल भारतिय नो सेना के कार्मिक प्रमुक के रूप में किसने पदभार करेंड किया options आपके सामने हैं सही answer होगा option D so दिनेश के त्रिपाठी has assumed charge as chief of personnel of Indian Navy और आपको बता देए अतिविस्ट सेवा medal और नो सेना medal इन सब को भी जो है प्राप्त कर चुके है जुद्धपोत उत्पादन और अधिग्रहण नियंत्रक के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया है options आपके सामने हैं सही answer होगा option D so किरन देश्मुक has assumed charge as the controller, warship, production and acquisition देखे ये सभी नियुक्तिय आपके लिए काफी important है क्योंकि P.I.E.B. में जो हैं ये सभी नियुक्तिय दी गई है तो इसलिए आपके लिए important है exam में कब क्या पूछ ले जाए हम नहीं जानते तो इसलिए हमें ये सभी पढ़ने है अच्छा से याद रखनी है तो किरन देश्मुक को पनाया गया है controller, warship, production and acquisition इसका चार्ड जिनको दिया गया है अनिरुद्ध जगन्नाथ जिनका हाल ही में निजन हो गया किस देश के पूरवपरधान मंत्री तथा राष्टपती रह चुके थे options आपके सामने है और correct answer होगा option C So, अनिरुद्ध जगन्नाथ who passed away recently was the former prime minister and president of Morisus तो देखिए जो ये है ये Morisus के longest serving prime minister भी रह चुके है 18 साल जो है ये prime minister रहे है इनको modern Morisus का architect भी कहा जाता है और साल 2020 में पदवी पूशन के लिए इनको भारत द्वारा चुना गया था Morisus के अगर हम बात करें तो यहां के prime minister फिलाल जो है यह है प्रविंद जगुनाथ और प्रेसिडेंट है प्रितिवरास सिंह रूपन रूपन और कैपिटल है और लूइस और करंसी है यहां की Morisian रूपी वाई उसेना के उप्रमुक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है यह question आपके लिए काफी important रहने वाला है options आपके सामने है और correct answer होगा option D so Vivek Ram Chaudhary has been appointed as the Vice Chief of Air Staff और साथ ही आपको यह भी जानना चाहिए कि जो बल्लब राधा कृष्णा है इनको जो Western Command है जो Air Force की वो डैली में है इसके Chief बनाए गया है और Air Marshal R.J. Duckworth इनको Central Air Command जो की परियाग राज उत्तर परदेश में है इसकी जो है कमान इनको सोपी गई है Indian Broadcasting Foundation के अध्यक्ष की रूप में किसे न्यूक्त किया गया है सही answer होगा option C So Vikram Jit Sen has been appointed as the Chairman of the Indian Broadcasting Foundation देखे Indian Broadcasting Foundation पहले तो आप यह याद रखिएगा कि हमने इसको पहले भी पढ़ाए अपने session में कि इसका नाम अब बदला जाएगा और इसका अब नाम रहेगा Indian Broadcasting and Digital Foundation IBDF तो इस तरह का नाम अभी यह अपना बनाएगी तो इसकी एक जो है Digital Media Content Regulatory Council यह भी इसने setup की है किसके तहथ हाल में जो Government of India ने जो अपने Digital Ethics Rule 2021 को जो लागू किया है तो उसके तहथ यह Digital Media Content Regulatory Council इसने बनाई है तो इसके चीफ बनाए गई है यह विक्रम जीद सेन और इसके अलावा जो है और भी 6 लोग इसमें जोड़े गई हैं तो यह आप याद रखेगा एक तो यह कि Digital Media Content Regulatory Council यह किसके द्वारा बनाए गई है Indian Broadcasting Foundation के द्वारा Indian Broadcasting Foundation का नया नाम होगा Indian Broadcasting and Digital Foundation और इसके चेर्में रहेंगे विक्रम जीद सेन भारत ने किस वर्स तक पैट्रोल में 20% Ethanol मिस्त्रन का लक्ष रखा है Options आपके सामने है और Correct answer होगा Option B So India Targets 20% Ethanol Blending in Petrol by 2023 तो 2023 तक भारत ने Target रखा है कि जो मान लिजे कि 80 unit अगर पैट्रोल है तो 20 unit उसमें Ethanol रहेगा Out of 100 unit तो इसका मकसद यह है कि जो भारत Oil का जो आयात करता है उस पर dependency कम हो सके भारत की तो यह इसका main region है आपको बता दें कि 2020 में भारत ने Target रखा था कि 10% Ethanol Blending in Petrol यह हम achieve करेंगे 2022 तक और 20% Blending हम achieve करेंगे 2030 तक लेकिन 2030 के बाद भारत ने इसको advance कर दिया थे यहाँ पर advance का मतलब है कि आपने और जल्दी आप इस Target को पाना चाते है advance का मतलब यह नहीं है कि 2030 के आगे आप जाना चाते है 2035 में जाना चाते है नहीं advance का मतलब है कि आप उस Target को और जल्दी achieve करना चाते है इसका मतलब 2025 कर दिया था और अब भारत ने और advance कर दिया है कितनी नई flying training academies मिलेंगी, options आपके सामने है, और correct answer होगा, option C, so, 8 new flying training academies, will India get under the FTO policy of the AAI, जानते हैं इस question के बारे में, देखे, जो AAI है, यानि airports authority of India है, तो इसकी जो flying training organization policy है, इसके तहट भारत में, 8 नई flying training academies, set up की जाएंगी, नाम से ही बता चल रहा है, ठीक है, कहाँ कहाँ set up की जाएंगी, बेलगावी, जरगाओं, कालबुर्गी, खजुराओ और लेलाबडी में, तो कहीं पर दो भी set up हो सकते हैं, कहीं पर एक set up की जाएंगी, इस तरह से 8 नई flying training academies, जो है, set up की जाएंगी, तो किस लिए set up की जाएंगी, जैसे कि नाम से बता चल रहा है, कि training दी जा सके, किस तरह से एरक्राफ्ट को fly करना है, तो अब तक ज़्यादा तर जो training होती है, उसके लिए बाहर ही जाना पड़ता है, जो भारत के जो trainer है, तो वो dependency कम हो सके, इसलिए अब 8 new flying training academies यहां पर बनाई जाएंगी, लेखा भी है यहां पर, the set up of these 8 FTOs is aimed at making India a global flying training hub, and to prevent the exodus of Indian cadets to foreign FTOs, किस मंत्रादे ने बागवानी कलश्टर विकास कारेकरम सुरू किया, options आपके सामने है, सही answer होगा option C, so ministry of agriculture and farmers welfare launched the horticulture cluster development program, तो union minister of agriculture and farmers welfare है नरेंदर सिंह तोमर, तो इन्होंने ही यह horticulture cluster development program यानी CDP को launch किया है, तो देखिए pilot phase में, यानी pilot basis पर इसको भी launch किया गया है, total target है 53 clusters मनाना, लेकिन अभी केवल 1240 culture clusters, इनको फिलाल implement किया जाएगा, पाइलेट phase, पाइलेट phase का मतलब होता है, जब भी आप किसी चीच को लागू करना चाहते हैं, ठीक है, आप पैर इंडिया लॉंच करना चाहते हैं, पूरे भारत में लॉंच करना चाहते हैं, लेकिन आप ऐसा नहीं करते हैं, आप उसको पाइलेट बेसिस पर लॉंच करते हैं, इसका मतलब क्या है, आप पहले दो-तीन स्टेट में उसको लॉंच कर देते हैं, उससे क्या होता है, आपको एक फीड़ बैंक मिलता है, कि इसमें क्या सुधार की जरूध है, फिर जब आप एक बार उसमें सुधार कर लें, जब आप देखें कि हाँ, ये सही से इसका काम चल रहा है, उसके बाद आप उसको फिर पूरे भारत में जो है, उसको लॉंच करते हैं, तो जो आपने पहले उसको छोटे लेवल पर लॉंच की है, उसको बोलता है, पाइलेट बेसिस पर या पाइलेट फिस पर, ये आप याद रखेगा, तो टोटल 53 क्लस्टर्स बनेंगे, और जो है, 12 क्लस्टर्स फिराल इंप्लिमेंट के जा रहे हैं, क्लस्टर्स का मतलब होता है, यूनिट्स जहां पर जहां पूरा काम एक साथ हो सके, माल लीजिए देखिए, प्रोडक्शन से पहले का कुछ काम होता है, फिर जब प्रोडक्शन हो जाता है, तब कुछ काम होता है, उसके बाद फिर जो post harvest management होता है वो कुछ काम होता है फिर जो आपने product बनाया उसको एक जगा से दूसरे जगा ले जाने के लिए भी पूरी processing चाहिए होती है फिर उसकी marketing की जरूरत होती है फिर उसकी branding की जरूरत होती है किस तरह से उसको export किया जाए इसकी जरुरत होती है तो यह सभी काम जो है clusters में एक ही जगा पर आपको मिल जाएगी सभी सुविधा तो उसको बोलते है cluster जहाँ पर इस तरह की सभी सुविधा है एक ही जगा पर आपको मिल जाएए इसको बोलते है cluster और इस program को कौन launch करेगा किसके द्वारा operate किया जाएगा National Horticulture Board के द्वारा भारत और एशियाई विकास बैंक ने किस राज्य में सडक उन्नयन परियोजना का समर्थन करने के लिए 2.5 मिलियन यूएश टोलर की परियोजना पर हस्ताक्षर किये हैं options आपके सामने हैं और correct answer होगा option A so India and Asian Development Bank has signed a 2.5 मिलियन यूएश टोलर project to support preparation of road upgradation project in Sikkim तो Sikkim में इसको launch करेंगे तो इसका मकसद क्या रहेगा जो भी यहाँ पर district roads हैं उनको upgrade करना उनकी इस्तिथी में सुधार लाना Sikkim की बात करें तो capital है गैंक टोक चीफ मिनिस्टर है यहां के प्रेम सिंग तमांग गवर्नर है गंगा पडशाद और हम Asian Development Bank की बात करें तो इसका headquarters मनीरा यह आप कह सकते हैं मंदल व्योंग फिलिपिन्स में है और इसके प्रेजिडेंट है माशत सूगू असाकवा केंद्रे खादे प्रसंसकरण उद्योग मंत्री नरेंद्र सिंग तोमर ने किस राज्य में इंडस बेस्ट मेगा फूट पार्क का उद्गाटन किया ओप्शन साब के सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन सी यूनियन मिनिस्टर फूड प्रोशेशिक इंडस्रीज नरेंद्र सिंग तोमर इनगरेटेड दा इंडस बेस्ट मेगा फूट पार्क इन चातिसकड और किसके साथ लॉंच किया है चीफ मिनिस्टर ने जो चातिसकड के भुपेश बगेल तो इनके साथ मिलकर इन्हों ने इसको लॉंच किया याद रखेगा इंडस बेस्ट मेगा फूड पार्क फ्रेंट्स मेगा फूड पार्क का नाव आपने सुना होगा इसका मतलब क्या है जैसे कि मैंने आपको भी पहले बताया मेगा फूड पार्क का मतलब है देखिए इस एक example से समझते है चिप्स बनाने के लिए आलू की जुरुवत पड़ती है अब मानीजी एक किसान है उसने आलू जो है आलू का उसने production किया उगाय आलू ठीक है उसको खपत मिली उसके बाद क्या हुआ वो आलू उसने बेश दिया मंडी में बेश दिया फिर जह फिर उनको companies ने खरीदा उसके बाद उनोंने चिप्स का production किया फिर उसके बाद market में उसको उतारा गया अब यह जो mega food park है यह सारी सुविधाएं आपको एक ही जगा बर मिल जाएंगी क्यों क्योंकि यहाँ पर अलग-अलग cluster बनाये गए हैं जो कि मैंने आपको अभी बताय cluster का मतलब क्या है अलग-अलग unit बनाई जाती है ठीक है हर एक काम के लिए तो एक mega food park होगा और उसके अंदर कई सारे cluster होगे तो इसका मतलब क्या है अब किसान जो है मान लीजिए यह 36 गड़ में जिस जगा पर भी बनाये गया है तो वह एक जगा बता दी गई है अब जो भ आलू चला गया उस मेगा food park में अब महाँ पर जो भी उसकी सफाई वगयरा जो भी होती है सब महीं पर होगी उसके बाद उसका प्रोसेसिंग भी महीं होगा जो भी production उसका बनना है मान लीजिए chips महीं पर बनेंगे आलू से और कोई उतपाद बनना है तो वह भी बनेगा उ अगर उसको export करना है तो export कर दे जाएगा तो यह मैंने आपको केवले एक example बता है कि किस तरह से काम करते हैं मेगा food park इसी तरह से जो भी product होगा तो उसकी प्रोसेसिंग जो है वो इन मेगा food park में चलती है और आपको बता दी कि जो यह मेगा food park जो भारत में बन रहे हैं इसक पुई के capital है राइपूर बारतिय सेना ने किस दिन सेन्य सिक्षा कोर की स्थापना की सोवी वर्सघाट मनाई ओप्शन्स आपके सामने है और correct answer होगा option A तो इंडियन आर्मी सेलेबरेटेड़ दा हंड्रेट एनिवर्सरी ओफ दा रेजिंग ओफ आर्मी एजुकेशनल कॉप्स ओन जून फर्स्ट ट्वंटी ट्वंटी वन तो हंड्रेट एनिवर्सरी बनाई है देखिए यह आप याद रखेगा कि एक तो जो आपका यह आर्मी एजुकेशनल कॉप्स है यह जो है इसलिए बनाया गया था इसका परपस यह था क्योंकि पहले के टाइम में 1921 की हम बात कर रहे हैं तो 1921 में जो है उस वक्त जो सोल् प्रोसेस नहीं था कि मतलब कि एजुकेशन उनका एजुकेशनल बैग्राउंड काफी अच्छा है तो इस तरह से नहीं होता था पढ़े लिखे लोग कम थे तो इसलिए उनमें डिसिप्लिन की कमी थी एथिक्स और मोरल वैल्यू जो है उसकी कमी थी तो इसी वज़े से इस आर्मी एजुकेशनल कोपस इसका निर्माड किया गया था तो इसका हैट्प्र जो है जो इंडीयन आर्मी का हैट्पॉर्टर ने डिंड़ यहीं पर है और हमारे चोल्जर है या फिर army man है इन सभी को जो है शिक्षा दी जाती है अलग-अलग disciplines की ठीक है ethics की किस तरह से आपको कहां पर कैसे आपको पेश आना है तो इस तरह की शिक्षा है आपर दी जाती है army educational cops में निम्लिकित में से किसने पहली एशिया प्रसांथ cyber सुरक्षा परिशत सुरू की है options आपके सामने है और correct answer होगा option d so microsoft has launched the first ever asia pacific cyber security council तो नाम सी पता चल रहा है कि इसमें जो है अलग-अलग जो भी partners है या फिर जो भी countries है ठीक है तो उनकी जो है एक partnership type की है कि cyber security से लड़ने के लिए या फिर किस तरह से इसको prevent किया जा सेगे अलग-अलग policies बनाने के लिए इसका इस्थापना की गई है first asia pacific public sector cyber security executive council Microsoft की बात करें तो founders हैं Billy Gates और पॉल एलन चेर्मेन है John W. Thompson CEO है सत्या नेडेला और headquarter से वासिंग्टन USA में International Day of Innocent Children Victims of Aggression किस दिन मनाया जाता है options आपके सामने है और correct answer होगा option D so International Day of Innocent Children Victims of Aggression is celebrated on June 4 तो जो भी अलग-लग countries में जो मेडिलिस्ट की मानली जो countries हैं यहाँ पर यूद्ध चलते रहते हैं तो सिकार कोन बनते हैं बच्चे बनते हैं तो हमाँ पर भी कई बच्चों की मोत हो गई तो इस तरह से यह day मनाया जाता है International Day of Innocent Children Victims of Aggression कौन साते इस अंतराष्टिय और अंतराष्टिय सोर गठवन दन यानि ISA में 1 मिलियन यूरो का पर्तिक्ष योगदान देगा options आपके सामने हैं और correct answer का option B So France will make a direct contribution of 1 मिलियन यूरो तो दे इंटरनेशनल सोलर अलायंस अच्छा यहां पर आप यह याद रखिएगा कि यह जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस है तो इसका एक flagship प्रोग्राम है Star C यानि Solar Technology Application Research Center तो मान लीज़े कर इस तरह से question आ जाए कि Star C यह किस से जुड़ा हुआ है IES से आ गया आपके पास option में G20 आ गया G7 आ गया या फिर ब्रिक्स आ गया तो यहां पर confusion हो सकता है इसलिए याद रखिएगा Star C यह आपका IES से related International Solar Alliance से related International Solar Alliance के अगर हम बात करें तो इसको जो है यह आपका जो 21st session हुआ था United Nations Climate Change Conference of the Parties यानि COP21 जो हुआ था पैरिज में तो 2015 में तो फिर हैं इसमें नरेंदर मोदी भारत के प्रदानमंत्री और फ्रांस के जब उस वक्त जो प्रेजिडेंट थे हैं फ्रैंकोइस होलेंड तो इन दोनों ने इसको लॉंच किया था International Solar Alliance को इसका headquarters गुरुग्राम में है और यह जो है शुरुवाती में जो है किन कं इसका है और हाली में हमने पढ़ा था 2020 में कि इंडिया एंड फ्रांस री-इलेक्टेट एस दे प्रेजिडेंट और फ्रांस को जो है को प्रेजिडेंट इसका बनाया गया है यह आप याद रुखेगा भारत में विबिन ने उद्योगों पर कोवीड-19 महामारी के प्रभाव का अध्यान करने के लिए किस आई-ई-एम ने जी-आई-चेट के साथ भागेदारी की है ओप्शन आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन ए तो देखें इंडियन इस्ट्यूट ओफ मैनेजमेंट इन दोर तो इन्होंने एक जर्मन बोडी है जी-आई-जड नाम तो थोड़ा अजीब सा है जर्मन में लिखा हुआ है तो यह आप याद रखिएगा जी-आई-चेट तो इसके साथ मिलकर इन्होंने एक पार्टनर्शिप की है जिसके तहति यह भारत में जो भी पैंडेमिक के कारण जो इंडिस्ट्रीज हैं और इसाख हर्जोग हैज बिन इलेक्टेट एस दा न्यू प्रेजिडेंट ऑफ इसरेल तो यह 11 प्रेजिडेंट होंगे और किस पार्टी के हैं लेबर पार्टी के हैं यह याद रखेगा और इसराइली की पार्लेमेंट का नाम क्या है नेसेट और यह रियोविन रिवलिन इन कि एमबसी कटरी की एमबसी जेरुसलम में नहीं है आम तोर पर जो भी विदेशिञेंटी को ठीब होने महीं है यह दोनार्ड टरंप के टाइम पर उन्होंने कहा था कि हम जेरुसलम में अपनी embassy को shift करने हैं तो भारत ने वहाँ पर कहा था कि ये हमारा जो है मत नहीं है और भारत की embassy जो है तेल अभीव यहाँ पर जो city है यहाँ पर located है तो एक तरह से नाम रखा गया इसका और चाटिस गड़ में यह पाई गई है तो जूलोजिस्ट के द्वारा कुर्रा केवस चाटिस गड़ में है तो यहाँ पर इसकी नई species पाई गई है जिंगूरी इसका नाम है जयंती किसके नाम पर रखा गया है जो यह प्रोफेसर ने जयंत विश्वास इनके नाम पर रखा गया है सैल्यूलर और आणविक जी विज्ञान हैद्राबाद के निदेशक के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है ओप्शन्स आपके सामने है और सही जवाब होगा ओप्शन सी विनए के नंदीकुरी देखे फ्रेंड्स आपके एक्जाम में कई बार पूछा जाता है कि यह इंस्टिटूट कहां पर इस्टेट में इस्टित है तो उनमें जो यह CCMB है Cellular and Molecular Biology यह काफी इंपोर्टन्ट है और कई जो जीके की बुक से उनमें भी आपको यह मिल जाएगा और पूछा भी गया है यह एक्जाम में तो इसको याद रखेगा यह हैदराबाद तिलंगाना में इस्तित है तो डोक्तर विने के नंदीकुरी यह CCMB के डिरेक्टर बने है और उन्हें डोक्तर राकेस के मिश्रा को रिप्लेस किया है देखिए फ्रेंट्स मैं आपको भी तीन अपॉइनमेंट्स और ऐसी बताने वाला हूँ जो एक्जाम में पूछ ली जाती है पर इन पर हमारा ध्यान नहीं चाता है अभी जो RRB NTPC का एक्जाम हुआ उस इसके डिरेक्टर जनरल है प्रोफेसर बल्राम भारगवा और इंडियन एग्रिकल्चरर रिसर्च इंस्टिटूट आई ए और आई इसके डिरेक्टर है डॉक्टर अशोक कुमार सिंग तो इन दिनों को यह आप डाउन कर लीजेगा आगे बढ़ते हैं सर्भिया कंडराच करें तो इसी कैपिटल है बेलक्रेट और करंसी है सर्भियन दिनार साथ यह आपको यह जानना चाहिए कि जो वर्ड के नंबर वन टैनिस प्लेयर है नोवाक चोकोवी यह सर्भियन है यह सर्भिया के हैं तो इस तरह से प्लेयर भी पूछ लेते हैं क्योंकि यह काफी बड़ेयर हैं आपने उनका नाम भी सुना होगा उनका नाम है मैगनस काल्सन तो कई बार एक्जाम में पूछा गया है कि किस देश के हैं तो वे नौर्वे के हैं तो इस तरह से पूछ ले जाते हैं तो कोशिस यही करते हैं कि जहां पर भी किसी एक फैक्ट को दूसरे फैक दी सो आंध्रप्रदेश हैज स्विच्ट लिक्वर पोलिसी फ्रॉम प्रोहिबीशन टू रिस्ट्रिक्शन तो देखिए प्रोहिबीशन का मतलब क्या है जहां पर कुछ करने की कोई भी पोसिबिलीटी नहीं हो पूरी तरह से बंध हो आप कुछ नहीं कर सकते कोई भी उस प्रचेदम से रिस्टिक्शन यानि नियंत्रन में कनवर्ट किया जा रहा है अंध्रप्रदेश की बात करें तो गवर्णर है बिश्वभूशन हरीचंदन और यहां की कैपिटल है अम्रावती अम्रावती कैपिटल है याद रखेगा सिंगल एक फिलाल अच्छा अगर हम आंध्रप्रदेश की बात करें तो गुजराद के बाद बहुरत में जो सबसे कोस्ट लाइं है वो आंध्रप्रदेश की यहाद रखेगा साथी आंध्रप्रदेश को रत्न गर्भ इस नाम से जाना जाता है क्यों कि हहाँ पर आपको कई तरह की रोक और Alzheimer's की वरा दगारजुनसागर स्रीसलम टाइगर रिजर्व यह आंधरप्रदेश में है और यह इंडिया का लज्जेस्ट टाइगर रिजर्व है साती कोलेरू लेग पुलिकट लेग जो की आंधरप्रदेश और तमिलनाडु के बॉर्टर पर है और कुमकुम लेग यह भी या जिसे आप बोलते हैं Sithamma कोंडा यह आंद्रप्रदेश की हाइश्ट मांटेन पीक है आंद्रप्रदेश के साथ साथ यह इस्टर्ण गाट की भी हाइश्ट मांटेन पीक है इसको आप याद रखेगा विश्व परियावरंड दीवस के लिए 2021 का थीम क्या है यह आपको बताना है तो सही जवाब होगा option D so re-imagine, recreate, restore यह word environment day 2021 का theme है और यही theme राद दिया है United Nations की जो website है वहाँ पर और साथी आपको यह भी जानना चाहिए कि 5th June को यह मनाया जाता है word environment day और इस बार देखिए हर साल कोई ना कोई country इसकी host दी जाती है तो इस बार जो hosting country है यह है पाकिस्तान देखिए 1972 में एक Stockholm conference हुई थी तो इसका उद्देश है गया था जो भी organic pollutants है जैसे phenol है इस तरह के जो organic pollutants है इनको restriction करना इनके use को restriction करना तो उसी दोरान यह word environment day को establish किया गया था लेकिन दो साल बाद 1974 में 1974 में first word environment day बनाया गया था तब इसका theme था only one earth साथ यह आपको यह जानना चाहिए कि जो united nations environment program है UNEP इसने food and agriculture organization यानी फाओ के साथ मिलकर यह report भी जारी की है इसको आप याद रखेगा ecosystem restoration for people nature and climate अच्छा फ्रेंड जब बात हो रही है यहाँ पर environment की तो आपको यह भी जानना चाहिए कि जो 2021 से 2030 का जो दसक है जो decade है इसको united nations किस तरह से बना रहा है साथी united nations decade of healthy aging इस तरह से भी मना रहा है तो यह भी पूछ लेते हैं united nations की जो दसक है जो decades है उनको किस तरह से मनाया जा रहा है यह भी पूछ लिया जाता है options आपके सामने है और correct answer होगा option D so Dr. K.P. Krishnan headed the expert committee on variable capital company that recently submitted its report देखे इस बारे में जान लेते हैं तो इसका उद्देश कहरा है इस कमिटी का इस कमिटी का उद्देश यह रहा है कि जो भारत में international financial services center है तो यहाँ पर जो variable capital companies है क्या इनकी feasibility है क्या यह काम कर सकती है यह इस पर जो है इसका मुद्दर आए अब यह variable capital companies क्या है देखे variable capital companies का मतलब यह है जो भी मान लीजिए बाहर की कोई company है ठीक है वो भारत में invest करना चाती है या वो भारत में अपना fund जो है लगाना चाती है तो उसके fund को manage करती है variable capital companies दूसरी देशों के जो fund आते हैं या फिर अपनी company के भी fund हो सकते है उसमें ठीक है तो उसको manage करती है तो एक तरह से आप यह कह सकते है कि इसको ठेगा दे दिया जाता है कि आप हमारे fund को manage कीजिए तो उसको बोलते है variable capital companies तो इसमें कही तरह के fund हो स Capital Companies अच्छा जब बात हो रही है यहाँ पर International Financial Services Centers Authority की तो आपको यह जानना चाहिए कि इसको IFSCA Act 2019 के तहद बनाया गया था, यह एक Statutory Body है साथी इसका जो है किसलिए बनाया गया था, देखे जो भी भारत में Financial Products हैं या Financial Services है या Financial Institutions है तो उनके Development और Regulation के लिए इसको बनाया गया है साथी इसके Chairman है, NJ ती स्री निवास यह पहले ही Chairman है, ठीक है यह आप याद रखे है और इसकी Location है Gift City, गांधी नगर गुजरात में सतत योजना किस मंत्राले द्वारा सुरू की गई थी Options आपके सामने है सही आंसर होगा, Option D So, सतत इसकीम was launched by Ministry of Petroleum and Natural Gas देखे, किस लिए चर्चा में है सतत की आप पहले तो Full Form जान लीजिए Sustainable Alternative Towards Affordable Transportation Scheme यह इसकी Full Form है तो इसका उद्देश है क्या है इसका उद्देश है कि जो Compressed Bio Gas है इसका Production Plant जो है Set Up करना इसका उद्देश है और साथी इसका उद्देश है यह भी है कि 2023 तक 5000 प्लांट्स की साहिता से 15 million metric ton MMT जो है Compressed Bio Gas का उत्पादन करना इसका उद्देश है तो और यह सतत स्कीम यह 1 October 2018 को launch की गई थी हमने इसका Question क्यों लिया है क्यों हमने Question Frame किया है क्योंकि हाली में यह चर्चा में रही है क्योंकि जो अलग-अलग जो यह Companies है HPCL है, BPCL है, Gale है, IGCL है Indian Oil है तो इन सभी ने एक Corporation Agreement इसके लिए Sign किया है इसी स्कीम के लिए Corporation Agreement Sign किया है ठीक है तो इसलिए मैंने आपको बताया है साथी Union Minister of Petroleum and Natural Gas and Steel यह है, Darmendra Pradhan भारत ने किस संगठन के सभी सतस्वे के बीच Mass Media के छेत्र में सहयोग पर एक समझोते पर हस्ताक्षन अनुमोधन को मंजूरी दी है Options आपके सामने है और सही आंसर होगा Option C So, India has signed and ratified an agreement on cooperation in the field of Mass Media between all the member states of SCO Mass Media आप जानते होंगे यानि कि ऐसी Media Technology जिससे की Information पास हो से के एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तब जैसे की Print Media हो गई और आपकी Broadcasting हो गई जैसे TV, Radio, यह सब भी Digital Media होगी जैसे की YouTube जो भी Online Platform होते है तो इनको Mass Media बोलते है तो इसी के Cooperation में ये Agreement sign किया गया है जो भी Shanghai Cooperation Organization जो है SCO इसको बोलते हैं इसके Member States के बीच में अच्छा जब बात हो यह SCO की आपको यह जानना चाहिए कि Full Form क्या है SCO की Shanghai Cooperation Organization इसका Headquarters बेजिंग चाइना में है और कब क्रियेट किया गया था देखिए 15 जून 2001 जून 2001 में इसको एनाउंस किया गया था लेकिन ये लागू कब से हुआ 19 September 2003 से इसकी Official Language Chinese and Russian है और इंडिया ने 2017 में इसको जोईन किया था पाइस्तान ने भी तभी जोईन किया था और इसकी Supreme Decision Making Body का नाम है Heads of State Council HSC साथी Friends आप यहां पर सबसे इंपोर्टेंट बात यह है कि इसकी Permanent Bodies क्या-क्या है एक तो SCO का Secretariat है जो की बीजिंग चाइना में है दूसरा आपके लिए सबसे इंपोर्टेंट है RATS यानि Regional Anti-Terrorist Structure ये ताश्कंत उजबेकिस्तान में इसका Headquarters है तो पूछ ले जाता है एक्जाम में कि जो RATS है RATS ये किस Organization से संबंदित है G7, G20, BRICS या फिर SCO, या शार्क तो याद रखेगा ये SCO से संबंदित है Artificial Intelligence संचालीद प्लेटफॉर्म का नाम बताईए जो WhatsApp पर सुरुआती COVID के मामले में सिग्र कारवाई करने की सुविधा प्रदान करेगा सही आंसर होगा Option A So X-Ray SETU is the AI-driven platform that will facilitate early COVID interventions over WhatsApp देखे एक Not-for-profit Foundation है Art Park यानि AI and Robotics Technology Park इसको जो IISC Bangalore है इसके द्वारा इस्थापित किया गया था तो इसने एक Health Tech Startup है निरमाई इसके साथ मिलकर X-Ray SETU इसको डिजाइन किया है तो देखे इसका मतलब क्या है जो Rural Doctors है ठीक है वो क्या करेंगे जो X-Ray है किसी व्यक्ति का उसको उसकी Image ली उन्होंने उसकी Photo ली तो उसको WhatsApp पर जो X-Ray SETU ये number है इस पर इसको Send कर देंगे अब यहां से जो वो Image है वो किसी जो भी Technician है जो Lab Technician है उसके पास चला जाएगा अब वो Lab Technician जो है पुरी रिपोर्ट उसकी X-Ray की पुरी रिपोर्ट जो है फिर से डॉक्टर के पास बेज देगा तो ये इसका फायदा है WhatsApp द्वारा भारत के लिए इस शिकायती अधिकारी के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है Options आपके सामने है और सही आंसर होगा Option B So परेस B. लाल Has been appointed as the grievance officer for India by WhatsApp देखे जो अभी हाल है में Government of India ने जो Digital Media Ethics Rule जो 2021 इनको जो इशू किया था तो उसके तहत ये grievance officer जो है न्यूक्त किये गए हैं आपको पता अभी होगा कि WhatsApp और Government of India में जो है थोड़ी खीचातानी इसी बात को लेकर चल रही थी वो इसलिए चल रही थी मैं आपको short term बता देता हूँ देखे बात क्या थी कि आप जानते हैं कि जो ये WhatsApp है इसका end-to-end encryption encryption ठीक है encrypted है end-to-end encrypted जो है इनकी chat रहती है यानि केवल आप पढ़ सकते हैं और जिसको आप भेज रहे हैं केवल वो पढ़ सकते हैं इसमें कोई भी third party involved नहीं होती है जो आपके message को पढ़ ले लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है जो हमने पुरी टेकनलोजी बनाई है जो software हमारा बना हुआ है ये end-to-end encrypted है यानि हम इसको केवल वही पढ़ सकता है अगर हम इसको पढ़ने जाएंगे तो हमारा उद्देश्य ही खतम हो जाएगा लोगों की privacy ही नहीं बशेगी तो अगर हम किसी first originator को जो है इसमें ढूंडने लगे तो हमको सब के मेसेज पढ़ने पढ़ेंगे तो इससे क्या होगा जो हमारा sole purpose है वह खतम ही हो जाएगा और privacy जो है कोई मतलब ही ने रहीएगी तो इस बात पर जो है थोड़े बहुत खीशतानी चल रही थी तो यही बात थी अच्छा और whatsapp ने का है कि grievance officer waatthesupport.whatsapp.com यह जो email id है इस पर आप जो है अपना जो भी आपकी शिकायत है whatsapp से related ठीक है उसके contents related तो इस पर आप भेज़ सकते हैं और साथी अगर आपकी जो शिकायत है वह किसी इस तरह से इस तरह से matter से related है जा पर किसी individual के private areas या फिर partial nudity या फिर कोई sexual act से related कोई इस तरह की चीजे whatsapp पर circulate हो रही है तो whatsapp को 24 गंटे के अंदर अंदर उसको हटाना होगा और अगर इसके अलावा कोई और issues हैं जो की सही नहीं है तो उसको 36 गंटे के अंदर हटाना होगा जिस पर कोई objection हो साल 2027 और 2031 ICC Pruce Cricket World Cup में कितनी टीमें भाग लेगी options आपके सामने है और correct answer होगा option C 14 teams will be participating in the year 2027 and 2031 ICC Men's Cricket World Cup ठीक है अच्छा तो 14 teams लेने वाली है 14 teams participate करने वाली है जो 2027 और 2031 का जो ICC Men's Cricket World Cup होने वाला है और जबकि ICC Men's T20 World Cup होगा इसको अब 20 team इसमें खेलेंगी और 2024, 2026, 2028 और 2030 में इसको host किया जाएगा साथी आपको भी जानना चाहिए कि जो Champions Trophy है ये 2025 और 2029 में खेली जाएगी और 8 team इसमें participate करेंगी साथी ICC World Test Championship Finals ये 2025, 2027, 2029 और 2031 में host किये जाएगे और 2019 का जो World Cup होगा था उसमें केवल 10 team होने भाग लिया था और अब जो है इसको 14 team में expand कर दिया गया है अगर हम बात करें ICC की यानि International Cricket Council के अगर बात करें तो Chairman है Greg Barclay CEO है Manu Sahani Headquarters है दुबाई UAE में और motto है Cricket for Good रक्षा मंत्राले ने 11 airport surveillance radar की खरीद के लिए किसके साथ एक अनुबंद पर हस्ताक्षर किये options आपके सामने है और correct answer होगा option D So Ministry of Defense signed a contract with Mahindra Telefonics Integrated Systems for Procurement of 11 airport surveillance radars तो खुद में ही self-explanatory question है तो airport surveillance के लिए airport surveillance radars के खरीदने के लिए Ministry of Defense ने Mahindra Telefonics Integrated Systems Limited के साथ एक MOU review पर साइन किया है तो 323 करोड रुपे का यह पूरा agreement साइन हुआ है कौन सा राज्य नई उडान योजना के तहत जरूरत मंदो को मुफ्थ sanitary pad प्रदान करेगा options आपके सामने है और correct answer होगा option B पंजाब प्रवाइड free sanitary pads to needy under new ुडान scheme देखे उडान नाम से कई तरह की schemes है central government की भी है उड़े देश काम नागरी ठीक है कुछ states में भी ऐसी तरह से schemes जिन में free sanitary napkins दे जाते हैं जो भी needy girls है या फिर women है उनको पंजाब के अगर बात करें तो governor है वीपी सिंग बदनौर chief minister है captain Amrinder Singh capital है चंडिकड अगर हम पंजाब से चुड़े हाली के current affairs की बात करें तो पंजाब के CM करोना मुक्त पिंड अभियान इसको सुरू किया था साथी पंजाब cabinet ने आशिरवाद scheme के तहट जो राशी दी जाती है उसको 21,000 से 51,000 रुपे कर दिया था तो याद रखेगा आशिरवाद scheme यह जो है जो low income families की जो जो लड़किया है उनकी शादी के लिए दी जाती है राश्ची साथी पंजाब CM ने हाली में PR Insight इस तरह की mobile app को लोंच किया था साथी आई रखवाली app इसको लोंच किया था और हर घर पानी हर घर सफाई इस mission को लोंच किया था साथी mission लाल लकीर इसको भी लोंच किया था और पंजाब का भी 23 डिस्टिक मना है मलेर कोटला साथी पंजाब CM ने DG Nest इस app को भी लोंच किया था भारती Global समर्थित OneWeb ने हाली में कितने नए LEO उपगरे लोंच किये, options आपके सामने है और correct answer होगा option C So, भारती Global Pact OneWeb has recently launched 36 new LEO satellites, भारती Global Pact Pact का मतलब है कि जो OneWeb है इसमें Majority Shared जो है भारती Group के हैं ठीक है भारती Group के हैं और United Kingdom की जो Government है उसके हैं तो इन्होंने 36 satellites launch की है आपको बता दे कि जो यह OneWeb है यह एक Low Earth Orbit Satellite Communication Operator है तो यह क्या करता है जो Broadband Satellite Internet Service है उसको प्रवाइट कराता है तो रहिषया से इसको launch किया गया है इन Satellites को साथी आपको भी जानना चाहिए कि 5 to 50 service यह किसे संबंदित है यह OneWeb से संबंदित है तो इसका टार्गेट क्या है जो connectivity है उसको UK, Alaska, Northern Europe, Greenland Arctic seas and Canada में expand करना साथी OneWeb का Headquarters London United Kingdom में है International Association of Ultrarunners Council में ACI पर्थिनिधी के रूप में किसे चुना गया है तो यह चुना गया है भारत के नागराच अडिका को ठीक है किसमे International Association of Ultrarunners Council देखे आपने मेराथन सुनी होगी फिर उसी से आगे आती है एक Ultra Running मेराथन में कितनी डिस्टेंस कवर करनी होती है 42.2 km तो इसके आगे अगर आप इससे ज्यादा की डिस्टेंस कवर करते हैं तो उसको बोल दिया जाता है फिर Ultra Running क्रिसी उपच के परिवहन के लिए किस राज्य या केंदर सासित परदेश इस ने Go Air के साथ समझता ग्यापन पर हस्ताक्षर किये है औप्शन आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा option D जम्मो एंड कश्मीर साइंड एन MOU विद गो एयर फोर ट्रांसपोर्टेशन ओफ एग्री प्रोड्यूस तो जो भी agriculture प्रोड्यूस है उसको एक जगह से दूसरे जगह भेजने के लिए जो एयर है इसके साथ जम्मो एंड कश्मीर गवर्मेंट ने हस्ताक्षर किये हैं एक MOU पर capital है जम्मो एंड कश्मीर की स्रीनगर summer capital है और जम्मू है winter capital साथ यह आपको भी जानना चाहिए कि जम्मो एंड कश्मीर है यह union territory as a केंद्र सासित प्रदेश कब से अस्तित्यु में आया 31 October 2019 से ठीक है इस से पहले राज्य था और डल लेके आपर है वूलर लेके आपर है और मांसर लेके आपर है हाल ही में किस देश ने partnering for green growth and global goals 2030 सम्मिलन की मेजबानी की options आपके सामने है और correct answer होगा option D so South Korea recently hosted the partnering for green growth and the global goals 2030 summit तो South Korea की जो capital है इसने इस summit को जो है host किया है P4G यानि partnering for green growth and the global goals 2030 summit और इसका वही उद्देश राए कि hydrogen को as a fuel use किया जाए future में भी और अभी भी और यह hybrid format में इस summit को किया था hybrid format में अगर कोई summit को host किया जाता है उसका मतलब यह होता है कि online भी host की गई है और जो है in person भी होस्ट की गई है यानि कि कुछ लोग जो है in person भी मौजूद थे यानि physically भी present थे और कुछ person online जुड़े हुए थे तो उसको बोलते है hybrid format में ना तो completely online और ना ही completely in person अपरेल 2021 सितंबर 2021 तक के लिए सरकारी प्रतिभूतियों और राज्य विकास रिण में संसोधित FPI सीमा क्या है options आपके सामने है और correct answer होगा option D तो 10,14,957 करोड रूपीज is the revised FPI limit in government securities यानि GSEX and state development loans SDLs for April 2021 to September 2021 important question है देखिए तो Reserve Bank of India ने FPI limit set की है ठीक है किसके लिए जो government securities or state development loans है इनमें investment के लिए तो कितना क्या है 6% government securities के लिए और 2% है state जो यह आपका state development loans है इसके लिए और out of किसका क्या है जितनी total amount की government securities issues issue की गई है जितने उसके share holders है जितनी amount की issue की गई है तो उसके 6% ठीक है उसके 6% कर सकते है government securities में invest और उसके 2% कर सकते है state development loans में invest कौन कर सकते है foreign portfolio investors देखे FDI और FPI foreign direct investment यानी FDI foreign portfolio investors यानी FPI इन दोरों में अंतर होता है FDI का मतलब क्या होता है मान लिजे कोई भार की ex company है तो वह भारत में आकर किसी manufacturing unit को खरीद ले रही है या फिर उसमें majority हिस्सेदारी ले रही है उसमें उसके ज्यादातर हिस्सेदारी हो रही है यानी कि ownership से related है आपने भारत में आकर कोई अपना plant लगा लिया तो वह FDI के अंदर आएगा आपने भारत में आकर किसी company में majority stake ले लिये तो वह आपका FDI के अंदर आएगा जैसे कि 2018 की बात करें तो walmart ने 77% जो है stake ले लिये थे flip card में तो इसका मतलब FDI था और अगर हम FPI की बात करें foreign portfolio investors की अगर हम बात करें तो इसका मतलब होता है कि एक short term invest आप कर रहे हैं यानि कि आप stocks में invest कर रहे हैं और फिर bonds में आप invest कर रहे हैं ठीक है यहाँ पर आप किसी चीज के ownership नहीं लेते हैं आप इस तरह का invest करते हैं ताकि आप easily जो है उसको खरीद सके और फिर उसको जो है बेच भी सके ठीक है इसका उत्देशे जाहतर यह रहता है कि आप जल्दी से जल्दी quick return आपको मिल सकें जबकि जो FDI है उसका मतलब रहता है आप long term investment कर रहे हैं साथ यह आपको यह भी जानना चाहिए कि जो FPI limit यह 31 मार्ट 2021 तक जो थी यह थी आपकी 9,4,280 करोड रुपे और अब इसको revise कर दिया गया है अपरेल 2021 से सितंबर 2021 तक अब कितना कर दिया गया है 10,4,957 करोड रुपीज निमली खित में से किस इसने अमित जैन को मुख्य जोखिम अधिकारी CRO किया है options आपके सामने है और correct answer होगा option B भारत पे has appointed अमित जैन as Chief Risk Officer CRO और आपको बता दे कि जो भारत पे है इसके जो founders है यह अशनीर ग्रोवर और शाच्वत नकरानी है जो अशनीर ग्रोवर है यह इसके CEO है भारत पे के Reserve Bank of India के नुसार भारत की GDP वित्वर्स 2021 के दोरान कितने परतिशत की दर से बढ़ेगी options आपके सामने है और correct answer होगा option B So as per the Reserve Bank of India इंडिया's GDP to grow at 9.5% during fiscal year 21-22 या financial year 21-22 देखे friends RBI की monetary policy में यह decision लिया गया है monetary policy क्या होती है economy में money supply को control करना कैसे interest rates को जो बढ़ा कर या घटा कर या फिर जैसे हैं वैसे ही रख कर ताकि price stability बनी रहे और GDP grow करे तो यह सभी मकसद रहता है RBI की monetary policy का तो इसके लिए RBI क्या यूज करती है open market operation, CRR, SLR bank rate, repo rate reverse repo rate इन सभी instruments को यूज करती है अच्छा अब देखे जो यह RBI की monetary policy है इसकी अध्यक्षता की है RBI की governor सक्तिकांत दासने और इनके अलावा और कौन-कौन से इसमें member हैं डॉक्टर शेशांक बीडे और डॉक्टर आसीमा गोयर प्रोफेसर जेंत आरवर्मा डॉक्टर मृदुल के सागर और डॉक्टर M.D. पात्रा अच्छा साथ ही आप यह जानेगा इस monetary policy में Reserve Bank of India ने का है कि हम accommodative stance लेंगे इसका मतलब क्या है accommodative stance का मतलब होता है that there is room for lowering interest rates in the future to revive growth and demand in the economy यानि की आगे in future हम जो है interest rate जो भी है policy rates है उनको कम कर सकते हैं ठीक है उसके लिए room है इसका मतलब होता है accommodative यानि आगे interest rate कम किये जा सकते हैं अगली बार जब भी monetary policy announcement होगा उसमें कम किये जा सकते हैं अच्छा इसी की तरह एक होता है neutral neutral का मतलब होता है अगर RBI कहता कि RBI maintains a neutral stance तो उसका मतलब होदा कि हम जो interest rates हैं उनको low भी कर सकते हैं और उनको high भी कर सकते हैं उसका मतलब ये रहता है अच्छा तो और Reserve Bank of India ने ये कहा है कि financial year 21-22 में 9.5% से इंडिया की GDP ग्रो करेगी साथी और कौन-कौन से कहा है देखिए policy rate जो policy repo rate है इसको 4% रखा है reverse repo rate को 3.35% रखा है marginal standing facility rate जिसे MSF rate भी बोलते हैं इसको 4.25% रखा है bank rate को 4.25% रखा है साथी CRR cash reserve ratio को 4% रखा है और SLR यानि statutory liquidity ratio इसको 18% रखा है देखिए friends मैं आपको short में इन सब को बता देता हूँ क्योंकि अगर detail में बताएंगे तो काफी time लग जाएगा इसमें देखिए repo rate क्या होता है bank जो होते हैं reserve bank of India से जो short term basis पर जो borrow करते हैं जो money borrow करते हैं उसको बोलते है repo rate और इसके लिए जो bank होते हैं ये government security जिसे GSEC बोलते हैं इसको collateral के रूप में RBI के पास रखता है और repurchasing agreement यहाँ पर sign किया जाता है reverse repo rate क्या है इसका उल्टा है जो banks के पास जो additional fund है RBI इसको अपने पास रख लेता है या borrow कर लेता है और ये जो repo rate होता है reverse repo rate ये जो repo rate है इससे कम ही होता है ठीक है इसको आप इस तरह से कह सकते हैं कि reserve bank of India bank से borrow कर रहा है और उपर repo rate में आप कह सकते हैं कि जो bank है वो reserve bank of India से borrow कर रहा है और बदले में government security भी collateral रख रहे हैं RBI के पास तीसरा है marginal standing facility rate ठीक है इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ कि जब bank ऐसा लगे कि बिल्कुल exhaust हो गए है जब उनको emergency की जुरूत पड़ जाए तब में overnight loan लेते है Reserve Bank of India से यानि एक दिन का loan आप कह सकते हैं लेते हैं और इस पर जो rate चार्ज किया जाता है काफी high होता है यह repo rate से भी ज्यादा होता है तो देख सकते हैं 4.25% होता है next आपके पास bank rate तो bank rate में क्या होता है bank rate में भी वही होता है कि Reserve Bank of India से bank जो है loan लेते हैं लेकिन इसमें कोई भी security नहीं bank को रखनी पड़ती है RBI के पास जैसे की repo rate में रखनी पड़ती है government security collateral group में ऐसा bank rate में नहीं रखना पड़ता है लेकिन bank rate भी आप देखिए कि higher होता है repo rate से जादा होती है ठीक है तो यह दोनों MS, F rate और bank rate यह दोनों ही हाई होती है repo rate से और दोनों के मैंने आपको अंतर भी बता दिया फिर है CRR यानि cash reserve ratio इसका मतलब क्या होता है देखे banks के पास जो भी bank को क्या करना पड़ता है ऐसा नहीं है कि bank के पास जितना भी पैसा है उसी को वह loan में दे ठीक है तो bank कुछ हिस्सा जो है RBI के पास रखता है cash में लेकिन यह cash जो उसने RBI के पास रखता है इस पे RBI उसको कोई interest नहीं देता है इसका मतलब bank को कोई profit नहीं होता है नहीं उस पैसे को bank किसी loan में दे सकता है लेकिन कुछ पैसा RBI के पास रखना पड़ता है उसे emergency के लिए यह है SLR ठीक है statutory liquidity ratio तो SLR का मतलब क्या होता है सेम वही जैसे CRR का है ठीक है कुछ ना कुछ हिस्सा bank को RBI के पास रखना पड़ता है लेकिन यहाँ पर जो है gold के रूप में रख सकता है government securities के रूप में रख सकता है ठीक है और यहाँ पर जो है एक और इडिफरेंस है CRR और SLR में जो यहाँ पर securities bank SLR के थूँ जो securities reserve bank of India के पास रखेगा तो वहाँ पर उस पर इंटरस्ट भी अर्ण करता है जबकि CRR में जो उसने money रखी हुए उस पर कोई interest reserve bank of India नहीं देता है तो इन दोनों में यह अंतर है आगे बढ़ते हैं Research Design and Standards Organization यानि RDSO किस मंत्राले के तहत काम करता है Options आपके सामने है और correct answer होगा Option C So Research Designs and Standards Organization works under Ministry of Railways तो यह किस लिए news में है देखिए Research Designs and Standards Organization यानि RDSO यह Indian Railways के अंतर आता है यानि Ministry of Railway के अंतर आता है और यह One Nation One Standard Mission के तहत जो है पहला institute हुआ है जिसको SDO Declare किया गया है SDO मतलब Standard Developing Organization और यह जो इसको Certify किया गया है यह 3 साल के लिए किया गया है 3 साल के बाद फिर से Renew किया जा सकता है पहले मैं आपको बता दूँ आगे बढ़ने से पहले किसका मतलब क्या हुआ SDO का मतलब क्या हुआ अच्छा पहले हम सभी पॉइंट देख लेते हैं उसके बास समझ जाएंगे इसको देखिए One Nation One Standard Mission यह 2019 में शुरू किया गया था यह आप जा देगा Standard Developing Organization Scheme यह इसी के अंदर आ दी है One Nation One Standard Mission के अंदर और जो यह Standard Developing Organization Scheme है यह BIS आपने नाम सुनाओगा Bureau of Indian Standards जो की Ministry of Consumer Affairs, Food and Public Distribution के अंतरत कारी करती है इसके दुआरा यह Recognition दिया जाता है SDO का यानि Standard Developing Organization का दिया जाता है और साथी आपको बता देगी जो यह Research Design and Standard Organization है यह लखनो में लोकेटेड है और Indian Railways के लिए जो है Standard यह जो है तैय करती है अब आपको बताते हैं कि Standard Developing Organization इसका मतलब क्या हुआ जो यह IDSO है इसको SDO जो चुना गया है इसका मतलब क्या हुआ है Standard Developing Organization का मतलब क्या हुआ है देखिए एक example समझते हैं दो example समझते हैं मानली जी किसी A नाम की company ने कोई external hard drive बनाई है तो वो जो company B है उसके computer में भी सही कारे करनी चाहिए इस तरह का standard बनाया जाए मानली जी दूसरा example समझते हैं BP देखते हैं आप BP जांचते हैं या उसको major करते है BP को वो जो machine आती है ठीक है उसके through major करते है अब उसमें कोई reading आई same reading आई ठीक है कुछ भी error नहीं रहे तीसरा example हम देख सकते हैं मानली जी आप ऐसे समझे जो हमारे कपडे होते हैं कुछ कपडे ऐसे होते हैं जिनमें आप इस्तरी नहीं कर सकते यानि iron नहीं कर सकते उनको press नहीं कर सकते तो उन पर एक निशान बना रहता है कि इन्हें जो है आप iron नहीं कर सकते हैं आफिर इस तरी उन पर नहीं कर सकते हैं तो इस तरह की जो भी कपडे हैं सब पर एक ही तरह का निशान बना रहे ऐसा ना हो कि किसी कपडे पर कैसा निशान बना है तो इस तरह के जो मापदंड जो तैय करती है उनको बोलते है Standard Developing Organization तो अब इस स्कीम के तहत इसी तरह के Standard बनाए जा रहे हैं कि जो भी छेत रहे हैं जो भी फिल्ड है सब में एक ही Standard रहे ऐसा नहों कि अलग-अलग Standard बनाए जाएं तो इसी स्कीम के तहत जो Research Design and Standard Organization है ये पहला Institute बन गया है जिसको STO डिकलेर किया गया है इसके बाद अब और भी आने वाले हैं ठीक है वो देखेंगे जब भी आएंगे आगे बढ़ते हैं SDG India Index 2021 में कौन सा राज ये सिर्स पर है Options आपके सामने है और Correct answer होगा Option A So Keral Topped the SDG India Index 2020-21 देखिए इससे पहले हम इस Question में आगे बढ़ें पहले आपको ये जान लेना चाहिए कि SDG का मतलब है Sustainable Development Goals तो ये 17 Goals हैं और 2030 तक इने पूरा करने का लक्ष रखा गया है United Nations General Assembly द्वारा इनको 2015 में Adopt किया गया था या इनको आप कहते हैं Agenda 2030 30 ये आप याद रखेगा अच्छा ये 17 Goals जो है ये पूछ ले जाते हैं कि Goal No.1 क्या है SDG Goal No.2 क्या है देखिए इसमें जो Important है ये Goal No.1 है एक तो No Poverty दूसरा है Zero Hunger और इसमें Goal No.4 है Quality Education फिफ्थ है Gender Equality और आपका 6 है Clean Water and Sanitation और इसके बाद आपका 13 है Climate Action ये सभी आपके लिए काफी Important है अब देख लिए Friends इस Question का मतलब क्या है देखिए नीती आयोग ने SDG India Index and Dashboard 2020-21 Partnership in the Decade of Action इस Report को launch किया है किसके द्वारा नीती आयोग के द्वारा कौन सा Edition है Third Edition है पहला Edition 2018 में launch किया गया था और नीती आयोग ने इसको United Nations India के साथ मिलकर बनाया है अचा इसमें 16 goals इन्होंने cover किये हैं और उसके लिए 115 indicators इसमें चुने गए हैं ये आप याद रखेगा अचा तो इसमें States और Union Territories को एक score दिया गया है जिन भी States ये Union Territories का score 0 से 49 के बीच में उनको aspirant का आगया है और जिनका 50 से 64 के बीच में score है उनको performer का आगया है जिनका 65 से 99 के बीच में score है उनको frontrunner का आगया है और जिनका 100 score है उनको achiever का गया है तो 100 किसी का नहीं है इसलिए कोई भी state achiever की category में नहीं रखा गया है इस index के through अब देखिए और यहां पर यह भी कहा गया है कि जो इंडिया का overall SDG score है यानि जो sustainable development goal score जो है यह 6 point से improve हुआ है यानि 6 point बड़ा है कब से compare कर रहे हैं 2019 में 60 था और अब 2021 में 66 हो गया है तो यह आप याद रखिएगा पूछ ले जाता है कि भारत का जो overall SDG score है निती आयो की रिपोर्ट के नुसार वो कितना है 2000 बीसी किसमें तो answer होगा 66 देखिए friends top 5 states हम देख लेते हैं केरल का score 75 है जैसे मैंने आपको भी पीछे बताया कि score दिया गया है states को कि किस तरह से वे जो यह sustainable development goals हैं उनमें किस तरह से यह खरे उतर रहे हैं किस तरह से उनको अपना पा रहे हैं तो केरल इसमें पहले number पर है फिर हिमाचल पर्देश और तमिल नाडू है अपने state का आप याद रखेगा जिन भी state से हैं ठीक है कोई अगर आप में से हिमाचल पर्देश का है तो याद रहेखेगा आपका हिमाचल पर्देश दूसरे number पर है केरल पहले number पर है तमिल नाडू भी दूसरे number पर है आंद्र पर्देश गोवा करनाटक उत्राकंड यह तीसे number पर है इन सभी का score 72 है फिर सिक्किम है फिर महार इस यानि सबसे ज्यादा तरेक्की किस ने किये अपने score में अगर हम प्रिवियस ली उससे बात करें जो प्रिवियस यह लॉंच किया गया था उसके comparison में अगर हम बात करें 2019 से comparison में तो सबसे ज्यादा तरेक्की किये मिजोरम ने इसने अपना score 12 अंकों से बढ़ाया है उसक पर रही है, गोल नमबर टु है, जीरो हंगर, तो इसमें केरल नमबर वन पर रहा है, और चंडिगड इसमें, केरल इसमें नमबर वन पर रहा है, और चंडिगड जो यूटी है, यह नमबर वन पर रही है, उसके बाद है आपका इसी तरह से, गोल नमबर तीन, इसमें गुज फजराथ और डैली यूट यूटे गोल फॉर कॉलिटि एजूकेशन इन hai kerelo चंडीगर नूबर वन पर रहे हैं इसे तरह से गोल नॉबर फाइव जेंदर उक्वालिटी ठीक छतिसग dew अंडमा निकोबार आईलेंड नं bats नandan पर रहे हैं किस गोल पर नमबर वन में है, तो decent work and economic growth में नमबर वन पर है, कोई अगर आप में से मान लीजिए गुजरात से है, तो याद रिखेगा आप लोग good health and well being, ये वाला जो गोल है, goal number 3, इसमें आप number 1 पर है, इसी तरह से ये है, देखे, गुजरात जो है, goal number 9, industry, innovative and infrastructure, इसमें भी number 1 पर है, मेगाले किसमें number 1 पर है, जो goal 10 है, reduce inequality, तो ये सभी याद करने की जरूत नहीं है, कुछ important है आला कि इसमें, जैसे no poverty में कौन सा state number 1 पर है, इस तरह से पूछा जा सकता है, और zero hunger में कौन सा state है, ये पूछा जा सकता है, ठीक है, तो इस तरह से पूछा जा सकता है, साथी बाकी के states ही है, goal number 11, sustainable cities and communities, इसमें पंजाब number 1 पर है, इसमें friends आपके लिए ये काफी important रहेगा, climate action, ठीक है, क्योंकि ये रिपोर्टी climate action से जुड़ी हुए है, तो पूछा जा सकता है, कि climate action, जो goal number 13 है, इसमें कौन सा state top पर है, तो इसमें OD सा top पर है, ये आप याद रखेगा, अंतराष्टि डेरी महासंग के बोर्ड के लिए सर्वसम्मदी से किसे चुना गया है, options आपके सामने है, और correct answer होगा, option A, so R.S.O.D. has unanimously been elected to board of International Dairy Federation, unanimously का मतलब होता है, सर्वसम्मदी से, बिना किसी opposition के, तो Dr. R.S.O.D., ये managing director है, गुजरात cooperative milk marketing federation limited यानी अमूल के, तो इनको जो है, International Dairy Federation, इसके board में elect किया गया है, साथी आपको ये भी जानना चाहिए, जब यहाँ पर dairy की बात हो रही है, तो National Dairy Research Institute कई बार exam से पूछा जा चुका है, अलग-अलग exam में की कहां पर located है, तो करन आपके सामने है, और correct answer होगा option C, so जो Indian men's hockey team की rank है, जो latest F.I.H. hockey ranking है, इसमें 4th rank है, भारत की जो पुरुष खिलाडी है, उनकी, तो F.I.H. यानि International Hockey Federation, तो इसमें जो hockey में rank है, men's team की 4th है, और women's team की 9th है, अगर हम बात करें, top 3 team की, तो देखिए, men's में Belgium number 1 पर है, women में न Netherlands number 1 पर है, और दूसे नंबर पर है, Australia, अगर men's की बात करें, और women की बात करें, तो Argentina दूसे नंबर पर है, तीसे नंबर पर है, Netherlands, men's की category में, और women's category में, Australia, तीसे नंबर पर है, साथ ही जब बात हो रही है, होकी की, तो आपको यह भी जानना चाहिए, कि जो यह FIH है, जिसके हम बात कर रहे हैं, International Hockey Federation, तो इसमें जो है, नरिंदर बत्रा, यह भारत के हैं, इनको इसका प्रेजिडेंट फिर से रिलेक्ट किया गया है, यह हमने पढ़ा था, और जो भा आप याद रखिएगा, देखे फ्रेंट, जल्दी जल्दी मेरे को इसलिए बताना पड़ रहा है, क्योंकि आप में से कई, एसा कहना है, कि वीडियो लंबी हो रही है, क्योंकि मैं बिलीव करता हूं कि अगर आप लोग अपना समय निकाल कर आ रहे हैं, तो अच्छे से इंपेक्टफुल रहनी चाहिए, तो कोशिस करेंगे, फिर से हम 15-20 मिनिट वाली लिमिट में आ जाएं, किस बैंक ने 2021-32 तक कार्बन नीट्रल बनने की परतिबद्धता चताई है, ओप्शन आपके सामने है, और करेक्ट आंसर होगा, ओप्शन D, So, HDFC Bank has committed to becoming carbon neutral by 2031-32, देखे, पहले तो आप यह जान लीजिए, कि carbon neutral का मतलब क्या होता है, देखे, यह आप देख सकते हैं, carbon neutral का मतलब होता है, जितनी भी आप greenhouse gases, जितनी भी आप, उतसर्जन कर रहे हैं, ठीक है, उतना ही आप उनको घटा भी दीजे, यहाँ पर आप emission निकल रहा है, CO2 emission निकल रहा है, ठीक है, तो यह सब इमेशन निकल रहा है, आप इनको किस तरह से अप कम कर रहे हैं, आपने आपर wind power plant लगाए हैं, solar power plant लगाए हैं, उससे क्या हो रहा है, आपकी energy जो है, यह green energy generate हो रही है, यानि आप balance करके चल रहे हैं, यहाँ पर देख है, कि हम जो है, कोई अगर हम से e-vehicle लेने आएगा, तो हम e-vehicle पे, e-vehicle के लिए अगर loan लेने आएगा, तो हम उस पर कम interest rate चार्ज करेंगे, कोई अगर solar power plant लगाना चाहता है, उसके लिए अगर loan लेना चाहता है, तो हम उस पर low interest चार्ज करेंगे, तो HDFC bank इस तरह से जो है, अपना contribution यहाँ पर दिखाना चाहता है, और साथी HDFC bank के बारे में आप जानेगा, कि इसके MD and CEO है, सशीदर जगदीशन, और headquarter है, मूंबई में, यह friends इस image के back में आ गई, और यहाँ पर थोड़ा animation में लगाना भूल गया, तो जो पीछे लिखा हुआ था, वो मैंने आपको बोल कर बता दिया है, ठीक है, उसमें इतना ही important है, बाकी जो HDFC bank के MD and CEO है, सशीदर जगदीशन है, headquarters मूंबई में है, और इसकी tagline है, we understand your world, साथी याद रखेगा, कि HDFC bank ने जो common service center होते हैं, इनके साथ मिलकर, एक chatbot launch किया है, इवा इसका नाम है, साथी HDFC bank ने project future ready, इसको भी launch किया है, परदान मंत्री नरेंदर मोदी ने किस सहर में E-100 pilot project launch किया, options आपके सामने है, और correct answer होगा, option A, सब्सक्राइब मिनिस्टर नरेंदर मोदी launched E-100 pilot project in पूने, देहिए, प्राइम मिनिस्टर नरेंदर मोदी ने report of the expert committee on road map for ethanol blending in India 2020-2025, इसको launch किया है, किस दि word environment day के दिन इसको launch किया है, और यह जो भारत द्वारा जो event बनाए गया, यह word environment day event इसका theme रहा है, promotion of biofuels for a better environment, तो इसी के तहत, परदान मंत्री नरेंदर मोदी ने E-100, इस pilot project के थुरू, तीन location पर, पूने में तीन location पर, इस तरह के station इनोंने इनोगरेट किये है, अच्छा, आपको बता दे की E-100 का मतलब होता है कि ethanol, E-100 ethanol को ही कहते है, ethanol fuel को कहते है, अलग-alग range आती है, E-75 आता है, E-85 आता है, E-100 आता है, तो जो यह e-100 है, इसका मतलब होता है pure ethanol, ठीक है, 100% ethanol होता है, E-100 ethanol होता है, तो इस तरह के station इनोंने आपर launch किया है, पूने में तीन अलग लग जगा पर और आपको बता दें E20 अगर आप टर्म सुनें E20 तो E20 का मतलब है कि जो gasoline है या petrol में उसमें 20% ethanol की blending ethanol की mixing यानि 100 पार्ट में से 80 पार्ट अगर gasoline या petrol है तो 20 पार्ट उसमें ethanol है E20 इसका मतलब है जैसे E100 यहाँ पर मतलब है ऐसी E20 यहाँ पर इसका मतलब है यह मैंने आपको बता दिया कि E100 क्या है E100 क्या है एक bio fuel है यानि ethanol ही है और हाली में इंडिया ने जो है अपना जो ethanol blending का जो target है 20% blend करना चाते हैं ethanol को तो उसको अब 2025 कर दिया है ठीक है यह आप याद रखिएगा राष्ट्य वनस्पति अनुसंधान संस्थान CSIR NBRI कहां इस्तित है तो यह लखनों में इस्तित है किसलिए हमने question बनाया है क्योंकि national medicinal plant pod NMPS इसने national botanical research institute यानी CSIR NBRI इसके साथ एक MOU sign किया है किसलिए sign किया है भारत में जो medicinal plants हैं या herbs हैं इनके production और cultivation को बढ़ावा देने के लिए और जो national medicinal plant board है यह ministry of IUs के अंतरगत कारे करता है और national botanical research institute यह ministry of science and technology के अंतरगत आता है और इसकी location भी exam में पूछ ली जाती है कि national botanical research institute यह कहां पर इस देते तो याद रखेगा निम लिखित में से किसने convergence energy services limited CESL के साथ e-mobility समझोते पर हस्ताक्षर किये हैं सही answer होगा option D so NTPC has signed e-mobility agreements with convergence energy services limited CESL तो इस agreement के दहत क्या करेगा जो NTPC है यह electrical vehicles को lease पढ़ लेगा ठीक है अपने कारे के लिए lease पढ़ लेगा तो जो यह convergence energy services limited इस से लेगा जो यह friends convergence energy services limited है यानि CESL है यह 100% on subsidiary है किसकी EESL की यानि energy efficiency services limited की और अगर हम बात करें इसी की जो यह आपका CESL है तो इसके CEO और MD है महुआ आचारिय और NTPC के CMD आप जानते होगे गुर्दीप सिंग है यानि chairman and managing director गुर्दीप सिंग है हाल ही में भारत के पहले स्वदेश हाइड़ोग्राफिक सर्वेक्षण जहाज INS संध्यायक को सेवा मुक्त किया गया यानि डी कमिशन किया गया इसे भारतिय नोसीना में किस वर्ष कमिशन किया गया था सरी आंसर होगा option C तो इसको डी कमिशन कर दिया गया यानि इसको सेवा से रिटायर कर दिया गया है कावर नवल डोक्यार्ड विशाका पटनम में और आपको बता दें कि इसको डिजाइन और इसको बनाय गया था रियर एड्मिरल एफ एल फ्रेजर के द्वारा और भारतिय नोसेना में 26 वरवरी 1981 में इसको कमिशन किया गया था सेवा में लाया गया था और इस सिपने कई सारे ओपरेशन जो है भारत की ओड़ से किये हैं तो ओपरेशन पवन जिसमें सिर्लंका को हमने सायत अपरदान की थी 1987 में इसमें इसने साथ दिया और ओपरेशन सारोंग और ओपरेशन ब्रेंबो जो 2004 में जो सुनामी आई थी उसमें इनोंने इसने जो है काफी तरह की हेल्प की हुमेरिटरियन जो एसिस्टेंस प्रवाइड की जाती है उसमें इसने सायता की और जवापका ये फर्स्ट इंडो-US exercise हुई थी Tiger Trump इसमें भी इसने पार्टिसिपेट किया था लेखा महानियंत्रक CGA द्वाराजारी आंकडों के अनुसार वित्वर्स 2020-21 के लिए भारत का राज कोशिय घाटा सकल घरेलू उतपात का कितना प्रतिशत था ओप्शन आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन B So as per the data released by the CGA, इंडिया's fiscal deficit for financial year 2020-21 stood at 9.3% of GDP देखे, financial year 2021 के लिए भारत की जो fiscal deficit है ये GDP की 9.3% रही है जबकि finance minister ने इस साल budget पेश करते हुए कहा था कि 9.5% रही है यानि कि अब जो आकड़े CGA यानि controller general of accounts इसने जो पेश किये है इसके इसाब से भारत ही जो fiscal deficit है ये कम है ये अब 9.3% है अच्छा साथ ही आपको ये जानना चाहिए कि जो ये controller general of accounts है तो ये ऐसी संस्ता है जो government का जो भी monthly और annual जो expenditure, revenues, borrowings और जो other fiscal indicators होते हैं इनको prepare करता है और जो ये स्रीमती सोमा रोय बर्मन ये controller general of accounts है तो ये इस तरह की देखिए appointment है आपके लिए जो हमारा इस तरह से ध्यान नहीं जाता है अगर हम generally पढ़ते हैं ठीक है तो इनको आप note down कर लीजेगा सोमा रोय बर्मन तो देखिए fiscal deficit क्या होती है fiscal deficit का मतलब है कि सरकार के पास जो total receipt है जो उसके पास प्राप्ती हुई है वो कही ना कही total expenditure जो उसका खर्चा है उससे कम है यानि आप कह सकते है total expenditure minus total receipts तो इसका मतलब होता है fiscal deficit तो ये जो government of India के पास जो total receipt है ये क्यों कम होती है क्योंकि या तो दो कारण हो सकते है mainly दो कारण हो सकते है या तो ये कि उसका जो government of India का revenue है वो उसको कम प्राप्त हुआ है दूसरा कारण ये हो सकता है कि government ने capital पर काफी expenditure किया है यानि कि जैसे कि roads बनाना, factories या फिर कही manufacturing unit बनाई हो और आप कह सकते हैं mega food park जैसे बनते हैं या फिर buildings कहीं पर बनाई हो तो इस तरह के expenditure जादा हो तब जो है government का expenditure जादा बढ़ जाता है अब इसकी भरपाई कैसे करती है सरकार इसको finance कैसे करती है जो fiscal deficit होती है तो या तो वो Reserve Bank of India से borrow कर लेती है ठीक है जैसे कि Reserve Bank of India ने भी surplus transfer किया है उसको भी use कर सकती है या फिर दूसरा यह हो सकता है कि government of India जो है market से पैसा उठा ले किस तरह से treasury bills और bonds को issue करके आई होप आप समझ गए होंगे आगे बढ़ते हैं साथ ही आप यह भी जानेगा CAG का नाव आपने सुना होगा controller and auditor general और यह जो है दूसरी संस्ता है जो हम अभी पढ़ रहे हैं CGA तो देखिए यानि की controller general of accounts दोनों में अंतर होता है जो CAG है controller and auditor general आपको मालूम होगा कि जो भी यह governments होती है इनके receipts और expenditure को audit करने का यह काम करता है article 148 में आपने पढ़ा होगा Indian polity में और फिलाल जो controller and auditor general of India है इनका नाम GC Murmu है तो देखिए इन दोनों संस्ताओं में अंतर है पहली बात तो यह है कि जो CAG है यह independent body है जबकि जो CGA जिसके बारे में वह अभी पढ़ रहे हैं यह independent नहीं है यह department of expenditure जो कि finance minister का department है इसके अंतर उतकार्य करता है दोसरा यह है कि CAG जो है यह constitutional body है जबकि CGA जिसके बारे में हम इस question में पढ़ रहे है यह constitutional body नहीं है और तीसरा मैंने आपको work function बता ही दिया है पहले ही ठीक है तो इनको आप याद रखेगा आगे बढ़ते है डॉक्टर पैट्रिक अमोथ ने जेनेवा Switzerland में इस्तित WHO कारेकारी बोर्ड के अध्यक्षे रूप में पदभार समाला है आपको बताना है कि यह किस देश से है ओप्शन्स आपके सामने है और correct answer होगा option A So, डॉक्टर पैट्रिक अमोथ took over as the president of the WHO Executive Board based in Geneva, Switzerland He is from Kenya तो देखिए Kenya के यह Health Ministry के Director General है तो इन्होंने World Health Organization WHO के Executive Board की Presidency इन्होंने हासिल की है यह इसके President बन गए है और काम परिस्तित है यह Geneva, Switzerland बे और 34 members का यह पूरा समू है और इनकी जो जो इनका tenure रहेगा यह 3 साल तक का रहेगा और इन्होंने किसको रिप्लेस किया है भारत की जो Health Minister ने डॉक्टर हर्सवर्दन को रिप्लेस किया है अगर हम Kenya की बात करें तो Capital Narrowby है और यहां ही करंसी है Kenyan Shilling Friends अच्छा है यह दो इंस्टिट्ट्स आपने सुने होंगे United Nations Environment Program जिसे आप कहते हैं UNEP दूसरा है United Nations Human Settlements Program यानि UN Habitat तो याद रहेगा दोनों के Headquarters Narrowby में हैं Narrowby क्या है? Kenya की Capital है आगे बढ़ते हैं निम्री कित में से किसने सीवालीक Small Finance Bank के साथ एक Bank Assurance समझे ते पर हस्ताक्षर किये हैं Options आपके सामने हैं और सही आंसर होगा Option C So, भारती AXA Life Insurance has signed a Bank Assurance Pact with Sivalik Small Finance Bank तो भारती AXA Life Insurance आपको मालूम होना चाहिए कि यह भारती Enterprises और France की एक Insurance Company है AXA तो इन दोनों के बीचे एक Joint Venture है यानि उपक्रम है तो इन दोनों ने Bank Assurance Partnership की है अगर हम बात करें भारती AXA Life Insurance की तो इसके MD and CEO है पराग, राजा और जो Sivalik Small Finance Bank है इसके MD and CEO है सुवीर कुमार गुपता है, डॉफिस नोईडा में है रजिस्टर डॉफिस न्यू डैली में है बात करते हैं Bank Assurance का मतलब क्या होता है देखे, Bank Assurance का मतलब है कि Bank के तुरू अपने Insurance Policies को बेचना जब कोई Insurance Company किसी Bank के साथ कोई Bank Assurance Pact साइन करती है इसका मतलब है कि वो Insurance Company उस Bank को कह रही है जो हमारी Insurance Products हैं जो हमारी Insurance Policies हैं उनको आप अपने Customers को ओफर कीजिए तो इससे क्या होता है Insurance Company का फायदा यह होता है कि एक तो उसको Broad Market मिल जाता है Customer जो है उसकी Customer जो है उसके बढ़ जाते हैं क्योंकि जो Bank अपने Customers को ओफर करता है तो ओविससी बात है कि जो है Customer भी उस Bank को Trust करते हैं तभी वो उस Policy को लेंगे दूसरा बात यह है यहाँ पर तो जो Customer Base है वो बढ़ गया Insurance Company का Bank को क्या फायदा हुआ Bank जो है इस पर Commission अर्ण करता है तो दोनों तरप से Win-Win Situation है दोनों के लिए Insurance Company को अपने Target पूरे करने होते हैं तो इस वज़े से इस Banks के साथ यह Bank Assurance Pact sign कर लेती है आगे बढ़ते हैं अंतराश्टिय बुकर पुरुषकार जीतने वाले पहले फ्रांसी सी लेखक कोन बने है ओप्शन आपके सामने है और correct answer होगा option B So David Dio has become the first French writer to win the International Booker Prize 2021 देखे International Booker Prize यह हर साल दिया जाता है उस book को दिया जाता है जो की किसी और भासा में लिखी गई हो लेकिन उसको English में translate किया गया हो और उसको United Kingdom या फिर Ireland में publish किया गया हो और इसको पहले Man Booker International Prize बोला करते थे लेकिन Man यह एक संस्ता है इसने जो है अब इसको finance करना बंद कर दिया है तो बात करते हैं इस question की David Diop तो यह first French writer बन गई है जिनने International Booker Prize से सम्मानित किया गया है कौन सा novel है? At Night All Blood तो यह World War first से related इनका एक novel है At Night All Blood इसके लिए दिया गया है तो यहाँ पर जो है 50,000 pound का prize इनको दिया जाएगा तो यह share किया जाएगा ठीक है फ्रेंच लेंग्विज में है इसको translate किया है इंग्लिश में Anna Mosho Hauakis इन्होंने किया है तो इन दोनों लोगों में ही यह prize जो है split किया जाएगा किसके द्वारा पब्लिश की गई है बुक? Puskin Press के द्वारा और जैसा मैंने आपको बताया है कि जो यह novel है इनका यह फ्रेंच नोवल है और फ्रेंच में इस बुक का टाइटल है Ferredium यानि Soul Brother 2018 में पहली बार पब्लिश हुआ था अंतराष्टिय सत्रंच महासंग और निमलिखित में से किस ने Global Satranj League के आयोजन के लिए एक समझोता ग्यापन पर हर्स्ताक्षर किये है Options आपके सामने है और सही आंसर होगा Option D International Chess Federation and Tech Mahindra have signed an MOU to organize the Global Chess League देखिए तो Tech Mahindra ने International Chess Federation फिडे जिसको बोलते हैं तो इन दोनों ने MOU sign किया है किसलिए Global Chess League इस तरह की कोई लीक सुरू करने का जैसे IPL है इसी तरह से यह लीक भी आप समझ सकते है Global Chess League अलग-अलग लोग जो है अपनी टीम से ले लेंगे अपने प्लेयर्स से ले लेंगे तो इस तरह की लीक कराने के लिए उन्हों एक MOU sign किया है फिडे की बात करें तो Headquarters लुजएन स्विडिजर लेंड में है CEO है इसके जोफ्रे भी बोर्ग महिंद्रा गुरूप के चेर्मेन आप जानते हैं आनंध महिंद्रा है विश्व खाद्य सुरुक्षा दीवस हर साल किस दिन मनाया जाता है Options आपके सामने है और सही आंसर होगा Option C So World Food Safety Day is observed every year on June 7 और इस बार 2020 में इसका theme रहा है Safe Food Today for a Healthy Tomorrow ICICI Lombard ने किस तकनीकी कमपनी के साथ गुण मत्ता नियंत्रन परकरियाओं को मजबूत और स्वचालित करने के लिए भागेदारी की है तो इसका सही आंसर होगा Option D So with Microsoft ICICI Lombard partner to strengthen and automate quality control processes तो देखिए ICICI Lombard ने quality control process का मतलब है कि अपनी जो भी पूरा setup है जो भी अपनी apps है या फिर जो आपके products है उन सभी को जो है और अच्छा करना अप्ग्रेट करना इसका मतलब होता है quality control process ठीक है जो भी अपने products है उनको और अच्छी quality के मनाना तो इसमें किस तरह से Microsoft साहता करने वाला है ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये आपको जानना जरूरी है कि जो ये Azure ये जो Azure service है speech service ये Microsoft की है कभी-कभी पूछ लेते हैं question में इसमें क्या होता है अगर आप किसी speech को टेक्स्ट में करना चाहते है यानि कि आप बोल रहे हैं और वो टेक्स्ट में करनवर्ट हो जाए या फिर कहीं पर टेक्स्ट लिखा है वो speech में कनवर्ट हो जाए तो उस्तरे की service प्रोवाइट कराता है ये Azure speech services तो इसी का हिहां पर इस्तेमाल करने वाला है ICICI Lombard अपने customers के लिए बात करें ICICI Lombard की तो headquarters मुंबई में है और इसके CEO हैं भारगावदाश गुपता Microsoft की अगर बात करें तो founders है Bill Gates and Paul Allen और CEO है Satya Nadella और headquarters Washington US में है निमली कितमे से किसने startup की listing को प्रोशाहित करने के लिए Electronics और Computer Software Export Promotion Council यानि ESE के साथ हाथ मिलाया है Options आपके सामने है सही answer होगा Option A So BSC has joined hands with Electronics and Computer Software Export Promotion Council ESE, ESC to increase listing of startups So Bombay Stock Exchange यानि BSC इसने ESC के साथ जो है एक समझोता किया है किसलिए जो भी SMEs है यानि Small and Medium Enterprises जो हैं तो वो जो है अपने आपको जो BSC का एक platform है BSC MSME and Startup Platform यहाँ पर अपने आपको Listed कर लें तो इसके लिए जो आपकी Electronics and Computer Software Export Promotion Council है तो यह क्या करेगी जो Startups हैं उनको जो है इस BSC के platform पर जो BSC का SME platform है यहाँ पर listing करने में उनकी सायता करेगी और साथी जो यह आपकी ESC Council है यह साथी Investors को Sensitize करेगी कि आप जो है Invest कीजिए जो भी SMEs BSC के SME platform पर जो Listed हैं उस उन सभी SMEs में आप जो है Invest कीजिए इस तरह के लिए Sensitize करेगी साथी ESC के च्वेरमेन संदीप नरूला है आप जानते होंगे और भारत की और से जो भी Electronics यह Telecom Computer Software और IT Enabled Service का जो Export होता है जो निर्यात होता है तो इसको Promote करने का काम यह ESC करती है तो काफी Important Organization है इसको आप याद रखेगा Chairman मैंने आपको बता दिये संदीप नरूला है और BSC के Chairman आप जानते होंगे विकरम जीत सेन है और MD and CEO है आशिश कुमार चोहान 65 Megawatt विकेंदरी करत सोर छमता इस्थापित करने के लिए निमली खित में से किसने Meghalay और Ladakh के साथ एक समझोता ग्यापर पर हस्तक्षर किये है options आपके सामने है और सही answer होगा option D CESL has signed an MOU with Meghalay and Ladakh for setting up a 65 Megawatt decentralized solar capacity CESL यानि Convergence Energy Services Limited तो इसने Meghalay और Ladakh के साथ MOU sign किया है किसलिए 65 Megawatt की solar energy capacity produce करने के लिए तो इसके तरह यह plant set up करेगा या फिर जिस भी तरह से 65 Megawatt की capacity generate की जा सके आपको बता दें कि जो यह CESL है Convergence Energy Services Limited यह 100% on subsidiary है किसकी Energy Efficiency Services Limited यानि ESL की और इसके जो CESL जो है इसके MD and CO है महुआ आचारिय और हाली भी हमने क्या पढ़ा था कि NHPC Limited ने इसी संस्था के साथ जो यह CESL है इसके साथ एक E-Mobility Agreement को sign किया है जहां पर की NHPC जो यह Convergence Energy Services Limited है इसके जो है जो E Vehicles है उनको Lease पढ़ लेगा MBX Press में भीषण आग को बुझाने के लिए भारतिय तटरक्षक बल यानि Indian Coast Card और स्री लंकाई नोसेना द्वारा सहीवत रूप से सुरू किये गए Summon with Operation का नाम बताईए Options आपके सामने है और Correct Answer होगा Option D Operation Sagar अरक्षा Second देखिए यहाँ पर जो है एक यह Singapore की Singapore registered वेसल है MBX Press पर्ड तो इसमें हाली में आग लग गई थी Colombo Coast पर तो यह जो है गुजरात के हजीरा से Colombo Port पर जा रही थी तो इसमें काफी सारे Chemicals थे और इसमें जो है आग लग गई थी तो इसी को बुजाने के लिए Indian Coast Guard और स्रिलंका नेवी ने एक Operation शुरू किया था जिस खनानता Sagar Arakşah Second तो इसके तहत इसकी आग को बुजाया गया और इसको जो है डुबा दिया गया Global Financial Attractiveness Rankings में कौन सा देश सिर्ज पर है Options आपके सामने है और Correct Answer ओका Option C So बहरीन Topped The Global Financial Attractiveness Rankings तो यह आप Location देख सकते हैं यह है बहरीन तो देखे AIR INC Global 150 Cities Index Financial Attractiveness Rankings इसमें जो है बहरीन ने Top किया है लगातार तीसरे साल तो बेसिकली यह किसलिए है जो भी इसमें जैसे salary level किस country का अच्छा है cost of living कहाँ पर अच्छी है taxes में कहाँ पर ease जादा है तो इस तरह के index के basis पर यह बनाए गया है यह index बनाए गया है इस तरह के parameters पर तो इसको बहरीन ने Top किया है बहरीन के अगर बात करें तो capital मनामा है पूछ ली आती है एक्जाम में currency बहरीनी दिनार है तो इस index के बारे में केवल इतनी जानकारी news में दी गई थी ठीक है तो उतनी मैंने आपको बताई है Edelweiss signed an MOU with which bank to strengthen co-landing partnership options आपके सामने है और correct answer होगा option D So Edelweiss ने सहरिन साजेदारी को मजबूत करने के लिए Central Bank of India के साथ एक समझोता गयापन पर हस्ताक्षर किये है तो देखिए Edelweiss Retail Finance Limited इसने Central Bank of India के साथ समझोते पर एक हस्ताक्षर किये है जिसे कहा जाता है Co-landing Partnership किसलिए जो भी SMA sectors है इनको loan प्रोवाइट कराने के लिए Co-landing का मतलब क्या होता है यह हमको समझना चाहिए मानलीचे आपको 1,00,00 रुपे का loan चाहिए तो Co-landing के तहत इस तरह से हो सकता है कि 20,000 रुपे आपको bank प्रोवाइट करें और 20,000 रुपे आपको जो NBFC है Non Banking Financial Company है वो आपको प्रोवाइट करें तो इस तरह का bank और एक NBFC जो है साथ में आकर जब कोई loan प्रोवाइट कराते हैं तो उसको बोलते हैं Co-landing इस तरह की जरूरत क्यों पड़ी RBI ने इस तरह की जरूरत क्यों लाई देखे ये इसलिए क्योंकि जो banks होते हैं इनका जो cost of fund होता है ये काफी कम होता है cost of fund मतलब की जो आपके saving account पर ये interest देते हैं वो कम होता है और जो ये loan लेते हैं bank भी तो loan लेते हैं जब इनके पास fund की कम हो जाती है तो फिर उस पर भी जो ये interest देते हैं वो भी कम होता है तो cost of fund bank के पास काफी कम होता है लेकिन इनका जो operating cost होता है जो इनके अपने खड़्चे होते हैं वो काफी जादा होते हैं इसी का अगर उल्टा करें NBFC का तो NBFC हैं इनका cost of fund जादा होता है लेकिन जो इनकी operating cost है वो काफी कम होती है तो इन दोनों के बीच में सही तालमेल बनाया जा सकता है co-landing partnership के तहत और इसका फायदा जो है जो end consumer है उसको मिलता है आयोप आप समझ गए होंगे co-landing partnership का मतलब क्या है और यह priority sector lending में ही दी जाती है यानि कि जो जुरूरत मंद छेत रहे हैं जैसे कि agriculture हो गया MSME हो गया education sector हो गया वही पर इस तरह की co-landing partnership की जाती है और जैसे यहाँ पर बताया भी गया है कि जो MSME है यह collateral free business loans ले सकते हैं 50,00,00 रुपे तक के इससे पहले 10,00,00 रुपे तक के ले सकते थे collateral free मतलब कुछ भी आपको गिरवी रखने की जुरुरत नहीं है Central Bank of India के अगर बात करें तो इसके MD and CEO है मताम वेंकटा राव और इसका headquarters मुंबई में है आगे बढ़ते हैं जहाँ vote वहाँ टीका करण अभियान कहाँ सुरू किया गया है options आपके सामने है और correct answer होगा option A जहाँ vote वहाँ vaccination campaign has been launched in Delhi तो देखिए Delhi के CM अरविंद केजरिवाल ने जहाँ vote वहाँ vaccination campaign इसको launch किया है किसलिए जो भी 45 साल से ज़्यादा के व्यक्ति हैं उनको COVID-19 की जो vaccine है वो लगाने के लिए क्योंकि देखिए यहाँ पर क्या है कि जो vaccination center है वो काफी दूर दूर जो है आउजित किये गए है तो इसी को देखते हुए Delhi सरकार्ण ने क्या किया है कि जो भी आपका polling booth है जो polling station है जन्रली वो पास में होते हैं आपके घर के तो वहाँ पर आप चाहिए और वहाँ पर vaccine लगा कराईए तो यह इसका उद्देश्य है इस campaign का साथे आपको पताएगी Delhi के जो lieutenant governor है यह है अनील बैजल यौन टैब योजना कहां शुरू की गई है options आपके सामने है और correct answer होगा option B so यौन टैब scheme has been launched in Ladakh तो यह Ladakh के lieutenant governor है राधा कृष्ण माथूर जिनने आप RK माथूर के नाम से जानते हैं तो इन्होंने इस scheme को launch किया है यौन टैब scheme तो इसके तहत 12,300 tablets जो हैं बच्चों को distribute किये गए है और इसमें online और offline content ये pre-loaded है text books भी है इनमें video lectures भी है तो इसके लिए ये scheme launch की गई है आपको साथ ही ये भी जानना चाहिए कि Ladakh as a union territory जो है 31 October 2019 को अस्तित्तु में आया और यहाँ पर दो district है ये भी आपको जानना चाहिए ले डिस्टिक और कारगिल डिस्टिक नाबाड ने किस राज्य को पेजल परियोजनाओ के लिए 254 करोड रुपे मनजूर किये हैं ओप्शन्स आपके सामने हैं और सही आंसर होगा ओप्शन B तो नाबाड है sanctioned रुपे उडिस सरकार को मनजूरी किये हैं यानि sanction किये हैं आपको बता दे कि नाबाड ये इसका गठन को हुआ था 12 जुलाई 1982 को हुआ था 12 जुलाई 1982 को और 20 सिवारामन कमिटी की recommendation पर इसका गठन किया गया था साथ ही आपको बता दे कि इसमें 100% share government of India के हैं यानि government of India इसकी मालिक है और आपको बता देंगे इसकी authorized capital 30,000 करोड रुपीज है और paid up capital इसकी 14,080 करोड रुपीज है देखे authorized capital और paid up capital में अंतर होता है देखे authorized capital को अगर हम एक example से समझे देखे कोई भी company maximum कितने share issue कर सकता है यह decide होता है उसकी authorized capital से मान लीजिए किसी कोई company जो है maximum authorized share उसके 1,00,000 share से जिनको वो issue कर सकता है और हर एक share की जो कीमत है वो 10 रुपे रखी गई है तो आप उन 1,00,000 share को 10 रुपे से अगर आप multiply करें तो 10,00,000 जो आता है यह आपकी authorized capital है जानी 10,00,000 रुपे आपकी authorized capital है या इसी को आप इस तरह सी भी समझ सकते है किसी company की यदि authorized capital 10,00,000 रुपे है और हर एक share की value 10 रुपे है तो 1,00,000 से जादा share वो issue नहीं कर सकता है इसका मतलब होता है authorized capital अब माली जे authorized capital 10,00,000 रुपे है अब वो company चाती है कि 5,00,000 रुपे जो है वो 5,00,000 रुपे वो चाती है ठीक है शेर होल्डर से चाती है तो 5,00,000 रुपे के share जो है issue करती है और उसके बदले जो भी उसको वापस में मिलता है return जो भी मिलता है उसको ठीक है तो उसको बोलते है paid up capital यानि उसको paid कर दिया गया है 5,00,000 रुपे के share के बदले तो ये इन दोनों में अंतर होता है और साथी self-help group या SHG bank linkage project ये भी नाबाट द्वारा launch किया गया था 1992 में साथी नाबाट की chairman है गोविंदा, राजोलू, चिंदाला और headquarter से मुंबई में ओडीसा की बात करें क्योंकि question में ओडीसा भी discuss हुआ है तो यहां के CMN नवीन पतनायक governor है गनेशी लाल और capital है भूनेश्वर साथी simplify नेसल पार्क सत्कोसिय टाइगर रिजर्व चंडगा elephant century और चिली का लेक यह उडीसा में है और गहीर माथा बीच आप याद रखेगा उडीसा में है भीतर कनीका में और यह वर्ड का largest nesting site है for olive rightly sea turtles तो यहां पर जो यह olive rightly sea turtles होते हैं यह काफी संख्या में यहां पर अपने जो eggs हैं वो देते हैं पर है integrated test range ITR चांदीपूरी यह भी हैं पर है आपने सुना होगा इसका नाम साथी जगनाठ temple और कोनारक संट temple जो की UNESCO World Heritage Site है 1984 में इसको यह दरजा दिया गया था यह भी ओडीसा में ही है निमलिखित में से कौन रक्षा अधिगरण परिशद DAC की अध्यक्षता करता है options आपके सामने हैं और सही answer होगा option D So, Defense Minister of India chairs the Defense Acquisition Council देखे यह किसले news में है क्यों यह question बनाया गया है क्योंकि हाल ही में Defense Acquisition Council DAC इसकी अध्यक्षता की है हमारे रक्षा मंतरी रायनाथ सिंग ने और इन्होंने 6 conventional submarines इसको construct करने का जो प्रोजेक्ट है प्रोजेक्ट 75 I आई का मतलब है यहाँ पर इंडिया तो प्रोजेक्ट 75 इंडिया इसके तहत 6 conventional submarines बनेंगे भारत में ही बनेंगे तो इसको जो है एप्रूव कर दिया है पहले यह 2007 में इसको clean sheet दी गई थी इस प्रोजेक्ट को और अब जो है इसके construction को एप्रूव कर दिया गया है यह आप याद रखेगा ठीक है प्रोजेक्ट का नाम याद रखेगा प्रोजेक्ट 75 I तो अब जो यह 6 conventional submarines जो बनेंगी इसमे state of the art air independent propulsal system जो भारत द्वारा यह बनाया गया है air independent propulsal system यह भारत का ही बनाया गया है यह इसमें जो है fit किया जाएगा air independent propulsal system इसका फाइदा यह होता है कि जो submarine से वो पहले से ज़्यादा पहले से ज़्यादा देर तक water के अंडर रह सकती है without coming up to water surface जो water surface है उस पर आए भी न काफी लंबे समय तक water के अंदर ही रह सकती है साथ ही उनकी जो noise है वो भी बहुत कम बिल्कुल reduce हो जाती है जिससे कि उसको detect कर पाना काफी मुस्किल रहता है तो यह फाइदा होता है इसका air independent propulsal system का और याद रखेगा कितनी लागत से बनेंगी 43,000 करोड की लागत से बनेंगी यह आपके लिए काफी important है और इसके लिए जो मजगा आउट, dog, shipbuilders limited है और L&T है इन दोनों को shortlist किया गया है और साथ ही air defense guns and ammunition इसको भी approve किया गया है वर्थ रुपीज 6,000 करोड मुफ्ती फैज उलवहित जिनका हाली में इदन हो गया कुरान का किस भासा में अनुवात करने वाले पहले व्यक्ती थे options आपके सामने हैं और correct answer होगा option B so मुफ्ती फैज उलवहित who passed away recently was the first to translate the कुरान into गोजरी language गोजरी या गोजरी आप कह सकते हैं तो इस language में उन्हें कुरान को translate किया था ठीक है तो पहले person थे जिन्होंने translate किया था नाम याद रखेगा मुफ्ती फैज उलवहित इनका हाली में निधन हो गया है विश्व महासागर दिवस हर साल किस दिर मनाये जाता है options आपके सामने है और correct answer होगा option D so what oceans day is observed every year on June 8 और इस बार 2021 किसमें इसका theme रहा है the ocean life and livelihoods आपको बताते हैं जो हमारे planet का जो total area है उसमें 70% तो ocean ही cover करता है साथ ही जो भी हमारे planet पे oxygen है तो 50% oxygen हमारे oceans द्वारा जो है provide कराई जाती है और यह आप याद रखेगा sustainable development goal 14 यह ocean से संबंदित है life below water यानि की conserve and sustainably use the oceans, seas and marine resources और यह आप याद रखेगा जो 2021 से 2030 का जो दसक है जो decade है इसको दिया गया है United Nations Decade of Ocean Science for Sustainable Development इसी तरह से एक और decade है 2021 से ही 2030 तक का United Nations Decade on Ecosystem Restoration साथ ही United Nations Decade of Healthy Aging यह भी 2021 से 2030 तक मना जा रहा United Nations के द्वारा यह पूशे जाते हैं फ्रेंड्स आपके exam मिसले याद रखेगा इसी तरह से 2021-2030 का यह है Second Decade of Action for Road Safety और 2022 से 2032 का Decade मना जाएगा International Decade of Indigenous Languages आगे बढ़ते हैं नविन्तम टाइम्स हाईर एजुकेशन एस्या उन्वरस्टी रैंकिंग 2021 में कितने भारतिय विश्व विद्ध्यालों ने सीर्ज 100 सूची में इस्तान हासिल किया है साही आंसर होगा Option D So, three Indian universities secured positions in the top 100 list in the latest Times Higher Education ACI University Rankings 2021 कौन-कौन सी है IISC Bangalore है इसने 37 वी रैंक प्राप्थ किया 37th IIT Roper है 55th रैंक हासिल किया 55th वी IIT Indore 78th रैंक हासिल किया यानि की 78 वी रैंक हासिल किया अगर हम top 3 university की बात करें तो Tsinghua University China और दूसरे नंबर पर है Peking University China और तीसरे पर है National University of Singapore वियवसाए कार्ड धारकों के लिए विसे इस वीमा पॉलिसी परदान करने के लिए निमली कितमे से किसने वीजा के साथ बागयदारी की है options आपके सामने हैं और correct answer होगा option C So STFC Airco General Insurance Corporation Limited has partnered with visa to provide specialized insurance policies for business card holders तो जो भी visa business card holders हैं तो उनको insurance cover provide कराएगा STFC Airco साथी इसके लिए ये दो प्रोड़क्ट्स मिन्होंने लौंच किये हैं ये भी आप ध्यान रखेगा जो banking experience है वो तो खासकर याद रखेगा banking exam में इस तरह के question पूछे जाते हैं business suraksa classic और my credit personal accident insurance group policy ठीक है तो ये product launch की है SDFC Airco ने साथ अगर हम बात करें SDFC Airco की तो MD & CEO है रितेश कुमार headquarters मुंबई महाराष्ट में है और हाली में SDFC Airco किसलिए चर्चा में था क्योंकि इसने business kisth suraksa इसको launch किया है कि इसके लिए MFIs को protect करने के लिए यानि जो micro finance institution से इनको protect करने के लिए और SDFC Airco ने जो है 2021 के शुरुआत की थी अपने 21 region Y campaign से ठीक है 21 reasons Y इस campaign को launch किया था SDFC Airco ने नावी खंड के लिए किस bank ने NR बचत खाता योजना शुरू की है options आपके सामने है और सही answer होगा option D so federal bank launched an NR savings account scheme for the seafarer segment तो देखें जो भी seafarers होते हैं यानि कि जो भी वेसल्स में जो travel करते हैं बोट्स पर जो लोग होते हैं ठीक है mariners जो होते हैं उनके लिए NR savings account scheme launch किया है इसके तहट क्या होगा कि जो भी banking transactions है ये कर पाएंगे चाहिए ये किसी भी geo coordinates में किसी भी time zone में हो ठीक है तो उसके हिसाब से ये अपने banking transactions कर पाएंगे फेडरल पाएंगे अगर बात करें तो MD and CEO है श्याम स्रीनिवासन और इसका headquarters अल्वा कोची के रिलम में है कि निम्रिखित में से किसने स्वास्तिक नामक एक नई संकर तकनीक यानि hybrid technology विक्सित की है सही आंसर होगा option B तो CSIR NCL has developed a novel hybrid technology called Swastik तो CSIR की ये laboratory है National Chemical Laboratory जो की पुने में है तो इसने water को disinfect करने के लिए वो भी natural oils की सायता से एक technology विक्सित की है इसका नाम दिया इन्होंने स्वास्तिक और साथ ही आपको यह भी बता दे कि जल जीवन मिशन या आपने सुना भी होगा तो इसके तहट भारत का target क्या है कि 2024 तक जो भी rural households है उनको tap water supply provide कराना AIR INC Global 150 Cities Index Overall Attractiveness ranking में किन दो भारतिय सहरों को इस्थान मिला है options आपके सामने हैं और correct answer होगा option A so Delhi and Mumbai found place in AIR INC Global 150 Cities Index overall attractiveness ranking देखे friends अभी बात हो रही है overall attractiveness ranking की तो इसमें जो है Zurich Switzerland में इसने टॉप किया है ठीक है तो यह index generally उस तरह की cities के लिए लॉंच किया गया है जापर high salary है और low tax and cost है quality of life अच्छी है ठीक है अच्छा इसमें आप यह याद रखेगा देखे ओवरॉल इसमें तीन तरह से इन्होंने ranking दी है एक तो है overall attractiveness ranking ठीक है तो इसमें जो इसमें 150 cities जो है उन्होंको टॉप किया है नंबर वन पर है Zurich Switzerland दूसरे पर है जेनेवा और तीसरे पर है Luxembourg और दूसरी category इन्हों लिखे है lifestyle rank तो इसमें भी नंबर वन पर है Zurich Switzerland दूसरे पर है Vienna Austria और तीसरे लंडन UK और तीसरी इसमें जो इन्होंने category रखी है यह financial rank तो इसमें पहले नंबर पर है Manama यानि बहरीन के capital जो है और दूसरे पर है जोर्टाउन और तीसरे पर है Zurich और इसमें अगर हम इंडियन cities की बात करें तो Overall Attractiveness इस वाली category में Delhi 119 नंबर पर है Mumbai 125 नंबर पर है Lifestyle rank में दिल्ली 119 नंबर पर है Mumbai 120 नंबर पर है Financial rank में दिल्ली 118 नंबर पर है और Mumbai 139 नंबर पर है देश के बुजर्ग विक्ति की सायता के लिए किस मंत्राले ने Sage portal launch किया है options आपके सामने है और correct answer होगा option D So Ministry of Social Justice and Empowerment launched the Sage portal to support elderly person of the country तो देखिए Minister of Social Justice and Empowerment थावर्चन गहलोत इन्होंने Sage portal को launch किया है Sage का मतलब है Senior Care Aging Growth Engine तो इसके तहत क्या होगा कि जो भी देखिए जिस तरह से भी इनकी life आसान बन सके इस तरह के products and services start-ups द्वारा बनाए जाएंगे और इस portal पर इवे जो भी products हैं जो भी services हैं वो यहां पर provide कराए जाएंगे इसके तहत budget में भी 25 करोड रुपे allocate किये गए हैं यह आप याद रखेगा Sage project के लिए साथी यहां पर जो start-ups हैं जो इस तरह की service या products पनाएंगे उनको एक करोड रुपे तक का जो है fund भी जारी किया जाएगा ठीक है ministry of social justice and empowerment के द्वारा भारत को किस अवधी के लिए आर्थिक और समाजिक परिशत के सदस्यक रूप में चुना गया है options आपके सामने हैं और correct answer होगा option B so India has been elected to the economic and social council for the term 2022-24 देखिए भारत को Asia Pacific States category में अफगानिस्तान कजगस्तान और ओमान के साथ-साथ 2022-24 टर्म के लिए चुना गया है किसमे economic and social council ECOSOC के लिए साथ ही आपको बता दें कि जो ये ECOSOC है इसका गठन भी 1945 में हुआ था और आपको मालूम होगा United Nations के six main organs हैं उनमें से एक ये भी है economic and social council साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि भारत फिलाल United Nations Security Council इसका non-permanent member है 2021-22 में और इस साल अगस्त में भारत इसका जो है presidency भारत के पास आ जाएगी तो ये भी आप याद रखेगा अगस्त में भारत के पास presidency आ जाएगी Nations New York में भारत के Master है. TS त्रूमurti और भारत के United Nations में और Other International Organizations के लिए जो जनेवा में भारत के Master है ये हैं Indramani Pandey तो दोनों में अंतर हैं ये New york में भारत के Ambassador United Nations के लिए और ये Geneva में हैं भारत के Ambasters United Nations के लिए और other international organizations के लिए तो देखिए United Nations के six main organs ये सबी है General Assembly, Security Council Economic and Social Council Trustship Council, International Court of Justice और Secretariat आगे बढ़ते हैं राय मोना किस राज्य का छटा राष्टे उद्यान बन गया है Options आपके सामने है और correct answer होगा Option B राय मोना has become the sixth national park of Assam तो Assam का sixth national park बना है राय मोना और आपको बता दें गोल्डन लंगूर के लिए जाना जाता है जो कि एक endemic species है और इसको the pride of borderland के नाम से भी जाना जाता है और अच्छा ये तो sixth बना है इससे पहले पांच national park कोन से हैं? काजरंगा, मानस, नमेरी, औरांग और डिब्रू साइक होगा साथी आपको बता दें कि seventh national park भी आपर आने वाला है देहिंग पटकाई इसके लिए कारे चल रहा है आसाम की बात करें तो CMN हिमंत बिश्वा सर्मा और गवर्नर है जकतीस मुखी और कैपिटल है दीशपूर साथी आपको यह भी जानना चाहिए कि Asia का first successfully, mechanically, drilled oil well तेल का कुवा जो पहली बाद जो drill किया गया था Asia का सबसे पहला यह माकूम आसाम में किया गया था 1867 में यह fact याद रखेगा पूछ ले जाता है SSC जैसे exams में आगे बढ़ते हैं 76 संयुक तराष्ट महासभा के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है options आपके सामने है और correct answer होगा option C अब्दुल्ला साहीट has been elected as the president of the 76th United Nations General Assembly देखें अब्दुल्ला साहीट कोन है यह मालदीव के foreign minister है और इन्हें 76th United Nations General Assembly के president के रूप में चुना गया है जो United Nations General Assembly में 193 members है यह आपको जानना चाहिए साथ यह आपको बता दें इनके साथ जो टक्कर में थे यह अफगानिस्तान के former foreign minister जलमाई रसूल थे इनको केवल 48 votes ही मिले है जबकि अब्दुल्ला साहीट को 143 votes मिले है और आपको बता दें यह तो चुने गए है 76th United Nations General Assembly के लिए यानि की अब जो लागू होगी और इससे पहले 75th जब United Nations General Assembly के president के रूप में कारे कर चुके है वॉलकान बोसकीर यह टर्की के रहे है किस राज्य ने knowledge economy mission की सुरुवात की है options आपके सामने है और correct answer होगा option A So Keral has launched the knowledge economy mission तो देखिए Keral government ने knowledge economy mission इसको launch किया है किस लिए जो भी knowledge workers है उनको employment प्रोवाइट कराने के लिए देखिए knowledge workers क्या होते हैं जिने किसी specific subject की knowledge होती है अगर हम इसके example देखें तो जैसे physicians हो गए academics हो गए, engineers हो गए, architects हो गए मतब ये लोग manual work नहीं करते हैं पर इनको जो है किसी खास subject की विशेश जानकारी ही रहती है तो इनको बोलते हैं knowledge workers Keral के CM है पिनराई विजियन गवर्णर है आरिफ मुहम्मद खान और कैपिटल है थिरुवन नंतपुरम किस बैंक ने सीमा पार से भुकतान के लिए swift GPI instant launch करने के लिए swift के साथ करार किया है options आपके सामने है और correct answer होगा option C so ICICI bank has tied with swift to launch swift GPI instant for cross border inward payments swift का मतलब है society for worldwide interbank financial telecommunication तो इसके साथ ICICI bank ने जो है एक tie up किया है किसलिए जो भी cross border inward remittances है इनको तुरंथ भेजा जा सके और इस तरह का tie up करने वाला ये Asia Pacific का पहला bank बन गया है ये आपको जानना चाहिए और globally ये दूसरा bank बन गया है अच्छा मैं अगर आपको बताऊं कि ये swift किस तरह से कारे करता है quickly मैं आपको बताऊंगा काफी interesting है देखिए swift पहले आप ये जानी है कि ये कोई fund को transfer नहीं करता है बल्कि ये केवल एक messaging कितरह कारे करता है messaging service है ये payment का message भेजता है और इसके लिए इसका एक अपना network होता है swift network होता है और यहाँ पर swift code का use करते हैं जो banks होते हैं तो इसका फायदा ये रहता है quickly, accurately और securely जो है payment हो जाती है अब मान लिजी आप रहते हैं New York में और आपका account जो है bank of America में आपको डेली स्थित ICICI bank की ब्रांच में अपने एक दोस्त को पैसे भेजने है तो आप क्या करेंगे आप जो आपका दोस्त है जिसका ICICI bank में जो account है तो एक तो आप उसका account number और उस bank ब्रांच का जो swift code है वो आप bank of America को बताएंगे तो अब bank of America क्या करेगी वहाँ से वो swift network के जरिए ICICI bank को एक message भेजेगी तो यहाँ पर use हो रहा है यह swift network यह क्या है सबसे secure network है इसमें कोई भी fraud नहीं हो सकता तो अब जैसे ही यह message ICICI bank को मिल जाएगा तो वो तुरंत जो है आपके दोस्त के account में पैसे transfer कर देगी और उधर से जो आपका bank of America है वो आपके account से पैसे काट लेगा तो इस तरह से यह कार्य चलता है साथी ICICI bank के अगर हम बात करें तो इसके MD and CU है संदी बक्षी और headquarter से Mumbai महाराष्ट में और इसकी tag login है हम है ना खयाल आपका अगर friends हम जनवरी से लेकर अब तक के ICICI bank से जुड़े हाली के current affairs की बात करें तो देखिए इसने एक तो जापान के MUFG bank के साथ MOU sign किया है साथी इसने यह याद रखेगा कि इसका एक digital wallet है जिसका नाम है pockets तो इसने अपनी UPI ID facility को link कर दिया है साथी ICICI bank ने NIO के साथ मिलकर MSMEs को जो है प्रिपेट कार्ड इशू करने के लिए एक समझोता sign किया है साथी ICICI bank ने merchant stack इस तरह का एक platform launch किया है साथी ICICI bank ने नम्मा चेननाई smart card इसको launch करने के लिए greater चेननाई corporation और चेननाई smart city limited के साथ एक pact sign किया था साथी ICICI bank ने InstaFX mobile app इसको भी launch किया है यह सबी हम MCQs format में देख चुके हैं यहाँ पर आपके revision purpose के लिए बताय जा रहे हैं देखे इस तरह के question में आपको keyword पकड़ना होता है InstaFX किसने launch किया है नम्मा चेन नई smart card किसने launch किया है merchant stake किसने launch किया है new के साथ किसने partnership की है pocket किसका digital wallet है M.U.F.G. bank के साथ किसने sign किया है इस तरह से keyword पकड़ी है और केवल इसी तरह से question कुछ जाते हैं answer उसमें ICICI bank हो जाता है Reserve Bank of India द्वारा अपनी दूसरी मौद्रिक नीती में संपर्क गहन छेत्रों के लिए कितनी रासी की चल नीती window खोलने का निर्ने लिया है options आपके सामने है और correct answer होगा option B so liquidity window of 15,000 करोड रूपी for contact intensive sectors was announced by the RBI in its second monetary policy तो देखिए तो 15,000 करोड की liquidity window किसके लिए जो contact intensive है इसके लिए RBI ने provide कराई है कब तक के लिए 31 मार्ट 2022 तक जिसकी एवदी रहेगी 3 साल तक की यानि कि 31 मार्ट 2022 तक आप इस तरह का loan दे सकते हैं और उस loan की एवदी 3 साल तक की रहेगी और उस पे जो interest चार्ज होगा वो रेपो रेट के जो रेपो रेट है वो चार्ज होगा यानि कि 4 परसेंट का interest उसमें चार्ज होगा तो इसका मतलब क्या है contact intensive का मतलब क्या है contact intensive के अंदर ये सभी आते हैं जैसे hotels होगे restaurants होगे tourism travel agents होगे tour operators होगे adventure heritage facilities होगे private bus operators होगे car repair services होगे event conference organizers होगे spa clinics होगे beauty parlors, saloons ये होगे तो इन सभी को जो है loan provide कराने के लिए याँ पर Reserve Bank of India ने 15,000 क्रोड की liquidity window open की है तो ये होते हैं सभी contact intensive sector ये सभी होते हैं साथे देखे Reserve Bank of India ने SIDBI को भी 16,000 क्रोड रुपे की liquidity facility provide कराई है किसलिए lending और refinancing के लिए refinancing का मतलब होता है देखिए जैसे नाबाड है ये भी एक refinancing institution है SIDBI भी इसी दर का institute है और NHB National Housing Bank जो है ये भी refinancing institute है इसका मतलब वो क्या होता है कि ये end customer को direct पैसा नहीं देते हैं ठीक है ये पहले ये पहले bank को दे दे है किसी commercial bank को दे दिया ठीक है ये जो regional rural bank होते है इनको दे दिया उसके बाद फिर ये bank जो है end customer है उनको पैसा प्रोवाइड कराते है तो इसको कहते है refinancing और साथी Reserve Bank of India ने क्या किया है देखिए इसने maximum aggregate exposure threshold इसको 25 करोड से बढ़ाकर 50 करोड कर दिया है किसके लिए जो MSMEs है non SME non MSME small businesses है इन सभी के लिए जो maximum aggregate exposure threshold है इसको 25 करोड से बढ़ाकर 50 करोड कर दिया है तो देखिए इस सभी data आपके लिए important है याद रखेगा केवाल इस तरह से 16,000 करोड सिड़ी और आपका जो 25 करोड से 50 करोड बढ़ा दिया है किसके लिए जो maximum aggregate exposure threshold है इसका मतलब क्या हुआ इस वाली line का देखिए मैं आपको बता देता हूँ इसका मतलब है जो Reserve Bank of India ने जो limit ते की थी जो MSMEs है और non MSME small businesses जो है तो इनके लिए जो loan restructure की जो limit जो इनों ने RBI ने ते की थी कि अगर पहले ते की वही थी कि 25 करोड रुपे तक का जो loan है उसको restructure किया जाएगा अब उस limit को बढ़ा कर RBI ने कर दिया कि 50 करोड रुपे तक के loan जो है restructure किये जाएगे loan restructuring का मतलब क्या है देखे कोई भी company loan लेती है तो उसे ब्याज सही तो loan चुकाना पड़ता है अब मालीजे उसने 60 महीने के लिए कोई loan लिया है तो अब restructuring के जरिये क्या हो सकता है कि 60 की जगा 65 या 70 महीने तक चुकाने का उसे मौका मिले तो इस तरह की जो arrangement करता है उसको बोलते हैं restructuring विस्व बैंक के sexic सलाकार के रूप में किसे न्युक्त किया गया है options आपके सामने है और correct answer होगा option C तो रंजीत सिंग दिसाले has been named world bank education advisor और आपको बता देंगे कि इने global teacher price 2020 में इससे भी सम्मानित किया जा चुका है और ये महाराष्टर से है Sally and Fraser Price जो की धावक हैं किस देश से हैं options आपके सामने है और correct answer होगा option D काफी important question है friends ध्यान दीजेगा तो देखिए किसले चर्चा में है तो ये Jamaica की है और two time Olympic champion है Shelly and Fraser Price तो इन्होंने क्या किया है ये अब second fastest woman बन गई है इतिहास में यानि सबसे तेज दोडने वाली second woman बन गई है 100 meter race में 100 meter race को इन्होंने 10.63 seconds में complete किया है और इन से पहले जिसके पास record है ये Florence Griffith Joyner इन्होंने 10.49 seconds में की थी ये race complete तो उनके बाद अभी ये दूसरे नंबर पर आ गई है बात करेंगर हम जमयका की तो देखें ये जमयका है ये पूरा Caribbean island है ठीक है यहां पर Caribbean countries है ये जो पार्ट है ये Central America है ये उपर North America है ये Mexico आप देख रहे हैं ये North America है और ये है South America ये है Central America ये है Caribbean part अच्छा तो मैंने आपको बता दिया North America, South America और ये Central America और ये है पूरा Caribbean island है Caribbean countries है इसी तरह से आता है Latin America तो देखें ये पूरा Latin America है मतलब इसे कुछ पार्टs Latin America में आते हैं देखें ये Mexico हो गया ये पूरा पार्ट ये Mexico हो गया फिर ये Central America हो गया जो कि यहाँ पर है ये पूरा South America हो गया जो कि यहाँ पर है तो Latin America इसको इसलिए बोलते हैं क्योंकि यहाँ पर कई सारे ऐसे इस तरह के हिस्से हैं जहाँ पर Spanish, Portuguese और French बोली जाती है Romance Languages इसको बोलते हैं तो ये Latin countries कहलाती है साथ ये अगर हम बात करें जमेगा की तो इसकी capital जो है ये Kingston है ठीक है ये आप याद रखेगा और Jamaican dollar इसकी currency है उस athlete का नाम बताइए जिसने महिलाओ की 10,000 मिटर दोड में नया विस्व record बनाया है options आपके सामने है और correct answer होगा option B ये भी आपके लिए काफी important question है तो देखे देख लेते हैं इस question को पहली बात तो यह है कि सीफान हसन ये Netherlands की है और इन्होंने 10,000 मिटर की जो race है इसको 29 मिनट 6.82 सेकंड में complete किया है 29 मिनट 6.82 सेकंड इसमें complete किया है और इन्होंने जो है ये record तोड़ा है यूथोपिया की अलमाज आयाना का 17 सतत विकास लक्षियों यानि sustainable development goals में भारत की rank क्या है options आपके सामने है और correct answer होगा option C इंडिया इंडिया रेंक on the 17th sustainable development goals is 117 ये भी important question है आपके लिए देखे पहले तो आप ये जान लीजिए कि 2015 में जो भी United Nations के 193 members हैं तो इन्होंने एक 2030 agenda इसको set किया था ठीक है और इसी का नाम दिया गया है 17th sustainable development goals 17 sustainable development goals हैं जिनमें की कई तरह के भारत मतलब पूरे विश्व को एक सांती पूरा एक विश्व बनाना और किसी पीपरकार की कोई कमी ना हो भुक मरी ना हो पानी की कमी ना हो अच्छे education मिले इस तरह के goals यहां पर तैक ही गए थे तो State of India's Environment Report 2021 यह जारी की गई है इसमें का आए कि जो यह 17 sustainable development goals है इनको फोलो करने में भारत जो है 117 वे नंबर पर है और दो प्लेस यहां पर भारत फिसला है और भारत का जो total SDG score है यानि sustainable development goals score है यह 61.9 है out of 100 और इसमें यह भी का आए कि sustainable development goals में जो है जारकंड और बिहार जो हैं काफी पिछड़े हुए हैं और केरल हिमाचल पर्देश और चंडिगड यह काफी अच्छे से इसमें तरक्की कर रहे हैं साथ है आपको बता देगी इसमें environmental performance index यह भी बताया गया है इसमें भारत की रहंक एक सो सी कंट्रीज में से 168 है तो यह सब यह देखिए sustainable development goals मैं आपको पहले भी बता चुका हूं तो इसको आप पढ़ लीजेगा सरम और रोजगार मंत्राले ने नियूनतम मजदूरी और राष्टिय नियूनतम मजदूरी के निर्धारण पर एक विशेशक के पैनल का गठन किया है इस पैनल का नित्रत्व कोन करेगा options आपके सामने है और correct answer होगा option A The Labor and Employment Ministry has constituted an expert panel on fixation of minimum wages and national floor wage So Ajit Mishra will head this panel देखिए मैं आपको बता देता हूँ कि क्या मतलब है इसका देखिए government of India पहले तो आप यह जान लीजिए कि national floor national floor labor minimum wage यह भारत ने 2015 में 160 per day इसको fix किया था 160 per day होना चाहिए अब यह होता क्या है national floor labor minimum wage यह होता क्या है देखिए minimum wage होता है किसी भी प्रकार का employment है चाहिए वो central level पर है चाहिए वो state level पर है तो per day इससे नीचे नहीं जा सकता तो इसको जो है central government तै करती है तो 2015 में 160 इसको तै किया गया था और अब जो है आपको यहीं बता दिया इसको हर 5 साल बाद फिर revise भी किया जाता है ठीक है code on wages तो इसके तहत इस minimum wage को तै किया जाता है इससे नीचे जो है per day wage नहीं जा सकता है किसी भी जो employees होते हैं उनका per day के इसाब से जो current floor wage है यह 2017 में fix किया गया था और 176 per day यह फिलाल चल रहा है साथी friends आपके exam में जो question पूछा जाता है यह आप याद रखेगा VVGRI National Labor Institute जब यहाँ पर बात हो रही है Ministry of Labor की तो आपको यह भी जान लेना चाहिए VVGRI National Labor Institute कई बार exam में पूछा जा चुका है SSC में भी और अगर आप state के exam देखेंगे उनमें भी पूछा जा चुका है कि VVGRI National Labor Institute कहाँ पर है तो answer होगा Noida उत्तरप्रदेश में इसको आप जरूर से note कर लीजेगा तो इस तरह की इन्होंने एक फोटो जो है यहाँ पर इस फोटो का नाम दिया था इन्होंने तो यह जो आपको दीख रहा है यह औरंगुटन इसको बोलते हैं इंडोनेशिया और मलेशिया में यह पाय जाता है तो इस फोटो का टाइटल था The World is Going Upside Down तो इसके लिए इन्हें यह अवर्ड मिला है Nature TTL Photography Award 2021 और 1500 पाउंड इनको इसमें प्राइस के रूप में मिलेगा इब्राहीम बदुशा जिनका हाली में नेधन हो गया ये एक परसिद्ध क्या थे तो ये एक परसिद्ध कार्टूनिष्ट थे और इनका हाली में नेधन हो गया है ब्रह्मान में तारों की संख्या गिनने के लिए किस अंत्रिक्स एजंसी ने स्रीबर टू उपकरण लॉंच किया है ओप्शन्स आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन बी सो स्रीबर टू मिशन इस रिलेड़ेट टू नासा नासा यानि नेशनल एरेनोटिक्स एंड इस्पेस एड्मिस्टेशन तो देखिए इसने जो ये स्रीबर टू है इसका मतलब है कॉस्मिक कॉस्मिक इंफ इसका मक्सद है फिलाल क्या माना हुआ है साइंटिस्ट ने क्या बताय हुआ है कि हर एक गलेक्सी में जो है लगबग 100 मिलियन स्टार्स मुझूद है लेकिन ये फिगर जो है एक्जेक्ट नहीं है तो इसलिए इस मिशन को लॉंच किया गया है कॉस्मिक इंफ्रारेट बैक कमिशनर ऑफ इंडिया जानते हैं इस कोश्टिन के बारे में देखिए आप सभी जानते है आर्टिकल 324 ये इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया से रिलेटेड है तो प्रेजडेंट ऑफ इंडिया ने अनूप चंद्रपांडे को इलेक्शन कमिशनर निउख्थ किया है याद उत्रपरदेश में, पंजाब में, गोवा में, मनीपूर में और उत्राखंड में देखिए ये मैंने इस्पेशल इसले लिखाए क्योंकि पहले भी कई बार एक्जाम्स में इस तरह के कोश्चन पुछी जा चुके हैं कि आने वाले टाइम में या आने वाले साल में किस रा और एक हैं अनुप चंद्र पांडे जिने हाली में अब नियुक्त किया गया है फ्रेंड्स में हाँ पर आपको Election Commission of India के बारे में कुछ जानकारी देना चाऊँगा शोर्ट नोट्स देना चाऊँगा जो कि आपके किसी भी एक्जाम्स के लिए काफी important रहेंगे देखे, Election Commission of India एक constitutional body है, सम्मेधानीक body है यह आप जानते होंगे और इसका जो गठन है यह 25 जनवरी 1950 को किया गया था इसलिए हम 25 जनवरी को National Water Day भी मनाते है साथ ही आपको यह भी जानना चाहिए कि Election Commission of India किन के Election कराता है, लोकसभा, राज्यसभा State Legislative Assemblies और President and Vice President इन सभी के Elections Election Commission of India कराता है साथ ही आपको यह भी जानना चाहिए कि शुरुआत में यहाँ पर केवल Chief Election Commissioner ही हुआ करते थे लेकिन 16 October 1989 में यहाँ पर दो Additional Commissioners एड कर दिये गए थे लेकिन उसके बाद फिर से Single Member Body बना दिये गई थी और Finally 1 October 1993 में फिर से 2 Additional Election Commissioner एड कर दे गए थे और यही सिस्टम अब चले आ रहा है साथ ही आपको यह भी जानना चाहिए कि President जो है Chief Election Commissioner और Election Commissioners इनको Appoint करते है और इनका जो कारेकाल रहता है यह या तो 6 साल का रहता है या फिर 65 years of age तक का तो दोनों में से जो भी पहले आ जाए अगर 6 साल इनको पहले हो रहे है तो 6 साल में हो जाएंगे अगर इनकी age 65 years पहले हो रही है और कारेकाल इनका केवल 3 साल का यह हुआ है तो इनको retirement दे दिये जाएगा साथ ही आपको बता दें कि जो भी power Supreme Court of India की judges की होती है जो उनका ओदा होता है वही same status इनका होता है जो Chief Election Commissioner और Commissioners होते है साथ ही आपको बता दे कि अगर Chief Election Commissioner को हटाना हो इनकी post से तो impeachment के द्वारा हटाया जा सकता है किस bank ने भारत को 500 million dollar MSME with the potion कारेकरम को मनजूरी दी है options आपके सामने है और correct answer होगा option A so World Bank has approved 500 million dollar MSME financing program to India तो friends इस program का नाम क्या है Racing and Accelerating Micro, Small and Medium Enterprises Performance रैंप इसका नाम दिया गया है तो इसी के तहत World Bank जो है 500 million US dollar जो है भारत सरकार को fund करेगा ताकि MSME sector में इस पैसे को utilize किया जा सके World Bank के बारे में अगर हम जानकारी लें तो इसके President है David Malpass MD and CEO है अंशुला कांद Chief Economist है Carmen Reinhardt इसका headquarters Washington DC United States में है Total 189 member countries है इसका motto है working for a world free of poverty साथी आपको बता दे Open Knowledge Repository Clean Air Initiative Open Data Initiative यह तीनोही World Bank के इनिशेटिव है इनको आप याद रखेगा साथी World Bank का जो creation है जो इसकी स्थापना है यह 1944 Bretton Woods Conference ठीक है इसके तहत हुई थी और इसके तहत International Monetary Fund इसकी भी स्थापना की गई थी यानि की यही से इनका जो है जो जन्म कहा सकते हैं ठीक है यार हुआ था इस Conference के थूँ भारत के सुनील छेत्री ने किस फुटबोलर को पीछे छोड़ते हुए दूसरे सबसे अधिक सकरिय अंतराष्टे गोल करने वाले खिलाडी बन गए हैं और सभी आंसर होगा और यहां पर एक्टिव इंटरनेशनल गोल स्कूरर की बात करी है जो फिलाल खेल रहे हैं प्रजेंट टाइम में तो सुनिल शेतरी के अब 74 गोल्स हो गए हैं और इन्होंने लियोनल मेसी को पीछे छोड़ दिया यह अर्जेंटिना के फुटबोलर है और यह इन्होंने किस दोरान किया जो 2022 फीफा वाइड कप और 2023 एफसी एशियन कप इसके जो क्वालिफाइंग मैचेस चल रहे हैं तो आपको बता दे ओल इंडिया फुटबोल फेडरेशन के प्रेजिडेंड प्रफुल पटेल हैं और इंडियन फुटबोल टीम के कोच या मैनेजर आप कह सकते हैं यह आईग और इस्टीमेक यह क्रोईशिया के हैं QS World Ranking 2022 में किस विश्व विध्याले को दुनिया की सीर्ष अनुसंधान विश्व विध्याले का इस्थान दिया गया है ओप्शन आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन ए जानते हैं इस पूरी रिपोर्ट के बारे में देखें QS का मतलब होता है क्यूए क्वारेली सी मौंड ठीक है इसका मतलब यह होता है क्यूएस का तो यहाँ पर जो इंडियन इस्ट्यूट ऑफ साइंस जो बैंगलोर में IISC के नाम से आप इसको जानते हैं तो इसको वर्ड की टॉप रिसर्च उवर्श्ट का दरजा दिया गया है तो काफी गर्व वाली बात है हमारे लिए साथ ही आपको बतादे है अगर हम टॉप टू हंडडियन इस्ट्यूट्स है इसमें एक तो IIT बोंब है जिसकी 177 रेंग है फिर IIT डेली है जिसकी 185 रेंग है और फिर है IISC बैंगलोर जिसकी 186 रेंग है तो यहाँ पर जो IISC बैंगलोर है यह रिज़च निवर्ष्टी है और अगर हम overall top three की university बात करें तो इसमें सबसे number one पर है MIT यानि Massachusetts Institute of Technology, दूसरे number पर है University of Oxford, Oxford और तीसे number पर है the Stanford University और the University of Cambridge, तो दोनों तीसे number पर हैं, एक एतिहासिक सोधे के बाद group of seven जिसे आप G7 कहते हैं इसने global corporation tax की दर कम से कम कितने परतिशत तैकी है, options आपके सामने हैं और correct answer होगा option B, so following a landmark deal, the group of seven, G7 has decided a minimum global corporation tax rate of at least 15%, देखे जानते हैं इसके बारे में, देखे हाल ही में G7 के जो finance ministers हैं, इनकी एक meeting हुई है क्योंकि G7 के जितने भी leader से इनकी meeting अब होने ही वाली है, ठीक है आगामी कुछ दिनों में, तो इसमें क्या हुआ, देखे हर एक country ऐसा चाहती है कि हमारे हैं company आएं, हमारे हैं base बनाएं, तो उसकी हिसाब से क्या करती हैं, कुछ देश असा करते हैं कि वो अपना जो भी tax होता है, उसको कम कर देते हैं, कि हम आपसे कम tax लेंगे, 5% लेंगे, 7% लेंगे, इतना tax लेंगे अब जो ये companies हैं, ये अपने headquarters उनी देशों में बना लेती हैं, और जो है इनको कम ही tax देना पड़ता है लेकिन इनको ज़्यादातर मुनाफ़ा कहां से होता है, जो developed countries है, जैसे US है, France है, इस तरही country से मुनाफ़ा होता है लेकिन ये जो अपना profit है, ये जहाँ पर इनका headquarters होता है, वहाँ पर shift कर देते हैं और headquarters से एक copper बनाते हैं, जो भी इनकी, जो ये जहाँ पर ये low tax देते हैं, इस तरही country से जब होती हैं, जैसे नीदरलेंड से, लगजंबर्ख हैं ये लोग काफी कम tax लेते हैं इन companies से, यानि कि इनका जो profit होता है, उस पर काफी कम tax लगाते हैं, इसलिए ज्यादातर companies अपने headquarters से यही पर बना कर रखती है तो अब G7 countries ये कह रही हैं, कि हमको तो इससे घाटा होता है, तो अब ये कह रही हैं कि minimum 15% tax तो लेना ही होगा हर country को फिल अभी ये बात पकी नहीं हुई है, अभी एक एवल G7 ने मानी है, इसके बाद ये अब G20 की तरफ जाएंगे, G20 में इसको approval मिलेगा उसके बाद फिर ये हर एक country को मनाएंगे कि ऐसा करना ठीक रहेगा, तो यही बात की गई है, कि अब किसी भी country में अगर में जाएं, तो उनको 15% तो कम से कम tax देना ही पड़े, इससे क्या होगा, एक unity आ जाएगी, ऐसा नहीं होगा कि कहीं पर ये कम दे रहे हैं, तो वहीं पर shift हो गए, ठीक है, इस तरह से नहीं आएगा, और भारत को भी इससे फाइदा होगा, ऐसा कहा जा रहा है, विसे सग्योंने ऐसा कहा भी है, कि भारत को इससे फाइदा ही होगा, जैसे भारत में भी कई companies जो है, मुनाफ़ा कमाती हैं, अब देखिए आप Facebook के, WhatsApp के इनके कि users हैं, लेकिन ये क्या है, अपना जो profit है, इसको कहीं और shift कर देते हैं, या फिर इनकी जो subsidiary firm होती है, उनके headquarters कहीं और होते हैं, वहाँ पर अपना profit shift कर देती हैं, तो ऐसा नहीं होगा, कोई भी country हो, उसको 15% tax तो लगाना ही होगा, इस तरह की बात यहां पर की गई है, तो यहां पर G7 के finance ministers की meeting होई है, लंडन में, उसी के तहत यह अपनाया गया है, आपको बता दे G7 की अगर हम बात करें, तो इसमें जो है world के 7 largest, जो advanced economies हैं, इनको शामिल किया गया है, कौन-कौन है, Canada, France, Germany, Italy, Japan and UK and United States, 1973 में इसको create किया गया था, तो देखे, चाइना और इंडि listening नहीं किया गया है, क्योंकि यहां पर wealth per person, यह काफी low level का है, ठीक है, इसलिए इनको सामिल नहीं किया गया है, जबकि यहां पर countries आप देख रहे हैं, यहां पर wealth per person काफी अच्छा है, आपको बता दे, 1998 में रशिया ने भी इसको join किया था G7 को, उसके बाद इसका नाम हो गया था G8, लेकिन 2014 में रशिया को यहां से भार कर दिया था, क्योंकि आपको बता है कि जिस तरस इसने Crimea को annex किया था, उसके बाद इन देसों ने इसको भार कर दिया था, और आपको बता दे कि G7 की presidency 2021 के लिए United Kingdom के पास, यानि यह अध्यक्षता करने वाला है, और कहां पर होगी यह summit, Cornwall में होगी, Global Livability Index 2021 में किस सहर को सर्वस्रिष्ट इस्थान दिया गया है, सही answer होगा, option D, so Auckland in New Zealand has been ranked the best on Global Livability Index 2021, जानते हैं इसके बारे में, देखिए, जो यह Global Livability Index है, इसको Economist Intelligence Unit, जो की London में है, इसने इस Index को जारी किया है, तो इसमें Auckland, जो की New Zealand में एक City है, इसको best बताया गया है, लिएबिलिटी Index में, यानि रहने योग्ये best इसको बताया गया है, और सबसे least जिसको बताया गया है, जो की सबसे नीचे ले स्तर पर है, यह है Damascus, जो Syria में है, इसको सबस से नीचे का बताया गया है, और सबसे हाई बताया गया है Auckland को, तो जो Damascus है, Syria की Capital है, इसको 140th, लास्ट रैंक इसको दी गई है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, टोप 10 कंट्रीज अगर हम देखें, जहाँ पर जो most livable cities हैं, तो Auckland पहले नमबर पर है, Osaka जापान तीसे पर है, Wellington, New Zealand, 14 नमबर पर है, टोक्यो पाँचवे नमबर पर है, तो ज्यादा तर अगर आप देखेंगा, Australia और New Zealand का पढ़ रहा है, देखें यह इस वज़े से भी हुआ है, इस वज़े से भी हुआ है, इस वज़े से भी अच्छे हैं, क्योंकि इन्होंने COVID-19 को जो है, सबसे लिस्ट लिवेबिल है इसमें, उसके बाद फिर लागों से, आगे बढ़ते हैं, फेस्बुक ने भारत के लिए अपने शिकायत अधिकारी के रूप में किसे नामित किया है, ओप्शन आपके सामने हैं, और सही आंसर होगा, ओप्शन डी, तो इस फूर्ती प्रिया ह होंगी भारत में ग्रिवेंस ओफिसर, ठीक है, और अगर किसी को भी कोई दिक्कत है, तो इनकी इमेल आइडी पर आप बता सकते हैं, या फिर पोस्ट के थुरू भी आप इनको जो है मेल कर सकते हैं, कोई भी अगर आपको फेस्बुक से रिलेटेड कोई शिकायत हो, किसी इस तरह का कंटेंट ऐसा हो, जो की ओब्जेक्शन लेवल हो, आपको बता दे देखे, कोवर्मेंट ओफ इंडिया ने हाल ही में, IT, Intermediary Guidelines and Digital Media Ethics Code Rules 2021, ये इशू किये थे, तो इसी के तहत कहा गया है, कि जो सिगनिफिकेंट सोशल मीडिया इंटरमीडरी हैं, फ्रेंड्स य पूल आगया है, सिगनिफिकेंट सोशल मीडिया इंटरमीडरी, तो इस तरह की जो भी कंपनीज हैं, ये वटसेप है, ट्वीटर है, फेस्बुक है, तो ये सभी इसके अंतरगात आती है, कि उनके पचास लाग सी ज्यादा यूजर भारत में हैं, तो इन सभी को क्या करना ह और चीफ कंपलाइंस ओफिसर इन तीनों की नुकती करनी है, ताकि कोई भी कंटेंट हो, उसको हटाया जासागी, जो की अबजेक्शन लेबल हो, और हाली में वटसेप ने भी परेश बी लाल, इनको ग्रिवेंस ओफिसर बारत में नुकत किया है, और इससे पहले, फेस्ब किया है, रिजर्ब बैंक ओफ इंडिया ने मान डंडो के उलंगन के लिए बैंक ओफ इंडिया और पंजाब नेशनल बैंक पर कुल मिलाकर कितनी रासी का जुर्माना लगाया है, ओप्शन आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा, ओप्शन C, So, the Reserve Bank of India imposed penalty aggregating to 6 क्रोड on Bank of India and Punjab National Bank for Contravention of Norms, देखें, नियमों का उलंगन करने के लिए, बैंक ओफ इंडिया और पंजाब नेशनल बैंक दोनों को मिलाकर 6 क्रोड का फाइन लगाया है, अगर हम अलग अलग बात करें तो Bank of India पर 4 क्रोड का और Punjab National Bank पर 2 क्रोड का फाइन आ पर RBI ने लगाया है Bank of India की बात करें तो Headquarters Mumbai महाराष्ट में MD and CEO है अतनु कुमारदास पंजाब श्रबान बैंक की बात करें तो Headquarters New Delhi में है और इसके MD and CEO है SS Malikarjuna Rao HSBC India के CEO के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है options आपके सामने है और correct answer होगा option B तो हितेंद्र दवे has been appointed as the HSBC India CEO Chief Executive Officer तो HSBC यानि की Hong Kong and Shanghai Banking Corporation Limited तो इन्होंने हितेंद्र दवे को भारत में जो ब्रांच है इसकी HSBC के जो यूनिट है इसके Chief Executive Officer के रूप में न्यूक्त किया है और ये किसको replace करेंगे ये सुरेंद्र रोशा इनको replace करेंगे कि सुरेंद्र रोशा जो है अब Co-Chief Executive बन गए है HSBC Asia Pacific के तो ये भी आप याद रखेगा ये क्या बने है Co-Chief Executive of HSBC Asia Pacific और HSB का Headquarters Hong Kong में है विसु बैंक के नवीन तम अनुमानों के अनुसार वित्यवर्स 2021-22 के लिए भारत की अर्थवियोस था कितने परतिशत बढ़ने की उमीद है Options आपके सामने है और correct answer होगा Option D So India's economy is expected to grow at 8.3% for fiscal year 2021-22 as per the World Bank's latest projections तो देखें World Bank ने जो है Global Economic Prospects इस तरह की report में काया है कि जो भारत का जो GDP है ये 8.3% से grow करेगी 2021-22 में और 37 ने भी काया है कि जो fiscal year 2022-23 होगा जो कि April 2022 से March 2023 के बीच में जो चलेगा इसमें 7.5 से जो है GDP रहेगी हमारी ठीक है थोड़ा slow रहेगी ये काया है और अगर हम बात करें Global Economic की World Economic की तो इन्होंने काया है कि 2021 में ये 5.6% से जो है ग्रो करेगी ये देख सकते हैं भारत को सबसे fastest बताया गया है 2021 में उसके बाद US से फिर चाइना नहीं यहां पर चाइना को fastest बताया गया है 8.5% ठीक है फिर उसके बाद इंडिया है और फिर है US से 2022 में 7.5% यहां पर बताया गया है यह fastest है यहां पर विस्व परतिया यन दिवस किस दिन मनाया जाता है ओप्शन साब के सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन C World Accreditation Day is celebrated on June 9 So June 9 को मनाया जाता है World Accreditation Day और इसका theme रहा है Accreditation Supporting the Implementation of the Sustainable Development Goals कौन साथ यह 2024 में पुरुसों और महिलाओं के लिए F.I.H. Hockey 5 विस्व कप के पहले संस्क्रण की मेजबानी करेगा Options आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा Option B So Oman will host the first edition of the F.I.H. Hockey 5 World Cups for Men and Women in 2024 जानते हैं इसके बारे में देखें 2024 में ओमान क्या करने वाला है यह एक तरह का World Cup होने वाला है F.I.H. Hockey 5 World Cup for Men and Women तो इसका first edition होने वाला है तो इसमें ओमान इसको host करेगा तो भारत पाकिस्तान और सिंगापूर ने भी इसके लिए बिड जारी किया था ठीक है लेकिन ओमान जो है इसमें आगे निकल गया तो देखेंगे एक नए तरह का एक इवेंट है इसमें क्या होगा 16 teams per gender यानि 16 teams males और 16 teams females participate करेंगी और 5 continents में से परतिये continent से 3 team है यहाँ पर जाएंगी 3 per continent प्लस ओमान ठीक है तो टोटल 16 हो गया यह लोग इसमें participate करेंगे ओमान की बात करें तो capital है mosket और currency है ओमानी real स्वदेश निर्मित उननत हल के helicopter का नाम बताईए जिनने भार्चे नो से नामे सामिल किया गया है options आपके सामने है और correct answer होगा option C ALHMK3 यह जो है indignously bit advanced light helicopters है और इनको Indian Navy में induct किया गया है question इस तरह से भी पूछ लेता है कि किस में induct किया गया है option आपके सामने आजागा Indian Army में Indian Air Force में Indian Navy में या फिर coastal card में तो answer उस condition में होगा Indian Navy तो हर इस question को इस तरह से भी पूछाइजा सकता है Indian Navy यह आद रखे का Indian Navy में induct किया है तो देखे हिंदुस्तान Aeronautics Limited द्वारा बनाये कई है यह ALHMK3 तो इन तिनों को ही Eastern Naval Command जो की विसाका पटनम में है यहाँ पर इनको भारतियन Navy में induct किया गया है उस athlete का नाम बताईए जो 100 मिटर दौड में सबसे तेज भारते महिला बनकर उबरी है सही आंसर होगा option C So Srabani Nanda She emerged as the fastest Indian woman in an 100 मिटर race तो Srabani Nanda यह उडिसा की है और इन्होंने हाली में एक event चला है US में तो यहाँ पर इन्होंने 100 मिटर race को 11.36 सेगेंड में complete किया है और इस साल यह सबसे fastest women बन गई है 100 मिटर race में भारत की और अभी तक हमने क्या पढ़ा है जमेगा की Shelly and Fraser पाइरेस यह जो है second fastest woman बन गई है ठीक है यहाँ पर भी running की बात हो रही है यह हमने पढ़ा था न सिफान हसन इन्होंने 10,000 मिटर race में एक निया वर्ड रिकोर्ड बनाया है यह भी हमने MCQ format में पढ़ा था अजरबेजान ग्राप्री 2021 किस ने जीता options आपके सामने है और सही answer होगा option A So Sergio Perez won the अजरबेजान ग्राप्री 2021 तो देखें आपर जो racing की बात हो रही है तो देखें Sergio Perez Mendoza यह Mexican racing driver है और Red Bull के लिए racing करते हैं इन्होंने अजरबेजान ग्राप्री 2021 जीता है और अब तक हमने कौन कौन सी GP पढ़ी है किसने जीती है देखें बहरीन GP हमने पढ़ी है Lewis Hamilton ने जीती है Emilia Romagna GP हमने पढ़ा है Max Worstappen ने जीता Portuguese GP यह भी Lewis Hamilton ने जीता Spanish GP यह भी Lewis Hamilton ने जीता और Monaco GP यह Max Worstappen ने जीता है तो इन सभी को आप धियान रखेगा यह आपके revision purpose के लिए बता दिये हैं आगे बढ़ते हैं किस राज्य ने प्राण वायू देवता पैंसन योजना सुरू की options आपके सामने है और सही answer होगा option C हरियाना launched प्राण वायू देवता pension scheme यहाँ पर आप हरियाना के CM Manhoor Lal Khattar का यह tweet भी देख सकते हैं इन्होंने प्राण वायू देवता pension योजना करणाल में oxy 1 पंच खुला में oxy 1 और हरियाना में पंच वटी पोधारोपन इन सभी योजनाओ को जो है लागू किया है जानते हैं इसके बारे में देखिए पहला है हमारे पास प्राण वायू देवता pension scheme तो जो भी पेड 75 साल या इससे अधिक वर्स के हैं उनकी maintenance या रख रखाव के लिए village पंचायत या जो भी responsible body है उन्हें प्रतिवर्स दिये जाएंगे दूसरा है हमारे पास oxygen या oxygen forest तो oxygen इस तरह की भूमी है जहां 3 करोड पेड लगाए जाएंगे और हरियाना की 8 लाग हेक्टेर भूमी का 10 प्रतिशत ये oxygen कवर करेंगे हरियाना की बात करें तो गवर्णर है सत्य देव नारायन आ रहे है चेफ मिस्टर मनोहर लाल खटर है और कैपिटल है चंडिगड आगे बढ़ते हैं बंधन मैंक के MD और CEO कौन है options आपके सामने है और सही answer होगा option D so चंदर सेखर गोश is the MD and CEO of बंधन बैंक किसलिए न्यूज में है क्योंकि Reserve Bank of India ने अपनी सहमती दे दी है कि चंदर सेखर गोश इनको फर्दर तीन साल के लिए बंधन मैंक का MD and CEO न्यूक्त किया जाता है फिर से न्यूक्त इनको किया जाता है बंधन मैंक का headquarters कौलकाता में है West Bengal याद रखेगा आपके सामने है और correct answer होगा option A The Reserve Bank of India projected Consumer Price Index Inflation at 5.1% for fiscal year 21-22 देखे जानते हैं इसके बारे में पहले आप यह जानी है Consumer Price Index Inflation लिखा है बहुत आचान सब्दे में मैं आपको बताऊंगा बस आप ध्यान से सुनेगा इसकी पमत कीजेगा Inflation का मतलब क्या हुआ Inflation का मतलब हुआ है जो आपकी currency है जो आपकी money है उसकी value decrease होना देखेए 2010 में कोई pen हम 2 रुपे का लेते थे लेकिन आज 2021 में वही pen हम 10 रुपे का ले रहे हैं तो इसका मतलब क्या हुआ जो आपकी currency है जो आपकी money है उसकी value decrease हुई है क्योंकि वहाँ पर अगर हम साल 2010 की बात करें जब पैन दो रुपे का था तो आप उस वक्त 10 रुपे में कई सारी चीजे ले सकते थे लेकिन अब 2021 में उन 10 रुपे में आपके वल एक पैन ही ले सकते हैं इसका मतलब क्या हुआ आपकी जो purchasing power capacity है आपकी जो खरीदने की चमता है वो आपकी कम हुई है अब के वर 10 रुपे में एक ही item आ रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ जो आपकी money की value है वो decrease हुई है और जो आपका product है उसका जो मुल्य है वो जादा हुआ है वो rise हुआ है तो इसको बोलते है inflation अगर हैं इंगलिस में बोलें तो इस तरह से कह सकते है inflation is the rate at which the value of currency is falling and prices of goods and services are rising तो इसको बोलते है inflation अब बात करते हैं consumer price index inflation की तो इसका मतलब क्या हुआ देखिए consumer द्वारा जो भी goods and services परियोग की जा रही है उनके मुल्यों में जो change हुआ है तो उसका data collect करके फिर जो हम inflation जो हम देखते है कि कितने retail inflation हुई है उसको measure किया जाता है उसको बोलते है CPI Consumer Price Index फिर से मैं repeat कर देता हूँ consumer द्वारा जो भी goods and services परियोग की जा रही है उनके मुल्यों में जो change हुआ है over the time तो उसका data collect करना फिर उसके बाद देखना कि inflation कितना हुआ है उसको बोलते है Consumer Price Index ठीक है आई होप आप समझ गए होंगे या इस तरह से कह सकते है देखिए जैसे मान लीजे 2010 में पैन 2 रुपे का था उसके बाद 2015 में उस पैन की value 5 रुपे हो गई और 2021 में उस पैन की value हो गई आपकी 10 रुपे तो हम एक track record रख रहे हैं हम क्या रख रहे हैं एक track record रख रहे हैं 2010 से हमने देखा 2 रुपे फिर 2015 में हमने देखा 5 रुपे और फिर उसके बाद हमने देखा कि 10 रुपे, तो यह एक record रखा जा रहा है, ठीक है, कि उस product की जो rate है, उसमें कितना increase हुआ है, तो इस track record को बोलते है, Consumer Price Index, तो यह का High Reserve Bank of India ने कि 5.4% रहने वाला है, fiscal year 21-22 में, आयोप आप समझ गए होंगे, और साथ यह आपको भी जानना कि देखिए, किस तरह के products होते हैं, Consumer Price Index में, कई तरह के products होते हैं, एक fixed list होती है, जैसे food items, housing, apparel, और आपका यह transportation, electronics, education, medical care, यह इन सभी की जो भी price है, जो भी हमें change आ रहा है, उस सभी को यहाँ पर consider किया जाता है, यहाँ तक कि जो central government है, यह जो अपने governments को DA देता है, जो dearness allowance देता है, यह भी CPI के base पर ही देता है, अच्छा आपको यह भी बता दे कि भारत में, चार तरह के consumer price index नंबर्स आते हैं, एक तो होता है, CPI for industrial workers, IW, इसको labor bureau in the ministry of labor द्वारा तियार किया जाता है, दूसरा है CPI for agricultural labor, इसको भी labor bureau द्वारा तियार किया जाता है, तीसरा है CPI for ruler laborers, इसको भी labor bureau द्वारा तियार किया जाता है, और चोता है CPI urban, CPI ruler और CPI combined, इसको ministry of statistics and program implementation द्वारा तियार किया जाता है, साथ है आपको बता दे कि CPI को calculate करने का जो base year है, यह 2012 है, आगे बढ़ते हैं, एनीमिया मुक्त भारत सुचकांग 2021 में, कौन सा राज्य पहले पर रहा है, options आपके सामने हैं, और correct answer होगा, option C, so Madhya Pradesh is at the first position in the Anemia मुक्त भारत index 2020-2021, तो जानते हैं इसके बारे में, देखे पहले तो जान लीजे, एनीमिया का मतलब क्या है, एनीमिया का मतलब है, खून की कमी, यानि की हीमोगलोबिन का इस तर काफी कम होना, या फिर आ जो बोलते हैं, एनीमिया, तो एनीमिया मुक्त भारत इंडेक्स 2021 में मध्य परदेश की first position है, उसके बाद Odisha, और तीसे नंबर पर है हीमाचल परदेश, साथ या आपको भी जानना चाहिए कि जो ये एनीमिया मुक्त भारत strategy है, ये जो आपका प्रदार, ये जो आपकी Prime Minister's overarching scheme for holistic nourishment, जिसे आप कहते हैं, potion अभियान, तो इसके तहत इस एनीमिया मुक्त भारत strategy को implement किया जा रहा है, और इसका उद्देश ये है कि जो एनीमिया है, इसको प्रतिवर्स तीन प्रतिशत की दर से गटाया जाए, और आपको ये भी जानना चाहिए कि potion अभियान को साल 2018 मे लॉंच किया गया था, और इसका एम है कि 2022 तक जो malnutrition है, भारत को इससे free करना, डिंको सिंग, जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस खेल से जुड़े हुए थे, options आपके सामने है, और correct answer होगा, option B, डिंको सिंग, who past ever recently was associated with boxing, तो ये काफी famous boxer रहे हैं, और इनका हाल ही में नि पूर से थे, और आपको बता दे कि इनोंने, 1998 में जो बैंकोक, थाइलेंड के जो एशियन गेम्स हुए थे, उसमें भारत के लिए gold medal जीता था, और इसी साल 1998 में ने अरजुन अवार्ड से भी सम्मानित किया था, साल 2013 में इनको पदमश्री से भी सम्मानित किया गया, भार 31st edition of corporate novel exercise between India and Thailand held recently, तो corporate का मतलब है coordinated patrol, तो India और Thailand के बीच ये हुआ है, देखे corporate और एक simple सा है, किसी के भी साथ हो सकता है, ठीक है, जैसे passage exercise है, passage exercise है, उसी तरह से corporate भी है, तो Indian Navy और Royal Navy के बीच हुआ है, ये 31st edition ये रहा है, साथी मैं आपको और भी exercise यहाँ पर revise करवा देता हू France के बीच में है, France और India के बीच में exercise सकती और वरुन है, चाइना के साथ हम करते है, hand in hand, Indonesia के साथ हम करते है, गरूर सकती, कजाकस्तान के साथ करते है, प्रबल दोस्तिक, मालदीव्स के साथ करते है, युकिवरीन, मंगोलिया के साथ करते है, नॉमेडिक ऐलिफेंट, म्याम इंद्र, Cselz के साथ हम करते हैं एकसरसाइज लायमितिये, स्री lanka के साथ करते हैं एकसरसाइज मित्रशक्ति, ठाइलेंड के साथ मैत्री और सियाम भारत, usually के साथ युद्ध अब्यास वज्रपरहार, UK के साथ Kapol, UAE के साथ डिसेर्ट उगल, तो इनका इस्क्रेंशोट आप लिजेगा जब भी कोई एक्जाम हो तो एक बार आप रिवाइज जरूर कर लिजेगा आगे बढ़ते हैं निमलिखित में से कौन bitcoin को वैद बनाने वाला पहला देश मन गया है options आपके सामने है और correct answer होगा option D so El Salvador has become the first country to legalize bitcoin तो bitcoin cryptocurrency आप सब अभी जानते हैं तो इसको legalize कर दिया इसको वैद बना दिया है ठीक है और वैसे यहां की जो El Salvador की currency है वो US dollar से यहां पर का आगया है कि US dollar ही हमारी परत्मिकता रहेगी लेकिन bitcoin को भी हम वैद currency यहां पर बना रहे हैं यहां तक की जो भी bitcoin में इन्वेस्ट करेगा उसको हम अपने देश की citizenship भी provide कराएंगे तो यह है El Salvador आप देख सकते हैं Central America है यह पूरा reason तो Central American यह country है बात करें El Salvador की तो president है नाइब बुकेले और capital है San Salvador और friends यह भी आप याद रखेगा देखिए कुछ famous cryptocurrencies है जैसे bitcoin हो गया आपका ethereum हो गया bitcoin cash हो गया ripple हो गया light coin हो गया ठीक है new हो गया तो इस तरह की currency कभी-कभी इस तरह से पूछ लिए जाती है ठीक है कोई asteroid है इस तरह से पूछ ले जाता है तो उसमें आपको answer देना होता है आपने देखा भी होगा कई बार पूछ ले जाता है तो याद रखेगा यह सभी cryptocurrency हैं में कुछ खास खास भी है उनके नाम आप याद रखेगा पैट्रोलियम और प्राकरतिक गैस नियामक बोर्ड के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है ओप्शन्स आपके सामने हैं सई आंसर होगा ओप्शन डी संजीव नंदन सहाई तो इस कोश्चन में केवल इतना ही जानने के लिए है आगे बढ़ते हैं कौन सा देश भारत को तीन MH-60 रोम्यो मल्टी रोल हेलिकॉप्टर सोपेगा ओप्शन्स आपके सामने हैं सही आंसर होगा ओप्शन ए यह कोषिए इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि MH-60 रोम्यो क्या है क्या यह कोई पेट्रोल वैसल है या यह क्या यह कोई मिसाईल है क्या यह कोई सेटलायट है ठीक है इस तरह से क्या ये कोई चोपर्स हैं इस तरह से question भी पूछ ले जाता है तो उस condition में answer होगा चोपर्स हैं ये तो United States भारत को सोपेगा जुलाई के महीने में और इसके लिए भारत ने 16,000 करोड की deal भी की थी पहले तो उसके तहट अमेरिका भारत को 24 MS-60 Romeo helicopters प्रोवाइट कराएगा किस के द्वारा बनाए गए हैं लोखिट मार्टिन के द्वारा बनाए गए हैं CBSC ने स्कूलों में coding और data science शुरू करने के लिए किस तकनीकी company के साथ सहयोग किया है सही answer होगा option D So CBSC has collaborated with Microsoft to introduce coding and data science in schools तो class 6 to 12 इनके course में coding and data science इंक्लूड करने के लिए CBSC यानि Central Board of Secondary Education ने Microsoft के साथ collaborate किया है या partnership की है CBSC के chairman मनोज आहुजा है Microsoft की बात करें तो founders है Bill Gates और Paul Allen CEO है Satya Nadella और headquarters Washington US में है भारत का पहला अंतराश्टी है समुद्री सिवा cluster किस राज्य में इस्थापित किया जाएगा options आपके सामने है और सही answer होगा option D India's first international maritime services cluster to be set up in Gujarat Gujarat की जो gift city है यहाँ पर set up किया जाएगा देखे मैं आपको अगर gift city के बारे में बात बताऊं तो gift city का मतलब है Gujarat International Finance Tech City तो यह इंडिया की first operational smart city है और International Financial Services Center भी यहाँ पर located है बारत का अच्छा साथी देखे gift city में क्या है smart city जैसे मैंने आपको बताया तो latest public transport यहाँ पर यूश किया जाता है और जो यह gift city है इसके MD & Group CEO है तपन रे बुद्ध्यदेव दाजकुप्ता जिनका हाली में नितन हो गया यह एक परसित क्या थे options आपके सामने हैं सही आंसर होगा option c बुद्ध्यदेव दाजकुप्ता हु पास्ट वे रिसेंट्ली बॉज़ा है रिनाउन फिल्म मेकर यह डिरेक्टर आप कह सकते हैं तो इनका हाली में नितन हो गया है और आप देख भी सकते हैं कि कितने सारे national film awards इनको मिले हैं बेस्ट डिरेक्शन के लिए बेस्ट फीचर फिल्म इन बेंगाली बेस्ट स्क्रीन प्ले और बेस्ट आर्ट्स एंड कल्चर फिल्म के लिए कई सारे इनको national awards में इसलिए काफी पेसेंट्स हैं जो असिम्टोमेटिक है या फिर जिनके पास जो है माइल्ड सिम्टम्स हैं जिनके सिम्टम्स इतने गंबीर नहीं है तो उनको home care support provide कराने के लिए नीति आयोग ने पीरामल foundation के साथ जो है partnership की है ताकि जो district administration है उसको साहेता की जा सके उसको assist की जा सके इन लोगों की साहेता करने के लिए किस मंत्राले ने परदर्शन ग्रेडिंग इंडेक्स 2019 बीस लॉंच किया है options आपके सामने है और correct answer होगा option c so ministry of education launched the performance grading index 2019-20 तो देखिए performance grading index इसको लॉंच किया है education ministry ने और पहली बार यह 2019 में लॉंच किया गया था तब यह लॉंच किया गया था 2017-18 साल के लिए इस base year के लिए 2019 में लॉंच किया गया था तो इसमें क्या है जो भी states के जो school है उनकी इस education क्या है तो उस performance के उसके हिसाब से उनकी जो performance है उनकी प्रस्फोर्मेंस है कई तरगे parameters है तो उसके हिसाब से आपके grades दिये जाते हैं तो आप देख सकते हैं, total 1000 points यहां पर हैं और 70 parameters पर states को अलग-लग grade दिये गए हैं, तो देखें इसमें 5 broad categories होती हैं और 10 level यहां पर होते हैं, grading system के 10 level यहां पर होते हैं, यह आप याद रखेगा कि सबसे अच्छा grade मिला है पंजाब को, या points मिले हैं पंजाब को, 929 out of 1000 points पंज हैं, फिर केरल हैं, तो इन्होंने काफी अच्छा है, यहां पर score किया है, और इन्होंने grade 1 plus plus या level second आप कह सकते हैं, यह इन्होंने obtain किया है, जबकि यहां पर केवर, जो लद्दाक union territory है, इसको ही सबसे lowest grade यहां पर मिला है, और 33 states और UTs को कहा गया है, कि इन्होंने अपना score अपना improve किया है, as compared to 2018-19, निमलिकित में से कौन परतिष्ठित, UN Global Compact के CEO Water Mandate का हस्ताक्षर करता बन गया है, options आपके सामने हैं, और correct answer होगा option B, So, NTPC has become a signatory to the prestigious UN Global Compact CEO Water Mandate, तो देखिए इसका मतलब क्या है, यह इस तरह का, जो यह UN Global Compact CEO Water Mandate है, तो इसका उद्देशी है यह कि जो भी organizations हैं, जो भी companies हैं, ठीक है, यह लोग क्या है, अपना water efficient, water जो है, उसका जो water की utilization है, उसको सही से करें, ठीक है, वाटर को सही तरह के से उपयोग किया जा सके, जो water efficiency management है, उसको सही से किया जा सके, यह इसका मकसद है, तो इसको किसके द्वारा शुरू किया गया था, United Nations Secretary General और United Nations Global Compact, इसने शुरू किया गया था, और इसके implementation के लिए, इन्होंने Pacific Institute, इसके साथ भी partnership की गई है, 2007 में इसका कठन किया गया था, तो water management के लिए है यह, कि सही से कि कम यूपयोग में ज्यादा काम हो जाए, इस तरह से आप समझ सकते हैं, और NTP से के chairman and managing director गुरदीप सिंग है, ध्यान रखिएगा, बारत ने सतत सहरी विकास के छेतर में सहयोग पर, निम्लिकित में से किस देश के साथ, समझोता कि आपन पर हस्ताक्षर किये हैं, option A है Japan, B है Maldives, C है both A and B, D है none of the above, सही answer होगा option C, both A and B, India signed an MOU with Japan and Maldives on cooperation in the field of sustainable urban development, साथी friends आप ये भी याद रखिएगा, कि Argentina के साथ भी एक MOU साइन किया है, किस फिल्ड में, in the field of mineral resources, तो तीनों MOU आप याद रखिएगा, दो MOU माफ किजेगा, याद रखिएगा, sustainable urban development, ये Japan और Maldives के साथ किया है, और mineral resources, ये Argentina के साथ किया है, 47 वे G7 सिखर सम्मेलन का विशे क्या है, options आपके सामने है, और correct answer होगा, option A, so, build back better, is the theme of the 47th G7 summit, यहाँ से भी आप देख सकते हैं, G7 इस बार किसकी presidency में हो रहा है, United Kingdom की presidency में हो रहा है, जैसा मैंना आपको बता है, United Kingdom इसको host कर रहा है, कहाँ पर Cornwall में, theme है, build back better, कौन-कौन participants हैं, जो ये group of 7 है, इसमें जो member countries हैं, ये Canada है, France है, Germany, Italy, Japan, United Kingdom, United States के साथ साथ, European Union भी इसमें participate करता है, और इस बार जो है, special invites भी हैं, India, Australia, South Korea, और South Africa, इनको भी इस summit में participate करने के लिए आमंतृत किया गया है, जो भारत के परदान मंत्रियर नरेंदर मोदी, ये वर्चुली इसमें participate करने वाले हैं, साथ ही आपको बता दें कि G7 के अगर हम बात करें, तो इसका कोई लीगल एक्जिस्टेंस नहीं है, नहीं इसका कोई पर्मानेट सेक्रेटरियरियट है, नहीं ये कोई लॉपास करता है, पूरे साल भर इनकी मीटिंग चलती रहती हैं, अलग-अलग जैसे G7, फोरेंड मिनिस्टर्स की मीटिंग हो गई, फाइनेंस मिनिस्टर्स की मीटिंग हो गई, इस तरह से मीटिंग चलती रहती हैं, और आपको ये भी आद रखना चाहिए, जब हैं आपर बात हो रहें, युनाइटेट किंग्डम की, जो ये UNCCC, COP26, UNCCC, इसका मतलब है United Nations Climate Change Conference, COP यानि Conference of the Parties, तो COP26, ये भी आपका Glasgow, Scotland United Kingdom में होने वाला है, आपको बता दे जो Scotland Country है, ये United Kingdom का ही पार्ट है, तो इस साल नमंबर में Glasgow में होने वाली है, ये भी आप याद रखेगा, और इस Summit के लिए जो President है, ये अलोग शर्मा है, और हाल ही में हमने क्या पढ़ा था, कि G7, इन लोगोंने Global Minimum Tax, इस तरह का एक Tax, जो है Companies पर ये लागू करने की बात कही है, और इसमें at least 15% इन्होंने का आए कि Global Minimum Tax होना ही चाहिए, ये कोई कानून पास नहीं किया है, ऐसी इन्होंने सैमती जो है इसमें दर्शाई है, तो ये सब हैट्स हैं देखें, UK की और से जो Boris Johnson ने पार्टिस्पेट किया, कैनाडा की दरफ से, Justin Trudeau, Emmanuel Macron फ्रांस की और से, Angela Merkel जर्मनी की और से, इटली की और से, Mario Draghi, योशी हाइट सुगा जापान की और से, जो बाइडन युएस से, और उरसुला वॉन डेर लेयन, ये European Union की और से इन्होंने पार्टिस्पेट किया, इसमें एक चीज आपको और याद रखनी चाहिए, कि जो G7 countries हैं, ये सभी जो countries हैं, ये Global GDP का 40% GDP इनकी तरफ से contribution रहता है, इस तरह के एक्जाम में पूछ ले रहते हैं, ठीक है, ऐसे ही जैसे BRICS हो गया, और G7 हो गया, SAR countries हो गया, तो इस तरह से question पूछ ले जाते हैं, कि GDP GDP, Global GDP का कितना परसेंट इनकी तरफ से contribution रहता है, तो 40% रहता है, और World Population का 110 जो है, इन countries में रहता है, ये भी आपको जानना चाहिए, पहले इसमें, जो है, रशिया भी इसमें member country था, लेकिन 2014 में, जब उसने Crimea को annex किया, तो उसके बाद उसको यहां से suspend कर दिया गया था, औ और First Meeting 1975 में हुई थी, ये भी आपको जानना चाहिए, 76th संयुक्त राष्ट महासबा के अध्यक्ष, अब्दुल्ला साहिद ने निम्रिक्त में से किसे अपना Chef Doe Cabinet नुक्त किया है, ओप्शन आपके सामने है, और correct answer होगा, ओप्शन C, 76th United Nations General Assembly President, अब्दुल्ला साहिद, has appointed K नागराज नाइडू, as his Chef Doe Cabinet, तो देखे, आपको पता है, मालदीब के Foreign Minister, को 76th United Nations General Assembly का President, इलेक्ट किया गया है, अब्दुल्ला शाहिद इनका नाम है, तो इन्होंने जो भारत के United Nations में जो Deputy Permanent Representative है, इनका नाम है, के नागराज नाइडू, इनको अपना Chef Doe Cabinet एक साल के ल साथिया, आपको ये भी जानना चाहिए, कि मालदीब के जो डिपलोमेट है, थिलमिजा हुसेन, इनको इनको इन्होंने अपने General Assembly में, जो है, Special Envoy के रूप में नूक्त किया है, कौन सी कमपनी दुनिया की सबसे लंबी, Undersea Cable, Fermina का निर्मान करेगी, जो America और Argentina को जोडेगी Options आपके सामने है, सही answer होगा, Option A, So Google will build the world's longest Undersea Cable, Fermina, that will connect America and Argentina, तो आप यहां से देख भी सकते हैं, आगे बात करते हैं, इस पर देखिए, यह आपका America का East Coast है, ठीक है, United States का यह East Coast है, और यहां से आप देखिए, यहां से यह Cable connect करेगी, पहले ब्राजील में भी connect करेगी, और Argentina को भी connect करेगी, तो यहां से लेकर यह Argentina तक Cable आएगी, ताकि connectivity, जो यह South America है, यहां पर connectivity जो है, अच्छी मिल सके, आपको बताते हैं, जो यह Firmina Cable है, यह किसके नाम पर लखा गया है, यह ब्राजील के Abolitionist हुए है, Abolitionist, और ओथर हुई है, मारिया Firmina Doss Race, Abolitionist, इसका मतलब होता है, जो मतलब जैसे slavery होती थी ना पहले, तो slavery practices को abolish करने की मांग करने वाले जो लोग होते हैं, उनको बोला जाता है, Abolitionist, ठीक है, तो इनके नाम पर इसको रखा गया है, और यह word का longest cable होने वाला है, और इसको subcom द्वारा install किया जा जाएगा, साथे आपको भी जानना चाहिए, Google के CEO है सुन्दर पीचाई, और Headquarters US में है, और इसकी parent organization Alphabet है, और Alphabet और Google दोनों के CEO सुन्दर पीचाई है, Cellular Operators Association of India याने COAI के अध्यष के रूप में किसे फिर से न्यूक्त किया गया है, Options आपके सामने है, सही answer होगा Option A, so Ajay Puri has been reappointed as the chairman of Cellular Operators Association of India, जानते हैं इस news के बारे में और, तो देखिए, जो Ajay Puri है, ये भारती अटेल के Chief Operating Officer हैं, यानी COO हैं, तो इनको Cellular Operators Association of India के chairman के रूप में फिर से reappoint किया गया है, 2021-2022 के लिए, और आपको बता दें, इसी के साथ, जो Reliance Geo Infocom है, इसके जो President है, प्रमो Operators Association of India, इसके वाइस चेर्मेन के रूप में फिर से reappoint किया गया है, पैन पिंटर प्रुषकार 2021 किसने जीता है, ओप्शन्स आपके सामने हैं, और सही आंसर होगा, ओप्शन D, तो देखिए, जो ये सिद सी डेंगारेम बंगा, वान दी पैन पिंटर प्राइस 2021, तो देखि जो ये सिद सी डेंगारेम बंगा है, ये जिमबावे की राइटर हैं, और इन्होंने पैन पिंटर प्राइस जीता है 2021 के लिए, आपको बता देएं कि ये उन ओथर्स को जियर दिया जाता है, जिन्नोंने इंगलिश में कई सारे प्लेज लिखियों, पोईटरी लिखियों, एसे लिखियों और फिक्शनल वर्क जिन्होंने लिखा हो, उनको इस सम्मान से सम्मानित किया जाता है, 2009 में इसका गठन किया गया था, इस प्राइस की और किसकी मेमोरी में दिया जाता है, तो नोबल प्राइस विनर रहे हैं, हैरोल्ड पिंटर, तो 2005 में ने लिटरेचर क किस भारते एक्टर ने सर्वस्रेष्ट एक्टर का प्रुषकार जीता है, सही आंसर होगा, ओप्शन डी, तो तिलो तमाश शोम has won the best actor award at the UK Asian Film Festival, जानते हैं इस न्यूश के बारे में, तो देखी, जो ये तिलो तमाश शोम है, इन्होंने best actor award जीता है, कहां पर UK Asian Film Festival में, किस movie को direct किया है, गोतम घोश ने, साथे आपके भी जानना चाहिए, कि जो ये director है, गोतम घोश इन्होंने भी best director का award इसमें दिया गया है, किस राज्य ने भारत रत्न और पद्म पुरुसकारों के समान, वार्सिक पुरुसकारों की एक श्रंखला इस्थापित की है, ओप्शन की चीफ मिस्टर है, हिमन्त अबिस्वा सर्मा, जानते हैं इन awards के बारे में, तो देखिए, आसम कैबिनेट ने क्या decide किया है, कि वो आसम रत्न, जिसकी price money होगी, फाइव लाक रुपीज, ये हर साल दिया जाएगा, केवल एक व्यक्ति को, जो की आसम में, जो society है, उसमें काफी अच्छा योगदान दिया हो, महत्वण योगदान उसने दिया हो, साथी असम कैबिनेट ने ये भी decide किया है, कि असम भी भूशन भी हम देंगे, तीन लाक रुपे इसमे price money रहेगी, तीन people को दिया जाएगा, असम भूशन दिया जाएगा, दो लाक रुपे इसमे cash prize रहेगा, और 10 लोगों को ये हर साल दिया जाएगा, साथी आपको भी जानना चाहिए, कि असम गौवर्मेंट ने ये भी decide किया है, कि एक literary pension, ये भी इसकी भी इस्थापना करेंगे, और किसके नाम पर दिया जाएगा, डोक्टर होमेन बोर्गोईन इनके नाम पर दिया जा ये, आसाम के CMN आपको बता दिया, हिमनत अबिश्वसरमा है, गवर्नर जगदीश मुकी है, और कैपिटल दीशपूर है, बिल्कुल लेटेस्ट हमने करेंट अफेट्स आसाम के बारे में ये पढ़ाता कि राय मोना, आसाम का 6th National Park बन गया है, करमचारियों को स्वास्थे और कल्यान योजनाय प्रदान करने के लिए किस बैंक ने स्वास्थ सेवा कमपनी प्रेक्टो के साथ समझोता किया है, ओप्शन आपके सामने है, सही आंसर होगा, ओप्शन ए, तो इंडियन बैंक हैस्थ टाइड अप विद हेल्थ केर कमपनी प्रेक्टो टू प्रेक्टो के जो प्रेक्टो के जो कॉर्परेट हेल्थ एंड वेलनेस प्लान से यह ओफर करेगा, साथ ही अगर इंडियन मेंक की बात करें तो इसके MD & CEO हैं, पदमजा, चूंदरू और हेटकाटर स्चेन नहीं, तमिल नाडू में है, पूरुभारते क्रिकेटर विरंद स सेवाग और सनझेывाग दुखार कों सा ओनलाइन क्रिकेट लर्निंग एप लौंज किया गया है, चार ओप्शन्स आपके सामने है, क्रिकुरू, क्रिकनेट, क्रिकुरू, क्रिकसूपर, सही आनसर होगा, ओप्शन ए, क्रिककुरू इस एप को इन्नोंने लांच किया है, जा चाहते हैं क्रिकेट के लग-लग टैक्निस चों सिखना चाहते हैं तो यहां पर कई तरह के 30 प्लेयर कोचेज इस प्लेटफोर्म पर लाए जाएंगे जिनमें ABD Wears, Bradley, Brian Lara, Chris Kale, Dwayne Bravo, Harbjan Singh, John T. Rhodes यह सबी सामिल रहे हैं तो यह परसनली अपनी जो भी जो एडवाईज हैं यह प्रवाइट कराएंगे ग्लोबल होम प्राइस इंडेक्स में भारत की रेंक किया है ऑप्शन आपके सामने हैं सही आंसर होगा ओप्शन B So India's rank in the Global Home Price Index is 55th तो ग्लोबल हाउस प्राइस इंडेक्स यह एक रियल एस्टेट कंसल्टेंट से night franc इसके दुवारा दिया गया है किसके लिए 2021 का जो first quarter है इसके लिए तो इसमें भारत जो है आपको बता दें इसमें भारत की rank है 55th 2021 के first quarter में जबकि 2020 के first quarter में 43rd rank थी तो यह year on year basis पर दिया जाता है यानि कि देखे quarter one 2020 इसके साथ compare किया है quarter 2021 को ठीक है तो इसका मतलब year on year basis पर यह rank दी गई है तो इसमें 55 है जबकि पिछले साल इसी quarter में 43rd rank थी भारत की आपको बता दें जो एक global house price index है तो यह 56 countries में या फिर टारेट्रीज में जो residential area है उसके prices के हिसाब से countries को rank करता है top 3 countries इसमें Turkey है फिर उसके बाद New Zealand है और फिर लेक्जंबर्ग है इस्पेन इसमें सबसे लास्ट पर है किस मंत्राले ने AISHE report 2019-2020 की है options आपके सामने है सही answer होगा option C So Ministry of Education released the AISHE report 2019-2020 देखें रिपोर्ट का नाम क्या है All India Survey on Higher Education 2019-2020 किसके द्वारा जारी की गई है रिलीज की गई है यूनियन एजुकेशन मिनिस्टर है रमेश पोकरिया निशंक सिक्सा मंत्री जो है इनके द्वारा रिलीज की गई है और किसके द्वारा प्रिपेर की गई है Department of Higher Education जो की Ministry of Education के अंतरगत कारे करता है जब बात हो रही है Department of Higher Education की तो आपको यह भी जानना चाहिए इसके Secretary है अमित खारे तो important points हम इस report के बारे में जानेंगे ठीक है कुछ कोई भी point पुछा जा सकता है इसलिए पूरी report को जल्दी से हम देखने वाले हैं तो देखिए भारत में higher education का current status क्या है उसी के हिसाब से यह report त्यार की गई है इसमें यह बताया गया है कि सबस्यादा जो students है वो six major disciplines में enrolled है तो humanities में है और यानि की BA आप क्या सक सबस्यादा humanities में यहां पर enrolled है यह आप जानिएगा और भारत में जो institutions of national importance है यह 80% बढ़ गए है यानि 2015 में 75 थे और अब 2019-20 में 135 है साथी जो universities हैं भारत में यह total अब 2019-20 में 1043 है और जो total colleges हैं यह हैं आपके 42,343 2019-20 में 8.4% का इसमें increase देखा गया है साथी जो gross enrollment ratio है यह 27.1% है 2019-20 में साथी higher education में यह total enrollment है यह 3.85 करोड है 2019-20 में और gender parity index यह जो higher education में है यह 1.01 है और 2018-19 में यह 1.00 था तो इसका मतलब कि females को भी जो है जो आपका higher education है इसमें काफी अच्छा enrollment यहाँ पर मिल रहा है साथी pupil teacher ratio यह 2019-20 में 26 है और आपको बता दें total universities मैंने आपको बता दिया 1043 है colleges 42343 है और stand-alone institutions यह 11779 है और PhD जो कर रहे है total number of students यह 2.03 lakh है और total number of teachers कितने है 1503-156 ठीक है इनमें 57.5% male है और 42.5% female है साथी higher education में जो female enrollment है यह 18.2% यह है ठीक है यह सबसे important आपके लिए रहेगा क्योंकि देगी हमेशा हम जब भी बात करते हैं तो female empowerment, women empowerment की बात करते हैं तो उस हिसाब से यह वाला point आपके लिए काफी important रहने वाला है तो है higher education में female enrollment कितना है 18.2% किसानों को मांग आधारित टेली क्रिसी सला परदान करने के लिए Digital India Corporation ने निमली कितमे से किसके साथ एक समझोता ग्यापन पर हस्ताक्षिर किये हैं options आपके सामने हैं सही answer होगा option A So to provide demand-based tally agriculture advisories to farmers Digital India Corporation has signed an MOU with ICAR तो ICAR का मतलब है Indian Council of Agriculture Research जो की Ministry of Agriculture and Farmers Welfare के नतरगत आता है तो इसने Digital India Corporation जो की Ministry of Electronics and Information Technologies के नतरगत आता है इसके साथ MOU sign किया है किसलिए ताकि किसानों को demand-based tally agriculture advisories यह provide किया जा सके जहां भी tally आएगा tally का मतलब होता है कि आप कोई भी service provide करा रहे हैं उस तरह के माध्यम से जहां पर internet का use किया जा सके ठीक है कोई app भी हो सकती है और किसी भी तरह से हो सकता है आप इसको provide कराते हैं या फिर tally में आप जो है communication system यूज करते हैं जैसे कि आप कह सकते हैं कि phone पर भी provide करा सकते हैं ठीक है और इसमें बता दे कि interactive information dissemination system इसको ICAR में deploy किया जाएगा ठीक है यह जो system है तो इस system की खास्यत यह है कि यहाँ पर कही सारी services होती है तो farmers ने जिस भी service को subscribe किया हुआ है तो उस service से related पूरी information यहाँ पर किसानों को provide कराई जाएगी और जब बात हो रही है ICAR की तो आपको जाना चाहिए इसके director general है डॉक्टर त्रिलोचन मोहपात्रा फ्रेंड्स इस तरह के भी पूछ ले जाते हैं आप याद रखेगा हमारा ध्यान इन सब की और नहीं जाता है कि Indian Council of Agriculture Research इसके director general कोन है ठीक है तो याद रखेगा डॉक्ट has become the new chief secretary of tripura तो tripura की नए Chief Secretary आलोक कुमार होंगे और इन्होंने Manoj कुमार को replace किया है तो यहां के चीफ minister बिपलोुकुमार देव है गवंडरर रमेश बैस है और capital है अगरतला साधिया आक़ को एपको जानना चाहिए कि Clouded Leopard नmadı रख Square x quote दूर्प वाइड लाइफ सेंचुरी सिभाई जोला वाइड लाइफ सेंचुरी राजभरी नेसल पार्क उजियंता पैलेस और नीर महल पैलेस यह दोनों ही पैलेस काफी इंपोर्टेंट है याद रखेगा त्रिपुरा में हैं आगे बढ़ते हैं फ्रेंच ओपन में महीला एकल गा ख प्रेंच ओपन जीता है कि इसको रोलेंड गैरोस के नाम से ब्हुना जाता है यदि आपके पास कोश्यन इस तरह से आए कि Roland Garros 2021 किसने जीता महीलाओ में तो आंसर होगा आपका तब भी बैर्बोरा Roland Garros जो थे ये एक fighter pilot थे फ्रांस के और इनके नाम पर ही यहाँ पर एक tennis stadium है जिसका नाम है Roland Garros tennis stadium पैरिस में है ये तो वही पर ये tournament खेला जाता है आपको बता दें French Open इकलोता ऐसा grand slam tournament है जो की clay यानि मिट्टी पर खेला जाता है और Raphael Nadal इनको king of clay के नाम से जाना जाता है क्योंकि इनका काफी अच्छा record है French Open में देखिए जैसे मैंने आपको बताया कि French Open ये clay पर खेला जाता है Australian और United States Open यानि US Open ये hard courts पर खेले जाते हैं और Wimbledon ये natural grass पर खेले जाते हैं साथ ये आपको ये जानना चाहिए कि जो Australian Open है ये mid January में खेला जाता है यानि कि साल का सबसे पहला tournament कौन सा होता है Australian Open इस तरह से भी पूछले जाता है कि साल का पहला grand slam title कौन सा है तो आनसरों का Australian Open उसके बाद खेला जाता है French Open Late May to Early June इसके बीच में खेला जाता है उसके बाद आता है Wimbledon जो की Late June to Early July खेला जाता है उसके बाद आता है US Open जो की August to September के बीच में खेला जाता है अमोमन यही महीने रहते है ठीक है और condition के साब से आगे पीछे हो जाता है साथी जो question यहां से important यह बनता है इस तरह से भी पुछले जाता है कि सबसे oldest tournament कौन सा है Grand Slam कौन सा है आंसर होगा Wimbledon इस question को आप पाएंगे कि पहले तो इस question को कई बार exam में पुछा गया है ठीक है तो याद रखेगा SST में पुछे जाता है और जो आपके इससे उपर level के exam होते उसमें भी इस तरह का question बन जाता है कि सबसे oldest tournament कौन सा है टेनिस में तो याद रखेगा Wimbledon है इसके बाद फिर US Open की शुरुआत हुई थी Wimbledon 1877 में जो है खेला गया सबसे पहले फिर US Open खेला गया फिर फ्रेंच उपन और बिर्कुल लेटेस्ट है औस्ट्रेलियन ओपन Reserve Bank of India के Deputy Governor का नाम बताईए जिनने दो साल की अवदी के लिए फिर से न्युक्त किया गया है Options आपके सामने हैं सही आंसर होगा Option D So RBI Deputy Governor Mahish Kumar Jain has been reappointed for a period of two years तो दो साल के लिए इनको फिर से reappoint किया गया है कब से लागू होगा ये 22 चून 2021 और साथ ही आप कोई भी जानना चाहिए अगर Reserve Bank of India की बात करें तो यहां पर एक Governor होते हैं जोगी फिलहालें सकती का अंदास और चार से जादा Deputy Governors नहीं हो सकते तो एक तो महish Kumar Jain हो गए बाकी के तीन कोन है माइकल पात्रा, M. Rajeshwar Rao और T. Ravi Shankar भारतिय पहलबान विनेज फोगाट ने Poland Open में किस भारवर्ग में सुरेंड पतक जीता है ओप्शन आपके सामने हैं, सही आंसर होगा ओप्शन B तो देखिए आपको पता होगा विनेज फोगाट, टोक्यो का टिकर दिन को मिल चुका है टोक्यो में पार्टिसिपेट करने वाली है जो टोक्यो ओलम्पिक होगा तो 53 kg इस कैटेगर भी नोने गोल्ड मेडल जीता है पोलेंड ओपन में जो की हुआ वार्सो में वार्सो जो है यह पोलेंड की कैपिटल है याद रखिएगा और इस सीजन का यह इनका तीसरा गोल्ड मेडल है इससे पहले यह मैटियो पहली कोन इवेंट यह जो हुआ यहाँ पर भी नोने गोल्ड मेडल जीता एशेन चेंपनशिप भी नोने जीती है किस राज्य ने असंगठित छेत्र के स्रमिकों के लिए इनिर्मान वेब पोर्टल और एप लॉंच हिया है ओप्शन सापके सामने हैं सही आंसर होगा ओप्शन सी गुजरात स्टेट लॉंच्ट ए निर्मान वेब पोर्टल एप फोर अन और्गनाइजड सेक्टर वर्कर्स देखिए अलग-अलग स्टेट्स में अलग-अलग तरह की स्कीम्स चलाई जा रही है जो अन और्गनाइजड सेक्टर हैं तो इस तरह के जो लोग हैं जो अन और्गनाइजड सेक्टर में आते हैं तो वो गवर्मेंट वेलफेर स्कीम्स का फायदा उठा सेके इसलिए online registration के लिए गुजरात government ने e-nirmand web portal या app को launch किया है गुजरात के बारे में बात करें तो यहां के cm विजे रूपानी है गवर्नर आचारे देवरत है और capital गांधी नगर है गुजरात के बारे में बात करें तो देखें यहां पर इंडस वैली civilizations की जो ancient sites है यह भी है लोथल है डोला वीरा है और गोला धुरू है यह आप याद रखेगा लोथल यहां पर important है आपके ssc ऐसे एक्जाम में पूछ ले जाते हैं ssc railways ठीक है इस तरह के एक्जाम में जाते हैं और साबरमती गुजरात की largest river है इसके बाद फिर तापी रिवर आती है और यहां पर जो सबसे लंबा सफ़र जो तै करती है वो है नर्मदा रिवर सरदार सरोवर प्रोजेक्ट इसी पर बना हुआ हुआ है उस भारतिय मोल के पत्रकार का नाम बताईए जिसने Muslims को हिरासत में लेने के लिए चीन के विशाल बुनियादी धाचे को उजागर कर Pulitzer प्रोशकार जीता है ओप्शन आपके सामने हैं सही आंसर होगा option D तो मेगा राजकोपालन is the Indian origin journalist who won the Pulitzer Prize for exposing China's vast infrastructure for detaining Muslims देखिए जो चाइना का सिंजियांग प्रोविंस है तो आपको जानते हैं आपर उइगर Muslims रहते हैं तो कई तरह की यातना है उनको दी जाती है ठीक है ऐसा पुरे वर्ड का मानना है और इसी तरह से होता भी है तो कई तरह के detention camp यहाँ पर बनाए हुए है चाइना ने तो उनके बारे में इन्होंने पुरा एक पुरी रिपोर्ट इन्होंने उस पर दी थी तो यह पत्रकार है बच फीड निउस यहाँ पर यह पत्रकार है इंडियन ओरिजिन की है तो इनको जो है इनोवेटिव इन्व को दिया गया है इनोवेटिव इन्वेस्टिकेटिव रिपोर्ट के लिए साथि अगर हम पुरीटजर प्राइस की बात करें तो देखे युनाइट इस्टेट्स के अंदर जो भी न्यूस पेपर मैगजीन और ओनलाइन जर्नलिजम लिटरेचर म्यूजिकल कमपोजिशन इ साथी 21 केटेगरीज में दिया जाता है जो 20 केटेगरीज है इसमें तो उसमें कैस अवार्ड भी दिया जाता है 15,000 तोलर का और साथी जो एक केटेगरी उसमें गोल्ड मैडल दिया जाता है जानते हैं इसके बारे में क्या मतलब हुआ देखे जो डार्नेदा फ्रेजियर है इनको पुलिटसर पुरसकार विशेश प्रसस्ति पत्र ये दिया गया है किसलिए आप जानते होंगे कि जॉर्ज फ्लोड जो की एक अश्वेथ व्यक्ती थे अमेरिका में ठीक है तो इनकी जो है किलिंग हो गई थी इनकी हत्या कर दी गई थी अपने गुटने से दबा कर आपने देखा विडियो का वीडियो जो यहां के पुलिस ओफिसर थे तो उन में से एक ने इनकी जो है इनको दबाया ठीक है और उस दौरान इनकी हत्या हुई थी तो वो पूरी रिकॉर्डिंग इन्होंने के थी डार नेला फ्रेजियर ने तो इसी के लिए इन्हें यह वार्ड दिया गया है साथी स्टार ट्रिब्यून जो की एक मीडिया आउट जो है पुलिस ओफिसर डेरेक चौविन इनके द्वारा इनकी हत्या कर दे गई थी बालसरम के खिलाफ विश्वदीवस किस दिन मनाया जाता है सही आंसर होगा ओप्शन सी सो वार्ड दे अगेंस्ट चाइड डेवर इस ऑपसर्ड ओन जून 12 और साथी आप यह याद रखे है 2021 को International Year for the Elimination of Child Lever के रूप में बना रहा है और इस बार 2021 में इसका थीम रहेगा वर्ड डे अगेंस्ट चाइड डेवर का थीम रहेगा Act Now and Child लेवर और देखे 2021 को और किस किस रूप में मनाया जा रहा है United Nations के साथ United Nations के द्वारा International Year of fruits and vegetables International Year of Peace and Trust International Year of Creative Economy for sustainable development तो चार तरह से बनाया जा रहा है चार वह आप याद रखेगा एक्जाम में पुछे जा सकते हैं आगे बढ़ते हैं भारत पे किस वर्ष तक अंतराष्टे क्रिकेट परिशत ICC के साथ एक आधिकालिक भागितार बने गया है सई आंसरोंगा option C So भारत पे has become an official partner with International Cricket Council ICC till 2023 So 2023 तक के लिए जो भारत पे है Digital Payment Startup यह है भारत पे आप सभी जानते हैं तो यह International Cricket Council यानि ICC का official partner बन गया है भारत पे के जो CEO हैं और Co-Founder है यह है अशनीर Grower यह आप याद रखेगा निम्रिकित में से किसने लापता व्यक्तियों की पहचान करने के लिए I-Familia नामक एक नया Westwick Database लौंच किया है Options आपके सामने हैं सई आंसर होगा option D So Interpol has launched a new global database named I-Familia to identify missing persons देखिए अब जो भी missing persons हैं उनको उनकी family के DNA के तुरू जो है पहचाना जाया सकेगा इसके लिए Interpol ने I-Familia नामका एक Global Database तयार किया है आपको बता दे Interpol यानि International Criminal Police Organization यह एक Intergovernmental Organization है और यह जो है पुरे जो 194 जो countries हैं ठीक है यह सभी इनकी member हैं और इनके साथ जो है coordinate करता है जैसे किसी देश को कोई data चाहिए किसी criminal का data चाहिए जो की internationally जो है acclaimed कोई इस तरह का आतंगवादी कतीवी देश जुड़ा हो और या फिर यह जो Interpol होता है यह जो अलग-अलग countries के जो officer होते हैं जैसे हमारे CBI है तो उनको एक special training भी provide कराता है कि किस तरह से आप किसी case में किस तरह से आगे बढ़े इस तरह की तो यहां का जो staff होता है यह काफी highly qualified staff है Interpol का लेकिन यह कोई law enforcement agency नहीं है यानि यह कोई कानून नहीं बनाती है किसी पर कानून नहीं थोपती है यह आप याद रखिएगा यह के बढ़े एक इंटर गवर्मेंटर और्गनाइजिशन है इसका headquarters लियों फ्रांस में है और प्रेजिडेंट है किम जॉंग यांग तो इस तरह के सभी notice यह जारी करता है एक्जाम में पूछ ले जाते हैं कि red notice कौन जारी करता है यह तो काफी आम question मन गया है कई बार यह पूछा जा चुका है कि red notice किसके द्वारा जारी किया जाता है तो answer उसमें होता है इंटरपोल तो इस सभी notice जारी करता है इंटरपोल रेड नोटिस जैसे wanted person के लिए और green notice warnings and intelligence yellow notice missing person orange notice imminent threat blue notice purple notice black notice unidentified bodies के लिए ब्लैक नोटिस यह जारी करता है तो यह सभी आप देख लिए जगा एक पार अच्छा हमारा telegram भी जरूर जोएन कर लिया किजिए क्योंकि उस पर इमेजें से हम आपको जो है पोस्ट करते रहते हैं कई तरह के quiz views में डालते हैं ठीक है कुछ इमेज ऐसी होती है जो आपको अच्छे से याद हो सकती है अगर आप उनको question format में देखे तो आपको इतना ध्यान नहीं रहेगा लेकिन वह image format में ज्यादा अच्छे से याद रह है निम लिखित में से किसने लग्जंबर्ग परियवेशी प्राधी करने के साथ प्रतिभूती विनियमन समझोता किया है options आपके सामने है सही answer होगा option भी English में ज्यादा समझ में आएगा ये आपको देखें सेबी यानि Securities and Exchange Board of India has inked a Securities Regulation Pact with Luxembourg लग्जंबर्ग Supervisory Authority तो देखिए जो सेबी है इसने लग्जंबर्ग की जो सुपर्वाइजरी अथारोटी है यानि Commission Day Surveillance to Securities and Financiers तो इसके साथ जो भी Security Regulations है तो इसके एरिया में कोपरेट करने के लिए सहयो करने के लिए एक Pact पर साइन किया है सेबी कि एकर हम बात करें तो इसके Chairman अजेतियागी है Headquarters Mumbai में है और इसकी इस्तावना 12 April 1992 को की गई थी अंतराश्टी है अलबिनिज्म जागरुकता दिवस किस दिन मनाया जाता है सही आंसर होगा Option D International Albinism Awareness Day is observed on June 13 और इस बार Friends इसका theme रहेगा Strength Beyond All Odds देखिए होता क्या है अलबिनिज्म होता क्या है इसमें क्या होता है आपके सरीर में मतलब जन्म से ही एक तो यह rare है काफी दूड़लब है ठीक है थोड़ा दूड़लब है नोन कंटेजियस है और जो है यह आपको inherited हो सकती है ठीक है genetically inherited disorder है और बर्त से ही प्रेजेंट होता है तो इसमें क्या होता है जैसे आप इस बालक को देख रहे हैं तो इसमें जो सन से जो harmful रेज आती है उसकी चपेट में जल्दी आ जाते हैं और इसी वज़े से यह लोग जो है निम्लिकित में से किसने fintech उद्योग द्वारा उत्पन नियामक चुनोतियों का समाधान करने के लिए एक अंतर नियामक पैनल का गठन किया है options आपके सामने हैं सही answer होगा option D so FSDC यानि Financial Stability and Development Council has constituted an interregulator panel to address the regulatory challenges posed by the fintech industry देखिए जो fintech industry होती है यानि financial technology आप इसको कह सकते हैं जो इस तरह की industry होती है fintech industry का मतलब क्या है जो financial services है उनको काफी तेजी से और नए तरीके से provide कराना तो उसका मतलब होता है fintech industry जैसे आप देखते हैं कि पहले आप bank balance अगर आपको मालूम करना हो तो bank ही जाना पड़ता था लेकिन अब आप mobile से अपना bank balance देख सकते हैं इसी तरह से अगर आपको loan लेना है तो छोटे मोटे loan आप बैंक सी दे लेते हैं अगर आपको पैसा किसी को देना है तो भी आप mobile से दे देते हैं इंसुरेंस policy लेनी है तो mobile से ले लेते हैं ट्रेडिंग अगर आप करनी है वह भी आप कर सकते हैं तो यह सब फिंटेक इंडस्टी के तहर्त आता है तो इसी कि अगर हम बात करें तो Financial Stability and Development Council तो इसने जो है एक रेगुलेटर पैनल जो है इसने बनाया है किसलिए जो भी इस का यहां पर इस्तापना की गई है गठन किया गया है आपको बता दे इसमें Reserve Bank of India के Officials रहेंगे Finance Ministry के Officials रहेंगे SEBI के Officials रहेंगे और IRDAI यानि Insurance and Regulatory Authority of India इसके Officials इसमें रहेंगे बात करें अगर हम FSTC की इसी की यानि की Financial Stability and Development Council की तो यह Non Statutory Apex Council है यानि इसको Executive Order के द्वारा बनाया गया था कब 2010 में और यह Ministry of Finance के तहत कार्य करती है और रगुराम राजन कमिटी 2008 में बनी थी Financial Sector Reforms के लिए तो इसी ने सबसे पहले इसको प्रपोस किया था किस तरह की एक जो है Council बननी चाहिए इसमें जो अध्यक्षता करते हैं वो Finance Master होते हैं और बाकी जो भी other regulatory bodies हैं जैसे RBI, CAB, PFRDA, IRDA ठीक है इसके भी जो Heads होते हैं जो Chief होते हैं यह इसमें सामिल होते हैं साथी Finance Secretary, Secretary of Department of Economic Affairs य और जो FSTC की सब कमिटी होती है इसके Chief होते हैं RBI की Governor बैंकिंग लेंदेन में डिजिटल परिवर्तन में तेजी लाने के लिए किस IT कंपरी ने Finastra के साथ भागेदारी की है सही आंसर होगा Option B तो देखिए Asia Pacific में जो भी डिजिटल ट्रांस्फोर्मेशन करना है तो उसकी गतिविती तेज करने के लिए विप्रो ने Finastra के साथ एक भागेदारी की है ठीक है कई कंपनी जैसी होती है जिनका टेंडर विप्रो के पास रहता है कि डिजिटल ट्रांस्फोर्मेशन जो है ठीक है किसी कंपनी का जो भी पुला डिजिटल इस्ट्रक्चर है आपको समालना है तो इस तरह की गतिविद या कि CEO और प्रबंध निदेशक के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है ओप्शन आपके सामने है और और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन डी तो इसने जो भारत में अपनी ब्रांच है तो इसके CEO और मेनेजिंग डिरेक्टर मना है राम प्रशाद स्रीधरन और यह दिखित में से किसने यूनिफीडर ISC FZCO द्वारा एवान लोजिस्टिक लिमिटेड ट्रांसवर्ट फीडर्स प्राइवेट लिमिटेड और ट्रांसवर्ट फीडर FZCO के अधिगरंड को मन्जूरी दी है ओप्शन आपके सामने है और सही आंसर होगा ओप्शन A सो CCI यानि Competition Commission of India has approved the acquisition of Avana Logistics Limited, Transferred Feeders Private Limited and Transferred Feeders FZCO by Unifeder ISC FZCO यानि कि जो यह तीनों है इनका जो है acquisition किया जाएगा किसके दारा Unifeder ISC FZCO के द्वारा और काफी important है यह याद रखिएगा इस question को हलके में मत लीजेगा और जो CCI है यानि Competition Commission of India है इसके chairman अशोक कुमार गुपता है जो यह Competition Commission of India है इसका मतलब यह रहता है कि जो goods and services है यह आम आदमी तक पहुंच सके अच्छे से पहुश सके और competitive rate पर पहुश सके मार्केट में किसी की अपनी अलग से monopoly न हो competition बना रहे तो इस तरह की सुविधाय जो है CCI इस तरह की विवस्ता को जो है confirm करता है कि हां मार्केट में इस तरह की विवस्ता बनी रहे मतब एक तरफा राज किसी का नहों मार्केट में नौसेना संचालन महादीदिशक के रूप में किसने पदबार गरेंड किया? आप्शन्स आपके सामने हैं, सही आंसर होगा, आप्शन्स सी, सो राजेश पेंधर कर, एज्यूम्ड चार्ज एज डिरेक्टर जेनरल नवल ओपरेशन्स, तो यह वाइस एड्मिरल है, इसकिल इट, किल इट, नामक पुस्तक की लेकर कोन है, सही आंसर होगा, आप्शन्स दी, तो रोनी इस्क्रूवाला, इस ऑथर ऑफ दा बुक, टाइटल डैस, इसकिल इट, किल इट, किस IIT ने COVID उपचार के बाद, फंगल संक्रमन के इलाज के लिए, एम बी की नैनो फाइबर आतारित, ओरल टैबलेट्स विक्सित की है, ओप्शन्स आपके सामने है, सही आंसर होगा, ओप्शन्स दी, So, IIT हैदराबाद has developed नैनो फाइबर बेस्ट ओरल टैबलेट्स ओफ एम बी, टो ट्रीट फंगल इन्फेक्शन्स पोस्ट कोविड ट्रेट्मेंट, पहले तो आप यह याद रखेगा, कि एम फो टेरिसीन बी, यह जो ड्रग है, यह किसके लिए दी जाती है, याद रखेगा, तो आपने देखा हुआ, कोविड-19 के जो पेशेंट है, जो ठीक हो गया है, तो उनमें ब्लैक फंगल इस तरह की जो है, देखने को मिल रहा है, तो उनके ट्रेटमेंट में एम फो टेरिसीन, इसको जो है यूज किया जा रहा है, तो यह इंजक्शन के रूप में आता था, तो अब IIT हैदराबाद ने एक इसके लिए नैनो फाइबर बेस्ट, औरल टेब्लेट्स ये बनाई है, तो इसको आप याद रखेगा, मेन खास है ये कि नैनो फाइबर बेस्ट है ये, तो IIT हैदराबाद ने इसको बनाई है, अब तक जो ये MB है, ठीक है, ये केवल इंज एक्शन फॉर्म में आता था, हाल ही में किस देश ने आठवे अंतराष्टि ये नाइट्रोजन पहल सम्मेलन की मेजमानी की है, सही आंसर होगा, ओप्शन B, जर्मनी ने जो है, आपका ये 8th Triennial Conference of the International Nitrogen Initiative, इसको होस्ट किया है, वर्चुली, 20 Reforms in 2020 नामक, इबुकलेट का विमोचन किस ने किया, ओप्शन आपके सामने है, सही आंसर होगा, ओप्शन C, डिफेंस मिनिस्टर राइनाच सिंग, रिलीजड एन इबुकलेट टाइटल, 20 Reforms in 2020, दोजार बीस में, सबसे महत्तपूर्ण 20 कारे जो डिफेंस मिनिस्टरी ने लिए है, उसके बारे में इसमें बताया गया है, अंक्टेट के महासेचीव के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है, ओप्शन आपके सामने है, और करेक्ट आंसर होगा, ओप्शन D, रेबेका ग्रिंस्पैन हैं, तो देखे, कोस्ट टारीका की एकोनोमिस्ट है, रेबेका ग्रिंस्पैन, तो यह फर्स्ट विमन बन गई हैं, जो की United Nations Conference on Trade and Development, जिसे UNGTED बोलता है, इसकी Secretary General बनी है, और अगर हम बात करें UNGTED की, तो देखे, 1964 में United Nations General Assembly त्वारा इसको इसको इस्टेबलिश किया गया था, यह एक पर्मानेंट इंटर गवर्मेंटल बोडी है, और जो भी least developed countries हैं, तो उनकी यहां Trade, Investment and Development issues को हैंड और इसके Offices, New York और आदिश अबावे में हैं, 195 इसके Total Member States हैं, आगे बढ़ते हैं, French Open में पुरूस एक अलग खिताब किसने जीता है, सही आंसर होगा, Option C, So, Novak Djokovic won Men's Singles Title at the French Open, तो देखे, Novak Djokovic यह सर्विया के हैं, और इन्होंने अपना Second French Open Title जीता है, और overall इनका यह 19 Grand Slam Title है, किसे हरा है, इन्होंने स्टेफेनोज सित सिपास को हरा है, जो कि ग्रीज के हैं, और देखे, 5 सेट का रहा, शुरू के 2 सेट हर गए थे, 2 सेट हरने के बाद, फिर देखे, 3 सेट यह जीत गए, तो 2 सेट हरने के बाद, फिर वापसी करना आसान नहीं होता है, लेकि हम देखे, क्योंकि जब हम कोई कोशिस करते हैं किसी तरह की, उसके बाद जो सफलता मिलती है, उसका मज़ा ही अलग होता है, देखे, मान लीजी आप किसी एक्जाम को आपने पहरी बार में निकाल लिया, वो काफी अच्छी बात है, आपने निकाल लिया, लेकिन बाइचा करने के बाद या फेल होने के बाद वापसी करना आसान नहीं होता, खुद पर विश्वास हो, तो ऐसा करना संभव भी है, अगर ऐसा करना आसान होता, तो हर कोई एस्पिरेंट एक्जाम क्लियर कर चुका होता, उस नहीं किया आए, जो पिछड़ने के बाद फिर से यह पहले व्यक्ति बन गए हैं, जिन्होंने ओपन एरा में सभी जो ग्रेंड इस्लैम्स हैं, जो चार ग्रेंड इस्लैम्स हैं, एक आपका है ऑस्ट्रेलियन ओपन, फ्रेंच ओपन, विंबर्डन और यूएस ओपन, इन चारों को ही ओपन एरा में, इन्होंने कम से कम दो जीता है कम से कम French Open को भी दो बार जीता है कम से कम Australian Open को भी और US Open को भी इनोंने दो बार जीता है ठीक है इन सभी को इनोंने दो बार जीता है कम से कम तो Open Era का मतलब क्या है Open Era का मतलब मैं आपको बता देता हूँ आप में से अगर किसी ने सुना होगा तो मैं आपको बता देता हूँ open era का मतलब क्या है देखे पहले क्या होता था आप यह मान कर चलिए दो तरह के खिलाडी होते हैं एक तो होते हैं professional और दूसरे होते हैं amateur तो देखे जो professional होते हैं वो तो price money के लिए खेलते हैं साथ ही ranking points के लिए भी खेलते हैं लेकिन जो amateur होते हैं यह किसी price money के लिए नहीं खेलते हैं तो इनको खेलने के लिए कोई पैसा नहीं मिलता है केवल जो travel expenses होते हैं वो इनको दिया जाता है केवल जो travel expenses होता था वो दिया जाता था लेकिन कुछ टाइम बाद जो professionals थे यानि जो प्राइज बनी के लिए खेलते थे छोटे मोटे टोर्णामेंट्स में तो उन लोगों ने कहा कि हमें भी इसमें खेलना है और हमको जो है अपनी financial needs की जरूरत है पर grand slams में उनके लिए द् grand slams में जो amateur थे वे लोग भी professional की तरह shift हुए और जो professional tennis था उसको जो है success मिलती रही जैसे आप IPL देख सकते हैं इस तरह की success मिलती रही तो अब फिर उसके बाद क्या हुआ जब इस तरह की success मिलती रही लोग जो है professional tennis को ज्यादा देखने लगे तब grand slams में भी इन लोगों क entry दी गई तो उसको बोलते हैं open era यानि जब professionals और amateur इन दोनों को grand slams में खेलने दिया गया एक साथ तो उसको बोलते है open era आई उप आप समझ गए होंगे open era का मतलब और साथ ही आपको यह जाना चाहिए कि नोवाक का यह second french open title है इससे पहले 2016 में जीते थे और इन्होंने इस स जुरू की जिसका उद्देश पांच लाख सिक्सित बेरोजगार युवाओं को रोजगार और प्रसिक्शन प्रदान करना है options आपके सामने है सही आंसर होगा option डी सो महारास्ट लॉंस्ट इसकीम कोल्ड मैप्स देट एम्स तो प्रवाइड एंप्लोइमेंट एंड ट्रे को एम्प्लोइमेंट और ट्रेनिंग दी जाएगी लगबख पांच लाग इस तरह के युवा महाराष्ट में उन सभी को महाराष्ट की अगर हम बात करें तो चीफ मिनिश्टर उद्व ठाक रहे हैं गवरणर भगस सिंग कोशियारी है कैपिटल मुंबई है आपको यह भी सेंटर रेलवे, कॉंकरन रेलवे और वेस्टर रेलवे इन तीनों का हैटकॉर्टर भी महाराष्ट में है युनेस्को वर्ड हैरिटेस साइट्स कोंसी हैं आपर अजंता, एलोरा, एलिफेंटा केव्स और छत्रपति सिवाजी महाराज टर्मिनस यह सभी युनेस्को वर्ड बाली हैं नंदोर, मदमेशवर, वेट्लेंड यह महाराष्ट की फस्ट रामसर साइट बनी है शाथी यह सब आपको जानने चाहिए और भीमसंकर वाइड लाइफ सेंच्चुरी राधानागरी वाइफ लाइफ सेंचुरी बोर वाइफ सेंचुरी कोइना वाइड ल सई उक्तराष्ट सुरक्षा परिशन में कितने सतस्य हैं ओप्षिन्स आपके सामने हैं और सई आंसर होगा ओप्षिन C So there are 15 members in the United Nations Security Council किसलिए यह question लिया गया है क्योंकि आप यह news पढ़ सकते हैं UN elects five new members to serve on the Security Council जानते हैं इस question के बारे में देखे अल्बैनिया, Brazil, Gabon, Ghana और United Arab Emirates तो इनको जो है United Nations Security Council के non-permanent member के रूप में चुना गया है और 2022 से 2023 का इनका कारेकाल रहने वाला इन countries का आपको बता दे इनमें अल्मानिया ही केवल इकलोता ऐसा state है जो इससे पहले कभी non-permanent member नहीं बनाया है United Nations Security Council का देखी अगर Security Council के हम बात करें UN Security Council के गरम बात करें तो इसमें 15 members होते हैं पांच तो इसके permanent member होते हैं और इनके पास veto power होती है कौन-कौन से है USA, UK, France, Russia and China बाकी 10 members जो होते हैं ये non-permanent होते हैं और पहले से कौन-कौन है फिलाल इंडिया है, Ireland है, Kenya है, Mexico है और नॉर्वे है तो इन 5 countries को ये 5 country जोइन करेंगी और इन सभी 5 countries के आपको capital भी जान लेनी चाहिए अलबैनिया तीराना है, ब्राजिल की ब्रासीलिया है, गैबोन की लेबरेविल है, घाना की एकरा है और युनाइटिड अरब एमिराइट्स की अबुधा भी है राश्टिय रक्षा विस्विद्याले कि स्राज्य में इस्तित है? सही answer होगा option B किसलिए question लिया गया है? क्योंकि न्यूज आप देख सकते है, NSG science MOU with राश्टिय रक्षा युनिवरस्टी, जानते हैं इस question के बारे में, NSG यानि National Security Guard, इसने राश्टिय रक्षा युनिवरस्टी के साथ एक MOU sign किया है, किसलिए? देखिए, जो NSG की जो core competencies होती है, यानि NSG की तरह के कारे करता है, counter terrorism के कारे करता है, counter IEDs, यानि improvised explosive device, ठीक है? और anti hijacking, तो इस तरह के NSG जो है operation करता है, तो इसी तरह के operations को और मजबूत बनाने के लिए, ठीक है? इसने राश्टिय रक्षा युनिवरस्टी के साथ एक MOU sign किया है, यानि अच्छे training मिल सके, इसलि है, यानि राश्टिय रक्षा युनिवरस्टी, ये ministry of home affairs के अंतरकत आती है, और ये गांदी नगर गुजरात में located है, बात करते हैं, national security guard NSG की तो इसके director general M.A. गनपती है, और जो ये राश्टिय रक्षा युनिवरस्टी है, इसके वाइस चांसलर प्रोफेसर बीमल N. पत प्रिश्टेरी won the 2021 Spanish Prince of Asturias Literature Award, तो ये एक तरका literature award है, और ये French author है, Emmanuel, इन्हें इस प्रुस्कार से सम्मानित किया गया है, ये जो प्रुस्कार है, तो इस्पेन के प्रिश्टे रहे हैं, लियोनौर, इनके नाम पर रखा गया है, विरेंद्र नानावती को अंतराष्टे 13 की महासंग यानि फीना, ब्यूरो के सदस्य के रूप में चुना गया है, आपको बताना है, जो ये फीना है, इसका मुख्याले कहां पर इस्तित है, options आपके सामने हैं, और correct answer होगा, option D. विरेंद्र नानावती को इसके मेंबर के रूप में न्यूकत किया गया है, और आपको भी जानना चाहिए, जो ये विरेंद्र जी है, यह Indian Olympic Association के Vice President है और Swimming Federation of India के Executive Director भी है तो पहली बार इस तरह से हुआ है कि कोई Indian जो है इस FINA का Member बना है और इनका कारेकाल 2021 से 25 तक का रहेगा साथ ही आपको बता दे International Swimming Federation इसका Headquarters लुजैन स्विजिजिलेंड में है और इसके President है हुसेन अल मुसलम यमुना International Airport Private ने नोईडा अंतराश्टे हवाई अड़े के वित्त पोशन के लिए किस बैंक के साथ भागेदारी की है ओप्शन साब के सामने है और correct answer होगा option A यमुना International Airport Private प्राइवेट हैस पार्टनरड विद State Bank of India for financing the नोईडा International Airport तो देखे यमुना International Airport को State Bank of India ने 725 करोड रुपे एक्सेंट कर दिये हैं ठीक है मतलब लोन जो है इतने का एक्सेंट कर दिया है किसलिए जो नोईडा इंटरनेशनल एरपोर्ट बन रहा है उसके लिए और इसी नोईडा के पास बन रहा है उत्तर परदेश में यह आप याद रखेगा और तीस जार क्रोड रुपे की लागत है इस एरपोर्ट को बनाने के लिए विशुरक्ते ता दीवस किस दिन मनाया जाता है औप्शन सापके सामने है औरmiyor करेक्ट आंध्र होगा औप्शन डी वर्डब ब्लड डॉन ड़ इसप् prisवर्ट तो चोदा जून को बनाया जाता है World Blood Donor Day और किसले बनाया जाता है क्योंकि इस दिन Card Landsteiner इनकी बर्थ अनिवर्सरी होती है जो Card Landsteiner है इन्हें Nobel Prize मिला था किसले मिला था क्योंकि इन्होंने ABO Blood Group इस सिस्टम की Discovery की थी इसके लिए इन्हें Nobel Prize मिला था और इस बार 2021 में इसका स्लोगन रखा गया है वर्ड ब्लड डोनर डे का स्लोगन रखा गया है Give Blood and Keep the Word Beating साथी इस बार जो host country है वो इटली है और इटली का जो रोम शहर है वो इसको host कर रहा है Reserve Bank of India ने किस बैंक के अंशकालिक अध्यक्स के रूप में Greece चंद्र चत्रुवेदी की तीन साल की पुना नियुक्ति को मंजूरी दी है Options आपके सामने हैं सही answer होगा Option C So RBI has approved the 3-year reappointment of Greece चंद्र चत्रुवेदी as the part-time chairman of ICICI Bank तो तीन साल कहां पर इनको reappointment किया गया है ICICI Bank के बारे में आपको जानना चाहिए कि MD&CO संदीब बक्षी है Headquarters मुंबई महारास्ट में है वित्यवर्स 2021 के दोरान रिण और जमा वृद्धी के मामले में कौन सा बैंक सारवजनिक छेत्र के रिण दाताओं में सीर्थ प्रदर्सन करता के रूप में उबरा है Options आपके सामने है सही answer होगा Option C So Bank of Maharashtra has emerged as the top performer among public sector lenders in terms of loan and deposit growth during financial year 2020-2021 तो देखिए किस मामले में रहा है loan देने के मामले में और deposit accept करने के मामले में नंबर वन पर रहा है कर हम public sector banks की बात करें तो कौन रहा है Bank of Maharashtra तो इसने जो है 1.07 lakh करोड रुपे तक के इसने loan दिये 2020 में और इसका जो deposit है उसमें भी 16% की growth देखी गई है SBI से भी ज़्यादा और इसके बाद दूसरे नंबर पर रहा है Punjab and Sindh Bank Bank of Maharashtra के बारे में आपको जानना चाहिए इसका headquarters पूने महाराष्ट में है और इसके MD and CEO है AS Rajiv Vipro के मुख्य सूचना अधिकारी के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है सही answer होगा option B अनुक पुरोहिद has been appointed as Vipro's Chief Information Officer और अनुक पुरोहिद जो है यह से पहले AS Bank में कारे कर चुके हैं और अब इनको Vipro का Chief Information Officer बनाया गया है Vipro की बात करने तो चेर्मेन ने रिशाद प्रेम जी CEO है theory डेला पॉर्टे और headquarter से बैंगलूरू करनाटक में है साथ ही हाली में हमने क्या पढ़ा था कि Vipro ने फिनस तरह इसके साथ partnership की है किसलिए जो digital transformation है इसको accelerate करने के लिए इसमें तेजी लाने के लिए परसिद्ध असम के साहित्यकार लक्षमी नंदन बोरा जिनका हाली में निधन हो गया किस सम्मान के प्राप्त करता रहे options आपके सामने है और correct answer होगा option D इसम के जो है लिटरेटियर थे लक्षमी नंदन बोरा और इनका हाली में निधन हो गया इन्हें पदमश्री सरस्वती सम्मान और साहित मंतली मैगजिन आती है गोरियोशी तो इसको इसके भी एडिटर रह चुके थे सूरत सिंग मातुर जिनका हाली में निधन हो गया इन्होंने किस एशियाई खेलों में कास्य पतक जीता था यानि ब्रॉंज मेडल जीता था सही आंसरों का option A सुरत सिंग मातुर हुपास्ट आवे रिसेंटली वन अब ब्रॉंज मेडल इन 1951 एशियन गेम्स विच वर हेल्ड इन निव डेली तो देखिए तो एक क्यामने के डेली एशियन गेम्स में इन्होंने ब्रॉंज मेडल जीता था ठीक है एथलीट थे ही है और उसके बाद 1952 के जो ओलंपिक्स हुए थे इनमें भी इन्होंने जो है पार्टिसिपेट किया था यह हुए थे हेल्जिंद की में है जो है यह फिल्लैंड की कै तो देखिए यह पहले एतलीट थे भारत की और से जोनगने ओलंपिक मेराथन को कंप्लीルク बात ओर कंपेकर करने की तो कंप्लीट यह ने किया था प्रोफेसर रादा मोहन जिनका हाली में निदन हो गया किस सम्मान से सम्मानित थे सही आंसर होगा option A प्रोफेसर रादा मोहन who passed recently was an awardee of पदमश्री तो पदमश्री से सम्मानिते 2020 में इनको पदमश्री दिया गया था और काफी famous जो है इन्वार्मेंट लिस्ट ही रहे हैं और उडिसा के former information commissioner भी ये रहे हैं साथी UNEP ने इने the global role of owner इससे भी सम्मानित किया हुआ है वित्वर्स 2022 में ICRA के अनुसार बारत की GDP विखास्तर का अनुमान क्या है options आपके सामने है और correct answer होगा option C सो जो ICRA इसने प्रिडिक्ट किया है कि जो financial year 22 है इसमें भारत की GDP 8.5% से ग्रो करेगी क्रैसिल के अनुसार बित्वर्स 2021 में भारत की अनुमानित GDP विखास्तर क्या है options आपके सामने है और correct answer होगा option D सो क्रैसिल इसने ये कहा है कि भारत की GDP 2021 में 9.5% से ग्रो करेगी पहले इन्होंने 11% बताया था उसके बाद अब इसको 9.5% कर दिया है इंडिया नॉयल कॉर्परेशन लिमिटेड ने 6 पेट्रो कैमिकल परियोजना इस्थापित करने के लिए किस राज्य के साथ समझोता ग्यापन पर हस्ताक्षर किये हैं सही answer होगा option C इंडिया नॉयल कॉर्परेशन लिमिटेड है साइंड एन MOU विद गुजराद स्टेट तो सेट अप 6 पेट्रो कैमिकल प्रोजेक्ट और देखे इस प्रोजेक्ट की टोटल इंवेस्टमेंट रहेगी 24,000 करोड रूपीज और वडोद्रा के आसपास जो है 6 पेट्रो कैमि परियावरण जलवायू और जय विवित्ता प्रकारवाई के लिए अंतराश्ट्य सलाकार समों में किसे नियुक्त किया गया है ओप्शन आपके सामने हैं और करेक्ट आंसरों का ओप्शन बी सुनीता नारेंड फ्रों इंडिया हैस बिन अपॉंटेट टू एन इंटरनेश इडवाईजरी ग्रूप फोर एक्षन ओन इंपॉर्मेंट क्लाइमिट एंड बाइवरसिटी तो इसमें जो है इन्हें अपॉंट किया गया है इसके लिए ने चुना गया है और किसके द्वारा इनको अपॉंट किया गया है तो स्वीडन की मिनिस्टर है इनका नाम है पैर इनके द्वारा इने चुना गया है निम लिखित में से किस ने प्रोजेक्ट ओर टू फोर इंडिया लॉंच किया ओप्शन आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन डी ओफिस ओफ प्रिंसिपल साइन्टिफिक एडवाईजर लॉंच्ट तप्रोजेक्ट ओटू इंडिया जानते हैं इसके बारे में देखें गवर्मेंट ओफ इंडिया के तहट आने वाले ओफिस ओफ प्रिंसिपल साइन्टिफिक एडवाईजर द्वारा प्रोजेक्ट ओटू फोर इंडिया लॉंच किया गया है इसका उद्देश्य बारत में ऑक्सीजन की मांग को करने के लिए ओक्सीजन का एक नेशनल कंसोर्डियम बनाना है जो ओक्सीजन प्रोडक्शन इंफ्रस्ट्रक्चर का कारिश सुचारू रूप से चला सके साथी आपको यह जानना चाहिए कि जो यह ओफिस ओफ दप्रिंसिपल साइन्टिफिक एडवाईजर है इसकी चाहिए कि जो यह ओफिस ओफ प्रिंसिपल साइन्टिफिक एडवाईजर है इसके तहट इन्होंने दो प्रोग्राम जो दो इनिशेटिव हैं इनके काफी फेमस हैं और काफी इंपोर्टेंड भी आपके एक्जाम पॉइंट ऑफ यू से तो इसमें एक पहला तो यह है पी इनके द्वारा लिए गई हैं आगे बढ़ते हैं इस्रेयल के नए प्रधान मंतरी कौन है ओप्शन आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन सी सो नेफ्टली बैनेट इस दन्यू प्राइम मिस्टर ऑफ इस्रेयल जानते हैं इस कुश्चन के बारे में देखे न मेजरोटी किसी पार्टी को नहीं मिली है और आठ पार्टी ने मिला कर एक कॉलिशन गवर्मेंट यहां पर बनाने का परियास किया है और इसमें 2023 तक यह रहेंगे प्राइम मिस्टर और उसके बाद यायर लापीद जो कि आपके ये अतित पार्टी के हैं ठीक है उसके आवर शेरिंग यहां पर हुए यह दो साल के लिए फिर उसके बाद बन जाएंगे 2023 के बाद तो यह दोनों फैक्ट आप याद रखेगा साथ ही आपको बता दें फिलहाल कौन है प्राइम मिस्टर यह बेंजमी नेतनियाहू इन्हें बीवी भी कहते हैं और इस्राइल के ल 2021 के बीच इस्रेल के अगर हम बात करें तो प्रेजिडेंट है इसाक हर्जोग देखें फिलाल तो रियोविन है रिवलीन है लेकिन इसाक हर्जोग यह जुलाई में बन जाएंगे क्योंकि इनका नाम तय हो चुका है तो इसलिए मैंने यहां पर आपको अप्डेटेड नाम लिखा है ओफिशल लैंग्वेज हिब्रो है और करंसी यहां की न्यूशेकल है लेजिसलेचर का नाम है यहां का नेशिट तो यहां की संसरत नाम है नेशिट 120 सीट्स हैं यह आप याद रखेगा मेजरोटी के लिए 61 सीट्स के अराउंड चाहिए होती है और देखिए यह स अपताली बेनेट हैं यह बिल्कुल कट्टर जिसे बोलते हैं अपने देश के लिए उस तरह के यह इंसान है तो टू स्टेट सोलुशन को तो यह बिल्कुल नहीं मानते हैं साथ इनका यह कहना है कि केवल एक जिवीस स्टेट ही होना चाहिए कैपिटल जेरूसलम होनी चाह यह इस तरह की जो है यह सोच रखते हैं तो दिक्कत यहां पर यह है यह जो आप पार्टी देख रहे हैं आर ए ए एम यह राम आप इसको कह सकते हैं यह जो पार्टी है यह है अरबिक पार्टी ठीक है तो अब आपको पता है कि अरब लोग और जो आपका यह जीवस है तो इन तो यहां पर और भी दो तिन पार्टी ऐसी हैं तो यहां पर जो है सेक्विलर और रिलीजियस दोनों तरह के माइंड यहां पर मिक्स हो गए हैं जैसे भारत में जम्मों और कश्मीर में महभूबा मुफ्ती और बीजेपी गोवर्मेंट नहीं चल सकी जैसे डैली में अरविं जमी नेतनिया हुएं इनको पावर से अलग रखा जा सके इनको यहां से हटाया जा सके तो केवल मॉड़ो इनका यही रहा है आगे बढ़ते हैं कौन सा राज यह यूवा सकती कुरोना मुक्ती अभियान शुरू करेगा ओप्शन आपके सामने हैं सही आंसर होगा ओप्शन इस अभियान का मकसद है कि जो यूवा लोग है वो लोगों को इस बारे में जो हैं बताएं कि कोविड-19 से किस तरह से आप अपने आपको बजा सकते हैं क्या-क्या प्रिकोशन्स आपको लेने चाहिए और किस तरह से आप दूसरों की मदद कर सकते हैं तो जैसा कि नाम से यूवा सकती कोरोना मुक्ती अभियान बात करेंगर हम मद्यपर्देश की तो यहां की चीफ मिनिस्टर सीवराज सिंग चोहान है गवर्णर यहां की अनंदी बेन पटेल है अडिशनल चार्ड यहां पर निबा रही है यह उत्त्रपर्देश की गवर्णर है कैपिटल है भ हजुराहो ग्रूप ओफ मॉनुमेंट्स और ग्रेट इस्तूपा ओफ साची यह सभी मध्यपर्देश में स्थित है साथी महाकालेश्वर्ड जोतिर लिंग यह उज्जैन में है और उज्जैन जो है शिप्रा नदी के तठपर इस्थित है इस पूरी स्लाइड में सबसी इ यह भी है क्योंकि कई एक्जाम में पुछा चाचुका है कि उज्जैन किस नदी के तठपर है तो आंसर रखी याद रखेगा शिप्रा नदी के तठपर है देवी अहिल्या भाई होलकर एरपोर्ड यहां पर है यह आपके एक्जाम में पूछा गया है बैंक एक्जाम में भी यह पूछा गया है साथी राजा भूज इंटरनेशनल एरपोर्ड भी यही पर इस्तित है और भीमबेट का रोप शेल्टर्स और एंशियंट सिटी ओफ मांडू यह मांडू सिटी यह भी यही पर इस्तित है तो इसका आप स्क्रिंशॉट भी ले सकते हैं भारत के किस पूर्वी क्रिकेटर को अंतराष्ट ए क्रिकर्केट परिशत के ह। ऑप्शिंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन-सी, फोर्मर इंडियन क्रिकेटर वीनू मांकड हैज बिन इंक्लूडड इन्टरनेशनल क्रिकेट काउंसिल्स हौल ओफ फेम तो देखे भारत के पुर्व क्रिकेटर रहे है वीनू माकड तो इनके समेट 10 प्लेयर्स को ICC ने अपने हौल ओफ फेम में इंक्लूड किया है तो अब टोटल संक्या 103 हो गई है 103 प्लेयर्स होल ओफ फेम में इंक्लूड कर दे गए है वीनू माकड के अगर बात करें तो भारत के लिए 44 टेस्ट के लिए हैं ये भी आप ध्यान रखिएगा और बाकी के जो मैंने आपको प्लेयर्स बताए ये सबी प्लेयर्स हैं तो इनका नाम नहीं लूँगा में सीधा आगे बढ़ेंगे आप इनको देख सकते हैं एक बार बाकी आपके लिए ये ज़्यादा इंपोर्टेंट है कि वीनू माकड को किया है और 44 टेस्ट इन्होंने भारत की ओर से खेले है किस बैंक ने जानते हैं इसके बारे में तो देखे इस्टेट बैंक ओ इंडिया ने अपनी कस्टमर्स के लिए ताकि COVID-19 का जो ट्रीटमेंट है अपना और अपनी फैमिली का वो सही से कर सके उनके पास मनी की कोई शोर्टेज ना हो इसलिए कवर्च परसनल लोन इसने लोंज किया है इस्टेट बैंक ओफ इंडिया ने तो इसके तहट मिनिमुम 25,000 रुपे दक का लोन ले सकते हैं और मैक्सिमुम हैं पर 5,000,000 रुपे दक का लोन ले सकते हैं खास बात यह है कि 8.5% पर एनम का इंटरस्ट यहां पर बैंक इनसे चार्ज करेगा जो की काफी कम इंटरस्ट यहां पर माना जाता है यह आप याद रखेगा साथी कोलेटरल फ्री लोन है यानि कुछ भी गिरवी रखने की जरुवत नहीं है साथी तीन मंत का मॉरेटोरियम पिरेड भी मिलेगा यानि कि जब आपके लोन की अवधी पूरी हो रही है चुकाने की उसके बाद तीन महीने अकी महुलत आपको और दी जाएगी बाकी यह SBI के Board of Directors का पूरा सेटप है चेर्मेन आप जानते हैं दिनेश कुमार खा रहा है और चार मैनेजिंग डिरेक्टर है CSCAT, अस्विनी भाटिया, स्वामिना थन्जे और अस्विनी कुमार तिवारी Headquarters मुंबई में है कौन सा राज्य तीन दीवसी है त्योहार, राजा या राजा पर हुए मिथुन सक्रान्ती मनाता है Options आपके सामने है, सही आंसर होगा Option B So, Udisa State celebrates a 3-day long festival राजा, राजा पर्व और मिथुन सक्रान्ती जानते हैं इसके बारे में देखिए आप देख भी सकते हैं क्यों important है Prime Minister extends best wishes to people of Udisa on राजा पर्व तो देखिए तीन दिन का ये फेस्टिवल होता है पंदरा से एठारा जून तक ये मनाया जा रहा है और ये जो है नारी का सम्मान को देखते हुए ये तिवार मनाया जाता है और ये जो टर्म राजा है ये राजस्वला इस से बनाए राजस्वला का मतलब होता है कि जो मैंस्टुरेटिंग वुमन होती है उन से संबंदिता है तो इसमें क्या होता है जो भी वुमन है तो जब वह इस तोरान होती है तो उन को भारत का बिजली मुक्त करने के लिए का जाता है ताक वह अच्छे से अपना मनरंजन कर सके तोрий ये अच्छा त्योहार है, आगे बढ़ते हैं, किस IIT ने भारत का पहला बिजली मुक्त, CPAP उपकरण, जिसका नाम G1YU है, इसको विक्सित किया है, ओप्शन्स आपके सामने हैं, सही आंसरों का ओप्शन B, So, IIT Ropad has developed India's first power-free CPAP device, G1YU, जानते हैं इसके बारे में, देखिए, IIT Ropad आप जानते हैं, पंजाब में हैं, तो इसने इंडिया का first power-free, यानि इसमें बिजली की जरुत नहीं है, CPAP device, G1YU को लौंच किया है, CPAP का मतलब है, Continuous Positive Airway Pressure, तो देखिए, जैसे COVID-19 में भी हम देखने हैं, कई लोगों को breathing की दिक्कत हो रही है, शुरुआती चरण में भी और लास्ट में भी, इसी तरह से इसका काम क्या होता है, यह फेफडो को expand करता है, लंक्स को expand करता है, फेफडो को फुलाने का कार्य करता है, नाक में हवा भड़ता है, तो यह इसका काम होता है, तो अब तक इसमें जो है power supply की जरुवत होती है, लेकिन अब जो IIT रोपर ने मनाया है, बिल्लकुल power free है, इसमें power की जरुवत नहीं है, साथ ही इसका ओपयोग उसमें भी क्या जाता है, जैसे जो बच्चे होते हैं, उनके जो लंक्स होते हैं, वो fully developed नहीं होते हैं, तब इसकी सायता से जो CPAP है, इसके सायता से उनके जो लंक्स हैं, उसमें हवा भरी जाती है, किस राजजय ने अनुपरती कोचिंग योजना शुरू की है, ऑप्शन्स आपके सामने हैं, सही आंसरों का ऑप्शन C, so राजस्थान state launched अनुपरती coaching scheme तो देखिए राजस्थान के chief minister ने अनुपरती coaching scheme लोंच की है किसलिए जो भी underprivased students है तो उनको entrance examination और civil services, professional course इन सब की तयारी करने के लिए जो है उपलब्द सुवीधा provide करा जा सकी तो इसमें जो भी स्टूडेंट्स हैं, जो सेटूल टारीपड़ से हैं, अधर बहकवर्ड क्लासे से हैं, माईनरिटी से हैं या इकनोमिकल वीकर सैक्षण से हैं और इनकी जो पर एनम आय है, वो 8 लैक रूपीज से कम थो इन सभी को इस स्कीम का फायदा दिया जाएगा बाखी बात करें राजस्थान की तो CMA असोग गहलोद कवर्णर है कलराज मिश्रा और कैपिटल है जयपूर किसने हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड द्वारा डिजाइन और निर्मित तीन एडवांस्ट लाइट हेलिकॉप्टर्स MK3 के पहले बैच को सामिल किया है ओप्शन आपके सामने हैं करेक्ट आंसर होगा ओप्शन डी इंडियन कोस्ट गार्ड इंडवांस्ट लाइट हेलिकॉप्टर्स MK3 डिजाइंड और मनुफेक्चर बाई हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ये भी आपके लिए काफी इंपोर्टेंट कोश्चन है डिफेंस से तो देखिए कोस्ट गार्ड ने जो है 16 एडवांस्ट लाइट हेलिकॉप्टर्स MK3 इसका ओडर दिया हुआ हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को बनाने के लिए तो इन 16 में से अब पहले 3 कोस्ट गार्ड को मिल गए है और इनोने अपनी सेवा में इनको इंक्लूड कर लिया है इंड़क्ट कर लिया है आपको ये भी जानना चाहिए कि जो इंडियन कोस्ट कार्ड है इसके डिरेक्टर जनलन है कृष्ण स्वामी नटराजन नई रक्षा निति के अनुसार भारत के युद्धों और अभियानों के इतिहास का संकलन और अवर्गी करण अधिकारिक तोर पर कितने वर्षों के भीतर दर्ज किया जाएगा ओप्षेंस आपके सामने हैं सही आंसर होगा ओप्षेंस ए ऐस पर दन्यू डिफेंस पॉलिशी कंपाइलेशन और डी क्लासिफिकेशन ऑफ ता हिस्ट्री ऑफ इंडिया स्वार और ऑपरेशन्स विल बी ऑफिशली रिको फिए या अभियान किया मतली है तो उनको जो है एक तरह से कंपाइल करना क्या-kya भारत की स्वाइक क्या क्या बारत ने क्या है तो पांस सालके अंदर अंतर मानले जी आज को यह कि अन्डर फोरा के अन्दर कागच पर वह अच्छे से होना चाहिए та सवाका मिरिस्ट्री Holy Defense की 25 साल के अंदर अब जो हम जो भी हम उपरेशन किये जो भी में यॵ द्क डे होंगे उनको हम dual Sail कर देंगे यानि publicenge में नहीं होगा कि उनको क्लासिफाई इनको गुप्त रखह जाएगा उनको जो है आम जंता भी उनको देख सकती है डेकिन कुछ है कि हर कोई किसी ऑॉर को तो इस तरह कोई यहाँ पर एक्सेप्शन रहेंगे तो यह जो मिर्स्ट्री और डिफेंस ने यह जो बदलाव की है किस की वज़े से की है कारिगी रिव्यू कमिटी यह बनी थी इसको हैट किया था के सुब्रमण्यम ने और उसके बाद फिर एन एन वोरा कमिटी भी बनी तो इन दोनों ने ही इस तरह के सेट अप की जो है यहां पर सिफारिस की थी रक्षा शेत्र में अनुसंधान और नवाचार के लिए रक्षा मंत्राले द्वारा कितनी बज़ेटी है साहेता को मंजूरी दी गई है ओप्शन सापके सामने है सही आंसर होगा ओप्शन बी सो बज़ेटरी सपोर्ट ओफ 499 कर करोड रूपीज हैस बिन एप्रूवड बाइद डिफेंस मिनिस्ट्री फोर रिसर्च और इनोवेशन इन देफेंस सेक्टर तो देखिए डिफेंस सेक्टर में रिसर्च और इनोवेशन के लिए 498.8 करोड रूपीज का बज़ेटरी सपोर्ट यहां पर दिया गया है किसे इन ख़ये जो है डिफेंस मिनिस्ट्री के अंतरगत आती है और इसके ओपर यह जिम्मा दिया हुआ है इसी की जम्मेदारी दी हुई है कि भारत जो है अपने बलबूते पर जो manufacture कर सके defense equipment जो है उनको manufacture कर सके और self reliance बन सके तो उसकी जिम्मेदारी इसको दी हुई है तो इसे को यह budget जो है दिया गया है और साथ यह आपको यह जानना चाहिए कि defense ministry ने एक target भी रखा हुआ है यह आपके लिए काफी important है तो next five year में defense ministry ने टार्गेट रखा है कि टोटल 1.75 लाग करोड रुपे का या फिर 25 बिलियन युएस टोलर का टर्ण आवर हम प्राप्त करेंगे और इसे के साद डिफेंस मेश्टी ने ये भी टार्गेट रखा हुआ है कि इसके अंतर का थी जो 5 बिलियन युएस टोलर यानि 35,000 करोड र करेंगे तो सेर्फ रिलाइंस की तरफ यहां पर भारत का जो डिफेंस सेक्टर है वो बढ़ता हुआ दीख रहा है किस मंत्राले ने सी ए आई एमेस लौंच किया ओप्शन आपके सामने हैं सही आंसर होगा ओप्शन डी सो मिनिस्ट्री ओफ यूथ अफेर्स एंड स्पोर् किरन रिजीजू तो उन्हें सेंट्रल एथलीट इंजरी मेनेजमेंट सिस्टम इसको लौंच किया है तो इसका मकसद क्या है जो एथलीट्स हैं उनको स्पोर्ट्स मेडिसीन और रिहाबिलिटेशन सपोर्ट प्रोवाइट कराना यानि कि मान लीजे कोई एथलीट है जिस सबस्क्राइब को किसी इनजरी से गुजर रहा है तो उसको जो मैडिकल फैसलीट है महीं पर प्रोवाइट कराना एक उन्नत क्वालिटी की मेडिकल फैसलीटी उसको उसी जगहा पर प्रोवाइट कराना यह इसीजगा मेन उद्देश्य करां अ passo कि साथे आपके भी जानना गया था और इसका मकसद यह है कि जो भी ओलंपिक में भारत की और से जो पार्टिसिपेट करें और जो और भी जो इंटरनेशनल इवेंट्स होते हैं तो उनमें जो भी हमारे प्लेयर्स होते हैं उनको एक अच्छा इंफ्रस्ट्रक्चर प्रोवाइट कराए जाए अच्छे कोचेज इनको प्रोवाइट कराए जाए तो याद रखेगा टॉप्स बुजूर के दुरुवए व्यवहार रोग्थाम दिवस किस दिन मनाया जाता है ओप्शन आपके सामने हैं सही आंसर होगा ओप्शन डी सो वर 2021 से 2030 का जो डेकेट है जो दशक है इसको डेकेट ओफ हेल्थी एजिंग इस रूप में मना रहा है तो यह आप याद रखेगा असोप पंगडिया जिनका हाली में निदन हो गया किस छेत्र से जुड़े हुए थे ओप्शन आपके सामने हैं सही आंसरों का ओप्शन बी असो कि निधन पर प्राइम मिश्टर ने वाइस प्रेजिडेंट ने और प्रेजिडेंट ने इन सभी ने सोख व्यक्त किया है तो इस तरह की जो परसेलिटीज होते हैं जिन पर जो प्राइम मिश्टर हो गई यह सभी सोख व्यक्त हरते हैं तो यह आपके एक्जाम के लिए भी पूछ ले जाते हैं और इनका एक जो मैमुआ है मौंक इन अ मर्क ये भी बिल्कुल जल्द में ही लॉंच होने वाला है तो याद रखेगा किसका है यह इनीका है असोग पन गड़िया गया तो जुलाई में शायद यह लॉंच होगा दगमारा जल विद्यूत परियोजना के कारियान वेन के लिए किस बिजली कंपनी ने बी एस एच पी सी के साथ एक समझता ग्यापन पर हस्ताक्षर किये हैं ओप्शन्स आपके सामने हैं सही आंसर होगा ओप्शन बी सो एन एच पी सी है साइंट एन एम ओ यू वीद बी एस एच पी सी फोर इंप्लिमेंटेशन ऑफ दगमारा एच ई प्रोजेक्ट तो देखिए जो एन एच पी सी है इसने बिहार स्टेट हाइडरो इलेक्टिक पावर कोर्परेशन लिमिटेड यानि बी एस एच पी सी इसके साथ एक 130.1 मेगा वाट का जो दगमारा हाइडरो इलेक्टिक प्रोजेक्ट है तो इसके लिए एक एम ओ यू को साइंग किया है एन एच पी सी के बारे में आपको जानना चाहिए कि इसके CMD यानि Chairman and Managing Director अभे कुमार जिंग है और एन एच पी सी का Headquarters फरीरबाद हरियाना में है सदद विकास लक्षियों के लेंगिक समानता पैरामिटर पर किस राज्य को भारत में सीर्स परदर्शन करने वाला राज्य खोशित किया गया है ओप्शन आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन D जानते हैं इस कोश्चन के बारे में देखे नितियायोग ने हाली में Sustainable Development Goal India Index Report 2021 जारी की है इसमें Sustainable Development Goals के Gender Equality यानि लेंगिक समानता पैरामिटर पर 36 गड़ सबसे टॉप स्टेट है और अंडमान एंड निकोबार टॉप यूनिन टेरेटरी है ये इंडेक्स नितियायोग ने UN इंडिया के साथ मिलकर डेवलप किया है इस इंडेक्स में राज्यों और केंदर सासित परदेशों को 115 इंडिकेटर्स के आधार पर रेंक किया जाता है ये इंडिकेटर्स मिनिस्ट्री ओफ स्टेटिस्टिक्स एंड प्रोग्राम इंप्लिमेंटेशन इसका जो नैस्टल इंडिकेटर फ्रेमवर्क है इसके आधार पर तैयार किये गए है साथ है आपको यह जालना चाहिए कि जो च्छतिस गड़ के चीफ मिनिस्टर है ये भुपेश बगेल हैं यहां की गवंटर है अनुसुया ऊइके कैपिटल रायपूर है साथ है आपको यह जालना चाहिए कि च्छतिस गड्ने हालि में Chief ministers जैसे आपसी क्लाइमिट एक्षुन थे स्टेट्स ल survived जा सकते हैं। जैसे आप सी climate action में पूछा जा सकता है जो उसमें उडिसा टोप पर रहा है, life below water में उडिसा टोप पर रहा है, no poverty में Tamil Nadu टोप पर रहा है, zero hunger में किरेला टोप पर रहा है, तो पहले हम इस index को discuss कर चुके हैं और पूरा चार्ट भी आपके साथ share किया था, तो उसमें आप टाइमस में दक्षिन कोशल के नाम से जाना जाता था, साथी यहां पर चित्रकूट फाल्स भी है, यह कई बार एक्जाम से पुछा जा चुका है, और इसको नाइगरा फाल्स ओफ इंडिया, इस नाम से भी जाना जाता है, पंडवनी, राउतनाच, सुवानाच, यहां के क कितानादी वाइडलाइफ संचुरी, तमोर पिंगला वाइद लाइफ संचुरी, नर्सिंग गड़ वाइडलाइफ संचुरी, कंग lider वैली, नैशनल पार्क, गुरु घासी दास, नैशनल पार्क, और इंद्रावती टाइकर रिजर्व चत्रिसगड़ में, located है, साथ ही आपको ये बिजारना चाहिए कि स्वामी विवेकानन्द एरपोर्ट में आपर है, कई बार पुछा जा चुका है, स्वामी विवेकानन्द एरपोर्ट, याद रखेगा, आगे बढ़ते हैं, मिलखा सिंग की पतनी निर्मल कौर, जिनका हाल ही में COVID-19 के कारण नीदर हो गया, इन्होंने किस खेल में भारती कप्तानी की थी, ओप्शन आपके सामने हैं, और सई आंसर होगा, ओप्शन C, तो निर्मल कौर, वाइफ ओफ मिलखा सिंग, जानते हैं इस कुशन के बारे में, तो मिलखा सिंग की वाइफ रही है ये, निर्मल कौर, और इन्होंने भारती टीम को, जो वाली वोल में, बारती टीम की कप्तानी भी की है, और इनका हाली में नितन हो गया है, अच्छा, इस तरह से भी हेडलाइन मनती है, मैंने आपके स साथ पहले भी डिसकस किया था, मिलखा सिंग्स वाइफ निर्मल कौर सकुम्स टू कोविड नैंटीन, ये जो वर्ड है ना फ्रेंट्स, ये काफी इंपोर्टेंट है आपके लिए, जब आप इंगलिस का सेक्शन जो आपके एक्जाम में आता है, तो उसमें जो गैप वाल और इसका मतलब आता है कि कोई लडाई हार जाना, ठीक है, और ज्यादा थर ये आज कल आप न्यूस पेपर अगर डेली पढ़ते हैं इंगलिस में, इंगलिस के तो उसमें ये वर्ड आपको काफी आम दिखेगा, तो इसका मतलब होता है जब कोई जिंदकी की जंग हार जा मिले हैं और कुछ की डैथ हो गई है, तो इस तरह से हैडलाइन मनती है, 237 टेस्टेट पोजिटिव इन उत्राखंड एन 7 सुकुम्ड यानि 7 की मृत्य हो गई है, तो इसके बाद 2 आता है, आगे बढ़ते हैं, फ्रेंच ओपन एकल जीत के बाद नोवाक चोकोविच, कम से कम दो बार सभी चार ग्रेंड इस्लैम जीतने वाले इतिहास में और ओपन यूग में पहले, केवल तीसरे खिलाडी बन गए हैं, रॉड लेवर पहले थे, दूसरा कौन था, देखिए आपको मैं समझाऊंगा इस कोश्चन को, साया दभी ना समझ में आया हो, ओप्शन देखिए आपके एकजाम में इस तरह से कोश्चन पूछा जा सकता है, इसलिए मैंने ये अलग से इस तरह से फ्रेम किया है, क्योंकि फ्रेंच ओपन पर हम पहले भी डिसकस कर चुके हैं, तो में उद्देश यही था, कि आपको ये बताना कि ये तीसरे खिलाडी कैसे बने हैं, देखिए, तो नोवाग जोकोवीच ने आपको पता होगा, अपना सेकंड फ्रेंच ओपन जीता है, और ये इनका टोटल 19th Grand Slam टाइटल रहा है, इन्होंने किसे हरा है, इन्होंने हरा है, इस्टिफेनल्स सित्सी पास को हरा है, और रोलेंड गैरोस टूर्णामेंड बोला जाता है, फ्रेंच ओपन को, साथ ही आप याद रखेगा, देखिए, ओपन एरा मैंने आपको समझाया था, ओपन एरा का मतलब क्या होता है, तो ओपन एरा जब से स्टार्ट हुआ है, तब से तो जोकोवीच, जो है, ये पहले प्लेयर बने है, जिन्होंने जो चारो ग्रेंड स्लैम है, उनको कम से कम दो बार तो जीता ही है, चारो ग्रेंड स्लैम कों से है, उस्ट्रेलियन ओपन, फ्रेंच ओपन, विंबल्डन और यूएस ओपन, तो कम से कम दो बार तो जीता ही है, ऐसा करने वाले ये पहले प्लेयर बने है, ओपन एरा में, ओपन एरा के किस बैंक ने घर घर राशन कारेकरम सुरू किया है ओप्शन साब के सामने है सई आंसर होगा ओप्शन डी सो IDFC First Bank has launched घर घर राशन प्रोग्राम तो देखिए IDFC First Bank ने घर घर राशन प्रोग्राम लॉंच किया है तो इसमें जो भी बैंक के employees हैं वो अपनी प्रोगेट से कुछ ना कुछ contribution करेंगे जो इनके low income customer हैं जो बैंक के low income customer हैं उनकी सायता करेंगे उनको राशन किट भी provide कराएंगे जिसमें एक महीने तक का राशन होगा तो इस तरह से आपर सायता की जाएगी जो भी low income customer है इस bank के साथी IDFC First Bank अगर हम बात करें तो इसके MD and CEO है V. Vedjanathan Headquarters Mumbai में है हाल ही में किस asset management company ने banking और वित्य सेवाए new fund offer NFO launch किया है options आपके सामने हैं सही answer होगा option B so HDFC mutual fund has recently launched banking and financial services new fund offer देखिए asset management company और mutual fund याने की एक बात होती है एक asset management company जो है वो mutual funds को handle करती है तो देखिए HDFC asset management company ने एक new fund offer launch किया है किसका HDFC banking and financial services fund का और इसका मकसद यह है कि जो banking and financial services sector है इसमें invest करना देखिए asset management company क्या होती है ये जो है अलग-अलग investors से जो है कुछ investment collect करती है जब investment collect हो जाता है तो उसके बाद एक fund बना दिया जाता है और उस fund को अलग-अलग जगा पर invest कर दिया जाता है जैसे कि stocks में ठीक है और real estate में, bonds में, shares में यहाँ पर इनको invest कर दिया जाता है फिर जो return मिलता है वो return इनको pass कर दिया जाता है और अपनी fees यह लोग जो है उसमें रख लेते है तो इसको बोलते है asset management company और इसी तरह से ही mutual fund भी यही है तो अब देखिए जो यह asset management company है तो यह जो SDFC banking and financial services fund है तो अब यह जो है banking and services sector में invest करना चाता है तो अब इसको capital raise करने होगी तो capital raise करने के लिए इसने new fund offer जारी किया है यानि कि इसने investors को बुलाया है कि आप जो है अब जो है invest कर सकते हैं ठीक है मतलब एक नए तरह का यहाँ पर एक fund बनाने कोशिस की जा रही है जो कि banking and financial sectors में जो है invest करेगा तो एक नया fund बनाने कोशिस की जारी है तो इसलिए investors को का आगया है कि आप जो है इसमें invest कर सकते हैं तो इसको बोलते है new fund offer नाम से ही पता चल रहा है तो हाली में Reserve Bank of India ने housing finance companies के लिए जो की माधारित आंत्रिक audit पढ़नाली का विस्तार किया है RBIA का अर्थ किया है options आपके सामने है सही answer होगा option recently the Reserve Bank of India has extended risk-based internal audit system for housing finance companies RBIA stands for risk-based internal audit तो याद रखेगा इसकी full form पूशी जाती है देखे क्या मतलब हुआ पहले तो यह समझ लिजे risk-based internal audit का मतलब क्या है audit तो आप समझते हैं कि bank के जो भी खाते वगएरा है उनकी जाच करना और जो भी management है उसकी उसको एक बार परिक्षन करना कि सही से चल रहा है या नहीं चल रहा है audit जो है external audit हो सकता है यानि कि आप किसी third party से अपनी company का audit करा रहे है एक होता है internal audit यानि आप अपनी company में ही एक जिम्मेदारी दे रहे हैं किसी को कि आप जो है audit की जो उसको बोलते है internal audit risk based internal audit मत्तब कि management जो आपके इनका जो bank होगी या फिर NBFC होगे तो उसका जो management है वो किस तरह से सही काम कर रहा है उसके खाते जो है proper है क्या वो guidelines follow कर रहे हैं तो इस तरह की चीजें बता सके उस audit से पता चल सके जो भी top management है जो board of director से उनको पता चल सके कि उनकी जो company है वो किस ओर जा रही है तो उसको बोलते है risk based internal audit यानि कोई risk है अगर कोई risk आने वाला है तो उससे पहले ही उनको पता चल जाए ताकि वो आगे के अपने काम जो है सही कर ले तो उसको बोलते है risk based internal audit आई होप आप समझ गए होंगे तो Reserve Bank of India ने अभी ये जो है ये प्रिकरिया risk based internal audit की ये housing finance companies के लिए भी extend कर दी है अच्छा अब देखे finance companies किस तरह की है एक तो में है जो deposit लेती है तो जो भी deposit लेने वाली housing finance companies है इनको तो सभी को risk based internal audit system अपनाना है लेकिन जो इस तरह की housing finance company है जो deposit accept नहीं करती है और उनका size 5000 करोट रुपे से जादे का है उनका जो asset size ये 5000 करोट रुपे से जादे का है उनको ये system अपनाना है और reserve bank of video नहीं ये भी कहा है कि आप इस तरह का framework 30.22 तक जो है implement कीजिए आगे बढ़ते हैं किसने अपना संस्मरण home in the world लिखा है options आपके सामने हैं और correct answer का option B so Amartya Sen has penned his memoir home in the world तो ये इनका memoir है home in the world ये इनोंने लिखा है और ये जुलाई में release होगा साथ ये आपको ये भी जानना चाहिए कि जो Amartya Sen है इनको Nobel Prize मिला है Economic Science में 1998 में और 1999 में इनको भारत रतन मिला है किसली welfare economics के लिए एक बार question पूछा गया था तो दो तीन तरह की economics दे दिये था और पूछा था कि इनको जो भारत रतन मिला है ये किसली मिला है तो welfare economics के लिए मिला है ठीक है या फिर Nobel Prize जो है इनको welfare economics के लिए मिला है तो तीन चार तरह की economics option में आ गई थी तो उसमें सही answer होना था welfare economics ये जो Nobel Prize मिला है ये मिला है इनको welfare economics के लिए और साथ ही आपको यह जानना चाहिए हाली में अमर्तिसेंग किसले चर्चा में थे क्योंकि इन्हें इस्पेन का प्रिंसेस ओफ एस्टूरियस अवार्ड टॉन्टी टॉन्टीवन यह दिया गया है नेश्ट वश्चन है मारे पास लेपिडो चेलीस ओलीवासिया का सावान्य नाम क्या है ओप्शन आपके सामने हैं सही आंसरों का ओप्शन डी सो ओले रिडली टर्टल इस दा कॉमन नेम फोर लेपिडो चेलीस ओलीवासिया देखिए किसलिए यह निउज में है यहां पर अलिविया इसको चलाता है किसलिए जो ओलिव रिड़ी टर्टल से जो की उडी सा कोष्ट पर जो है यह पाए जाते हैं ठीक है अब ब्रीडिंग करते हैं नेस्टिंग करते हैं तो इनको प्रोटेक्ट करने के लिए यह उप्रेशन हर साल चला जाता है और आज कल भी यह च करेंट अफेर से जो हमारे लेंगे मिलेंगे और पीसे टाइप को सिन भी मिलेंगे और आपके जरूरी जरूरी चाहəए इस्टेक्ण हो Murray और हो तो दीखे ओलिव रिडली इसको मैंने आपको बता दिया यह इसका नाम है लेपी डोचेलिस ओलिवासिया और यह जो है IUCN की रेड लिस्ट में वल्नरेबल कैटेगरी में रखा गया है और इसकी जो पांचो इस पिसीजें यह भारत में पाई जाती है यह इंपोर्टेंट पॉइंट है आपके लिए और भारत में जो इंडियन वाइड लाइफ प्रोटेक्शन एड 1972 है इसके सिड्यूल वन में इसको रखा गया है साथ यह आपको यह जानना चाहिए कि जो उडिसा में गईर माथा बीच है यहां पर यह भारी संख्या में नेस्टिंग करते हैं नेस्टिंग मत और यहां पर यह रोशी कुल्या यह रिवर है तो इसके माउथ पर यह बीच है यहां पर यह नेस्टिंग करते हैं निम्लिखित में से किसने पेबैक इंडिया का अधिगरण किया है ओप्शन साब के सामने हैं सई आंसरों का ओप्शन भी सो भारत पे हैस एक्वाइड जानते हैं तो इसने पेबैक इंडिया का जो है अधिगरण कर लिया यानि इसको एक्वाइड कर लिया किस से अमेरिकन एक्सप्रेस और आईसी आईसी इंवेस्टमेंट स्ट्रेटिक फंड से हाई और भारत पे कि अगर हम बात करें तो को फाउंडर एंड सीयों है अशनीर ग्रोवर और हाल ही में भारत वे किसली न्यूज में था क्योंकि यह आईसी सी का ओफिशल पार्टर बन गया है दोजार तेईस तक के लिए इंडियन ग्राउंप्री फोर किस सहर में आउजित किया जाएगा ओप्शन आपके सामने हैं सही आंसर होगा ओप्शन सी सो इंडियन ग्राउंप्री फोर विल भी हैल्ड इन पटियाला तो देखे एथलेटिक से जुड़ा हुआ है यह एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ हर्डल्स यह सभी यहां पर खेले जाएंगे किस आईएटी के प्रोफेसर सैलेस गनपुले को एनस्टी काउंटर आईएडी एंड काउंटर टेरिरिज्म इनोवेटर अवार्ड दोजार इक्टिस मिला है सही आंसर होगा ओप्शन डी सो प्रोफेसर सैलेस गनपुले फ्रो यह वर्ड क्योंकि इनने ब्लास्ट रिजिस्टेंट हैलमेट बनाया है यहीं ऐसा हैलमेट बनाया यदि ब्लास्ट हो जाए तब भी उस पर कोई फर्ग नहीं पड़ेगा और यह वर्ड किसकी दुवारा दिया गया है यह दिया गया है अच्छा साथी में आपको यहां पर ये भी जानना चाहिए, IIT कानपुर के एक प्रोफेसर भी हाली हुए न्यूज में है, इनका नाम है मुकेश चर्मा, तो इनको क्या किया गया है, जो World Health Organization Global Air Pollution and Health Technical Advisory Group है, इसके honorary member के रूप में इनको appoint किया गया है, तो दोनों क्योंकि IIT प्रोफेसर से लिल्टेट था, तो मैंने एक साथ ही आपर आपको बता दिया है, याद रखिएगा Digital Publisher Content Grievances Council के तहत गठित, सिकायत निवारन बोर्ड के अधिक्ष के रूप में किसे चुना गया है Options आपके सामने है, सही answer होगा, Option D So, Arjan Kumar Shikri has been appointed as the Chairperson of Grievance Retrational Board formed under the Digital Publisher Content Grievances Council, देखिए जानते हैं इस Question के बारे में, तो देखिए Industry Board है, Internet and Mobile Association of India, तो इसने जो है, ये एक Digital Publisher Content Grievances Council इसका गठन किया था, और इसके अंतरगत आता है Grievance Retrational Board, तो इसके Chairperson के रूप में अरजन Kumar Shikri को नियूट किया है, ये Board किसलिए बनाया गया था, जैसे आपको पता है कि, जो Facebook है, WhatsApp है, ये अपने Grievance Officers रख ले हैं, ताकि अगर आपको कोई भी शिकायत हो, तो आप उनसे Contact करके बता सकते हैं, तो इस तरह से जो ये OTT Community Platforms है, ठीक है, जैसे Netflix है, और बाकी भी आपकी है, ये Amazon के है, Prime है, तो इन सभी में अगर आपको होई दिकात हो, तो आप यहाँ पर बता सकते हैं, जो ये आपका Digital Publisher Content Grievances Council, इसके तहरे जो Grievance Retrational Board बनाया गया, इसको आप बता सकते हैं, तो इसमें कई कई platform से member लिए गए हैं, जैसे Amazon Prime Video से भी हैं, Eros Now से भी हैं, और Firework TV से भी हैं, हंगामा से भी हैं, कई सारे members इसमें सामिल हैं, साथे आपको ये जानना चाहिए, जो ये IA MAI है, इसके Chairman Amit Agrawal है, Headquarters Mumbai में है, Henry Mary Dondra को किस देश का प्रदान मंत्री नामित किया गया है, सही आंचर होगा, Option D, Henry Mary Dondra has been named Central African Republic's Prime Minister, और ये जो हैं, फर्मिन नगरे बाड़ा, इनको replace करेंगे, Central African Republic की अगर बात करें, तो capital है, बंगुई, करंसी है Central African CFA Frank, और प्रेजिडेंट है, फॉस्टीन, अर्चांज, तौदिरा, अंतराष्टिय परिवार प्रेक्षण दिवस किस दिन मनाया जाता है, सही आंसर होगा, Option D, International Day of Family Remittances is observed on June 16, तो देखे, 16 जून को बनाया जाता है, International Day of Family Remittances, Remittance का मतलब क्या होता है, मान लीजे, भारत से कोई व्यक्ती, दुबई में कारी कर रहा है, तो अब वो दुबई से अपने फैमिली में, भारत में, जो पैसा भेजता है, उसको बोलते हैं Remittance, ये definition आप पढ़ सकते हैं, Remittance की मालूँ होना चाहिए की, Remittance का मतलब क्या है, Remittance is money, send back home by a worker, who works in a foreign land, निम्ली कितमे से किसने, इस पात उद्द्योग में उडजा कुशल समाधान लागू करने के लिए, Macon Limited के साथ भागेदारी की है, options आपके सामने हैं, सही answer होगा, option A, so EESL has partnered with Macon Limited to implement energy efficient solution in steel industry, तो Energy Efficiency Services Limited, ये full form है EESL का, तो इसने Macon Limited, जो की एक PSU है, Ministry of Steel के तहद, तो इसने जो है, Steel सेक्टर में cooperation करने के लिए, एक MOU sign किया है, सिधा लिग गया, जिनका हाली में निदन हो गया, किस profession से संबंदित थे, सही answer होगा, option A, so देखिए, जो ये सिधा लिग गया है, इनका हाली में निदन हो गया है, और ये जो है, पोएट रहे हैं, जानते हैं इनके बारे में, तो कन्नड पोएट रहे हैं, और प्ले राइटर रहे हैं, और दलित एक्टिविस्ट रहे हैं, इनका हाली में COVID-19 के कारण निदन हो गया है, और इनकी एक autobiographical बुक भी है, इसका नाम है ओरू केरी, जानी विलेच कोर्णर, निकोलस महुत और पियरे हुज हरबर्ट ने किस टेनिस टूर्णामेंट में पुरुस यूगल का किताब जीता है, ओप्शन्स आपके सामने हैं, सही आंसर होगा, ओप्शन B, तो निकोलस महुत और पियरे हुज हरबर्ट वोन मेंस डबल्स टाइटल इन फ्रेंच ओपन, तो फ्रेंच ओपन में इन्होंने मेंस डबल्स फाइनल जीता है, और इन्होंने हराया है, अलेक्जेंडर बॉबलिक और एंड्रे गोलुबेव को, साथी जब बात हो रही है यहाँ पर मेंस डबल्स की, तो विमेंस डबल्स किसने जीता है, यह जीता है, चेक रेपबलिक की, बारबोरा क्रेसिकोवाल और कैटरीना सिनिया कोवाने, तो दोनों आप याद रखिएगा, भारत के सर्वसरेश्ट बैंकों की सूची में, किस बैंक ने सिर्ज इस्थान प्राप्त किया है, ओप्शन आपके सामने है, और सही आंसर होगा, ओप्शन B, जानते हैं इस कोश्चन के बारे में, देखिए, इसके पार्टनर्शिप में इसने ये लिस्ट जारी की है, तो देखिए, इसमें आउट ओफ थर्टी, डोमेस्टिक एंड इंटरनेस्टल बैंक्स, जो भारत में ओपरेट कर रहे हैं, उन सभी में DBS बैंक लगातार दूसरी बार टोप पर रहा है, साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए, जो इस्टेड बैंक ओफ इंडिया है, ये साथवे नंबर पर है, और आपको बता दें कि जो DBS बैंक की जो भारत में जो शाखा है, इसके MD and CEO सुरोजीत शोम है, और इसका हैटकॉार्टर मूंबई में है, जबकि जो इसकी में ब्रांच है, ये सिंगापूर में है, और यहाँ पर इसके CEO है, पियूस गुपता, तो तीनों पॉइंट्स आपके लिए इंपोर्टेंट है, आप इसे याद रखिएगा, साथी फ्रेंट्स अगर हम थोड़ा से पीछे जाएं, इसी बेंग को, DBS बेंग को, सेफेस्ट बेंग इन एशिया का टेग भी दिया गया था, और ये आप रेंग देख सकते हैं, जो ये वर्ड्स के बेस्ट बेंग से लिस्ट है, तो देखे भारत की ये रेंग बताई गई है, भारत में जो बेंग है, तो DBS बेंग पहरे नंबर पर है, CSB बेंग दूसरे नंबर पर है, ICICI बेंग दूसरे नंबर पर है, SDFC बेंग चोथे नंबर पर है, और कोटक महिंद्रा बेंग पाँचवे नंबर पर है, किन दो देशों के पास, कुल मिला कर 90 परतिशत से ज़्यादा वेस्विक परमाणू हतियार है, ओप्शन्स आपके सामने हैं, और सही आंसर होगा, ओप्शन C, So, Russia and USA, together possess over 90% of global nuclear weapons, साथी आप ये भी देख सकते हैं, चाइना, इंडिया, पाकिस्तान, expanding nuclear arsenal, यानि जो चाइना, इंडिया और पाकिस्ताने, ये अपनी जो परमाणू हतियार हैं, इनको बढ़ा रहे हैं, तो देखे, जानते इसके बारे में, रिपोर्ट का नाम है, Stockholm International Peace Research Institute, Yearbook 2021, तो देखे, जो 9 nuclear armed states हैं, US, Russia, UK, France, चाइना, इंडिया, पाकिस्तान, इस्रेल, एंड नॉर्थ कोरिया, ये जो हैं, इन्हें के पास, 13,080 nuclear weapons हैं, अगर हम 2021 की बात करें, साथी, इसका अगर 90% केवल, रशिया और US से के पास हैं, तो आप देख सकते हैं, जितने भी globally, nuclear weapons हैं, तो उसका 90% रशिया और चाइना के पास हैं, साथी, आप कोई भी जानना चाहिए, इसमें ये भी बताया गया है, कि इंडिया के पास 156 nuclear warheads हैं, यानि nuclear weapons हैं, और पाकिस्तान के पास 165 हैं, जबकि चाइना के पास 350 हैं, और आप कोई भी जानना चाहिए, जो ये शेपरी है, Stockholm International Peace Research Institute, इसका headquarters Stockholm, Stockholm, स्वीडन में हैं, किस बैंक ने इंडिया बूल्स, हाउसिंग फाइन्स और IIFL, होम फाइन्स के साथ, सहरिंड साजेदारी की घोशना की है, ओप्शन सापके सामने हैं, सही आंसर होगा, ओप्शन दी, सेंटरल बैंक ओफ इंडिया हैंच एनाउंस्ट, लोन चाहिए, तो 80,000 का लोन आपको बैंक देदेगा, और 20,000 का लोन आपको, जो NBFC है, जो भी Non-Banking Financial Company है, वो प्रवाइट करा देगी, तो इस तरह का पहली एक Agreement Sign रहता है, बैंक और NBFC के द्वारा, उसके तहत इस तरह से लोन प्रवाइट करा जाता है, लेकिन ये लोन के वल प्रायोर्टी सेक्टर, जो बोरोवर्स हैं, उन्हीं को प्रवाइट करा जाता है, यानि प्रायोर्टी सेक्टर मतलब, जैसे कि Education के लिए लोन चाहिए, Housing के लिए चाहिए, MSMEs के लिए चाहिए, या Agriculture के लिए चाहिए, या Renewable Energy के लिए चाहिए, तो उन्हीं सेक्टर के लिए लोन प्रवाइट करा जाता है, साथी आपसे ये भी पुछा जा सकता है, कि इस तरह की सुविधा जो एक Co-Landing की जो पार्टनर्शिप है, ये Reserve Bank of India ने किस साल एनाउंस की थी, तो ये November 2020 में एनाउंस की थी, बात करें Central Bank of India की, तो इसके MD and CEO है, मातम विंकटा राओ, और Headquarters मुंबई महरास्ट में है, बांगलादेश के बल्लेबाज, मुश्फिकुर रहीम और किस देश की हरफन मॉला खिलाडी कैथरीन ब्राइस को मई 2021 के लिए ICC Players of the Month नामित किया गया है, ओप्शन्स आपके सामने है, सई आंसर होगा, ओप्शन B, तो क्रिकेट की याँ आपर बात हो रही है, बांगलादेश बैट्समेन मुश्फिकुर रहीम और स्कोटलेंड्स आल राउंडर कैथरीन ब्राइस हैव बीन नेम्ड आई से सी प्लेयर्स आफ दा मन्द फोर मेड ट्वंटी ट्वंटीवन, तो मई 2021 में सबसे जो बहतरीन खिलाडी पुरुशों में रहे, ये बांगलादेश के मुश्फिकुर रहीम रहे, और जो महिलाओं में रही है, कैथरीन ब्राइस, ये स्कोटलेंड की है तो आपको मालूम होगा, आई से सी अब जो है, हर महीने इस तरह से मेल और फीमेल दोनों प्लेयर्स को चैन नित करती है नितियायक द्वारा किंदो जिलो का चैन किया गया है जहां करीब वन बिलियन पोधे लगाने की पाइलेट परियोजना सुरू की जाएगी ओप्शन आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन ए, सो राची एंड मोगा डिस्टिक्स हैव बीन सेलेक्टेड बाइ मतलब होथा है, मानं लीजे, कोई बाइलेट बड़ा प्रोजक्ट है सुरू करना चाहते है मान लीजे, कोई बहुत बड़ा प्रोजक्ट है उसको आप सुरू करना चाहते है नहीं περιम्ट कहँं प्रोजुना प्षicient-प्रोजक्ट कुसे önगाना को पथा जो है शुरू करते हैं तो यह यहां पर है देखें नीतियायोग क्या कर रही है नीतियायोग जितने भी aspirational districts हैं इनमें 1 billion saplings यह लगाएगी ठीक है 1 billion पोते लगाएगी तो इसके लिए इसने पाइलेट बेसिस पर जो मैंने आपको बताया कि परियोग के तोर पर मोगा डिस्टिक जो पंजाब में है और राची डिस्टिक जो जहारखंड में यहां से शुरू आत की है और आपको बता दें जो भी 112 aspirational districts हैं नीती आयोग के यहां पर यह सब में लगाए जाएंगे और phased manner में लगाए जाएंगे साथे आपको यह भी जानना चाहिए कि aspirational district program यह जनवरी 2018 में नीती आयोग द्वारा शुरू किया गया था aspirational districts यानि इस तरह की district जो की underdeveloped district हैं जहां पर इतना विकास नहीं हुआ है तो वहां पर रहनी की सुईधा और काम की सुईधा इन सभी को काफी आसान बनाना ठीक है वहां की जो जिन्दी है उसको काफी सरल बनाना अच्छी बनाना यह नीती आयोग का मकसद है aspirational districts से related तो कई तरह की schemes इसके लिए यह launch करता रहता है भारतिय दूर संचार नियामग प्राधिकरण यानि ट्राइ ने एक TV चैनल selectors web portal launch किया है आपको बताना है ट्राइ के अध्यक्ष कोन है या chairman कोन है options आपके सामने हैं सही answer होगा option B the telecom regulatory authority of India TRI launched a TV channel selector web portal नाम याद रखेगा TV channel selector web portal so PT Vagela is the current chairman of TRI देखिए जो telecom regulatory authority of India है इसने TV channel selector इस नाम का एक web portal launch किया है क्यों किया है क्योंकि इसी तरह का एक इसने app भी launch की हुए या लेकिन जिन लोगों के पास android phones नहीं है वो उस एप को यूज नहीं कर पा रहे हैं इसलिए TRI ने एक web portal लॉंच किया है TV channel selector तो इसका फाइदा क्या होगा जो भी उभोगता है वो अपने cable के बारे में जानकारी ले सकते हैं उन्होंने कोन कोन से channel subscribe की हुए हैं और उनकी list देख सकते हैं साथी जो cable operators के बारे में भी आप इसमें जान सकते हैं, मतलब cable operators द्वारा कौन-कौन से channel आपके activate किये गए हैं, इसके बारे में जान सकते हैं, साथी आपका जो भी मन हैं, उसी साब से आप channel बढ़ा भी सकते हैं और गटा भी सकते हैं, तो ये इसका फाइदा रहे का TV Channel Selector Web Portal का, ट्राई की बात करें, तो इसके chairperson PD वगेला है, ये मैंने आपको बताई दिया है, और headquarters New Delhi में है, धन प्रवंधन समाधान प्रधान करने के लिए, किस बैंक ने FITSOM के साथ भागेदरी की है, options आपके सामने हैं, जानते हैं, इसके बारे में देखिए, इंडियन बैंक ने FITSOM, जो की एक Wealth Tech Company है, इसके साथ Wealth Management Products and Services के लिए एक पार्टरशिप की है, यानि कि जो FITSOM है, ये अपने Wealth Management Products and Services, जो इंडियन बैंक के कस्टमर से उनको ओफर करेगा, Wealth Management Products का मतलब हो गया, और आपकी Fix Deposit हो गया, Business Insurance हो गया, Travel Insurance हो गया, तो इस तरह की जो चीज़े होती हैं, इनको बोलते हैं Wealth Management Products, यानि आपके पास जो Wealth है, उसको सही तरह से किस तरह से लगाए जाए, तो उसकी सुईता ये प्रोवाइट कराता है, एक तरह से आप Mutual Fundies को समझ सकते हैं, साथी Indian Bank के अगर बात करें, तो MD and CEO है, Padmaja, Čंदुरू और Headquarters Chennai, Tamiladu में हैं, साथी हाली में हमने क्या पढ़ा था Indian Bank से रिलेटेड, हमने पढ़ा था कि जो ये Healthcare Platform है, Practo, इसने Indian Bank के साथ एक Partnership की है, जिसके तहथ ये अपने जो Health Plan से वो Indian Bank के Customers को प्रवाइट कराएगा, और आपको बता दें, जो ये प्रेक्टो हैं, यहाँ पर आप डॉक्टर से ओनलाइन कलसर्टेशन कर सकते हैं, प्रिस्क्रिप्शन, डिजिटल प्रिस्क्रिप्शन जो हैं, आपर डॉक्टर सापको दे देते हैं, ब्रिगेडियर रगुबीर सिंग राजावत, जिनका हाली में नितन हो गया, किस पुरसकार के प्राप्त करता थी, ओप्शन आपके सामने हैं, प्रिगेडियर रगुबीर सिंग राजावत, जानते हैं, इनके बारे में, देखें, 1965 का इंडो पार्क वार हो, इसके लिए इनोंने महावीर चक्र इनको भारा सरकार दोरा प्रोवाइड कराए गया था, ब्रिगेडियर रगुबीर सिंग, साथ ही नोंने जो सेकेंड वर्ड वार के दुरान जो बर्मा कैमपेन है, इसमें भी पार्टिसिपेट किया, 1947-48 में जो कस्मीर ओपरेशन था, उसमें भी नोंने पार्टिसिपेट किया, और 1971 का जो बांगलादेश लिबरेशन कैमपेन था, उप्शन C, तो सैटीन क्रेडिट केर नेटवर्क हैं इंटोडूस्ट यूपी आई ओटो पे, विद्धी हेल्प ओफ एच एस बीसी इंडिया, एज इट्स बैंकिंग पार्टनर, तो जानते हैं इसके बारे में देखिए, यह माइक्रो फाइनेंस कंपनी है, इसके तहट क्या होगा अब अब यूपी आई ओटो पे के तहट जो कस्टमर्स हैं इसके, वो अपनी जो लोन की EMI है, उस EMI जो होते हैं, उसको यूपी आई प्लेटफोर्म से ही जो है पे कर सकते हैं, तो इस तरह की सुविदा प्रोवाइट कराने वाला यह पहला माइक्रो फाइनेंस कंपनी है, HSBC बैंक इंडिया की अगर बात करें, तो इसके CEO हितेंद्र दवे है, हाली में इनकी अपॉन्वेंट हुई है, काभी इंपोर्टेंट है आपके लिए याद रखेगा, ओप्शन C, So, World Day to Combat Desertification and Rot is Observed on June 17, Desertification, Desertification का मतलब होता है, मतलब इस तरह की भूमी जहां पर कुछ भी प्रोड्यूस नहीं किया जा सकता, ठीक है, प्रोड्यूस करने की चमता जो है, अपनी उसमें नहीं रहती है, और साथी इसका जो थीम रहा है 2021 में ये रहा है, Restoration, Land, Recovery, We Built Back Better With Healthy Land, साथी आपको ये भी जानना चाहिए, कि हाल ही में भारत ने जो है 2030 तक एक जो अपना लक्ष रखा है, वो ये रखा है कि जो भी, माफ कीजिगा, Degraded Land की बारे में मैं आपको बता रहा था, Degraded Land मतलब की इस तरह की Land, जिसमें की कुछ भी प्रोडूस नहीं हो सकता, जो अपनी उसकी जो Productivity, Capacity है, वो पुरी तरह से Lost हो चुकी होती है, उसको बोलते हैं, Degraded Land, तो इंडिया ने हाली में ये का है, कि ये 2.6 करोड हेक्टेर्स की जो Degraded Land है, इसको फिर से Restore करेगा, यानि फिर से इसको उपजाओ भूमी बनाएगा, ये भारत ने लक्ष रखा है 2030 तक, तो इस तरह के Target भी पूछ ले जाते हैं, इसको आप याद रखेगा, और हाली में परदानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ही इस बात को जो है, फिर से Repeat किया था, तो इसलिए भी ये काफी Important बन जाता है, विश्व समूत्री कच्छवा दिवस किस दिन मनाया जाता है, आप्शन आपके सामने हैं, सही आंसर होगा, आप्शन D, साथे आपको ये भी जानना चाहिए, कि जो वर्ड सी टर्टल है, इसको जो है, आप जो IUCN की जो लिस्ट है, इसमें Endangered केटेगरी में रखा गया है, ठीक है, सी टर्टल को Endangered लिस्ट में रखा गया है, भारत में जीनस, पाइरोस्ट्रिया का पहला रिकोर्ड, पाइरोस्ट्रिया लाल जी, अंडमान द्वीब समू में खो जा गया, पाइरोस्ट्रिया लाल जी, किसकी पर जाती है काफी important question है इसको आप बिल्कुल भी skip मत कीजेगा इस तरह से भी question आपके exam में पुछा जा सकता है और फिर ऐसा लगता है कि ये question कहां से पुछा गया है कुछ idea नहीं मिल पाता है तो ये काफी चर्चा में रहा है इसलिए यहां पर लिया गया है question answer देखते हैं समझेंगे इस question को क्या मतलब है answer is का B देखिए पाइरोस्ट्रिया लाल जी देखिए कॉफी फैमिली के जीनस से संबंदित 15 मिटर उचा पेड हाली में अंडमान दीव समू में खोजा गया है कि इसके द्वारा भारत और थाईलेंड के researchers द्वारा तो यह आपको जानना चाहिए और आपको बता दें कि यह जो पाइरोस्ट्रिया लाल जी है यह जो है पाइरोस्ट्रिया जीनस इसकी एक प्रजाती है और यह लाल जी सिंग के नाम पर इसका नाम रखा गया है पाइरोस्ट्रिया लाल जी लाल जी सिंग कोन थे यह अंडमान एन निकोबार रिजनल सेंटर यहां के जोइन डिरेक्टर है और साथ ही आपको यह जानना चाहिए जो यह प्लांट है पारिश्ट्रिया यह मेडागासकर में जो है पाया जाता है और इसको आई-उ-सी-एन की क्रिटिकली इंडेंजर लिष्ट में रखा गया है लपी जी ए मेडी हिल चैंपियंशिप किसने जीती है उप्शन्स आपके सामने हैं सही आंसर होगा उप्शन C सो मेडिल्डा कैस्टर्ण वान द लपी जी ए मेडी हिल चैंपियंशिप तो यहां पर बात हो रही है गोल्फ की तो गोल्फ टूर्णामेंट है यह और विमेंश प्रोफेशनल गोल्फ टूर्णामेंट होता है महिलाओ के लिए होता है यह तो इसको जो है फिल्लेंड की मैटिल्डा कास्टर्ण इन्होंने जीता है निम्लिखित में से किसने वर्जिन एट्लांटिक के साथ अपनी 17 साल लंबी साजे तारी का विस्तार किया है ओप्शन्स आपके सामने है सही आंतरों का ओप्शन ए तो टीचेस एस एक्सपाइंडेड इस 17 एर लोंग पार्टनर्शिप विद वर्जिन एट्लांटिक वर्जिन एट्लांटिक आप जानते हैं कि एक एर लाइन ग्रूप है ब्रिटेन का ठीक है ब्रिटिच एर लाइन है तो इसके साथ TCS ने अपनी 17 एर लोंग पार्टनर्शिप पे इसको एक्सपाइंड किया है और इसके तहत जो भी ओपरेशनल मेनेजमेंट और डिजिटल ट्रांसफोर्मेशन है जो इस एर लाइन का वो TCS द्वारा कराया जाता है और साथ ही इसमें जो भी एर लाइन का एंड टो एंड टेक्नलोजी ओपरेशन है ये भी जो एमपलोईज है TCS के और Virgin Atlantic के मिलकर इस सभी को करते है वर्ड गिविंग इंडेक्स 2021 में भारत की रैंक क्या है ओप्शन्स आपके सामने है और सही आंसर होगा ओप्शन C So, in the वर्ड गिविंग इंडेक्स 2021 इंडिया ज रैंक इस 14 जानते हैं इसके बारे में देखे चोधवा नंबर है भारत का वर्ड गिविंग इंडेक्स 2021 में और यह जो सर्वे है यह रिलीस किया गया है Charities Aid Foundation CAF के द्वारा ठीक है कैफ के द्वारा Current Affairs Fund आभी आप इसको कह सकते हैं खेर चलिए आगे बढ़ते हैं तो देखिए इसके तहट क्या कहा गया है एकोर्डिंग तो दी इंडेक्स 61% आफ इंडियन्स हैल्प स्टेंजर्स 61% इंडियन्स ने जो है इस ट्रेंजर्स की है एल्प की है 34% ने वॉलिएंटियर किया है और 36% ने मनी डोनेट की है और साथ ही इस रिपोर्ट में यह भी क्या कहा गया है कि जो भारत है वो अब दुनिया के सीर्स 20 सबसे उदार यानी जेनरस देशों में से चोदवे नंबर पर है और इसने यह भी कहा है COVID-19 महामारी ने वर्ड में जो दान देने का चलन है उसको और भी बढ़ा दिया है जो की सही बात भी है साथी इसमें जो है इंडोनेशिया पहले नंबर पर है और उसके बाद केनिया दूसरे नंबर पर है निम्लिकित में से किसने ओनलाइन बाल शोशन को रोकने के लिए रिपोर्ट इट डॉन्ट शेर इट पहल सुरू की है ओप्शन आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन सी सो फेस्बुक हैस लॉंच्ट डिपोर्ट डॉन्ट शेर इट इनिशेटिव तो प्रिवेंट ओनलाइन चाइल्ड अब्यूज और यह जो इनिशेटिव ह इसके सीओ मार्क जुकेर बर्ख हैं हैटकॉर्टर्स युनाइटेड इस्टेट्स में हैं फेस्बुक हाली में किन वज़े से निउज में रहा है तो हमने पढ़ा था कि फेस्बुक ने मार्ने लेवीन इनको फर्स्ट चीफ बिजनेस ओफिसर अपॉइंट हिया है साथी इ सामने है और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी राजस्थान विल सैट अप वैदिक शिक्षा संस्कार बोड जानते हैं इसके बारे में तो देखें राजस्थान गौउर्मेंट वील सून सैट अप वैदिक शिक्षा संसकार बोड तो इसमें चात्रों को सिखाएंगे कि आपके exam point of view से काफी important है तो आपको जानना चाहिए कि area wise राजस्तान भारत का सबसे largest state है साथी Albert Hall Museum यह जयपूर राजस्तान में है यह सेस्टी में पूछा जा चुगा है इसलिए याद रखेगा साथी कलिबंगन और बलतल यह दोनों ही देखिए इंडस वैली civilization के जो अवसेश हैं यहां पर मौजूद हैं दिल्वारा टेंपल्स माउंट अबू केवलादेव नेसल पार्क रंधंबो नेसल पार्क सरिस्का टाइगर रिजर्व मुकुंद्रा हील्स टाइगर रिजर्व सोर्शन वाइल लाइफ सेंचुरी वन विहार सेंच स्वाइबर और सारस मिला यह भी राजस्थान में आवजीत किये जाते हैं और सवाई मान सिंग स्टेडियम यह जयपूर में है और बारक्तुला खान स्टेडियम यह जोथपूर में हैं आगे बढ़ते हैं कौन सा बैंक नेस्टनल असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी इसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी लिमिटेड जिसे बैड बैंक भी का आगया है तो इसमें 12% स्टेक जो है केनरा बैंक के रहेंगे इसलिए यह जो है लीड इस्पॉंसर इसमें रहेगा फेंड्स यहां पर समझेगे कि बैड बैंक का मतलब क्या है देखिए पहले तो यह इसेट का मतलब क्या होता है इस तरह का एसेट जिससे बैंक की कोई इंकम ना हो रही हो तो बैंक ने जो लौन दिये होते हैं मान लीजिए 90 दिन तक बैंक को जो है उस लौन का प्रिंसिपल या फिर जो इंटरेस्ट उस पर आता है वो भुकतान नहीं किया गया है बोरो एडसेट बन जाते हैं तो आप जनरली समझ गए कि नोन परफॉर्मिंग का मतलब होता है इस तरह का एसेट इस तरह का संपत्ति जिस पे बैंक को इंकम होनी बंद हो चुकी हो उसको बोलते हैं नोन परफॉर्मिंग एसेट तो अब देखिए ये बैड बैंक क्या करेगा अ इस तो इन से भी से ऊपर गुजरना पड़ता है अब बैंक क्या करेंगे अब जो ये नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी लिमिटेड अन ए र सी यल बन गया है तो अब बैंक जो है अपना जितना भी एन पीए है वो इसको दे देंगे इस कंपनी को सौंप देंगे अब जो बाकी का काम होगा जो पहले बैंक किया करती थी बोरोवर से पैसा वापस लेने के लिए जो भी काम बेंक करते थे अब वह काम नेशनल एसेट रिकंस्टॉक्शन कंपनी लिमिटेड करेंगा यानि बैंक क्या हो गया बैंक ने अपना जो है जो जो बैंक के पास company limited को दे दिया तो इसके बदले जो national asset reconstruction company limited है वो उसको जो है कुछ discount पर जो है उसको वापस पैसे देगा यानि 100 करोड का NPA है तो यह नहीं कि national asset reconstruction company इसको 100 करोड दे देगा अभी तक तो इनकी कोई income भी नहीं है अभी तक तो इनने उसकी recovery भी नहीं की है केवल इस तरह से हो सकता है कि 40 करोड रुपे bank को वापस मिल जाए ठीक है तो बैंक को कुछ ना कुछ तो यहां पर पैसे मिल र सब्सक्राइब के इसके MD & CEO है लिंगम विंकट प्रभाकर headquarters बैंगलूरू करनाटक में है किस आयाइटी ने ब्रिक्स नेटवर्क विस्विद्ध्यालयों के सम्मेलन की मेजवानी की है ओप्शन्स आपके सामने हैं सही आंसर होगा ओप्शन बी सो आयाइटी बोंबे कॉन्फरेंस ओफ ब्रिक्स नेटवर्क युनिवरस्टीज और ब्रिक्स आप जानते हैं ब्राजील रशिया इंडिया चाइना एंड साउथ आफ्रीका तो इन सभी की जो युनिवरस्टीज हैं इनकी एक तीन दिन की वर्चुल कॉन्फरेंस आयाइटी बोंबे ने होस्ट की है साथ आपको जानना चाहिए कि इस कॉन्फरेंस का थीम रहा है इलेक्ट्रिक मॉबिलिटी और इस कॉन्फरेंस में जो चीव कैस्ट रहे हैं यह रहे हैं नितिन गडगरी नितिन गडगरी मिनिस्ट्री ओफ MSME है और मिनिस्टर आफ रोड ट्रांसपोर्ट एंड साथ आपको जानना चाहिए कि जो थर्टींथ ब्रिक्स सम्मिट है 2021 की यह भारत होस्ट करेगा और इसका थीम भी आपको जानना चाहिए एक्जाम में पुछा जा सकता है ब्रिक्स एट 15 इंट्रा ब्रिक्स कोपरेशन फॉर कंटिनुएटी कॉंसलिडरेशन एंड कंसेंस कोरिडोर के लिए कौन सा बैंक चारसो चुरासी मिलियन यूएस टोलर का रिण प्रदान करेगा ओप्शन आपके सामने हैं सही आंसर होगा ओप्शन सी सो एशन डेवलप्मेंट बैंक विल प्रोवाइट एटी-फॉर मिलियन यूएस टोलर लोन फोर चेननाई कन्यकुमार इंडस्ट्रियल कोरिडोर इन तमिल लाडू तो देखिए 484 मिलियन यूएस टोलर का लोन प्रोवाइट करेगा एशन डेवलप्मेंट किसके लिए चेननाई कन्यकुमारी इंडस्ट्रियल कोरिडोर जोगी तमिल लाडू में इसके लिए कितने रुपे का बैठा यह 35 क्रो दो होता है कि वर्ड़ क्लास इंफ्लस्ट्र प्रोवाइट कराना ठीक है यानि कि एक आपका पूरा धो कॉरिडोर बन गया एक तरह की रोड बन गई या पिर तो हाँ पर जो है एक इनफ्ल टेक्षर हाइब कर आदि हैा से महाँ पर अच्छी रोर्स और रेलवे क्नेक्टिविटी हो एरपोर्ट की कनेक्टिविटी हो लोजिस्टिक एंड नोलेज पार्क वहां पर बने हो इस तरह के जो इस तरह का जो इंफ्राट्रक्ट्टर सेट अप किया जाएगा उसको बोलते हैं यह इंडुस्ट्रियल कोरिडोर तो देखें डैली मुंबई इसं है इस्ट कोरीडोर का साथी बैंगलव मुंबई इंडुस्टियल कोरिडोर हाईदराबाद वारंगल हाद नाखपूर और थो दुरू इंडस्ट्रेल कोरिडूर साथ ही आपको यह जानना चाहिए एशन डेवलप्मेंट बैंक का हैड़कॉर्टर्स मनिला या मंदल यूंग फिलिपिन्स में है और इसके प्रेजिडेंट है माशा शुगू असकावा मालवी का बंसोद किस खेल से जुड़ी हुई है ऑप्शनस आपके सामने है सई आंसर होगा ऑप्शन सी सो मालवी का बंसोद इस असोचेटेड विद बैटमिंटन तो देखिए किसले न्यूज में है जो मालवी का है इन्होंने रशेल दरागा जो आइलेंड की इनको हरा कर आ इंपोर्टेंट गोश्चन है आपके लिए इसको नौट डाउन जरू कर लीजेगा निम लिखित में से किसने गैलफेंट चैलेंज सत्रंच का खिताब जीता है ऑप्शनस आपके सामने है सही आंसर होगा ऑप्शन बी सो डी गुकेश वोन दे गैलफेंड चैलेंज चैस ट गैलफेंड चैलेंज चैस टाइटल जीता है दोनों ही गोश्चन फ्रेंड्स आपके लिए इंपोर्टेंट है इससे पहले वाला भी और यह भी साथ है आपको बता दे जो डी गुकेश हैं ये इंडिया के यंगेस्ट जो हैं ग्रैंड मास्टर हैं और फिलाल यानि जो अब तक के जो हैं सेकंड यंगेस्ट है अरब इंडिया एनर्जी फोरम का पहला संस्करण भारत और किस देश की सह अध्यक्षता में आयूजित किया गया ओप्शन आपके सामने हैं सही आंसर होगा ओप्शन सी सो दाफस्ट एडिशन ऑफ अरब इंडिया एनर्जी फोरम और आपको जानना चाहिए कि यह जो अरब इंडिया एनर्जी फोरम में सबसे पहली बात तो यह कि फस्ट एडिशन है कि कौन सा एडिशन लौंच किया गया है तो याद रखेगा फस्ट एडिशन है और सेकंड एडिशन 2030 में इसका जो है किया जाएगा आईजित किया तुनिशिया गंडराज्य में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है ओप्शन आपके सामने है सई आंसर होगा ओप्शन डी तो नगुलकम जाथोम गंगते हैस बिन अपॉंटेड एस नेक्स्ट अंबैस्टर ऑफ इंडिया तु दा रिपब तुनिश है करंसी है इसकी तुनिशियन दिनार कि यहां पर फ्रेंट्स में आपको इस चीज़ और बताना चाहूंगा कि वापस चलते हैं थोड़ा सा यह आप देख रहे हैं यहां पर ग्रीटी गुकेश विंस गेलफेंट चैलेंज जो फ्रेंट्स से ग्रीटी सब्द है यह एक्जाम में पूछा जाता है इसके सीनों निम्स पूछ ले जाते हैं तो आप याद रखिया ग्रीटी का मतलब होता है करेजियस ब्रेव बोल्ड तो इस तरह से यह सब्द आपको जानने चाहिए जो भी यह इंगलिस निस पूछ वर्ण में जो हैड्लाइन में कई सारे ऐसे सब्द होते हैं जो डिरेक्ट आपके एक्जाम में पूछ ले जाते हैं तो इसलिए आप इसको ध्यान रखिया ग्रीटी इसलिए मैंने आपको पता आना है आपको सही समझा ग्रीटी का मतलब होता है क्रेजियस ब्रेव बोल्ड डिटरमाइंड खुद से भी आप सर्च कीजेगा और अलग-अलग सेंटेंस इसके आप देखिएगा कि पिर से अपने कुश्चन पर आते हैं यूरोप में सबसे बड़े डिजिटल और स्टार्ट अप कार्यगरों में से एक वीवा टेक हर साल किस सहर में आयोजित किया जाता है और सभी आंसर होगा और ऑप्शन ए वीवा टेक वन अफ दे लार्जेस्ट डिजिटल और स्टार्ट अप इवेंट्स इन यूरोप इस हेल्ड एवरी यह इर इन परिस तो देखिए किसलिए यह कुश्चन लिया गया है क्योंकि जो हमारे परदान मंत्री है नरेंदर मोदी इन्होंने इस बीवा टेक यह जो सम्मिट है इसमें जो है इसको एड्रस किया है इसको संबोधित किया है और यह फिफ्ट एडिशन रहा है इसका और यह जो है एक डिजिडल एंड श्टार्ट अप इवेंट्स में से एक है और पैरिस फ्रांस में यह हर साल आईजित किया जाता है Microsoft के नए चेर्मेन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है Options आपके सामने हैं सही आंसरों का Option B So Satya Nadella has been appointed as the new chairman of Microsoft तो देखिए Microsoft के CEO तो हैं और अब इनको chairman भी बना दिया गया है किसे replace किया है या किसे succeed कर रहे हैं John Thompson को कर रहे हैं तो यह भी आपके लिए जानना चाहिए किसे कर रहे हैं John Thompson Microsoft ही अगर हम बात करें तो इसके founders रहे हैं Bill Gates और Paul Allen CEO Satya Nadella ही है और headquarter से United States में Microsoft किस किन किन कारणों से हाल ही में नियूज में था जो कि हमने MSQS format में भी देखे हैं तो Microsoft ने अपना पहला Asia Pacific Cyber Security Council इसको लौंच किया है साथी ICICI Lombard ने Microsoft के साथ partnering की है किसलिए to automate audits of service calls साथी CBSC ने भी Microsoft के साथ partnership की है किसलिए schools में coding and data science इनको introduce करने के लिए तो तीनों points आप याद रखेगा आगे बढ़ते हैं किस लगू वित्त बैंक ने असेवित और कम सेवा वाले छेत्रों में digital banking अनुभव परदान करने के लिए more engaged के साथ सैयो किया है options आपके सामने है सही answer होगा option C तो देखे जो इस तरह की region है भारत में जो जहां पर banking services सही से नहीं पहुच पाई है तो वहाँ पर इन services को पहुचाने के लिए महाँ पर अपने customers जो है जोनने के लिए उजीवन small finance bank ने यह जो customer engagement platform है यह United States का है more engaged इसके साथ partnership की है क्यानि कि यह marketing firm है किस तरह से marketing की जाए अपने products की तो उसमें यह जो है help करती है उजीवन small finance bank की बात करें तो headquarters बैंगलोरू करनाटक में है MD and CEO नितिन चुग है और इसकी tagline है Build a better life निम लिखित में से किसने उड़जा परियोजनाओं के विकास के लिए राश्टिय पवन उड़जा संस्थान के साथ एक समझोता ग्यापन पर हस्ताक्षर किये है options आपके सामने है सही answer हो का option C So SJVN has signed an MOU with National Institute of Wind Energy for development of energy projects तो देखिए SJVN यह एक मिनी रत्न जो है power PSU है तो इसने National Institute of Wind Energy के साथ एक MOU sign किया है किसलिए जो भी SJVN के जो projects चल रहे है उसमें technical consultancy services provide कराने के लिए साथ ही आपको यह भी जानना चाहिए जो National Institute of Wind Energy है यह चेन नई तमिल नाडू में है और जो SJVN है इसका headquarters या आप इसका corporate office समझ सकते हैं यह सिमला हिमाचल प्रदेश में है और हाली में SJVN ने New Delhi Municipal Corporation के साथ भी जो है 150 MW solar power का एक tie-up किया है Sustainable gastronomy day is observed on which day? options आपके सामने है सही answer होगा option C sustainable gastronomy day is observed on June 18 तो 18 June को यह मनाया जाता है gastronomy का मतलब होता है study of food and culture या फिर आप कह सकते है style of cooking from a particular region किसी मुख्य जगा की किसी पर्टिकल रीजन का जो cooking style है उसको जानना या फिर local food के बारे में जानना ठीक है तो उसको बोलते है gastronomy sustainable मतलब वही कि इस तरह से हम किसी चीज को उपयोग में लाएं कि वो आगे तक चल सके तो 18 जुन को यह मनाया जाता है United Nations का डे है इसलिए important है भारत और किस देश ने परियावरण के छित्र में सहयोग करने के लिए एक समझोता ग्यापन पर हस्ताक्षर किये है options आपके सामने है परियावरण के छित्र में सहयोग के लिए इंडिया और भूटान ने MOU sign किया है भूटान की अगर हम बात करें तो भूटानी गैपिटल थिम्पू है करंची है नकुल ट्रॉम ओफिशल लेंगवेज है हैं की जोंखा यह आप याद रखेगा जोंखा यह भूटान की अफिशल लेंगवेज है यहाँ के प्राइम निस्टर है लोगते शेरिंग और यहाँ के जो हैड है जो कंट्री हैड है जिने बोलते हैं द्रुक ग्यालपो इनका नाम है जीक में केशर नाम ग्याल वांग चुक देखे जो भी हमारे पडोसी देश हैं इनके बारे में हमें जानकारी रखने चाहिए एक्जाम में यही से कुश्चन्स पूछ दे जाते हैं साथे आपको इभी जानना चाहिए कि भूटान को द्रुक यूल इस नाम से भी जानना जाता है जिसका मतलब होता है The Land of the Thunder Dragon कई बार एक्जाम में पूछा जा चुका है कि किस कंट्री को The Land of the Thunder Dragon के नाम से जाना जाता है तो सही आंसर होगा भूटान साथे आपको इभी जानना चाहिए Royal Manus National Park यह भूटान में है और Manus National Park कहाँ पर है आसाम में तो याद रखेगा Royal Manus National Park भूटान में है और यहाँ पर पारो इंटरनेशनल एरपोर्ट भी है काफी फेमस इंटरनेशनल एरपोर्ट है यह भी कभी कभी पूछ लिया जाता है देखें पारो एरपोर्ट जो है काफी फेमस इसलिए है क्योंकि यहाँ पर लेंडिंग और टेक ओफ करना काफी टफ है क्योंकि काफी हाई माउंटेन से घिरा हुआ है और यह मानी कि केवल 20 या 21 सर्टिफाइट पाइलेट्स है जिनने यहाँ पर जो है लेंड करने की अनुमती है तो आप वीडियो भी देख सकते हैं काफी अच्छा वीडियो आपको मिल जाएगा और आप समझ सकते हैं कि क्यों पारो इंटरनेशनल एरपोर्ट पर लेंडिंग कराना इतना टफ है चलिए फिर आगे बढ़ते हैं विस्वियापार संगठन में भारत के इस्थाई मिशन में काउंसलर के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है ओप्शन्स आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन दी तो आसीज चंदोरकर हैस बीन अपॉंटेड एस दा काउंसलर इन इंडियास पर्मानेंट मिशन इन दा वर्ल्ट ट्रेड ऑर्गनाजेशन यानि कि आप एक तरह से कह सकते हैं कि वर्लट ट्रेड ऑर्गनाजेशन में भारत की ओड़सेक रिप्रेजेंटेटिव के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है आंसर होगा आसीज चंदोरकर और तीन साल के लिए Government of India ने नियुक्त किया है तो ये प्राइवेट परसन को नियुक्त किया है और ये जो है समाही Foundation of Policy and Research इसके डिरेक्टर है WTO की बात करें यानि World Trade Organization की बात करें तो देखे जो इसकी Member Countries होती है तो WTO के कुछ Agreements होते हैं उन एग्रिमेंट्स के हिसाब से जो है Countries अपने Traits करते हैं कोई Disput हो जाए तो उनी एग्रिमेंट्स का सारा लेकर Countries जो है यहाँ पर मामले सुल जाए जाते हैं WTO के द्वारा यहाँ पर जो है 164 Countries इसकी Member है साथिया आपको यह जानना चाहिए भारत 1995 से 1995 से WTO का Member है इसकी जो Director General है यह है डिगोची ओकोंजो अईवियाला तो यह Nigeria की हैं यह आप याद रखेगा Nigeria की हैं यह साथिसका Headquarters जेनेवा स्विट्जर लेंड में है विश्व प्रतिस परधात्मक्ता सूचकांक में भारत का इस्थान क्या है सई आंसर होगा Option B So India's Rank on the World Competitiveness Index is 43rd और यहां से आप देख भी सकते हैं 1st rank Switzerland की है 2nd Sweden की है और 3rd Denmark की है देखिए World Competitiveness Index किसके द्वारा compile किया गया है Institute for Management Development IMD द्वारा तो इस Index में यह बताया गया है कि जो COVID-19 के कारण जो भी अर्थवियस्था में जो गिरावट आई है तो देशों ने किस तरह से अर्थवियस्था को पट्री पर लाने के साथ-साथ अपने नागरिकों के welfare के लिए कदम उठाए है और इस Index को Switzerland ने टोप किया है उसके बाद Sweden फिर डेन्मार्क फिर निदर्ड लेंड्स एंड फिर सिंगपों भारत की रेंग 43rd है और ब्रिक्स कंट्रीज की अगर बात करें तो उसमें भारत दूसरे नंबर पर है यानि चैना पहले नंबर पर हैं जिसकी overall 16th rank है निम लिखित में से कौन भारती ओलंपिक संग का परमुख पागीदार बन गया है options आपके सामने हैं सई आंसर होगा option A So MPL has been has become the principal partner of the Indian Olympic Association IOA तो देखिए Indian Olympic Association ने MPL Sports Foundation को अपना principal sponsor बनाया है किसलिए जो Tokyo Olympics होने वाला है और जो 2022 में Birmingham Commonwealth Games जो होने वाले इंग्लेंड में इसके लिए अपना official partner बनाया है साथे आपको ये भी जानना चाहिए कि डेड़ सारक तक के लिए ये agreement किया गया है और Indian Olympic Association के President है Dr. Narendra Dhru Badra क्यूबा गंडराजी में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे न्युक्त किया गया है सई आंसर होगा option C तो एस जानकी रमन has been appointed as the next ambassador of India to the Republic of Cuba तो Republic of Cuba में next ambassador होंगे Dr. S. जानकी रमन क्यूबा की बात करें तो capital हवाना है और यहां की currency Cuban peso है तो यह map आप देख सकते हैं यह North America है यह South America है यह बीच में Central America है और यह जो आप देख रहे हैं यह Caribbean Sea है और Gulf of Mexico है तो इस दोनों को जो अलग कर रहा है यह पुरा कहलाता है Western डीज यह फिर आप Caribbean countries कहते हैं तो जैसे आपने cricket में देखा होगा Western डीज तो वह कोई एक देश नहीं है कई सारे देश मिलकर बनाते हैं यहां पर तो यह जितनी भी countries है क्यूबा हो गया पॉर्टरीको हो गया तो यह सभी Western डीज में आती है और यह सारी countries मिलकर Western डीज रीजन बनाती है तो यह पूरा एरिया Western डीज कहलाता है याद रखेगा यह है Central अमेरिका North अमेरिका और यह है आपका South अमेरिका और मेक्सिको से लेकर यह पूरा पार्ट जो है इसको आप Latin अमेरिका कह सकते हैं जहां पर की Romance Language बोली जाती है यानि Spanish Portuguese जिन भी एरियास में बोली जाती है तो उसको फिर Latin अमेरिका बोला जाता है किस मंत्राले ने संकल्प से सिद्धी Mission वंधन पहल सुरू की है options आपके सामने है सई आंसर होगा option C So Ministry of Tribal Affairs has launched संकल्प से सिद्धी Mission वंधन इनिशियेटिव तो देखिए जो हमारे Tribal Affairs Minister है अरजुन मुंडा तो इन्होंने जो Trifat का Head Office है न्यू डैली में यहां पर संकल्प से सिद्धी Mission वंधन इस इनिशियेटिव को शुरू किया है obvious सी बात है कि इसका मकसद क्या है जो Tribal से उनकी जो उनका जीवन जो है उसको विकास की और ले जाना और साथ ही यहां पर देखे पहले मैं आपको यह बता जिता हूं जो यह Mission वंधन है इसका मतलब क्या है जो भी आपका जो Tribal होते हैं तो वन से जो भी इनको संपत्ती प्र इन सभी यह जो Tribal से तो इन सभी चीजों को जो है मार्केट में उतार सके हैं तो यही मिशन है Mission वंधन और इसके लिए जो Responsible Agency है यह है Trifid, Trifid क्या करता है जो भी Tribal लोग जो है जो यह वनों से जो उनको प्राप्त होता है जैसे कोई ओस्ती है या फिर मसाले है या फिर लकडी से यह जो अपना कुछ समान निर्मित करते हैं जैसे कोई हैट इन्होंने बना दी तो इस सभी जो समान है इनको एक अ आउटलेट्स और खोले है इनोंने ही अर्जुनमुंडा ने इनोग्रेट की है जैनी कि इस तरह के कही सारे स्टोर्स खोले हैं जा पर इन ट्राइप्स द्वारा बनाये गए जो सामान है वो बेचे जा सके इसका मतलब यह है जब बात होरी है Trifet की तो आपको जानना चाहिए Trifet की तो आपको जानना चाहिए Trifet की इसकी फुल फॉर्म है Trifet की और इसके जो Managing Director है यह प्रवीर कृष्ण है देखे पूछ लिए जाता है क्योंकि हमारा ध्यान कमी जाता है कि Trifet के Managing Director कौन होंगे है ना लेकिन एकदाम में कुछ ही पूछा जा सकता है तो इसलिए आप याद रखेगा प्रवीर कृष्णा इसके Managing Director है ओगस्ट 1987 में इसकी स्थापना की गई थी Trifet की और यह Ministry of Tribal Affairs के अंतरगत कारी करता है किस बैंक ने Digital Lending Platform Easy Credit लाउंच किया? आपशन सापके सामने है सही आंसर होगा ऑप्शन डी तो इंडस इंड बैंक हैस लांच टाइड डिजिटल लेंडिंग प्लैटफॉर्म Easy Credit तो लेंडिंग प्लैटफोर्म यानी कि लांच देने का यह कारे करेगा जो इसनोंने अपना यह प्लैटफॉर्म लांच किए है इ इम लिखित में से किसने IDBI bank के सहयोग से एक संपर्क रहीत prepared gift card जिसका नाम सगुन है इसको launch किया है options आपके सामने है सही answer होगा option C so LICCSL has launched a contactless prepared gift card शगुन in collaboration with IDBI bank तो यहाँ पर question इस तरह से भी पुछा जा सकता है कि LICCSL ने जो अपना contactless prepared gift card शगुन launch किया यह किसके साथ collaboration में launch किया है तो उस condition में answer होगा IDBI bank तो IDBI bank के collaboration के साथ इसने अपना एक contactless prepared gift card जिसका नाम सगुन है यह launch किया है LICCSL यानि LIC card services limited ने और इसका headquarters New Delhi में है भारत और किस देश ने घरेलू कामगारों की भरती पर सहयोग के लिए समझोता ग्यापन पर हस्ताक्षर किये हैं important question है और सही answer होगा option C so India and Kuwait has signed an MOU for cooperation on recruitment of domestic workers तो देखिए इसमें क्या होगा अब जो भारत्य घरेलू कामगार जो है जी सी सी यह भी आपके exam point of view से काफी important है banking के लिए नहीं बाकी जो एक्जाम होते हैं ठीक है उनके लिए काफी important है जैसे सब इसमें कौन कौन सी country सामिल है सौधी अरबिया कुवेत युनाइटेड अबर अरब एमिराट्स कतर बहरीन ओमान यह सभी countries इसमें सामिल है अच्छा और इसका headquarters भी पुछा जा सकता है चाहे वो बैंक का एक्जाम हो चाहे वो एससी हो चाहे वो किसी भी कोई भी एक्जाम हो गल्व कोपरेशन का headquarters पहले भी पुछा गया है और आपके किसी भी एक्जाम में पुछा जा सकता है याद रखेगा रियाद साओधी अरबिया में इसका headquarters है काफी important यह council है इसलिए मैं आपको बता रहा हूं इसको आप ध्यान से नोट कर लीजेगा साथी क्वेट की बात करें तो capital क्वेट सिटी है और currency है क्वेटी दिनार तो यह आप देख सकते हैं सौधी अरब बहरीन क्वेट कतर युएई और ओमान तो यह सभी जो है Gulf Corporation Council बनाती है किस राज्य ने रेव अप नामक एक accelerator कारियकरम शुरू गिया है options आपके सामने है और correct answer होगा option B तो तेलंगाना है जो भी इस टार्ट अप से तो पिजनेस प्रोग्लम्स में उनकी government और industry द्वारा सायता की जाईगी यानि कि कोई टफ बिजनेस प्रोग्लम है उसको solve करने के लिए government और industry के द्वारा उनकी सायता की जाईगी तेलंगाना की बात करें तो चीफ मिनिस्टर है के चंद्रसेखर राव गवर्णर है तमिल सही सुंदर राजन कैपिटल है हाइदराबाद हाल ही में किस तेज के पहले राष्ट पती केनेथ कॉंड का नीथन हो गया है सई आंसर होगा ऑप्शन डी सो जांबियास फस्स प्रेजिडेंट केनेथ कॉंड हैस पास्ट अवे रिसेंटली और देखिए प्रदानमंतिर नरेंद्र मोदी ने भी जो है इस पर अपना शोक व्यक्त किया है तो इसलिए यह निउस में है कि साथी फ्रेंट जांबिया के बारे में में जानना चाहिए कि कैपिटल लुसाका है करंसी है जांबियन कोशा और प्रेजिडेंट है यहां पर इदकार चागवो लूंगू देखिए यहां पर प्रेजिडेंट इसलिए मैंने आपको बता दिया क्योंकि जब किसी कंटर के फ्रेजिडेंट की जो है डैत हुई हैं तो कोस्ट इस तरह चीप उसकता है कि अब कौन है के में पर बता दिया है साथी फ्रेंट जांबिया के बारेमें हमको दो इंपोर्टन पॉइंट जरूर जानने चाहिए जिनभी एक्साम में आपके जोग्रफी सब्जेक्ट अता है जो ग्रफिशे question आते हैं तो वहाँ पर यह दोनों points आपके लिए काफी मतदकार रहने वाले हैं देखे सबसे पहला तो यह है कि यह जो लेक टेंगानिया है टेंगा नीका लेक टेंगानिका है जो यह आपकी तो यह वर्ड की longest fresh water lake है और यह 4 countries द्वारा share की जाती है तंजानिया, Democratic Republic of Congo, DRC, Burundi and Jambia तो Jambia हैं आपर सामिले पूछ ले जाता है इसके बारे में भी साथी दूसरा है Victoria Falls इसे बोलते है the smoke that thunders तो इस नाम से भी इसको जाना जाता है याद रखेगा और यह जो है Victoria Falls जो है यह जांबिया और जिंबाबे के border पर इस्थित है और जांबेजी रिवर जो है इस पर यह located है तो याद रखेगा Victoria Falls यह question भी पुछा जा सुका है कि किन दो countries के border पर है तो यह answer होगा जांबिया and जिंबाबे और जो यह जांबेजी रिवर है जांबिया अंगोला नामीबिया बोटस्वाना जिंबाबे मोजांबिक इन सभी countries से flow करती है भारत और किस देश के बीच साइबर सुरक्षा सहयोग पर संयुक्त कार्य समू की पहली बैटक आयोजित की गई है सही answer होगा option d so the first meeting of joint working group JWG on cyber security cooperation between इंडिया एंड ऑस्ट्रेलिया वास हेल्ड रिसेंट्ली ऑस्ट्रेलिया की बात खरें तो कैपिटल कैनबरा है करेंसी ऑस्ट्रेलियन डॉलर है और यहां के प्राइम मेस्टर है ज्यादा तर गलती ऑस्ट्रेलिया में कहां होती है कि इसकी कैपिटल मेलबर्ण ज्यादा तर जो है एस्पिरेंट समझ लेते हैं तो उस दसा में आप याद रखिएगा कैनबरा है ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल कॉर्ट से राद्वारा जारी ग्लोबल स्किल्स रीपोर्ट वंटी टीवंटीवंटी वन में भारत की क्या रेंक है सई आंसर होगा ओप्शन दी इसमें इसमें क्या बताएंगे इसमें बताया गया है कि इंडिया में जो है digital skills gap जो है देखा जा रहा है digital skills gap का मतलब हुआ कि technology से ज़्यादा रूपरू नहीं है यहां के लोग और जो है जो भी computer related work होते हैं तो उसमें ज़्यादा जो है मतलब माहिर नहीं है इस तरह का digital skills gap यहां पर बताया गया है साथी यहां पर globally तो 67 भारत की position है और बाकी अगर अलग अलग domains यहां पर बताये गए जैसे business domain में 55 है और technology and data science में 66 है तो globally हमारे लिए important है 67 रैंक है number one पर है Switzerland दूसरे पर है Lexamber और तीसरे पर है Austria साथी इन्होंने यह भी बताया है कि इंडिया का जो strongest technology skill है यह है cloud computing कि संखर्स में यौन हिंसा के अनुमूलन के लिए अंतराष्टे दीवस किस दिन मनाया जाता है सही answer होगा option डी इंटरनेशनल डे फॉर दे एलिविनेशन ऑफ सेक्ष्वल वाइलेंस इन कंफ्लिक्ट इस अप्सवर्ट ओन जून नाइंटीन तो जून नाइंटीन को एडे मनाया जाता है देखिए जहां भी कि जिन भी कंट्रीज में ग्रह युद्ध चल रहा होता है या फिर कई कंट्रीज ऐसी हैं जहां और आतंगवादी और आतंगवादी संगठन और जो आम जनता है इनके बीच में जड़ा पोद्गी रहती है ज्यादा दर यह अफ्रिकन कंट्रीज और जो मिडल इस्ट कंट्रीज हैं यहां पर होता है तो सबसे यादा जिने इस सब का जो जो भुकतना पड़ता है इसके तोस परिणाम वह होती हैं यहां की महला है तो इनके साथ काफी जबर्दस्ति की जाती है इनकी दसा काफी कम जोरहें जैसे यमन हो गया הוא क्या अफगानिस्तान हो गया और नाइजिरिया हो गया तो यहां पर महिलाग की इस्तिती काफी दय नहीं है क्योंकि इन लोगों को बिना कुछ किये बिना बात के ही इन सब दसाओं से गुजणना पड़ता है रेप से sexual slavery जो हो गया forced prostitution हो गया forced pregnancy हो गया इन सभी से इन्हें गुजणना पड़ता है तो इसी को लेकर ये डे मनाया जाता है International Day for the Elimination of Sexual Violence in Conflict पूमा या प्यूमा Motor Sport के Brand Ambassador के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है तो जो भी आपको सही लगे तो यूवराज सिंग को यूवराज सिंग इनके पहले से ही Brand Ambassador है तो यह जो इनकी पार्टनर्शी पे इसको फिर से आगे extend कर दिया गया है प्यूमा की अगर बात करें तो इसका headquarters हर्जो जीनाव राच जर्मनी यहां पर है और फ्रेंट्स यहीं पर जो है एडिडास का भी headquarters से आप ध्यान दीजेगा पहली भारतिय नोसेना और किस नोसेना अभ्यास अधन की खाड़ी में सुरू हुआ जिसमें INS त्रिकंद ने अब इस अभ्यास में भाग लिया ओप्शन आपके सामने है और सही आंसर होगा ओप्शन D जानते हैं इस question के बारे में देखें गल्फ ओफ एडेन में पहली बार इंडियन नेवी और यूरोपियन यूनियन नेवल फोर्स के बीच नेवल एक्सराइज की गई है और मेडेन एक्सराइज है यानि कि पहली बार हो रही है किसी भी किसी भी अगर आप कोई प्रोग्राम है उसका पहला संस्क्रेंड जब लौंच ही आ जाता है उसको बोलते हैं मेडेन साथिया आपको यह जानना चाहिए कि इसमें फोर कंट्रीज की नेवीज ने पार्टिसिपेट किया है और इसमें भारत की और से आई एनेस त्रिकन ने पार्टिसिपेट किया साथ ही आपको भी जानना चाहिए जो Gulf of Eden है ये Bubble Monday इसके तुरू Red Sea से Connect होता है देखिए तीन टर्मस होती है बे गल्फ और स्ट्रेट तो देखिन में क्या अंतर होता है जल्दी समझते हैं बे का मतलब होता है बे इस चगा पर आप कह सकते हैं जहां पर जो लेंड है वो inward जो ह परती हो और मुडा हुआ तो एसी जहँए पर जो water body होती है उसके बोलते हैं बे दूसरा यह हुलं गल्फ की पहँचान यह है कि जो इसका माउथ है यह आप माउथ देख रहे हैं काफी काफी नयरो होता है तो इस तरह की water body होते है उसको गल्फ बोलते हैं तीसरा है इस्टेट क्या होता है इस्टेट भी एक नयरो पैसेज होता है continent के बीच में यह फिर are Highlands के बीच में यह फिर दो या दो से जाद जो large large water bodies रटी है उनके बीच का जो रास्ता होता है काफी नेरो होता है तो उसको इस्टेट बोलते हैं आई हो आप बे गल्फ और इस्टेट के बारे में जान चुके होंगे आगे बढ़ते हैं भारत के किस गाउं को देश का पहला टीका करण गाउं गोसित किया गया है जिसमें 18 वर्ष से उपर के सभी लोगों को पहली खुराख दी गई है ओप्शन्स आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन ए तो देखी जो ये विलेज है वीवन ये बांधीपुरा डिष्टिक जम्मो कश्मीर में इस्तित है और साथिया आपको ये जानना चाहिए अगर हम जम्मो कश्मीर की बात करें तो यहां के लेटेंट गवर्णर मनोस्चीना है कैपिटल जम्मो और श्रीनगर है साथिया आपको ये जानना चाहिए कि जम्मो और कश्मीर और लताक ये union territories बनी है लेकिन कबसे लागो हुआ ये इनका ये status 31 सक्तुबर 2019 से सूचना और प्रद्योगी की संसद्य इस्थाई समीती का अध्यक्ष कोन है काफी important question है friends इस तरह के question पूछे गए हैं बैंक एक्जाम में पूछे जाते हैं और बाकी जो एक्जाम होते हैं उसमें भी पूछे जाते हैं तो सही answer होगा option B ससी थरूर heads the parliamentary standing committee on information and technology देखिए तो किसलिए ये news में हैं यहाँ पर आप news देख सकते हैं Twitter India deposes before ससी थरूर led parliamentary panel तो देखिए यहाँ पर depos का मतलब होता है depos का मतलब ऐसे होता है किसी को किसी पत से हटाना लेकिन यहाँ पर इसका मतलब है interrogate करना उनसे पूछना कि आपने ऐसा क्यों नहीं किया ठीक है आपकी जो responsibility है आपने उसको सही से क्यों नहीं निवाई इस तरह से तो देखिए यहाँ पर जो है ट्यूटर इंडिया की तरफ से representatives सामिल हुए इस parliamentary standing committee on information and technology के सामने इसे चेर गिया है ससी थरूर ने तो social media और government of India के बारे में आप जानते हैं जो भी विवाद चल रहा है तो यहाँ पर ट्यूटर इंडिया से यही पूछा गया है कि आपने अप तक अपना grievance officer क्यों नहीं नुक्त किया है साथी देखिए ससीर थरूर के बारे में आपको यह जानना चाहिए कि यह लोगसभा MP है और कहां से है थिरूनन्थ पुरम केरल से तो MPs की जो consistency है यह भी पूछ ली जाती है एक्जाम में साथी आपको यह भी जानना चाहिए इनकी एक book है An Era of Darkness इसके लिए ने साहित Academy Award भी मिला है English Language ही केटेगरी में साथी अगर हम Twitter की बात करें तो इसके founders है Jack Dorsey, Beisstone, Noah Glass, Evan Williams और 21 मार्ज 2006 को इसके स्थापना किए गई थी और इसके CEO है Jack Dorsey और इसका headquarters United States में है साथी Twitter इंडिया के जो MD है इनका नाम है Manish Maheshwari यह आपके लिए important रहेंगे साथी हाली में Twitter इंडिया ने tip jar इस तरह की service भी provide कराई थी जिसमें कि आप Twitter पर कोई इसके लिंक शेर करके third party के थूँ जो है payment कर सकते हैं इब्राहीम राइसी ने किस देश का राष्टपती चुनाव जीता है options आपके सामने है और correct answer होगा option A so इब्राहीम राइसी has won Iran's presidential election जानते हैं इसकी news के बारे में तो देखे इब्राहीम राइसी इन्होंने इरान के next president बनने वाले हैं और इन्होंने हसन रोहानी को जो है replace करेंगे साथे आपको यह भी जानना चाहिए इरान से related जो most important fact है कि 2015 में JCPOA यानि Joint Comprehensive Plan of Action Deal यह एक nuclear deal जो है इस तरह की एक sign हुई थी किसके बीच में इरान और P5 प्लस Germany and European Union के बीच P5 मतलब जो 5 permanent members है UK, US, Russia, France और China इनके लावा जर्मनी और European Union के साथ भी यह deal sign की गई थी साथी आपको यह भी जानना चाहिए अगर हम इरान की बात करें तो यहां के Supreme Reader है Ali Khomeini Capital है तहरान currency है Iranian और यहां की Parliament को बोला जाता है मजलिश साथी यह जो deal हुई थी Joint Comprehensive Plan of Action Deal तो इसमें सी United States 2018 में अपने आपको विड्रो कर चुका है Flying Seek के नाम से किसी जाना जाता है सही answer होगा Option B So Milka Singh is known as Flying Seek जानते हैं इस news के बारे में काफी important रहने वाली आपके आने वाले exam में आसे question भी पुछा जा सकता है इसलिए मैंने पुरा summarize कर दिया इनके बारे में देखें Milka Singh को Flying Seek बोलते हैं इनका हाली में निधन हो गया है कहां पर born हुए थे यह आपके लिए काफी important है Govind पुरा में जो कि यह पाइस्तान के पंजाब प्रोविंस में लोकिटेड है इनको 1959 में पद मसरी से सम्मानित किया गया था साथी आपको यह भी जानना चाहिए कि यह इकलोते ऐसे अथलीट है जिन्होंने एशन गेम्स और कोमन वेल्थ गेम्स में गोल्ड जीता है साथी यह फर्स्ट इंडियन ट्रेक एंड फिल्ड एथलीट है जिन्होंने ब्रिटिस एंपायर एंड कोमन वेल्थ गेम्स जो कि 1958 में हुए थे यहाँ पर गोल्ड मैडल जीता था माकों इस्पैंच जो कि साथ अफरिका को हैं इन्होंने हराया था मिलखाषिंग जी ने साथी आपको भी जानना चाहिए कि इन्होंने भारत को 1956 के जो ओलम्पिक्स हुए हैं मेलबर्ण में 1960 के जो ओलम्पिक्स हुए हैं रोम में और 1964 के ओलम्पिक्स जो हुए हैं टोक्यो में यहां पर भारत को रिप्रेजेंट किया है, यानि तीन ओलम्पिक में इन्होंने भारत को रिप्रेजेंट किया है, साथ ही इन्होंने 4 एशियन गेम्स गोल्ड मैडल्स भी जीते हैं, दो तो इन्होंने 1958 में जीते और दो जीते हैं इन्होंने 1962 में, इस तरह से आप देख सकते जानना चाहिए इनकी वाइफ निर्मल को और इनका भी जो है निदन हो गया है तो यह किसले फेमस्ती क्योंकि इन्होंने भारत की वॉल्ली वॉल्ल टीम को कैप्टन किया था गुरु परशाद मोहापात्र जिनकी व्रित्युग कोविट के कारण हुई किस विभाक में सचीव थे ओप्शन्स आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन दी गुरु परशाद मोहापात्रा हुड डाइड द्यू टू पोस्ट कोविट कोंप्लिकेशन्स वॉज दसेक्रेट्री इन डिपार्टमेंट ओफ इंडस्ट्री एंड इंटर्नल ट्रेड तो यह सेक्रेट्र इंडस्ट्रि इंच्ट्री इंटर्ण ट्रेड यह मिनिस्ट्री ओफ कोमर्स और इंडस्ट्री के तहता है जबकि इसी तरह से एक है दीपम डिपार्टमेंट ओफ इंवेस्ट्मेंट और पबिक asset management कभी-कभी इसकी full form भी पूछ ली जाती है कभी ये भी पूछ ले जाता है कि यहां पर P का मतलब क्या है या A का मतलब क्या है तो यह आता है ministry of finance के अंतरगत दोनों ही department काफी इंपोर्टेंट है याद रखेगा किन मिर्स्ट्री के तहट आते हैं कि 2021 विश्व सर्नार्थी दीवस की थीम क्या है ऑप्शन्स आपके सामने है करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी सो टुगेदर वी हील लर्ड एंड शाइन इस थीम फोर 2021 वर्ड रिफ्यूजी डे तो यह 20 इस जून को मनाया जाता है वर्ड रिफ्यूजी डे लेकि युनाइटे निशन्स 1951 रिफ्यूजी कन्वेंशन के हिसाब से रिफ्यूजी का मतलब होता है ऐसा कोई समवन यानि ऐसा कोई परसन जिसको की जो अपना घर अपना देश छोड़ने के लिए मजबूर हो क्यों क् क менее 10 Information सकता है कि महां पर उस प्रोसेक्यूज किया सकता है वहां पर उसक्तिहां ओ सकते हैं या पर उसकी जान को खत्रा है क्योंकि उस रिजन में जो है लोग, race के हिसाब से, religion के हिसाब से, membership के हिसाब से, divided हैं, तो उनको बोला जाता है refugee, जो मजबूर हो जाए अपना घर छोड़ने के लिए, साथ यह आपको यह भी जानना चाहिए, थी मैंने आपको बता दिया, together we heal, learn and shine, और जो यह United Nations High Commissioner for Refugees है, UNSCR, इसका headquarters जेनेवा, Switzerland में, क कितने परियावरण कारे कड़ताओं को 2021 का Goldman परियावरण पुरुषकार मिला है, options आपके सामने है, सही आंसर होगा, option D, so six environmental activists received the 2021 Goldman environmental prize, देखे जो यह Goldman environmental prizes को Green Nobel भी बोला जाता है, और Goldman environmental foundation के द्वारा दिया जाता है, देखे जब भी आप इस तरह के question देखते हैं, तो दो तरह से इस तरही question frame हो सकते हैं, मान लीजिए किसी Indian को मिला होता, तो या तो question में आपसे पुछा जा सकता है कि कि किस Indian को ये पुछा जाता है, दूसरी तरह से जो आज कल जाता पुछा जाता है, वो ये होता है, मान लीजिए किसी Indian को को पुछा जाता है, और उसके अलावा हो 6 मिला है तो यह पुछा जा सकता है कि एन इंडियन को यह पुरुष्कार मिलां है इनके इलाबा ओर कुछा जा सकता है स्थाß आपको बतादे भी फरके संद्च सृ क्रतुर्ण से पुछा जा सकता है जो यह और va ये शिक्स रिसिपियंट है इन अवार्ट के तो इनको आप देख सकते हैं आगे बढ़ते हैं किस देश को केंद्र सरकार ने अपने नए संसत भवन निर्माण के लिए एक सो आठ दसमलों दो आठ मिलियन अमेरिकी डॉलर का रिंड दिया है ओप्शन आपके सामने हैं सही आंसर होगा ओप्शन बी सो इंडियन गवर्मेंट हैस एक्सेंडड अलों ओफ यूस्टी 108.28 मिलियन फोर कंस्ट्रक्शन ओफ इस्वातिनी निव पार्लेमेंट बिल्डिंग जानते इसके बारे में देखे इस्वातिनी जिसे पहले स्वाजी लैंड के नाम से जाने जाता था तो इसको भारत गवर कार्लेमेंट बिल्डिंग बनाने के लिए साथी इस्वातिनी के बारे में आपको जानना चाहिए कि यहां पर दो कैपिटल है एक तो है मबाबने दूसरी है लोबामडा लोबामबा और यहां की करंसी है स्वाजी लिलांजिनी और जब बात हो यह एक्जिम बैंक की तो लौन और दूसरा स्री लंकार्मेंट को प्रोवाइट करा है अचाहिए आप जो दिया है लाइन आफ क्रेडिट लाइन ऑफ क्रेडिट का मतलब होता है कि आपने किसी कंट्री को यह कह दिया कि हम आपको सो रुपे देते हैं आपको जब जब जबुरत पड़े तो आप इस इसमें से 20 रुपे चाहिए तो आप 20 रुपे जो है अपने प्रोजेक्ट में लगा सकते हैं उसके बाद आपको 50 रुपे चाहिए तो आप 50 रुपे प्रोजेक्ट में लगा सकते हैं यानि कि आपने उसको एक जो है एप प्रूव कर दिया है वो फिर कभी भी उसको यूज कर पॉरम्स partnership for new work standards initiative जानते हैं इसके बारे में तो विप्रो ने वर्ड economic forum की partnership for new work standards initiative इसको जोईन किया है वेप्रो की अगर हम बात करें तो इसके chairman है रिशात प्रेम जी CEO तियरी डेला पॉर्टे और headquarters है बेंगलूरू में विप्रो के बारे में हमने हाल ही में कौन-कौन से current affairs पड़े हैं एक तो यह पड़े हैं कि विप्रो ने फिनस तरह के साथ एक partnership की है किसलिए जो इसकी transaction banking है इसमें digital transformation को accelerate करने के लिए इसको तेजी लाने के लिए साथी अनुप पुरोहित इसको विप्रो ने अपना Chief Information Officer किया है निम्रिकित में से किसने रगु नरूला को wealth and personal banking इंडिया का पर्मुख निउक्त किया है सही आंसर होगा option B so HSBC has appointed रगु नरूला as the head of wealth and personal banking इंडिया तो देखिए HSBC आप जानते हैं तो इसने रगु नरूला को जो भारत में इसका wealth and retail banking इस तरह का एक department आप समझ सकते हैं तो इसका head नुक्त किया है और साथिया आपको यह भी जानना चाहिए कि जो यह HSBC Holdings Public Limited Company है PLC इसका मतलब होता है Public Limited Company इसका headquarters 8 Canada Square London United Kingdom में है तो 8 Canada Square में किस संस्था का headquarter है आपसे पुछा जा सकता है तो आंसर होगा HSBC Holdings का कहां पर है लंडन में है और साथी इसकी subsidiary firm है Hong Kong and Shanghai Banking Corporation Limited इसका headquarters Hong Kong में है तो यह पुरा एक released a book of poems beyond hair and other poems written by senior bureaucrat Bishnupad Sethi और साथ यह आपको यह जानना चाहिए हमने उडिसा के बारे में हाली में क्या पड़ा था कि उडिसा ने हाली में 3-day काईकन का festival होता है रो障ा परूं तो हमने इसको mcq में किया था तो मैने इसको प्रनांश किया था राजा परूं तो आप में से यह experience शायद वह उडिसा से हैं तुन्होंने बताया था कि इसको राजा नहीं बोलते हैं इसको रोजो बोलते हैं रोजो पर तो यह जो है उडिसा में मनाये गया निम्रिकित में से किस ने आदी प्रसिक्षण पॉर्टल लॉंच किया है सई आंसर होगा ओप्शन बी सो ट्राइबल अफेर्स मिनिस्टर अर्जुन मुंडा है जो लॉंच आदी प्रिक्षण प्रसिक्षण पॉर्टल तो देखे इस पॉर्टल के थू क्या होगा कि जितने भी ट्राइबल रिलेटेट जो प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं मिनिस्ट्री ओफ ट्राइबल से द्वारा या फिर उसके अंदर गज्जो संस्थान आते उनके द्वारा तो उन सभी को मॉनिटर यहां पर क सही आंसर होगा ओप्शन डी रिसेंटल युनाइटेट नेशन्स ग्लोबल कॉम्पेक्ट हैस रिककनाइज्ट सुमंत सीना एस स्टीजी पाइनिर्स 2021 हिस्टा चेर्मेन एंड एम्डी ओफ लिन्न्यू पावर और साथ यह आपको यह जानना चाहिए जो यह यह युनाइटेट नेशन्स ग्लोबल कॉम्पेक्ट युन जीसी है इसके सी यो एंड एक्जेट डिरेक्टर है संदा ओजियंबो भारती प्रतिबूती और वीनिमाय बॉर्ड यानि सेवी के बॉर्ड के सदस्य के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है सही आंसर होगा ऑप्शन डी सो आनन्त मोहन बजाच हैस बिन अपॉइंटेट एज अमेंबर ऑफ टी बॉर्ड ऑफ सिक्योर्टी और एक्शेंज रूप में न्यूक्त किया गया है यह तरुन बजाच को रिप्लेस करेंगे तरुन बजाच जो है रेवेन्यू सेक्रेट्री है साथ ही गोवर्मेंट ऑफ इंडिया के द्वारा जो अधर अपॉइंट किये गए हैं यह के वियार मुर्थी तो यह पहले से ही है अब इन्हों 1992 में इसके स्थापना की गई थी और इसका हैट्वार्टर मुंबई में है और चेयर परशन है अजे त्यागी दुनिया का पहला लकडी का उपगर है वीजा वुड़ सेट किस देश से लॉंच किया जाएगा ओप्शन आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन डी दी वर्ड्स फर्स्ट वुड़न सैटिलाइट वीजा वुड़ सेट वुड़ी बी लॉंच फ्रॉम इसका नाम वीजा वुड़ सेट है इसको लॉंच करेंगे तो मकसद वही है कि किस तरह से जो प्लाई होती है या फिर जो वुड़ होती है यह इस्पेस कंडिशन में किस तरह से रियक्ट करती है क्या प्रभाव करता है यह जानना इसका मकसद है और यह जो है रोकेट लैब इलेक्ट्रोन रोकेट के थुरू लॉंच की जाएगी कहां से माहिया पैनिंसुला लॉंच कॉंप्लेक्ट जो की न्यूजिलेंड में है और अगर हम इसकी बात करें तो यह 1 kg की नैनो सैटेलाइट है 10 by 10 by 10 cm की साथी इसको जो है डिजाइन और बिल्ड किया है फिल्लेंड के द्वारा न्यूजिलेंड की बात करें तो पी एम है जेसींडा आर्डन कैपिटल है वेलिंग्टन और कर्णसी है न्यूजिलेंड डॉलर संयुक्तराष्ट महास अचीव एंटोनियो गुटरेस ने पहले किस देश के परदान मंत्री के रूप में कारी किया है ओप्शन उनाइटे इस जलिया है यह इसलिया मम्हान की जनिए खरी करेंग्स के बात के आपय मिल्स आंप है प्रियस को उनाइटे ओडियो गुटरेस को से इनक्टे नेशन सेप्रेंटरीति चनरे merit कोंदे कि अशर्झा से यह 9th United Nations General Secretary के पत पर कारियरत है या Secretary General के पत पर कारियरत है Friends मैंने आपको पहले भी बताया था और फिर से मैं आपको बताना चाहूंगा एक एकजाम में इसी से related question पूछा गया था सेम ऐसा ही question पूछा गया था पर उसमें options थोड़ा अलग दिये थे उसमें यह पूछा गया था कि निमली कित में से कौन Secretary General United Nations के Secretary General पहले किसी देश के Prime Minister के रूप में भी कारिक कर चुके हैं तो चार Secretary General उसमें दिये गए थे जो पहले रह चुके हैं उनमें से एक option Antonio Guterres का भी था तो वही सही answer होना था तो इस तरह से भी question पूछ ले जाते हैं तो इसलिए मैंने इस तरह से question आपके सामने पेश किया है साथी आपको बता दें कि यह पूर्टुगाल या पूर्चुकल इसके Prime Minister रहे हैं 1995 से 2002 के बीच में साथी यह Socialist International और United Nations High Commissioner for Refugees इसके भी President रह चुके हैं साथी आपको जानना चाहिए उनाइटेड नेशन्स में 193 मेंबर से हैट्व का ट्रस्ट नियू योर्क उनाइटेड स्टेट्स में हैं साथी इंडोनेशिया पहला और इकलोता ऐसा देश है जो एक बार United Nations से अपनी मेंबर्चिप विड्रिव कर चुका था यानि कि अपने साथी इससे पहले हम आगे बढ़ें तो आपको जानना चाहिए देखिए यह एक कमेंट हमारे करेंट अफेर्स पर आया है तो मिश्टर शीबू लिखते हैं जब से आपके करेंट अफेर्स देखा है स्पीड टेस्ट एंड मोक टेस्ट पर दस से पंदरा नंबर्स जादा आ रहे हैं और वन रिक्वेस्ट की स्टैटिक जी के थोड़ा इंक्रीस कर दो और मज़ा आएगा तो थैंक्यू मिश्टर शीबू और फ्रेंड से आने वाले समय में यदि आपको भी ऐसा कभी लगता है कि जनरल अवेर्नेस के प्रतिया आपकी जो सोच है वो बदली है और अब आपको इसमें इंटरस्ट आने लगा है तो कमेंट बोक्स में अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर जरूर कीजिएगा चलिए फिलाल आगे बढ़ते हैं 2021 अंतराष्ट यह योग दिवस की थीम क्या है ओप्शन आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन डी सो योगा फोर वैल बिंग इस थीम फोर 2021 इंटरनेशनल योगा डे जानते हैं इसके बारे में तो देखे इस बार 2021 में जो योगा डे होनाय जा रहा है यह सेवं सेवंथ एडिशन है और इस बार इसका थीम है योगा फोर वैल बिंग आपको जानना चाहिए कि 11 दिसंबर 2014 में युनाइटेड नेशन्स ने डिक्लेर किया था कि 21 जुन को इंटरनेशनल योगा डे मनाया जाएगा और पहला इंटरनेशनल डे ओफ योगा मनाया गया आप इस यूपलक्स में जारी किया था नीरच चोपड़ा किस खेल परतियोगिता में भाग लेते हैं ओप्शन आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन डी सो नीरच चोपड़ा कंपीट्स इन जैवलिन थ्रो इवेंट देखे किसले न्यूज में है आप न्यूज प तो देखिए जानते हैं इसके बारे में तो नीरच चोपड़ा जो है इन्होंने जैवलिन गोल्ड मेडल जीता है यह लिस्बन यानि पुर्शुकल की जो कैपिटल है यहां पर एक इवेंट हुआ है तो इसमें इन्होंने जैवलिन थ्रो में यह गोल्ड मेडल जीता है आते हैं आप कुछ आनना चाहिए कि 2018 Asian Games और 2018 Commonwealth Games में भी इन्होंने गोल्ड मेडल्स जीते हैं भारत के लिए हाल ही में किस देश ने Deep Ocean Mission को मंजूरी दी है options आपके सामने हैं सही answer होगा option Mission A so India has recently approved Deep Ocean Mission जानते हैं इस Mission के बारे में तो देखिए Union Cabinet ने ये पहले काफी पहले से ये pending पड़ा हुआ था ये Mission approval इसको नहीं मिल पा रही थी लेकिन अब Central Government ने इसको approve कर दिया है Deep Ocean Mission तो देखिए इसके तहट क्या होगा है जो भारत के जो क्रिव है जो गोता खोर आप कह सकते हैं तो ये लोग क्या है ओशन में 6000 मिटर डीप जाएंगे और वहाँ पर precious metals इनकी खोच करेंगे क्योंकि आपको मालूम होना चाहिए कि जो Deep Ocean रीजन जो है मतलब काफी गहराई वाला जो रीजन होता है ओशन का तो 95% पार तो उसका अब तक explore ही नहीं हुआ है यानि अब तक कभी उस पर research हुई ही कि महाँ पर क्या-क्या इस्तित है तो इसी को लेकर जो है यह mission launch होने वाला है और इस mission की जो कोस्ट रहने वाली है यह 4077 करोड रूपीज रहने वाली है और अगले पास साल तक यह mission है यह चलेगा और इस mission के लिए नोडल मिनिस्ट्री रहेगी ministry of earth sciences इसके head है डॉक्टर हर्च वर्धन और आपको जानना चाहिए 2021 से 2030 का जो दसक है जो decade है यह मनाया जा रहा है decade of ocean science for sustainable development के रूप में तो इस सभी points आपके लिए important है note down चुरूर कर लीजेगा किस संगठन ने 2021 land for life award जीता है सही answer होगा option d so familial forestry organization has won the 2021 land for life award जानते इसके बारे में देखिए तो किसके द्वारा दिया जाता है UNCCD यानि United Nations convention to combat desertification इसके द्वारा यह land for life award दिया जाता है और इस पार यह दिया गया है फैमिलियल forestry of राजस्थान को और इसके जनक है स्याम सुंदर ज्यानी तो इनके द्वारा यह concept जो है इजात किया गया है तो इसके तहर जो ट्रीज है जो पेड़ है उनको फैमिली मेंबर की तरह ट्रीट किया जाता है तो इसी थीम पर इन्होंने अपना यह campaign चलाया हुआ है और आपको जानना चाहिए जो यह united nations convention to combat desertification है इसका headquarters बोन जर्मनी में है विश्व का तीसरा सबसे बड़ा हीरा किस देश में पाया गया है options आपके सामने है सही आंसर होगा option d so words third largest diamond found in Botswana तो देखिए बहुत स्वाना में एक company है diamond company इसका नाम है देव स्वाना तो इन्होंने जो है 1098 karat का diamond जो है इन्होंने discover किया है और यह third largest diamond बताया जा रहा है और 73 mm long 52 mm wide और 27 mm thick जो है इसकी measurement बताई जा रही है साथ ही आपको जानना चाहिए कि जो अब तक का biggest diamond है जो अब तक का जो discover हुआ है यह 3106 karat का है इसका नाम है kulinan diamond यह South Africa में discover किया गया था और उसके बाद दूसरे number पर है 1109 karat का आपका यह लैसे दी ला रोना इसको भी बहुत स्वाना में discover किया गया था साल 2015 में बात करेंगर बहुत स्वाना की तो फ्रेंट्स यह अफ्रिका का largest diamonds producer country है और इसकी जो capital है यह गैबरोन है और currency हैं आकि बहुत स्वाना पूला और प्रेजिडेंट हैं आके मोक विट्सी मैसी सी आगे बढ़ते हैं हाल ही में संस्कृति और परियतन मंत्री पहलाज सिंग पटेल ने किस सहर में आयुजित जंडा सत्यागरह में भाग लिया options आपके सामने हैं सही answer होगा option c so recently culture and tourism minister पहलाज सिंग पटेल participated in flag सत्यागरह organized in जबलपूर मध्यपरदेश तो जबलपूर मध्यपरदेश में यह flag सत्यागरह को organized किया गया है आपको बता दें कि यह सत्यागरह जो है इसलिए किया गया है क्योंकि 18 March 1923 को जो है first ट्राइकलर यानि पहला तिरंगा यहीं पर होस्ट किया गया था यहीं पर फैराया गया था जबलपूर में मध्यपरदेश में आगे बढ़ते हैं कि CII के अनुसार वित्वर्थ 2021-22 में भारत का सकल घरेलू उत्पात कितने प्रतिशत बढ़ने की उम्मीद है ओप्शन आपके सामने है और सही आंसर होगा ओप्शन C So as per the CII, India's Gross Domestic Product यानी GDP is expected to grow at 9.5% in fiscal year 2021-22 So 9.5% से grow करेगी हमारी GDP यह कहा है Confederation of Indian Industry यानी CII ने और एकल CX कार्यान वेन के लिए किस बैंक ने Infosys को चाहिनी दिया है Options आपके सामने है, सही आंसर होगा Option C So Federal Bank has enlisted Infosys for Oracle CX Implementation जानते हैं इस कुश्चन के बारे में देखे Federal Bank का एक जो यह Oracle CX यह जो एक टूल है, कैसा टूल है? यह Cloud Based Customer Relationship Management टूल है तो इसको जो है, इसकी Marketing के लिए, इसके Sales के लिए और Customer Experience अच्छा प्रोवाइट कराने के लिए Federal Bank ने Infosys को जिम्मेदारी दी है तो यह Product आप याद रखे है, Oracle CX यह Federal Bank से Related है और इसके पूरे Management के लिए Infosys को जिम्मेदारी दी गई है Federal Bank के बारे में आपको जानना चाहिए कि इसके MD & CEO श्याम स्रीनिवासन है और Chairperson है Grace Elizabeth Koshi और इसका Headquarters Elua Kochi केरल में है बारत में कितने Colleges ओने? MG and CRE द्वारा One District One Green Champion Award जीता सही answer होगा Option D So 400 Colleges across India won the One District One Green Champion Award given by MG and CRE MG and CRE का मतलब है मातमा गांदी National Council of Rural Education तो इसने Friends One District One Green Champion Award दिये हैं कितने? 400 Colleges को और यह जो MG and CRE है यह आता है आपका जो Education Ministry है इसके तहत अंबूजा सिमेंट Foundation ने दस राज्यों में ग्रामीन युवाओं को कोशल परदार करने के लिए निमली कित्मे से किसके साथ हाथ मिलाया है? Options आपके सामने हैं और सही answer होगा Option D तो अंबूजा सिमेंट Foundation has joint hands with Nabar to skill rural youth in 10 states जानते हैं इसके बारे में देखें जो ग्रामीन इंडाके के जो युवाओं हैं तो उनमें skills impart करने के लिए इसकिल्फूल उन्हें बनाने के लिए अंबूजा सिमेंट Foundation ने नाबाड यानि नेसल बैंक for agriculture and rural development के साथ एक partnership की है और नाबाड जो है ग्राम में विकास निधी के तहत इनको जो अंबूजा सिमेंट Foundation है इसको grant भी provide कराएगा नाबाड के बारे में आपको जानना चाहिए कि इसकी स्थापना 12 जुलाई 1982 को हुई थी 12 जुलाई 1982 को हुई थी और इसका headquarters मुंबई में है और फिलाल इसके chairman है गोविंद राजुलू चिंतला और आपको बता दे कि जो नाबाड की establishment है जो इसका गठन है ये बी सिवारमन committee इसके सिफारिस पर किया गया था ये fact काफी important है याद रखेगा अखिल भारतिय फुटबोल महासंग के पूर्व उपाध्यक्ष का नाम बता ये जिनका हाल ही में निधन हो गया options आपके सामने है और सही आंसर होगा option C, so C.R. विश्वनाथन was the former vice president of All India football federation and he has passed away recently तो All India football federation के vice president होने के साथ साथ ये तमिलनाडु football association के former president भी रह चुके थे विश्व सीकल सेल जागरुकता दिवस किस दिन मनाया जाता है, options आपके सामने है, सही आंसर होगा option B, world sickle cell awareness day is observed on June 19 तो world sickle cell day, ये 19 जुन को हर साल मनाया जाता है, किसलिए जो sickle cell disorder है उसके परती लोगों को जागरुक करने के लिए देखें जो ये sickle cell anemia है, ये एक genetic red blood cell disorder है, यानि कि सरीर में जो है जो red blood cells है, ये परियाप्त मातरा में जो है नहीं बन पाती है, तो उसके कारण जो oxygen supply है वो भी disturb हो जाती है उस भारते क्रिगेटर का नाम बताईए जिसे one plus द्वारा brand ambassador न्यूक्त किया गया है, options आपके सामने है और सही answer होगा option D, so one plus has appointed जस्प्रीद बुम्रा as its brand ambassador, तो देखिए जो आप जानते है, smart for brand है one plus तो इसने जस्प्रीद बुम्रा को अपने wearables category के लिए brand ambassador चुना है, wearables category मतलब जैसे watch हो गया है तो जो पहनने वाली चीज़े होती है, इस तरह की category के लिए अपना brand ambassador चुना है जस्प्रीद बुम्रा को A कस्मीरी century, नामक पुस्तक के लेखक या लेखी का कौन है, options आपके सामने है और सही answer होगा option D, so खेमलता वाकलू, is the author of the book titled A कस्मीरी century, काफी important book है friends, इसको आप जरूर नोट डाउन कीजेगा, जानते हैं इस question के बारे में, देखें आपको पता है जो इस बार 2021 में जो इंटरनेशनल योगा डे मनाया गया है, यह 7th edition है, तो इस तरह से भी question पूछ ले जाते हैं, और इस मोके पर नरेंद्र मोदी जी ने यानि 21 जून को इंटरनेशनल डे ओफ योगा के दिन, और सही आंसर होगा, option D, यहाँ पर यह boundary है, इधर Northern Ireland है और यह Republic of Ireland है, ध्यान दीजेगा, Scotland plus Wales plus England, इन तीनों को यदि आप मिला दें, तो Britain बनता है, और अगर आप Scotland, Wales, England, यानि की Britain में Northern Ireland को मिला दें, तो पूरा United Kingdom बनता है, आई होगा आपको समझ में आ गया होगा कि United Kingdom and Britain में क्या अंतर है, फिर से मैं एक बार repeat करूँगा, ध्यान से सुनिए गा, Scotland plus Wales plus England, यह आपका बन गया Britain, Scotland plus Wales plus England plus Northern Ireland, यह आपका बन गया United Kingdom, यह आप कह सकते हैं, Britain plus Northern Ireland equals to United Kingdom, और यह तो अपना अलग है Republic of Ireland, तो इसके यह जो है निवासी है, Kevin O'Brien यहां से है Republic of Ireland से, इसकी capital Dublin है, जबकि जो Northern Ireland है, इसकी capital है Belfast, साथ ही इस question में आपको यह भी जानना चाहिए, कि इन्होंने कितने Monday International matches खेले हैं, तो 153 matches खेले हैं, इस तरह से भी question पूछ लिया जाता है, आगे बढ़ते हैं, French Grand Prix, किसने जीता, options आपके सामने हैं, सही आंसर होगा, option D, so Max Worst Happen won French Grand Prix, तो यहां पर car racing के बात हो रही है, देखें जो Max Worst Happen है, यह Belgian Dutch racing driver हैं, जो कि Red Bull के लिए racing करते हैं, और अब तक हमने इस पूरे सालियानी 2021 में जो भी GP's हुई है, Grand Prix हुई है, यह किस-किस ने जीती हैं, जल्दे से revise कर लेते हैं, बहरीन जीपी यह Lewis Hamilton ने जीती है, Amelia Romagna जीपी यह Max Worst Happen ने जीती है, Portuguese GP यह भी Lewis Hamilton ने जीती है, Spanish GP यह भी Lewis Hamilton ने जीती है, और अजरबैजान जीपी यह Sergio Perez इन्होंने जीती है, G26 सा मंत्रियों की बैठक में भारत का परतिनियूत किस ने किया है, उप्शन्स आपके सामने हैं, सही आंसरों का उप्शन B, सो संजे दोत्रे हैं रिप्रेजेंटेड इंडिया इन G20 एजुकेशन मिनिस्टर्स मीट, तो देखें, आपको यह जानना जाईए कि जो संजे दोत्रे हैं, यह राज्यमंत्री हैं, किन-किन मिनिस्टरी में, एक तो मिनिस्टरी ओफ एजुकेशन में, मिनिस्टरी ओफ कॉम्मिनिकेशन में और मिनिस्टरी ओफ इलेक्ट्रोनिक्स एंड आईटी में, तो इन्होंने जो G20 एजुकेशन मिनिस्टर्स की मीटिंग हुई है, इसमें भारत को रिप्रेजेंट किया है और इन्होंने G20 Ministers for Education and Labor and Employment ये मीटिंग भी हुई है तो इसमें भी इन्होंने भारत को रिप्रेजेंट किया है साथ ये आपको भी जानना चाहिए कि इस बार 2021 में जो G20 मीटिंग होने वाली है ये इटिली में होगी और बाकी इसके आगे वाले सिट्डियों भी देख लेते हैं तो 2021 G20 इटिली में होगी 2022 G20 ये इंडोनेशिया में होगी 2023 G20 ये इंडिया में होगी और 2024 G20 ये ब्राजील में होगी असोग कुमार को किस देश में भारत के अगले उच्चायुक्त के रूप में न्युक्त किया गया है सही आंसर होगा Option B असोग कुमार हैस बीन अपोइंटेड एस नेक्स्ट हाई कमिशनर आफ इंडिया टू जांबिया और साथे आपको जानना चाहिए कि जो जांबिया है इसकी कैपिटल लुसा का है और यहां की करंसी है जांबियन क्वाचा किस राज्य ने कोविड अनाथों की सिक्सा स्वास्ते और रख रखाव के लिए आशिरबाद योजना सुरू की है ओप्शन्स आपके सामने है और सही आंसर होगा ओप्शन ए तो ओडिसा लॉंच्ट आशिरबाद स्कीम फोर एजुकेशन हेल्थ और मेंटिनेंस ओफ कोविड औरफन्स यह ओडिसा के सी एम है नवीन पटनाएक जी तो आशिरबाद इसकीम जोने लॉंच की है देखे इसके प्रोविजन जान लेते हैं तो इसमें क्या है जिन बच्चों के पैरेंट्स की मित्ती हो गई है उनके फैमिली मेंबर्स अगर उन बच्चों की रिस्पॉंसिबिटी लेते हैं तो हर मईने उन्हें जो है पच्चि नहीं हो जाता उसको 1000 पर मंत दिये जाएंगे साथी यदि केवल माता या पिता इन में से कोई इकलोता जो कमाने वाला था उसकी मृत्ती हो गई है तो अब जो भी उनके साथ बचाया है अगर माता बची है या फिर पिता बची है तो उनको 1500 पर मंत रुपीज दिये जाएं सही आंसर होगा option D. So World Investment Report 2021 is released by UNCTED यानि United Nations Conference on Trade and Development जानते हैं इसके बारे में ये आपके लिए काफी important रहे का question कोई भी exam हो देखिए World Investment Report 2021 किसके द्वारा जारी की गई United Nations Conference on Trade and Development इसका headquarters जेनेवा Switzerland में है तो इस रिपोर्ट में क्या कहा गया है इस रिपोर्ट में ये कहा गया है कि जो भारत को foreign direct investment मिला है 2020 में ये 64 billion US dollar का मिला है और 27% की वृद्धी हुई है यानि 27% जो है increase हुआ है FDI में as compared to 2019 2019 में 51 billion US dollar मिला था जबकि 2020 में 64 billion US dollar मिला है और भारत जो है पूरे वर्ड में 5th largest FDI recipient है यानि प्राप्त करता है अच्छा साथ इनोंने reason भी दिया है कि किसलिए ऐसा हुआ है कि भारत की FDI में वृद्धी हुई है क्योंकि जो ICT है यानि Information and Communication Technology इस तरह की जो industry है यानि software hardware industry जो तो इस वज़े से भारत में FDI बढ़ा है FDI का मतलब होता है कि मान लिजे कोई विदेश से कोई company आकर कोई institution आकर हमारे देश में या तो अपना कोई manufacturing unit setup कर ले या फिर यहां कि कोई company है उसको acquire कर ले यानि कि उसको अधिगरंड कर ले तो यह जो दिये एक long term investment मानी जाती है F FDI साथी देखिए इसने यह कहा है कि जो global FDI है इसमें जो है हमको decrease देखने के लिए मिला है यानि plunged हो गई है यानि कि इसमें जो है गिरावर्ट देखने के मिली है 2020 में 35% गिरावर्ट देखने के लिए मिली है केवल 1 trillion US dollar की FDI globally प्राप्त की गई है और जबकि उससे पहले 2019 में 1.5 trillion US dollar की FDI प्राप्त की गई थी worldwide बात की जारी है और साथी इसमें यह कहा गया है FDI outflows यानि भारत से अब FDI बाहर कितनी गई है तो उसमें जो है top 20 countries में से भारत 18th नंबर पर है यानि इसमें कहा गया है कि 2020 में भारत से 12 billion dollars की जो FDI है वो यहां से बाहर गई है और निश्ठा किस एजेंसी का पर्मुक कारिकरम है options आपके सामने है सई आंसर होगा option D so NISTA is a flagship program of NCERT यानि National Council of Education Research and Training जानते हैं इस बारे में यहां से भी आप इसकी heading पढ़ सकते हैं PIV की Ministry of Tribal Affairs and NCERT come together on a joint mission for NISTA Capacity Building Program for EMRS Teachers and Principals समझेंगे इस question को क्या कहना चाते हैं पहले तो आपको यह जानना चाहिए निश्ठा का मतलब क्या है National Initiative for School Heads and Teachers Holistic Advancement Program तो यह एक NCRT की flagship program है अच्छा अब देखे की question में क्या कहना चाहरे है देखे Ministry of Tribal Affairs जो है इसके अंतरगत एकलव यह model residential schools आते हैं यह जो एकलव यह model residential schools हैं यह जो STs होते हैं जो सिड्डूल ट्राइप्स के जो बच्चे होते हैं उनके लिए खोले गए हैं तो 1997-98 में इनकी स्थापना की गई थी अब जो यहाँ पर teachers हैं जो यहाँ पर staff है तो ट्रेनिंग के लिए यह निश्ठा प्रोग्राम जो है जो NCRT का निश्ठा प्रोग्राम है तो Ministry of Tribal Affairs चाती है कि निश्ठा प्रोग्राम के तहत जो यह एकलव यह model residential schools इनके जो teachers हैं उनको training प्रोवाइट की जाए और अब तक इन्होंने बताया है कि 120 EMRS यानि एकलव यह model residential schools, teachers और principals ने आपर training ले ली है केंदर सरकार ने किस वर्स तक सडक दुरगटना में होने वाली मोतों को 50% कम करने का लक्ष रखा है options आपके सामने है और सही आंसर होगा option B So the central government has set target of reducing road accidents, road accident deaths by 50% by 2024 तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले आपको जाना चाहिए कि फिक्की ने एक virtual session यहाँ पर किया role of corporates in arresting road fatalities तो फिक्की द्वारा यह जो है organize किया फिक्की आनि कि Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry तो इसी conference को संबोधित करते हुए address करते हुए जो हमारे minister for road, transport and highways और minister of micro, small and medium enterprises जो है नितिन गड़करी तो इन्होंने काया कि भारत का लक्षी यह है कि हम 2024 तक जो भी road accident के कारण जो deaths होती है उनमें 50% की हम कमी लाएं बारत का मरवस्थली करण और भूमी छरण एटलस किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है options आपके सामने हैं सही answer होगा option B so desertification and land degradation atlas of India is published by space application center एहमदाबाद यह भी आपके लिए काफी important question है देखिए जो आपका environment ministry है तो इसमें राज्यमंदर है बाबुल सुपरियों तो इन्होंने क्या किया है desertification and land degradation atlas of India इसका latest version release किया है degradation का मतलब होता है कि soil जो मिट्टी है उसकी जो productive capacity है वो बिल्कुल खतम हो गई है यानि यह वो productive नहीं पेचिए उसका मतलब होता है degradation तो देखिए और जो यह report है जो यह decertification and land degradation atlas of India है यह published किया गया है space application center जो कि एहमदाबाद में इस्तित है यह ISRO का एक institute है और देखिए इसमें क्या बताया गया है इसमें यह बताया गया है कि 2018-19 तो इस time frame में जो भी state wise जो degraded lands है तो उसके बारे में एक data यहां पर provide कराया है साथ ही 2035 से लेकर 2018-19 तक के बीच का भी data इसमें provide कराया है इसी से related कि degradation जो land है degraded land जो है उसका आकड़ा provide कराया है साथ ही यह आपके लिए काफी important रहेगा आपको बता देगी भारत का लक्षे है कि 26 million hectares कि जो degraded land है उसको 2030 तक फिर से restore किया जाए फिर से उपजाओ बनाया जाए और आपको जानना चाहिए कि world day to combat desertification and drought यह 17 जुन को मनाया जाता है किस IIT ने दुनिया का सबसे छोटा microscope, muse scope विक्सित किया है options आपके सामने है सही आंसर होगा option D. So, IIT हैदराबाद has developed the world's smallest microscope, muse scope तो muse scope यहाँ पर डॉंच किया है IIT हैदराबाद के researchers ने और यह एक on-chip microscope है और यह 1 milli micron diameters तक के जो object है उनको अच्छे से image कर सकता है Quality Council of India यानि QCI ने Indian Certification of Medical Devices यानि ICMED प्लस scheme लॉंच की है आपको बताना है कि जो यह QCI है इसके अध्यक्ष कोन है options आपके सामने है सही आंसर होगा option D. So, Quality Council of India यानि QCI लॉंच्ट Indian Certification of Medical Devices प्लस scheme और आदिल जैनुल भाई is the chairman of QCI आई देखिए Quality Council of India ने Association of Indian Manufacturers of Medical Devices इसके साथ मिलकर Certification of Medical Devices प्लस scheme इसका नाम रखा गया है ICMED 13485 प्लस इस scheme को लॉंच किया है तो देखिए इसका उदेशिक है जो भी products है उनकी quality and standards के level को परखना है यानि कि जो सब standard medical products है या devices है उनको eliminate करना है और आपको जानना चाहिए chairman मैंने आपको बता दिया है कि आदिल जैनुल भाई है इसके chairman QCI के और इसका headquarters New Delhi में है Green Hydrogen पहल पर दो दीवसी है सिखर सम्मेलन की मेजमानी किस देश ने की है options आपके सामने है और सही answer होगा option A So India hosted a two-day summit on Green Hydrogen initiatives और किसके द्वारा इसको anchored किया गया यानि कि host किया गया NTPC Limited के द्वारा देश के विभिनन हिस्सों में कितने दिव्यांग खेल केंद्र इस्थापित किये जाएंगे options आपके सामने है सही answer होगा option A तो five दिव्यांग खेल केंद्र खेल केंद्र will be established in different parts of countries दिव्यांग गता दिव्यांग खेल केंद्र इस्थापित किये जाएंगे तो यह announcement किस ने की है जो Union Minister for Social Justice and Empowerment है आपके थवर्चंद गहलोजी ने makers of modern Dalit history सीर्षक वाली पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है options आपके सामने है और सही answer होगा option D तो देखिए जो यह बुक है काफी important बुक आपके exam point of view से रहने वाली है makers of modern Dalit history इसके author है गुरु प्रकास पासवान और सुदर्चन रामबद्रन तो दोनों ही को आप याद रखेगा फिर से मैं बता देता हूँ गुरु प्रकास पासवान और सुदर्चन रामबद्रन makers of modern Dalit history यह है बुक का नाम German Moto GP किसने जीता है options आपके सामने है सही answer होगा option B so Mark Marquez won the German Moto GP तो आपर बाई के रेसिंग की बात हो रही है और आपको बता देए इस्पेन के हैं और जो Honda की टीम है Honda की जो टीम है उसके लिए यह रेसिंग करते हैं तो Honda की यह एक रैपसोल Honda इस नाम से एक टीम है उसके लिए रेसिंग करते हैं और इन्होंने जर्मन Moto GP यह जीता है Laurel Hubbard Tokyo Olympics के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली transgender athlete बन गई है वह किस तेशकी है options आपके सामने है सही answer होगा option D Laurel Hubbard has become the first transgender athlete to qualify for Tokyo Olympics C is from New Zealand तो देखिए New Zealand की weightlifter है इनका नाम है Laurel Hubbard और यह first transgender athlete बन गई है जिन्होंने Olympics के लिए क्वालिफाई किया है तो यहां पर आपको यह जानना होगा कि Laurel Hubbard यह किस संबंदित है weightlifting से संबंदित है question इस तरह से भी मन सकता है कि Tokyo Olympics में qualify करने वाली first transgender athlete जिनका नाम Laurel Hubbard है यह किस संबंदित है तो options में आसकता है तो उसमें उस दसा में आपका सही answer होगा weightlifting आगे बढ़ते हैं वित्वर्स 2020-21 के लिए GDP के पर्तिशत के रूप में सरकार को हस्तांतरित reserve के मामले में RBI की rank क्या है options आपके सामने हैं और correct answer होगा option D So RBI's rank in terms of reserve transferred to the government as a percentage of GDP for fiscal year 2020-2021 is second जानते हैं देखे इस question के बारे में क्या मतलब है इसका देखे Reserve Bank of India जो है surplus transfer करता है government of India को तो जो यह Reserve Bank of India का surplus है इसका मतलब यह है कि वो amount जो यह हर साल भारत सरकार को transfer करता है RBI के अपने जितने भी expenses हैं उन्हें पूरा करने के पास जो amount बचता है वो amount surplus कहलाती है अब देखे है RBI को income tax देने के requirement नहीं होती है यह केवल सरकार को surplus transfer करता है तो इसी की बात यहां पर की जा रही है कि GDP के percentage की रूप में जो surplus दिया जाता है government को तो उस term में Reserve Bank of India की कौन सी rank है कौन से number पर है तो Reserve Bank of India जो है दूसरे number पर है और पहरे number पर है Turkey तो देखिए जो July 2020 से March 2021 में जो Reserve Bank of India ने जो surplus transfer किया है government of India को यह 99,122 करोड रूपीस का ठीक है और साथे आपको यह भी जानना चाहिए जो RBI जो surplus transfer करता है यह किस से संबन्दित है तो देखिए यह RBI Act 1934 की section 47 allocation of surplus profits तो इसके accordingly इसके in accordance with section 47 of RBI Act 1934 RBI जो है यह surplus transfer करता है government of India को तो यह third point आपके लिए काफी important रहेगा याद रिखेगा section 47 RBI Act 1934 यहाँ पर आप देख भी सकते हैं देखिए टर्की पहले नंबर पर है तो GDP का point five percent जितनी GDP है उसका four point जो GDP है उसका zero point five percent अगर आप calculate करेंगे तो जो भी amount आएगी उतना जो है टर्की का जो लेंक है वो अपनी सरकार को जो है टांसफर करता है इसी तरह से जो भारत है यह जो इंडिया की GDP है उसका point four four percent जो है central government को टांसफर करता है तीस नंबर मालेशिया है चोथे पर Sweden है पाचवे पर Kenya है निमलिकित में से कौन भारत का बावनवाट Tiger Reserve होगा options आपके सामने है और correct answer होगा option D सो रामगड विश्धारी Sanctuary will be the 52nd Tiger Reserve in India देखे हाली में National Tiger Conservation Authority यानि NTCNA जो यह राजस्थान में रामगड विश्धारी Sanctuary है इसको green signal दे दिया है हरीजन भी दे दिया है इसी के साथ जो यह रामगड वाइड लाइफ सेंचुरी है यह भारत का 52nd 52 टाइगर रिजर्व बन जाएगा और राजस्थान का यह 4th Tiger Reserve बनेगा इससे पहले राजस्थान में कौन-कौन से Tiger Reserve से है क्रेडिट आवशक्ताओं के साथ MSME को समर्दन देने के लिए किस बैंक ने NSIC के साथ एक समझोता ग्यापन पर हस्ताक्षर किये हैं ओप्शन आपके सामने हैं सही आंसर होगा ओप्शन बी तो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया है साइन एन एमो यू विद एनस आइस आइस टू सपोर्ट MSME विद क्रेडिट रिक्वाइरमेंट्स देखिए इसके तहएत क्या होगा पहले जान लीजी यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने नेस्नल इस्मॉल इंडिस्टिस कोर्परेशन लिमिटेड इसके साथ एक MOU साइन किया है अंडर NSIC Bank Credit Facilitation Scheme तो इसके तहएत जो MSME है उनको जो लौन चाहिए उनकी जो रिक्वाइरमेंट है उसको पुरा किया जाएगा तो इसके तहएत क्या होगा जो भी इनको MSME को जो Union Bank of India से जो लौन के रिक्वाइरमेंट है तो उसके लिए जो एप्लिकेशन है वो यह लोग NSIC का जो ऑफिस है वहाँ पर भी सम्मिट कर सकते हैं बाकी Union Bank of India के बारे में आपको जानना चाहिए कि इसके MD and CEO राज की रनराय जी है और Headquarters मुबई में है टेग ला United Nations Public Service Day is observed on 23rd of June तो 23 June को मनाया जाता है United Nations Public Service Day और इस बार 2021 में इसका theme रहा है Innovating the Future Public Service, New Government Models for a New Era to Reach the SDGs यानि Sustainable Development Goals और इस पार होस्ट कंट्री है United Arab Emirates CBSC ने Innovation Ambassador Program शुरू करने के लिए निमली खित में से किसके साथ सही हो किया है या collaborate हिया है सही answer होगा option C, so CBSC has collaborated with AICTE to launch the Innovation Ambassador Program तो देखे इसके तहत क्या होगा, CBSC यानि Center Board of Secondary Education और AICTE यानि All India Council for Technical Education तो इन्होंने Innovation Ambassador Program इसको launch करने के लिए collaboration किया है तो इसके तहत क्या होगा, जो भी CBSC के जो teachers है, तो उनको जो है AICTE के द्वारा training दी जाएगी किन modules के अंडर, देखे पांच module यांपर जारी किये है तो इस सभी modules है और इन्ही के basis पर इनको जो है training दी जाएगी साथे आपको जानना चाहिए कि CBC के चेर्मेन है मनोज आहुजा और AICTE के चेर्मेन है अनील डी सहस्त्र बुद्धी किस राज्य ने मुख्यमंतरी युवा उद्यमी योजना और मुख्यमंतरी महिला उद्यमी योजना सुरू की है जानते हैं इसके बारे में सबसे पहले है मुख्यमंतरी युवा उद्यमी योजना तो इसमें क्या होगा जो भी बेरोजगार जो यूद हैं बिहार के अगर वे अपना कोई बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो उनको 10 लाग रुपे का support दिया जाएगा इसमें से 5 लाग केवल subsidy amount होगी और बाकी का 5 लाग जो है एक loan amount होगा जिसपे की 1% interest आपको देना होगा दूसरा है मुख्य मंतरी महिला उद्यमी योजना इसमें जो बेरोजगार जो women's है बिहार की तो उनको जो है 10 लाग रुपे support दिया जाएगा फिर से वही अगर वो अपना business शुरू करना चाहते हैं और इसमें से 5 लाग subsidy amount होगा जो की इने return करने ही जरूत नहीं है बाकी ज दो डिप्टी-CM के नाम है तारकिशोर प्रसाद और रेनु देवी आपको जानना चाहिए कि बिहार में केवल 11.3% population ही urban areas में रहती है ठीक है और यह दूसरे नंबर पर सबसे lowest आंकड़े हैं पहले नंबर पर है हिमाचल यानि हिमाचल प्रदेश में सबसे कम प्रतीशत ज नसल पार्क यहां पर है विक्रम शिला गैंजेटिक डॉल्फिन सेंचुरी यहां पर है और करकत कड़ वाटरफॉल यहां पर है कैमोर वाइड लाइफ सेंचुरी है यहां पर बीम बंद वाइड लाइफ सेंचुरी है गोतम बुद्ध वाइड लाइफ सेंचुरी है कमर ल से यह बिलोंग करती है और महाबोधी टेंपल तो यह सभी जो है बिहार में इस्तित हैं या बिहार से बिलोंग करते हैं वालमी की नेसल पार्क कवर लेक बढ़ सेंचुरी और कवर ताल रामसर वैटलेंड यह फ्रेंट्स आपके लिए काफी इंपोर्टनेंड साथी विक्रम मौली है इस पिर अपॉंटेड एस नेक्स्ट हाई कमिशनर ऑफ इंडिया टू जीपोथी तो आर्चंदर मौली को रिपब्लिक ऑफ जीपोथी में भारत का अंबैस्टर निउक्त किया गया है जीपोथी के बारे में आपको जानना चाहिए कि कैपिटल इसकी जीपोथी ही है करंसी यहां की जीवोशियन फ्रेंक है तो यह है आपकी लोकेशन देखे इसको होर्ण ओफ अफरिका कहते हैं यह देख रहे हैं आप होर्ण की तरह बिल्कुल तो एरिट्रिया जीपोथी इथोपिया और सोमालिया यह चारो कंट्रीज मिलकर बनाती है होर्ण ओफ अफ यहां पर आप Gulf of Eden देख रहे हैं और यह है Red Sea और यहां पर बीच में जो एक छोटा सा इस्ट्रेट है इसका नाम है Bubble Monday तो Bubble Monday क्या करता है Gulf of Eden को Red Sea से Connect करता है तो यह आपको जानना चाहिए आगे बढ़ते हैं एल प्रसांथ पीशे को किस देश में भारत के अगले उच्चा युक्त के रूप में निउक्त किया गया है और इराक की बात करें तो यहां की Capital बगदाद है यहां की currency इराकी दिनार है यह है यह यहां पर इराक यह पूरा अरब पैनिनिसूला है हाली में भारत और फीशी ने क्रिसी और संबंद छेत्रों के छेत्र में सहयोग के लिए एक समझोता गयापन पर हस्ताक्षर किये हैं फीशी की राजधानी क्या है यह आपको बताना है सही आंसर होगा option A तो रिसेंटली इंडिया एंड फीशी साइंड एन MOU फोर कोपरेशन इन दा फिल्ड ऑफ अग्रिकल्चर एंड एलाइड सेक्टर्स सुवा इस दा कैपिटल ऑफ फीशी तो फीशी जो है यह एक साउथ पैसिफिक ओशन में लोकेटेट कंट्री है और इसकी जो कैपिटल है यह सुवा है करन्सी यहां की फीशी डॉलर है यहां के प्रेजिडेंट जियो जी कॉन रोट है और प्राइम मिस्टर फ्रेंक बाइनी मरमा है ATP 500 हाले ओपन टैनिस टूर्णामेंट किसने जीता है ओप्शन आपके सामने हैं सही आंसर होगा ओप्शन ए तो इंपोर्टन है यह कोश्चन भी आपके लिए तो फ्रांस के हैं यह और इन्होंने एंड्रे रुबलेव जो की रश्या के हैं इनको हराया है एन्वल बैंक स्टेटिस्टिक्स 2020 के नुसार स्विस बैंक में जमा धन के मामले में भारत का कौन सा इस्थान है ओप्शन आपके सामने हैं और सही आंसर होगा ओप्शन C इंडिया's rank in terms of money deposited in Swiss bank as per Annual bank statistics of 2020 is 51st चानते हैं इसकोषिञन के बारे में देखिए Annual bank statistics of 2020 यह रिपोर्ट release की गई है Swiss national bank के दुआरा जो की Sw phosphorus इडिविज्वल्स और जो फर्म्स हैं तो इन्होंने जो स्विस बैंक में जो अपने फंड्स रखे हुए हैं टोटल एमाउंट है निकी 2.55 बिलियन स्विस फ्रैंक्स यानि 20,700 करोड रुपे 2020 की ये बात हो रही है और इस इसी वज़े से भारत का नंबर जो है ये 51 यानि 51 में नंबर पर है भारत ठीक है अगर कंट्रीज को देखे कि किस कंट्री से सबस्यादा फंड स्विस नेसनल बैंक में है तो उस मामले में 51 नंबर पर है आपका इंडिया ठीक है हमारा इंडिया और पहले नंबर पर है युनाइटेड किंग्डम तो युनाइटेड किंग्डम का आप देख सकते हैं आपर स्विस फ्रेंक्स 377 बिलियन जो है यहां पर स्विज़ेशन लेंड में इनका जमा है दूसे नंबर पर है यूएस किस भारते अमेरी की रसायन अग्य को परतिश्टित यूरोपीय इन्वेंटर पुरसकार से सम्मानित किया गया है ओप्शन आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन ए सो इंडो-अमेरिकन केमिस्ट सुमीता मित्रा हैस बिन ओनर्ड विद प्रिस्टीजियस यूरोपीयन इन्वेंटर अवार्ड और किस कैटेगरी में दिया गया है नॉन यूरोपीयन पेटेंट ऑफिस कंट्रीस कैटेगरी में इनको यह प्रुसकार दिया गया है यूरोपी इस ता ओथर ऑफ दा बुक टाइटल्ड तरनेटमेक्स कर्स देखे फ्रेंड्स कुछ राइटर्स ऐसे हैं जिनकी जो पुरानी बुक से में भी आज के एक्जाम में पूछी जाती हैं और अगर उनको कोई नई बुक रिलीज करें तो वो तो आपके एक्जाम में आईगी ही जैसे मैं आपको कुछ नाम बता देता हूँ आप उनकी एक लिष्ट जरूर बनाईएगा तीन चार बुक उनकी काफी फेमस होती हैं जो की पूछ ली जाती हैं अरुंदती रोय हैं विक्रम सेठ हैं सल्मान रस्ती हैं किरन देसाई अनिता देसाई अर्विंद अडिका चे इनकी न कोई पूछी जाएगी जैसे सल्मान रस्ती हैं इन्होंने और ने दो बूख लॉंच की हैं तो आपके एक्जाम में डेफिनेटली पूछी जाएगी इसी तरह से रसकिन बॉंड ने भी एक बूख हाली में रिलीस की तो वह भी पूछी जाएगी तो इसलिए आप सभी पर ध्यान दीजीगा देखिए अगर हम अमिताब घुश की बात करें इनके जो फेमस बुख्स ये नॉवल्स हैं दस शेडू लाइन्स दे ग्लास पैलेज सी ओफ पोपी ये कई बार एक्जाम में पुछा गया ऐसे सीगे याद रखेगा डीवर ओफ इसमॉक दह हंगरी किये हैं ओप्शन्स आपके सामने हैं और सही आंसर होगा ओप्शन ए सो मिनिस्ट्री ओफ डिफेंस साइंट कॉंट्रेक्ट विद गोवा शिप्यार्ड लिमिटेड फॉर कंस्ट्रक्शन ऑफ टू पॉल्यूशन कंट्रोल वेसल्स फॉर इंडियन कोस्ट गार्ट तो यह गोवा शिप्यार्ड लिमिटेड तो देखें मिनिस्ट्री ओफ डिफेंस क्या चाहती है यह चाहती है दो पॉल्यूशन कंट्रोल वेसल्स तो इसको कौन बनाकर देगा गोवा शिप्यार्ड लिमिटेड कितना बजट यहां पर एलोट किया गया है 583 कोरोट रुपीज यह इंडिजेशनी डिजाइंड डेवलप्ट एंड मैनुफेक्चर यानि भारत में ही डिजाइन किया गया हो भारत में ही डेवलप्ट किया गया हो और मैनुफेक्चर किया गया हो तो इस कैटेगरी के तहत यह जो टू पॉल्यूशन कंट्रोल वेसल से यह बनाए जाएंगे declared US national holiday marks the end of slavery on June 19 in 1865 देख़े कोश्चन का मतलब समझे है हाली में क्या है कि US government ने कहा है कि जो जून 13 यहां पर जो मनाया जाता है जो अबसर्व किया जाता है 19 जून को इसको national holiday declare कर दिया गया है यानि इसको national holiday मनाया जाएगा ठीक है राश्टी अवकास इसको मनाया जाएगा तो कोश्चन में यह पूछा है कि जो यह जून 13 है तो यह 19 जून को यह observe किया जाता है तो 19 जून तो किस वर्स के 19 जून को जो है दास पर्था की समापती के उप लक्ष में यह दिन observe किया जाता है यह यह यहां पर आपसे पूछा गया है जानते हैं देखिए आपको समझ में आ जाएगा देखे पहले तो जानी कि जून 13 यह जो है जून प्लस 19 इन दोनों सब्दों से मिल कर बना हो और उन दोनों सब्दों के साउंड और अर्थ उस एक सिंगल वर्ड में आ जाए उससे बोलते हैं पॉर्ट में ट्यू वर्ड जैसे की हो गया यह जून 13 ठीक है और इसी तरह से आप कह सकते हैं मोटल जो की मोटर वेस प्लस होटल से मना है जैसे कोई ट्रैवलर है तो वो किसी रोड पर जैसे ट्रैवल कर रहा है तो रोड साइड में जो होटल बने हो रहते हैं उनको जहां पर पार्किंग की सुविदा भी होता है तो उनको बोलते हैं मोटल इस तरह से ब्रेक्सिट यह ब्रिटेन प्लस एकसिट से मनाए तो यह भी क्या हुआ हुआ अंगरी के साथ साथ एंगरी भी हूँ खैर इसको देखिए जून टीन्थ तो देखिए यहां पर यहां पर सेलिब्रेट किया जाता है यूनाइटेड स्टेट्स में क्यों कि 19 जून को पुरा ही मैं आपको बता देता हूं देखिए 19 जून 1865 को क्या हुआ मेजर जनरल जॉर्डन ग्रेंजर तो इन्होंने जो है टेकसास में यह एनाउंस किया कि अमेरिका में civil war और slavery इन दोनों को ही समाप्त किया जाता है तो इन दोनों की समाप्ती के साथ जो है भारत में माफ कीज़ेगा यूनाइटेड इस्टेट्स में जो दास परता है या दास ता है इस इसने खाये कि हम इसको national holiday का दरजा देंगे यानि अब इस दिन अवकाश रहेगा साथ ही अगर आप किसी state exam की तयारी कर रहे हैं तो आपको जानना जाहिए कि American civil warrior 1861-1865 तक चला था ये question भी पूछ ले जाते हैं इस तरह के इस ओफ लिविंग इंडेक्स 2020 में किस सहर ने सीर्ज इस्थान प्राप्त किया है ओप्शन आपके सामने है और सही आंसर होगा option C so Bengaluru has stopped the Ease of Living Index 2020 जानते हैं इसके बारे में देखे टेबल से समझेंगे आपके लिए टेबल बनाई है सबसे पहले है 1,000,000 यानि 10,000,000 से जादा की जो जनसंख्या वाले सहर है तो उनकी यहां पर बात की गई है तो इन में सबसे टॉप पर जो है Ease of Living के हिसाब से तो यानि की रहने के हिसाब से सबसे अच्छा सहर कौन सा है यह है बैंगलूरू टोप फाइब मैंने आपको बताए है पूने, एहमदाबाद, चेन्नाई और सूरत और अगर हम अंत से देखें तो अंत में 49 नंबर पर रखा गया है स्री नगर को उससे उपर है फिर धनबाद ठीक है तो टोप फाइब और बोटम टू यह मैंने आपको यहां पर बताए है साथ ही देखिए अब विवाली सिटी जिनमें जो 1 मिलियन से कम की पोपुलेशन है तो इनमें टॉप 5 इस प्रकार है सिमला, भुगनेश्वर, सिलवासा, काकिनाडा और सलेम और बोटम से अगर हम देखें तो सबसे बोटम पर है मुझभवरपूर यह है 62nd पोजिशन पर इसी के साथ फ्रेंड्स यहां पर जो एवरेज सिटी स्कोर रहा है यह 53.51 रहा है इन सबी के भी स्कोर हैं पर वो हमारे लिए इतने इंपोर्डन नहीं है आपको रेंक यहां पर याद रखनी चाहिए और इसी के साथ यहां पर मुनिसिपैलिटी परफॉर्मेंस इंडेक्स यह भी लॉंच किया गया है MPI तो इसके बारे में जानते हैं देखिए इसमें भी इसी तरह से कैटेगरी दी गई है वन मिलियन ठीक है यानि की ऐसी मुनिसिपैलिटी जिनमें वन मिलियन से ज्यादा की पॉपॉलेशन है तो इसमें टोप फाइफ कौन सी है इंडोर मुनिस इसी तरह अगर हम बिलो वन मिलियन देखें तो तो फाइफ है निव डेली तुरूपती गांधी नगर करनाल और सलिम और बोटम से गर्दम देखें तो यहाँ पर 60 पोजिशन दी गई है शिलोंग को माव्या सूधन किस राज्य या केंद्र सासित परदेश से इंडियन एर फोर्स की पहली महिला फाइट महिला फाइटर पाइलेट बन गई है ओप्शन्स आपके सामने हैं और सही आंसर होगा ओप्शन सी सो माव्या सूधन हैस बिकम दा आईएफ फस्ट वूमन फाइटर पाइलेट फ्रॉम जम्मू एंड काश्मीर देखें फ्रेंट्स चोबीस साल ही है माव्या सूधन और यह फस्ट वूमन बन गई है कहां से किसे चुना गया है ओप्शन्स आपके सामने है और सही आंसर होगा ओप्शन सी सो काइल जेमिशन वाज एड़जस्ट देखें बात कर रहे हैं हम पहली ICC वर्ड टेस्ट चैंपियंशिप की जो की 2019 से 2021 तक चली है यह इसका पहला एडिशन रहा है तो इसमें जो है आपको जानना चाहिए वेन्यूरा है रोस बॉल साथ हैंटन इंग्लेंड में और यहां पर विनर रहा है न्यूजिलेंड की क्रिकेट टीम और इसे कैप्टन है केन विलियमसन रनर अप रहा है इंडिया और इसे कैप्टन है विराट कोहली और प्लेयर ओफ दा मैच रहे है काइल जैमीसन जो की न्यूजिलेंड के हैं साथ ही आपको जानना चाहिए कि जो नेक्स एडिशन है ये 2021 से 2023 तक खेला जाएगा तो काफी इंपोर्टेंट कोश्चन है फ्रेंड्स याद रिखेगा आगे चलते हैं हाली में किस राज्य ने मुख्यमंत्री के लिए आर्थिक सलाकार परिशत का गठन किया है जिसमें एस्टर डूफलो रगुराम राजन और अर्विंद सुब्रमाणियम जैसे नाम सामील है ओप्शन आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन C जानते हैं इस कोश्चन के बारे में तो देखे तमिलाडू ने अभी जो एकोनोमिक एडवाईजरी काउंसिल बनाई है चीफ मिनिस्टर के लिए यानि की एकोनोमिक मैटर पर जो चीफ मिनिस्टर को सला देंगे तो इनमें एक तो नोबेल पुरसकार विजेता एस्टल दूफलो है और अरडियाई के जो गवर्णर रह चुके हैं पहले रगुराम राजन आप सभी जानते हैं साथी इंडियन कोवर्मेंट के जो चीफ एकोनोमिक एडवाईजर रह चुके हैं अरविंद सुबरमंडियम यह हैं साथी डेवलप्मेंट एकोनोमिस्ट जीन ड्रेस यह भी है और फॉर्मल यूनियन फाइन्स सेक्रेटरी एस नारायन यह भी इसमें सामील है साथी आपको जानना चाहिए तमिल्लाडू के गवर्नर बनवारी लाल प्रोहित है और यहां के सीम है मुधुवेल करूना निदी इस्टेरिन जिने आप M के स्टेरिन भी बोलते हैं कैपिटल चेन नहीं है फ्रेंड्स अगर हम तमिल्लाडू से जुड़े इंपोर्टेंट स्टेटिक जीके की बात करें तो आपको जानना चाहिए देखे तमिल्लाडू से जगहें ज्यादा तर आपके एक्जाम में टैंपल्स पूछे जाते हैं तो इसलिए यह सब यह आपको याद रखेगा मिनाक्सी टैंपल, ब्रेदेश्वर टैंपल, स्री रंगनत स्वामी टैंपल, जंबुकेश्वर, जंबुकेश्वरर टैंपल और इकंबरेश्वर टैंपल, रामनात स्वामी टैंपल, कपलेश्वर टैंपल, मोनोलिथिक रोग टैंपल, नागराजा टैंपल, अनमलाया टै टेंपल श्रीपुरम गोल्डन टेंपल एंड बाला मुरुगन टेंपल ये सभी तमिलनाडु में साथी भरतनात्यम डांस इसका जो ओरीजन है ये तमिलनाडु से हैं आपको जानना चाहिए साथी देखें टाइगर रिजर्व जान लेते हैं आपर तो देखें मुदमुलाई टाइगर रिजर्व अनमलाई टाइगर रिजर्व सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व और मुंडनु थुरई टाइगर रिजर्व साथी श्रीविल्ली पुथूर मेगा मलाई टाइगर रिजर्व देखें ये बिल्कुल लेटेस्ट बना है तमिलनाडु का इसलिए ये फिफ टेस्ट डेब्यू पर दोनों पारियों में अर्दुष्य तक लगाने वाली सबसे कम उम्र की महीला क्रिकेटर कौन है। ओप्शन्स आपके सामने हैं और सही आंसर होगा ओप्शन ए। सफाली वर्मा इस यंगेस्ट वोमन क्रिकेटर तो हीट हाफ सैंक्चुरी इन बोथ इनिंग्स ओन टेस्ट डेब्यू तो देखिए पहला ही इन्होंने टेस्ट मैच खेला और इसकी दोनों पारी में ही इन्होंने 50 स्कोर किया है तो यह कारणामा करने वाली यह यंगेस्ट व बाइस साल की उम्र में यह किर्तिमान हासिल किया था और आपको यह भी जानना चाहिए जो सफाली है यह रोह तक हरियाना से हैं अंतराश्ट यह विद्वा दिवस्त किस दिन मनाया जाता है ओप्शन आपके सामने है और सही आंसर होगा ओप्शन सी इंटरनेशनल वीडोस इस ऑपसर्ट ऑन 23rd of June तो 23 जून को अबसर्व किया जाता है और इस बार 2021 में इसका थीम रहा है इन्विजिबल विमन इन्विजिबल प्रॉब्लम्स देखिए जो वीडोस हैं ठीक है इनके लिए क्या-क्या दिक्कत आती है पॉवर्टी वाइलेंस हैल्थ और कॉन्फिक् यह सबसे ज़्यादा देखेंगे कि इसमें इनकी कोई गलती भी नहीं होती ठीक है और तब भी इनको यह सब भुकतना पड़ता है अब मान लीजे जैसे अफगानिस्तान में है तो अफगानिस्तान में युद्ध चलता रहता है उधर तालिबान और सरकार के बीच में इसी असर रसे उनको वीडो बनाने का ही काम करते हैं तो यह सब जितने भी वार होते हैं तो इसका सीदा सीदा जो खाम्याजा भुगतना पड़ता है वह इनकी वाइफ को ही भूगतना पड़ता है तो इसी उतलक्स में यह ऑपसर्व किया जाता है इंट्टरनेशनल वीडो जन किस मंत्राले ने साइबर दोगा धड़ी कटनाओं के पीडितों के लिए हेल्प लाइन नंबर 155-260 शुरू किया है ओप्शन्स आपके सामने है और सही आंसरों का ओप्शन B So Ministry of Home Affairs has operationalized a help line number 155-260 for victims of cyber fraud incidents तो याद रिखिएगा किस मंत्राले के द्वारा Home Affairs के द्वारा तो cyber fraud incidents जो होती है तो उसकी आप यहां पर रिपोर्ट कर सकते हैं और इसमें जो है यह help line जो है हर एक स्टेट पुलिस द्वारा इसको manage किया जाएगा साथ ही इसमें सहायता करेगा citizen financial cyber frauds reporting and management system और आपको बता दें कि जो यह help line है यह किसके द्वारा जो है develop की गई है यह Indian Cyber Crime Coordination Center I4C यह भी Ministry of Home Affairs के अंतरगत आता है सेभी ने Franklin Templeton ट्रस्टी सर्विसेज सहीद 9 संस्थाओ पर कितनी राशी का संचई जुर्माना लगाया है options आपके सामने हैं और सही आमसर होगा option A So SEBI has imposed a cumulative fine of 15 करोड रुपीज on 9 entities including Franklin Templeton ट्रस्टी सर्विसेज तो देखिए 15 करोड का जुर्माना लगाया है यहाँ पर 9 संस्थाओ पर जिनमें ही Franklin Templeton ट्रस्टी सर्विसेज भी है और अगर हम individual बात करें तो जो Franklin है इस पर 3 करोड का जुर्माना लगाया है सेबी ने तो banking exam के perspective से यह important question है अगर हम सेबी की बात करें तो chairman अजेतियागी है headquarters मुंबई महाराष्ट में है और 12 प्रेद 1992 को इसकी स्थापना की गई थी परिवहन प्रबंदन में उद्योग उनमुग ज्यान के लिए किस IIM ने CIRT के साथ एक समझोते पर हस्ताक्षर किये हैं options आपके सामने हैं और सही answer होगा option A इसके साथ एक agreement साइन किया है आपको जानना चाहिए जो Central Institute of Road Transport है यह पूने महारास्ट में इस्थित है इसनोफलेक द्वारा निमली कित में से किसे Global Innovation Partner of the Year के रूप में मान्यता दी गई है यानि कि रिकागनाइस किया गया है सही answer होगा option A so LTI has been recognized as the Global Innovation Partner of the Year by Snowflake तो LTI मतलब Larson and Tobro Infotech जो की एक Global Technology Consulting and Digital Solutions कमपनी है तो इसको Snowflake जो की एक Data Cloud Company है US की इसने इसे LTI को अपना Global Innovation Partner रिकागनाइस किया है या आप कह सकते हैं कि नियुक्त किया है अंतराष्टे ओलंपिक दीवस किस दिन बनाया जाता है options आपके सामने है और सही answer होगा option C so International Olympic Day is celebrated on 23rd of June और इस बार 2021 में इसका theme रहा है stay healthy, stay strong, stay active with the Olympic Day workout on 23rd of June साथी तीन pillars पर ये celebration आधारी तरह है move, learn and discover आपको जानना चाहिए कि 23 जून 1894 को ट्वंटी थर्ड जून 1894 को बैर्वन पियर डी कोबर्टिन इन्होंने International Olympic Committee की स्थापना की थी और जो आपको ये भी जानना चाहिए जो भारत है इसने अब तक Olympics में 28 medals चीते हैं और इनमें 9 gold है, 7 silver है और 12 bronze medals है International Olympic Committee के अगर हम बात करें तो इसका headquarters लुसेन, Switzerland में है और इसके president है Thomas Batch किस NBFC को एक लगू वित्ट बैंक इस्थापित करने के लिए RBI से मंजूरी मिली जो PMC Bank का अधिगरण करेगी options आपके सामने है और सही answer होगा option C So, Central Financial Services Limited got approval from RBI to set up a small finance bank which will take over the PMC Bank जानते हैं इस question के बारे में important है देखे, Central Financial Services Limited ये एक NBFC है तो इसको RBI ने कह दिया है कि आप अपना small finance bank set up कर सकते हैं और set up करने के बाद जो PMC Bank है यानि कि पंजाब एंड महाराष्ट कोपरेटिव बैंक है इसको आप टेक ओवर कर लेना देखे, क्या लिखा है बिलेगर्ड पंजाब एंड महाराष्ट कोपरेटिव बैंक बिलेगर्ड बिलेगर्ड का मतलब होता है in a very difficult situation यानि कि जो बहुती गंभीर और बहुती खराब स्तिती से गुजर रहा हो ठीक है तो उसको बोलते हैं बिलेगर्ड तो PMC Bank की भी हादत कुछ ऐसी है साथ है आपको जानना चाहिए कि जो PMC Bank के इसके जो फिल्हाल एड्मिनिस्टेटर है यह मिस्टर एके दिख्षित हैड़्पार्टर्स तो इसका मुंबई में आपको नाम से ही मालूम हो गया होगा और इसके जो CEO PMC Bank के यह हैं सुरिंदर पाल सिंग राम सिंग मुडीज इन्वेस्टर्स सर्विस के अनुसार 2021 के लिए भारत की GDP व्रेदी का अनुमान क्या है सही आंसर होगा ऑप्शन B तो इस पर मुडीज इन्वेस्टर्स सर्विस इंडिया जीटिबी ग्रोथ प्रोजेक्शन इस 9.6% फोर 2021 तो देखिये मुडीज इन्वेस्टर्स सर्विस इन्होंने की रिपोर्ट जारी की है इसमें इन्होंने काए कि 2021 के लिए 9.6% से आपकी इकोनोमी जो है ग्रो करेगी पहली इन्होंने 13.9% बताया था साथ इन्होंने काए 2022 में 7% की ग्रोथ आपकी जीटिपी देखने वाली है और आपको जानना चाहिए 2021 का जो फिसकलियर रहा है इसमें इंडियन एकोनोमी 7.3% से कॉन्ट्रेक्ट हुई है अर्मेनिया के कारेवाहक यानि एक्टिंग परदान मंत्री का नाम बताईए जिन्होंने हाली में संसद्य चुनाव जीता है ऑप्शन्स आपके सामने हैं सही आंसर होगा ऑप्शन सी फ्रेंट्स ओप्शन सी है यहां पर यह थोड़ा ओपर नीचे हो जाता है इसके लिए माफी चाहूंगा सी है इसका अंसर ठीक है तो निकोल पाशिनिया इस अक्टिंग प्राइम निस्टर ऑफ आर्मेनिया हूँ वान दा रिसेंट पार्लियमेंट्री इरेक्शन जानते स्नैप का मतलब है कि जब कोई election अपने जो उसका सिड्यूड है मान लिजे पास साल में इलेक्शन होते हैं तो पास साल से पहले ही कुछ महीने पहले या फिर एक साल पहले जो इलेक्शन हो जाते हैं ज्यादा तर इस तरह के एलेक्शन पॉलिटिकल गेंज के लिए होते हैं जो अपने समय सीमा से पहले ही हो जाते हैं उनको बोलते हैं snap election होने थे वो 5 साल में लेकिन हो गए वो 4 साल 2 महिने में तो इस तरह की election है यहाँ पर होगे है तो और इनको यहाँ पर बढ़त मिलती दिखाई दी है हाला कि यहाँ पर बोला गया है कि जनता के मन में ऐसा है कि यह elections rigged थे rigged मतलब कि जहाँ पर धांदली होती है उन्हें बोलते हैं rigged R.I.W.G.E.D. Rigged election कभी पर आप कहेंगी धांदली हुई है तो आप कहेंगे elections were rigged तो देखें क्यों थे ऐसा बोला गया है क्योंकि यह आपर जनता में गुस्सा था क्योंकि जो Azerbaijan है इसके साथ अभी यहाँ पर इनकी जो है थोड़ी बहुत जो है लड़ाई टाइप की भी हुई थी Nagorno-Karabakh region को लेकर तो याद रखिए का जो यह नागorno-Karabakh region है यह इनके बीच में disputed है अजरबाइजान और अर्मेनिया के बीच में यह आप देख सकते हैं यहाँ पर हैं अर्मेनिया और यह बिलकुल लिधर है इसके अजरबाइजान साथे आपको जानना चाहिए कि अर्मेनिया की capital यह रेवन है और करंसी है अर्मेनियम ट्रेम और प्रेजिडेंट है अर्मेन सर्जियान हाली में किसे विस्व बैंक IMF उच्छ सलाकार समों का सदस्य नामित किया गया है ऑप्शन आपके सामने हैं सही आंसर होगा ऑप्शन डी सो मॉन्टेक सिंग अहलुवालिया हैस रिसे पहले उसके डिप्टी चेर्मेन रह चुके हैं तो इन्हें हाली में वर्ड बैंक एंड इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड द्वारा हाई लेवल एडवाइजरी ग्रूप का मेंबर नियुक्त किया गया है और इस ग्रूप को लीड करेंगे मैरी तंगेस्टू सेला पजार बाशियोगलू और लोड निकोलस इस्टर्ण तो यह तीनों इसको लीड करेंगे हाली में 2021 के लिए परतिश्ठित CEU ओपन सोसाइटी प्रुसकार से किसे सम्मानित किया गया है ओप्शन्स आपके सामने है और सही आंसर होगा ओप्शन बी तो के के शैलजा है एस रिसेंटली बीन अवाड़ेट प्रिस्टीजियस CEU ओपन सोसाइटी प्राइज प्राइज ओट्वंटी तो CEU का मतलब है Central European University तो इसका ओपन सोसाइटी प्राइज मिला है केरल की की फोर्मर हेल्थ मिनिश्टर के के शैल जागो कि दसेवन सीन्स ओफ बिइंग अ मदर नामक पुस्तक के लेखक या लेखी का कौन है ओप्शन्स आपके सामने है और सही आंसर होगा ओप्शन दी सो ताहिरा कश्य इस दा ओथर ऑफ दबुक टाइटल्ड दसेवन सीन्स बिइंग अ मदर आगे बढ़ते हैं काईल एशिया पार्टनर्स ने एस बियाई कार्ट सेंड पेमेंट सर्विसेज में कितने प्रतिशत हिस्सेदारी बेची है ओप्शन्स आपके सामने है और सही आंसर होगा ओप्शन ए तो काईल एशिया पार्टनर्स सोल 5.1 परसेंट स्टेक इन SBI कार्ट सेंड पेमेंट सर्विसेज देखें यही पर मैं आपको बताना चाहता था कि इनका मतलब क्या होता है देखें मान लीजिए आप किसी जगह पर गई किसी मार्केट में गई आपने कुछ फूरूट्स लेकर आया हूं आपने कुछ फूरूट्स बाई कि इसका मतलब आपने स्टोग बाई किये हैं आप एक्जाट नमबर नहीं बता रहे हैं कि कितना है और अगर आप यह कहें कि आप मार्केट में गई और आप वहां से 100 फूरूट्स लेकर आये हैं 100 फूरूट्स आपने बाई किये हैं इसका मतलब आपने 100 शेर्स बाई किये है और अगर आप इस चीज को ऐसे भी तो कह सकते हैं मान लीजी आपने 5 fruit लिए हैं 100 fruits किसी market में 100 fruits थे उसमें से आपने 5 fruits लिए हैं इसका मतलब क्या हुआ आप इसको इस तरह से भी कह सकते हैं कि आपने 5% fruit लिए हैं यानि कि आपने 5% stake लिए हैं तो आप समझ गयोंगे stake का में अपने share बता रहे हैं और stock का मतलब क्या है आप आप exact unit नहीं बता रहे हैं और share का मतलब है कि आप exact unit बता रहे हैं कि 100 fruit मैंने वहां से लिए थे तो आई होप आप समझ गयोंगे आप फिर से इसको दुबारा से सुनिएगा आपको उच्छे से समझ में आ जाएगा काफी 48 million share को बेच दिया है अब यह आप मान के चलिए एक example लेते हैं यहीं पर ही मान लीजिए total share जो थे इसके यह 100 million share थे अब 100 million share मैसे इसने 48 million share जो है बेच रहा है यानि कि यह 48 million share 100 million share का 5.1% रहा होगा तो यह आगया आपका percent में stake ठीक है आई होप आप समझ गए प्रोजेक्ट Seabird किस से संबंदित है ओप्शन आपके सामने है और सही answer होगा ओप्शन B प्रोजेक्ट Seabird is related to Indian Navy जानते हैं क्यों यह question लिया गया है देखे रक्षा मंतरी राजिनाज सिंग ने करनाटक के कारवार नवल बेस को विजिट किया और प्रोजेक्ट Seabird के अंत 3 billion US dollar की लागत से भारत के West Coast पर इस्थित कारवार में 9 सेना का बेस बन रहा है साथे आपको जानना चाहिए कि Chief of the Naval Staff है Admiral Karambir Singh आगे बढ़ते हैं भारत सरकार ने किस राज्य में स्वास्त सेवाओं में सुधार के लिए विस्सू बैंक के साथ 32 million US dollar के रिंड पर हस्ताक्षर किये हैं ओप्शन्स आपके सामने हैं और सही आंसर होगा ओप्शन सी स्वास्त सेवाओं को अप्रेट करने के लिए गोवर्मेंट ओफ इंडिया ने वर्ड बैंक के साथ 32 million US dollar का लौन एक साइन किया है मिजवरम के बारे में आपको जानना चाहिए कि यहां के गवर्नर पियेस स्रीधरन पिल लई है चीफ मिनिस्टर जोरम ठंगा है और यहां की कैपिटल है आईचोल friends मिजवरम के बारे में यह चार फैक्ट आपके लिए काफी important है पहला तो यह cheer our dance यह काफी famous है कई बार exam में पुछा जाता है दूसरा है चाप्चर कूट फेस्टीवल ये फ्रेंड्स आपको कई बार एक्जाम में देखने के लिए मिलेगा इसलिए आप इसको जरूर नौट कर लीजेगा कूट का मतलब मिजोर। एशन डेवलपमेंट बैंक इसने सिक्किम के लिए अभी एक रोड अपग्रेट करने के लिए एक लोन एग्रिमेंट साइन किया है तो यह हमने हाल ही में पढ़ा था तो यह जो लोन एग्रिमेंट है यह 2.5 मिलियन युवेस्टोर गाल लोन यहां पर इंडिया ने एशन गया है ओप्शन्स आपके सामने है सही आंसर होगा ओप्शन डी ओफिशियल थीम सोंग फॉर इंडियन ओलम्पिक टीम टू टोक्यो 2020 हैस बीन कंपोस्ट एंड संग बाए पॉपुलर सिंगर मोहित चोहान तो यह मोहित चोहान यह किरन रिजीजू और यह नरेंदर बत्रा जानते हैं इसने उसके बारे में देखिए यूनियन मिनिस्टर फॉर यूथ अफेर्स एंड इस्पोर्ट्स है किरन रिजीजू इन्होंने जो भारत के लिए जो टोक्यो 2020 ओलम्पिक गेम से इसके लिए जो भारत का थीम सोंग रहेगा उसको लॉंच किया है किस दिन ओलम् की फेडरेशन के भी प्रेजडेंट है काफी इंपोर्टेंट है याद रखेगा और अब बात करते हैं जो कोश्चन है तो यह जो ऑफिशल सोंग थीम सोंग जो भारत का है टोक्यो ओलम्पिक के लिए इसको कंपोस एंड इसको गाया है मोहित चोहान ने और इसके लिरिक्स लिखे है इसके बोल जो लिखे है यह लिखे है इनकी वाइफ प्रार्तना गहलोत ने टेस्ट क्रिकेट में नंबर एक ओल राउंडर कौन बन गए हैं ओप्शन्स आपके सामने हैं सही आंसर होगा ओप्शन सी इंडियन क्रिकेटर रविंद्र जडेजा हैस बिकम नंबर वन ओल राउंडर इन टेस्ट क्रिकेट अच्छा यह आप न्यूस पेपर की हैडलाइन दे सकते हैं रविंद्र जडेजा लीफ रोक्स जैसें होलडर तो बिकम दटोप रैंक्ट टेस्ट ओल राउंडर देखे फिलाल तो न्यूस इस तरह से कि आपको मालूम चल जाएगा कि लीफ रोक का मतलब क्या है देखें लीफ रोक का मतलब होता है अपनी पोजिशन को इंप्रूव करना इस तरह के जो आपके जो फीलर्स आते हैं वो बैंक के एकजाम में हो चाहिए आपके एससी के एकजाम मे हुए मैनेजर पोस्ट को हासिल कर लिया तो आप कहें के सी ली फ्रोक्ट सेवरल ओल्डर कॉलिक्स तो गेट दा मैनेजर जोब इस तरह से यूज होता है तो रविंद्र जड़जा बन गए हैं टोप रैंक्ट ओल्राउंडर किसमें टेस्ट क्रिकेट में और जो जैसन होल्ड करने के बाद न्यूजिलेंड बन गई है नंबर वन टेस्ट टीम टोपल टोपल का मतला होता है किसी को सत्ता से हटा देना ठीक है तो यहाँ पर भारत की जो है सत्ता चल रही थी टेस्ट टीम की जो है कई टाइम से नंबर वन बना हुआ था तो इसकी सत्ता को जो है इसने इसे सक्ता से हटा दिया यानि कि जो यहां पर इसकी पोजिशन थी उससे हटा दिया उसको बोलते हैं टोपल्ड करना तो न्यूजिलेंड टोपल्ड इंडिया निम्रिखित में से किसे विदेशी कामगारों के लिए दुनिया का सबसे महंगा शेहर घुसित किया गया है और सही आंसर होगा और अप्शन डी जो अश्काबाद और अश्काबाद हैस बी नेम्ड एस तर वर्ड मोस्ट एक्सपेंसिव सिटी फोर फोरेन वर्कर्स तो देखिए जो अश्काबाद है यह तुर्कमेनिस्तान की कैपिटल है यह जो आप कंट्री देख रहे हैं यह और इन पांचों की ही कैपिटल आपके एक्जाम में पूशी जाती है कैपिटल और करंसी तो यह काफी इंपोर्टेंट होती है इसलिए आप ध्यान दिजीगा जानते इस बारे में थेकिए देखिए मरसर कोस्ट ओफ लीविंग सर्वे के अनुसार जो अश्काबाद की कैपिटल है अश्काबाद यह वर्ट की मोस्ट एक्सपेंसिव सिटी है किसके लिए फोरन वर्कर्स के लिए जो वीदेशी कामगार है उनके लिए और इसमें कहा गया है कि होंग कॉंग दूसे नंबर पर है तीसे नंबर पर है लेबनानी केपिटल बेरूत और चोथे नंबर पर अलकॉल कालता है 181 नंबर पर है कि 2021 के लिए आश्यान का अध्यक्स कौन सा देश है और सही आंसर होगा ऑप्शन डी सो ब्रुनई दारुसलम इस दा चेर ओफ आश्यान फोर 2021 देखे क्यों लिया गया है कुश्यन देखे हाली में इस्ट एस्या सम्मिट सीनियर की मीटिंग हुई है और इसमें जो है भारत की ओड़ से सेकरेटरी इस्ट रिवा गांगोली इन्होंने अटेंट किया है तो यह जो सम्मिट हुई है इसको जो चेर किया है इसकी जो अध्यक्षता की है यह की है जो पर्मानेंट सेकरेटरी है ब्रुने की एमालीन मतियो इन्होंने इसकी अध्यक्षता की है तो इसट एसीया समिट 12100 गोइब इसलिए यह कोशन लिया गया है आपको जानना चाहिए कि जो आशियान है 2021 के लिए बुरुनई इसकी जो है चेर है यानि कि इसका अध्यक्ष है और जो आशियान है 2021 इसका थीम है वी केर, वी प्रिपेर, वी प्रोसपर तो यह काफी इंपोर्टेंट है याद रखेगा जब बात हो यह आशियान की तो हमें जानना चाहिए कि आशियान का मतलब है Association of South East Asian Nations जैसा कि नाम सी पता चल रहा है जो South East Asia के जो Nations हैं उनका एक समू है और इसका जो आप कह सकते हैं जो मकसद है वो यही रहता है कि सोसल प्रोग्रेस हो कल्चरल डैवलपमेंट हो और जो एकोनमी ग्रोथ हो उसमें जो है एक्सिलरेट हो थोड़ा तेजी आए रीजिनल पीस बनी रहे इस्टेबिलिटी बनी रहे तो यही सब इसका मकसद होता है इसका मोटो है वन वीजन वन आइडेंटिटी वन कम्यूनिटी इसका सेकरेटेरियट इंडोनेशिया जगारता में साथ ही आपको जानना चाहिए कि इसकी स्थापना 8 अगस्त 1967 को बैंकोक थाइलेंड में हुई और इसी को बोलते हैं बैंकोक डिकलेरेशन अगर पूछा जाए बैंकोक डिकलेरेशन के तुरू किसकी स्थापना की गई थी तो आंसर होगा आश्यान की और इसके फाउंडिंग फादर्स कौन-कौन से नेशन रहे हैं किनोंने मिलकर इसको बनाया था इंडोनेशिया द्वारा आयोजित एक अंतर मंत्रा लई पहल हैं ओप्शन आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन बी सो टोई का थोन 2021 इस एन इंटर मिनिस्ट्रियल इनिसियेटिव और्गनाइस्ट पाई मिरिस्ट्री ओफ एजुकेशन इनोवेटिव इनोवेशन सेल देख आपको बता दें जो यह टोई का थोन 2021 है इसका ग्रेंट फिनाले चल रहा है और इसको इस ग्रेंट फिनाले का उद्गाटन किया है जो विमेन एंड चाइल्ड डेवलप्मेंट मिनिस्टर है इसमृति जूबिन इरानी ने और जो मिनिस्टर ओफ स्टेट फॉर मिनिस्टर ओफ को मरें इंड Fourier के साथ मिल और इसको और्ental करता है तो इसका मकसद यही रहता है जो यह का थोन होता है कि जो टोई हैं या फिर जो गेम ण के concept को develop करना अलग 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 तरेगे games अलग अलग तरेग जो toys होते हैं उनको जो है उनके concept को develop करना जो दिव्यांग लोग हैं उनके लिए toys बनाना वैदिक maths जो है उसको promote करना यह सब activities इसमें की जाती है अच्छा इस interaction के दुरान PM मोदी ने यह कहा है कि जो toys का जो global market है यह 100 billion dollar का है लेकिन भारत जो है इसमें केवल 1.5% ही contribute करता है तो काफी कम है और साथ इनोंने कहा है कि इंडिया जो है 80% toys जो है import करता है तो इस तरह के facts जो है आप अगर किसी PCS टाइप के exam अगर देना चाते हैं तो वहाँ पर इस तरह के facts पुछ ले जाते हैं इसलिए मैंने हाँ पर include किया है निम्ली खित में से किस ने उत्तरी छेत्रे खाद्य प्रसंस्क्रण सिखर सम्मेलन की तीसरे संसक्रण का आयोजन किया options आपके सामने है और correct answer होगा option A so CII organized the third edition of the North Zone Food Processing Summit CII का मतलब है Confederation of Indian Industry तो देखिए नरेंदर सिंग तोमर इनके पास देखिए तीन मिनिस्ट्री है एक तो Agriculture and Farmers Welfare दूसरा है Food Processing Industries तीसरा है Rural Development and पंचायती राज तो यह तीनों इनके पास हैं और इन्होंने जो है third edition of the Northern Zone Food Processing Summit इसको जो है address किया है इसको संभोधित किया है किसके द्वारा यह summit organize की गई है यह की गई है Confederation of Indian Industry CII के द्वारा CII के बारे में आपको जानना चाहिए इसका headquarters New Delhi में है और इसके प्रेजडेंट है TV नरेंदरन यह जो TV नरेंदरन है यह हाल ही में appoint हुए है इसी माई के महीने में जो है जो पिछला माई का महीना है इसमें इनकी appointment हुई है तो इसलिए यह important है CII के प्रेजडेंट है TV नरेंदरन शीर फाइनसिंग एंड लीजिंग परवैस्विक सरवत्तम प्रैक्टिसेस के मुल्यांकन करने के लिए IFSCA ने किसकी अध्धक्षता में एक समीती गटित की है ओप्शन्स आपके सामने है और सही आंसर होगा ओप्शन डी तो एक्जामीन ग्लोबल बेस्ट प्रैक्टिसेज इन शीप फाइनसिंग एंड लीजिंग IFSCA has constituted a committee under वंदना अगरवाल चेर्मेंशी तो जो आपका पहले तो यह जान लीजिए IFSCA इसका मतलब है International Financial Services Centers Authority जो Gift City है गांती नगर कुजरात में वहाँ पर यह located है तो देखिए इसमें आगे बढ़ते हैं वंदना अगरवाल ने इस committee की अधक्षता करेंगी देखिए इसमें मेन आपको क्या है आपको यह जानना चाहिए कि भारत की जो coast line है लगबग 75-100 km है और भारत में 12 major port है और 200 minor port है यह fact आपके लिए काफी important है कितने major port भारत में हैं कई बार exam में पुछ ले जाता है तो answer होगा 12 major port अभी 13 नहीं है 13 अभी बन रहा है महाराष्ट के वदावन में यह आप याद रखिएगा तो 12 major port है और 200 minor port है तो देखिए अब यह कहना है कि इतना अच्छा infrastructure होने के बाद है ना सीपिंग के लिए इतना अच्छा जो है एक्स्पोजर होने के बाद भी भारत जो है अब तक international shipping हब नहीं बन पाया है तो क्यों नहीं बन पाया है यह बताएंगी वंदनागरवाल तो इसलिए meeting यह committee बनाई गई है भारतिय नो सेना और वायू सेना ने हाल ही में अमेरिकी नो सेना केरियर स्ट्राइक ग्रूप के साथ दो दीवसी मार्ग अभ्यास शुरू किया है यानि पैसेज एक्सराइज शुरू की है जिसका नाम किस अमेरिकी राष्टपती के नाम पर रखा गया है सही आंसर होगा option D. Ronald Reagan. The Indian Navy and the Air Force recently began a two-day passage exercise with US Navy Carrier Strike Group named after US President Ronald Reagan. तो यह 40-वे President रहे हैं US के जानते हैं इस बारे में देखिये. Indian Ocean Region में Indian Navy और जो Indian Air Force है इन्होंने US Navy Carrier Strike Group जिसका नाम Ronald Reagan है. एक तरगा वैसल समझ सकते हैं आप इसको या शीप समझ सकते हैं तो इसका नाम है Roland Reagan. तो इसके साथ जो है इन्होंने एक दो दीव से पैसे exercise की है. यह किसी के भी साथ हो सकती है तो अब जो है अमेरिका के साथ इन्होंने की है. इंडियन ओशन रीजन में. तो यही पुछा गया था कि किस राष्टपती के नाम पर है जो यह इनका US Navy Carrier Strike Group है यह किस के नाम पर है तो इनके जो 40th President रहे है Ronald Reagan इनके नाम पर है. अंतराष्टिय मुक्यबाजी संग की कोच समीति के सेदस्ते के रूप में न्यूक्त होने वाली पहली भारतिय महिला कोन बनी है? सही आंसर होगा option C. So, तदंग मीनू has become the first Indian woman to be appointed as a member of the coaches committee of the International Boxing Association. तो देखे जो International Boxing Association है इसकी coaches committee यानि coach committee जो है इसकी member बनने वाली यह डॉक्टर तदंग मीनू जो के अरुना चल प्रदेश से हैं यह पहली woman बन गई है भारत की साथी दूसरी इंडियन बन गई है ठीक है दूसरी भारती है और पहली woman है जो International Boxing Association है इसकी coach committee की member यह बन गई ही है आपको जानना चाहिए International Boxing Association इसका headquarters है लुजन स्वीटर लेंड में है और इसके president है उमर क्रेम लियोव passport सेवा दिवस किस दिर मनाया जाता है options आपके सामने है और correct answer होगा option C passport सेवा दिवस is observed on June 24th क्यों मनाया जाता है 24 जून को क्योंकि 24 जून 1967 24 जून 1967 को पासपोर्ट सेवा पासपोर्ट एक्ट यह जो है इनक्ट किया गया था तो इसलिए ministry of external affairs 24 जून को passport सेवा दिवस मनाता है आपको जानना चाहिए हमारे external affairs मिस्टर है डॉक्टर एस जय संकर और minister of state for external affairs है वी मुरली धरन अंतराश्ट यह नाविक दिवस किस दिन वनाया जाता है options आपके सामने है सही answer होगा option D International Day of the Seafarer is celebrated on 25th of June और आपको जानना चाहिए इस बार इसका theme रहा है 2021 में seafarers at the core shipings future और जो इसका इस बार campaign है campaign का नाम है fair future for seafarers सेभी ने अपने take over panel का पुनर गठन किया है इसकी अध्यक्षता कोन करेगा options आपके सामने है सही answer होगा option A सो सेभी यानि Securities and Exchange Board of India has reconstituted its take over panel N.K.Soti will chair this panel जानते हैं इसके बारे में तो देखें सेभी ने एक take over panel reconstitute किया है take over panel मतलब यहां पर share market से बात की जारी है take over मतलब की merger हो गया acquisition हो गया तो उससे संबंदित जो है यहां पर inputs देने है इस panel को इस panel की अध्यक्षता करेंगे N.K.Soti और इसमें जो है एक नए member भी add किये गई है N.Winkatram इनको जो है इसमें सामिल किया है जो की डियोलाइट इंडिया के MD & CEO है तो इनको नए member इसमें सामिल किया गया है और N.K.Soti इसमें अध्यक्षता करेंगे और इनके अलावा और कौन-कौन है इसमें डेरियस कमबाता और थोमस मैथ्यू टी इस पैनल में सामिल है आपको बता दें साल 2007 में सबसे पहले इस टेक और पैनल का गठन किया गया था और तब इसकी जो चेर्मेंशिप थी वो के कर्णन के पास थी तो अब किसके पास आ गई है N.K.Soti के पास अचाहिए याद रखेगा सेभी के बारे में कई दिनों से लगातार आपको बताया जा रहा है इसकी स्थापना कब हुई थी और कौन इसके चीफ है है हैटपार्टर कहां पर है तो आप ये खुद से रिवाइस कीजिए खुद से रिकॉल कीजिएगा राष्ट्यमानसिक स्वास्ते और तंत्रिका विज्ञान संस्थान के निदेशक के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है ओप्शन आपके सामने है और सही आंसर होगा ओप्शन C तो देखे जो यह इंस्टिटूट है नेशनल इंस्टिटूट ऑफ मेंटल हेल्थ एंड नियूरो साइंसे यह बैंगलोरू करनाटक में है और इसके जो डिरेक्टर है यह बना दी गई है प्रतिमा मूर्थी किस बैंक ने आरोग्यम हेल्थ केर बिजनस लोन लूज किया है ऑप्शन्स आपके सामने है और सहीть आंसर होगा आप्शन बी अरोग्यम हेल्थ केर बिजनस लोन जानते हैं इसके बारे में तो इस्टेट बैंक आफ इंडिया ने कोरोना महामारी के बीच बारत में स्वास्त सेवा छेत्र को सहायता प्रदान करने के लिए आरोग्यम हेल्थ केर बिजनस लोन लॉंज किया है और इसके तहट अस्पताल नर्सिंग होम डाइगनोस्टिक सेंटर पैथलोजी लेब आधी को 100 करोड रुपे तक का करच उपल कार है चेर्मेन है इस भी आई के दिनेश कुमार खारा और चार मेलेजिंग डिरेक्टर हैं सी अस्विन इभाटिया स्वामी नाथन जे और अस्विन कुमार तिवारी आगे बढ़ते हैं 25 जून 2021 को स्मार्ट सिटीज मिशन अमरुत और पी एम एवाई यू की कौन सी वर्स वास अबजर्ड ओन 25 जून 2021 तो देखिए जो यह तीनों ही अर्बन रिलेटेड जो इसकीम से अर्बन मिशन्स जो हैं यह मिनिस्ट्री ओफ हाउसिंग एंड अर्बन अफेर्स द्वारा संचाली थे हैं और कौन-कौन से हैं स्मार्ट सिटीज मिशन अटल मिशन फोर रेज क्योंकि प्रदानमंद्री नरेंद्र मोदी द्वारा 25 जून 2015 को इसको लॉंच किया गया था इन तीनों इक इसक्रीम्स को लॉंच किया गया था राइटर्स इंस्टिटूट डिजिटल न्यूज रिपोर्ट 2021 के नुसार समाचारों में समगर विश्वास के इसतर पर भारत की रेंग किया है ओप्शन्स आपके सामने हैं सही आंसर होगा ओप्शन सी इंडिया इंस्टिटूट डिजिटल न्यूज रिपोर्ट 2021 देखे इस रिपोर्ट में कंट्रीज को इस हिसाब से रखा गया है कि महां की जो सिटिजन्स हैं वो अपने हां की न्यूज पर कितना विश्वास रखते हैं तो 46 कंट्रीज में से इंडिया की रेंग थर्टी फ भारत से जो रेस्पोडेंट्स हैं या भारत में जो विवर्स हैं वो केवल 38 परसेंट सी ऐसे हैं जो अपने हां की न्यूज पर ट्रस्ट करते हैं जबकि फिल्लेंड इसमें सबसे टॉप पर है यानि कि फिल्लेंड में जो हैं 65 परसेंट लोग न्यूज पर ट्रस्ट करते है News पर सात्य आपको जानना चाहिए कि Asian College of Journalism जो की Chennai में इसने Writers Institute for the study of Journalism के साथ मिलकर इस report को जारी किया है को कोलियर्स द्वारा जारी एक report के नुसार Asia Pacific में Sears 5 प्रद्योगी केंदरों में किस भारतिय सहर को इस्थान दिया गया है options आपके सामने है और सही answer होगा option D so Bengaluru has been ranked in the top 5 technology centers in Asia Pacific as a report released by Collier's देखिए report का नाम है growth engines of innovation how Asia Pacific technology hubs are reshaping regional real estate तो यह report Collier's त्वारा जारी की गई है आपको जानना चाहिए जो एक Collier's है यह एक टोरंटो कैनाडा बेस्ट investment management company है तो इसमें कहा गया है कि जो टॉप फाइफ टेकनलोजी centers है एशिया पैसिफिक में इसमें बैंगलूरू भी सामिल है और टॉप टैन के दूर बात करें तो इसमें हैदराबाद को भी इन्होंने include किया है टॉप फाइव में कौन कौन सी हैं बीजिंग संगाई बैंगलूरू शेंजेंग और सिंगापूर एस पैसिफिक देखे इस एरिया को जो भी यह पूरा एरिया आप पैसिफिक बोलते हैं जो भी कंट्रीच यहां पर आ ती साउथ एश्या इस्ट एश्या औस्ट्रेलिया और सिर्स जान दो कि यह सब डिगरेश आइग से धर स्क्टे हैं यह से पूरा रिजन जो है कि इसमें चाहिल है निमलिखित में से कौन 2 trillion dollar मुल्य की दुनिया की तीसरी company मन गई है सही answer होगा option D So Microsoft has become the world's third company to be worth 2 trillion US dollar तो दिखे Microsoft जो है ये second US company मन गई है और world की third company मन गई है जिसने 2 trillion US dollar की market capitalization हासिल की है आपको जानना चाहिए सबसे पहले 2 trillion की market capitalization साथी अरेम को इस company ने हासिल की थी और उसके बाद US-based Apple ने इसको हासिल किया था तो Apple सबसे पहली US company थी और दूसे नंबर पर है Microsoft overall Microsoft तीसे नंबर पर है जिसने ये कारणामा हासिल किया है किर्थिमान हासिल किया है Microsoft ही अगर बात करें तो इसके founders रहे हैं Bill Gates और Paul Allen CEO सत्य ने डिला है और हाली में ने chairman भी बना दिये गया है Microsoft का और headquarters है United States में सोखे से निपटने के लिए कि इन राज्यों ने अपने बीच Water for Water formula पर सहमती ज़ताई है options आपके सामने है सही answer होगा option C सो महराष्ट and कर्नाटक have agreed to a Water for Water formula between them to combat drought drought मतलब सुखा से जो सुखा होता है सुखा पढ़ जाता है जानते हैं इस question के बारे में तो देखे महराष्ट और कर्नाटक ने सुखे से निपटने के लिए Water for Water formula इस पर सहमती ज़ताई है इसके तहट जो गर्मियों के जो मंद्स होते हैं जो समर मंद्स होते हैं उसमें महराष्ट 4000 million cubic feet water release करेगा और इतना ही water जो कर्नाटक है यह अपने Almaty Dam का जो backwater है वहां से release करेगा तो इस question में आपको एक बात यह भी जानने के लिए मिली कि Almaty Dam यह कर्नाटक में है और कृष्णा रिवर पर बना हुआ इसे लाल भादरु सास्त्री डैम के नाम से भी जाना जाता है Internet and Mobile Association of India यानि IAMAI ने किस व्यक्ति को अपना अध्यक्ष न्युक तिया है options आपके सामने हैं सही answer होगा option D so Internet and Mobile Association of India यानि IAMAI has appointed Sanjay Gupta as its chairman तो देखिए यह मुंबई में इसका headquarters है Internet and Mobile Association of India का और इसने Google India Vice President and Managing Director Sanjay Gupta को अपना chairman न्युक्त किया है 2021 से 23 पिरिएड के लिए साथ ही यह जो है Amit Agarwal को succeed करेंगे साथ है आपको यह जानना चाहिए कि जो Facebook इंडिया की Vice President है और Managing Director है अजीत मोहन इनको जो यह Internet and Mobile Association of India है इसने अपना Vice Chairman न्युक्त किया है एडल्गीव Foundation और होरून इंडिया द्वारा विस्व इस्तर पर पिछली सताब्दी के सरवोच परोपकारी विक्ति का नाम किसे दिया गया है या परोपकारी विक्ति किसे बताया गया है ओप्शन्स आपके सामने हैं सही आंसर होगा ओप्शन सी जम्षेत जी टाटा हैस बीन नेम्ड दे टोप्मोस्ट फिलैंट्रोफिस्ट और लास्ट सेंचुरी गवर्बली वाई एडल्गीव फांडेशन एंड हरून इंडिया है जानते हैं इसके बारे में तो देखिए जम्षेत जी टाटा आप सभी जानते हैं की टाटा ग्रूप के founder रहे हैं तो इनको topmost philanthropist बताया गया है यानि जो परोग कारी के जो काम करते हैं इस field में जो अपना donation देते हैं तो उसमें जो है सबसे number one पर यह रही है तो 102.4 billion US dollar इन्होंने डोनेट किया था ऐसा एडल की foundation एंड हुरून इंडिया द्वारा बताया गया है साथे आपको जानना चाहिए कि दूसरे number पर रहे हैं बिल गेट्स और उनकी जो वाइफ है मैलिंडा यह देखे क्या लिखा है बिल गेट्स and his now estranged wife मैलिंडा estranged friends महां पर यूज होता है जब को काफी important है याद रखेगा तो यह दूसरे number पर है इन्होंने 74.6 billion US dollar जो है डोनेट किया है और इस लिष्ट में Warren Buffett भी है और George Soros भी है और John D. Rockefeller भी है साथी इन्होंने यह भी बता है कि जो top 50 philanthropist हैं इन्होंने 329 billion US dollar जो है डिस्टेब्यूट किये हैं या डोनेट किये हैं और इस लिष्ट में जो दूसरे इंडियन है यह है अजीम प्रेम जी इन्होंने 22 billion US dollar जो है अपना प्रोबकार के काम में लगाए है साथी आपको यह भी जानना चाहिए जो जमसेद्जी टाटा है इनके बारे में आपको important fact यह जानना चाहिए कि जो इंडिया की first prime minister रहे जवाडला नेरू इन्होंने जमसेद्जी टाटा को one man planning commission यह संग्या द टाटा तो देखिए आप देख सकते हैं जमसेद्जी टाटा पहले नमबर पर उसके बाद हैं Bill Gates and Melinda French Gates तो इस तरह से पूरी लिष्ट जारी की गई है यहां पर है Warren Buffett फिर है George Soros तो यह सभी जो है ग्रीन वाले जो है यह जो है फिलाल मतलब alive है यह सभी जीवित हैं भारत क पहला समुदरी मध्यस्ता केंद्र किस राज्य में बनाया जाएगा ओप्शन्स आपके सामने हैं और सही आंसर होगा ओप्शन C तो इंडियास फस्ट मैरिटाइम आर्बिट्रेशन सेंटर विल्ट इन गुजरात तो गुजरात के गांधी नगर में जो गिफ्ट सिटी है यहाँ पर इंडिया का फस्ट मैरिटाइम आर्बिट्रेशन सेंटर बनेगा और इसके लिए गुजरात मैरिटाइम इनिवस्टी ने इंटरनेशल फाइनेशल सर्विसें सेंटर अथारिटी के साथ हाली में एक MOU को साइन किया है आर्बिट्रेशन सेंटर का मतलब क्या होगा यानि कि जो भी जो मैरिटाइम से रिएटेड जो भी डिस्पूट से हैं जो वाद विवाद हैं समुद्र से रिलेटेड तो वो यहाँ पर सुझाई जा सकेगी उन पर यहाँ नियाए दिया जा सकेगा इसकी जरूत क्यों पड आफ अंतराष्ट्य दिवस किस दिन मनाया जाता है सही आंसर होगा option D so international day against drug abuse and illicit trafficking is observed on 26th of June और इस बार 2001 किसमें इसका theme रहा है share facts on drugs save lives साथी देखिए इस दिन जो ये day है आज एके दिन ये report भी जारी की गई है world drug report 2021 किसके द्वारा जारी की गई है United Nations office on drugs and crime UNO DC के द्वारा तो इस report में ये कहा गया है कि last year 275 million people जो है इन्होंने drug को use किया है और 36 million लोग जो है ये drug के कारण जो है कई तरह के disorder से गुजरे हैं और जो मैंने आपको बता है United Nations Office on drugs and crime तो इसका जो headquarter से ये वेना ऑस्ट्रिया में located है साथी 26 जून को एक और दिन भी मनाया जाता है United Nations International Day in support of victims of torture फ्रेंड देखे हमारे आपको मैं बता दूँ days and themes आप पढ़ सकते हैं January, February, March, April और मई इन सभी मंस के days and themes की separate video बनी हुई है तो आप playlist में जाकर उनको जरूर देखें क्योंकि आजकल हर exam में यहां से question पूछी लिया जाता है the startup wife नामक उपन्यास के लेखा क्या लेखी का कौन है options आपके सामने है और सही answer होगा option D so tahamima anam is the author of the novel titled the startup wife तो कई तरह की चीज़ इसमें बताई गई है यह novel में जो है funny है और deeply intelligent story of love है इसमें quirky है क्योंकि का मतलब होता है विचित्र unusual कोई ऐसी चीज़ जो बिल्कुल विचित्र हो strange हो तो किसके द्वार लिखी गई है तहमीमा अनाम के द्वारा important reference question उस ब्रिटिस अमेरिकी antivirus निर्माता का नाम बताई है जो हाली में बार्सिलोना जेल में मृत पाई गई options आपके सामने हैं और सही answer होगा option c so john mcafe was the british american antivirus creator who recently found dead in the barcelona jail तो देखिए यह जो थे एक british american computer programmer थे और यह दो बार जो है अमेरिकी presidential candidate जो president के लिए जो election लड़ते हैं से candidate भी रह चुके हैं और साथिया आपको यह भी जानना चाहिए 1987 में इन्होंने एक antivirus software को develop किया था और उसी के तहट macfa associates इस company को इस company कि इन्होंने आथारशिला रखी थी तो macfa नाम का जो antivirus है तो यह जो है इन्ही का है इन्ही के द्वारा यह इजात किया गया था तो यहाँ पर जो है यह income tax चोरी की वज़े से भागे हुए फिर रहे थे अमेरिका से तो तबी इनकी गिरफतारी होई और कुछ time जोल में रहने के बाद इन्होंने ऐसा कहा जा रहा है कि इन्होंने आत दिविजन अध्यक्स दक्षिनेशिया और भारत के लिए country corporate अधिकारी न्यूक्त किया है सही आंसर होगा option C so Mastercard has appointed Nikhil Sahani as its new division president South Asia and country corporate officer for India और यह परुष सिंग इनको replace करेंगे साथ यह आपको जानना चाहिए Mastercard इसके president and CEO है Michael माइबेक और executive chairman है अजे बंगा और headquarters है United States में कि हाल है में किस देश के पूर्वर राष्ट पती बैनिगनो एक्वीनो का नीधन हो गया है options आपके सामने है और सही आंसर होगा option D so Philippines former president बैनिगनो एक्वीनो पास्ट वे रिसेंट्ली फिलिपिन्स के बारे में आपको जानना चाहिए Captain Manila है currency है फिलिपिन पैसो और प्रेजिडेंट है Rodrigo Duterte तो जो यहां के प्रेजिडेंट है फिलिपिन्स के प्रेजिडेंट है और मनीला या फिर मंदल यांग में यहां पर एशन डेवलप्मेंट बैंक का headquarters भी है हाल ही में किस बासा की गीतकार पुआचल खादिर का निधन हो गया है options आपके सामने हैं सही आंसर होगा option किस लिए न्यूज में यह भी जान लेते हैं तो देखे सोरब चोधरी जो की शूटर है इन्होंने 10 मिटर एयर पिस्टल इवेंट में ब्रोंज मेडल जीता है कहाँ पर आई आई सेफ सूटिंग वर्ड कप जो की ओसी जैक क्रोईशिया में चल रहा है यहां पर तो सूटिंग से यह संबंदी थे शोरब चोधरी डिकोडिंग संकर डोक्यूमेंटरी ने टोरंटो अंतराष्टे महिला फिल्म फेस्टिवल 2021 में सर्वस्रेष्ट जीवनी फिल्म का पुरस्कार जीता यह डोक्यूमेंटरी किस पर आधारित है ओप्शन्स आपके सामने हैं काफी कन्फ्यूजिंग ओप्शन्स हैं और इसमें जो सही आंसर है यह होगा ओप्शन सी जानते हैं इस कोशन के बारे में और देखे जो यह डोक्यूमेंटरी है इसकी डिरेक्टर है दीप्ती पिले सीवन डिकोडिंग संकर जाने माने म्यूजिशियन संकर महादेवन की लाइफ एंड केरियर पर आधारित है कि स्राज हैं और और सही आंसर होगा ओप्शन सी whether to an labor यह यह स्की अर्थ ग्योंक ट्राइबल त्राइबल फार्मर्स के लिए लौंच की गई है और इस स्कीम के तहत ट्राइबल फार्मर्स को 45 kg ओफ यूरिया, 50 kg ओफ एन पीके यानि नाइट्रोजन फॉस्फोरस और पोटेशियूम और 50 kg ओफ अमोनियम सलफेट प्रवाइड कराये जाएगा और इस स्कीम के तहत 31 करोड रुपे खर्च के जाएगे गुजरात के बारे में आपको जानन 2021 में भारत में सबस्यादा FDI जिस स्टेट ने रिसीव की है वो है गुजरात साथ ही हाली में गुजरात ने इनिर्मान वेब पोर्टल और एप इसको भी लौंच किया है अन और्गनाइस्ट सेक्टर वर्कर्स के लिए साथ ही IOC यानि इंडियन ओल कोर्परेशन ने गुजरात गुजरात के साथ 24,000 करोड का MOU साइन किया है जिसके तहत IOC गुजरात में 6 पेट्रो केमिकल्स यूनिट सेट अप करेगा आगे बढ़ते हैं किस बैंक ने MOBILE B decade पर PAY YOUR CONTECT फीचर यॉइआंप और एक जो मोबायल B बैंकट कोंटेक्ट फीचर लॉंच किया है सही आणसर होगा Option D सो कोटक महिंद्रा बैंक यह ट्पिचर your contact feature on mobile banking app तो देखिए जो कोटक महिंद्रा बैंक की जो mobile banking app है इसमें इनोंने एक और फीचर एड़ किया है जिसका नाम है pay your contact तो इसके तहत यदि customer किसी को पैसे भेजना चाहता है या किसी के लिए कोई payment करना चाहता है तो इस feature के तुरू कर सकता है साथ ही आपको जानना चाहिए कि कोटक महिंद्रा बैंक इसके MD & CEO उदय कोटक है इसका headquarters मुंबई में इस्तित है साथ ही टैग दाइन है लेट्स मेक मनी सिंपल है टोक्यो 2020 ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाले पहले भारतिय तैराक कौन बने हैं options आपके सामने हैं और सही answer होगा option B so Sergeant Prakas has become the first Indian swimmer to qualify for Tokyo 2020 Olympics टोक्यो 2020 लिखा जाता है हादा कि होएंगे यह अब 2021 में पर लिखा जाता है 2020 क्योंकि 2020 में ही यह सिद्धिन होने थे तो जानते हैं इस question के बारे में देखिए साजन प्रकास ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाले पहले भारतिय तैराक मन गए हैं उन्होंने रोम में सेटे कोली ट्रोफी में पुरुचों के 200 मिटर बटरफ्लाइ वर्ग में 1 मिनट 56.38 सेकेंड का एस्टेंडर्ड समय निकादा है आपको बता दें टोक्यो लंपिक के लिए एस्टेंडर्ड समय 1 मिनट 56.48 सेकेंड से टैक्स इंस्पेक्टर विदाउट बॉर्डर्डर्स एक्स और वाई की एक संयुक्त पहल है आपको बताना है एक्स और वाई क्या है options आपके सामने है और सही answer होगा option C so tax inspectors without borders is a joint initiative of UNDP and OECD जानते हैं इसके बारे में तो देखिए tax inspectors without borders TIWP यह एक joint initiative है United Nations Development Program यानि UNDP का और Organization for Economic Cooperation and Development यानि OECD का तो यह program जो है हाल ही में भूटान में launch किया गया है और भारत को इसका partner jurisdiction बनाया गया है तो इसमें क्या करेगा भारत अपनी tax expert जो tax expertise है भारत की वह यहां पर अपनी शेयर करेगा देखिए जो program है यह मेंदी भूटान में जो tax administration है उसको मजबूत करने का कारे करेगा तो टेक्स से रिलेटेड है यह program यह आपको जानना जाहिए तो भारत इसमें मदद करेगा अगर हम बात करें UNDP के तो इसका headquarters नियू योर्क यूएस से में है और OECD इसका headquarters पेरिस फ्रांस में है बूटान के बारे में अगर बात करें तो इसको दा लेंड ऑफ थी थंडर ड्रेगन के नाम से भी जाना जाता है इसी capital थिम्पू है करंसी है यहां की बोटानीस नगल्टरम और ओफिशल लेंग्वेज है तजोंखा साथ ही आपको जानना चाहिए यहां की प्राइम मिनिश्टर लोते शेरिंग है और यहां के दुरुक ग्याल पोजानी आप एक तरह से कह सकते हैं head यह है जिग में खेशर नाम ग्याल वांग चुक समुद्री राष्ट्य समुद्री विरासत परिशर किस राज्य के लोथल शेत्र में विक्षित किया जाएगा सही आंसर होगा option c national maritime heritage complex will be developed in लोथल region of gujarat तो देखे भारत का जो भी जो maritime इतिहास रहा है या फिर समुद्र से जुड़ा जो भी इतिहास रहा है तो उसको यहां पर एक museum या फिर एक complex में दरसाया जाएगा तो उसी तरह का एक यह national maritime heritage complex बनाया जाएगा गुजरात के लोथल region में और इसके लिए जो union ministry of ports shipping and waterways है इसन इसके जो head है यह है मांसुक लक्ष्वन भाई मांडवियर और जो ministry of culture है इसके head है प्रदात सिंग पटेल और हाली में हमने क्या पढ़ा था हमने हाली में यह भी पढ़ा था कि इंडिया का first maritime arbitration center यह gift city गांधी नगर गुजरात में setup किया जाएगा तो दोनों याद रखेग नेशनल मेरी टाइम हेरिटेज कोंप्लेक्स यह भी आपका गुजरात में बनेगा और इंडिया का first maritime arbitration center यह भी आपका गुजरात में ही बनेगा हाल ही में DRDO ने उन्नत यानि enhanced pinaka rocket का सफल परिक्षण किया है यह कितने किलोमेटर की दूरी पर इस्थित लक्ष को भेड सकता है सही आंसर होगा option c recently DRDO successfully test fired enhanced pinaka rocket it can destroy targets at distance at distances up to 45 km जानते हैं इसके बारे में तो देखे defense research and development organization ने integrated test range चांदीपूर ओडीशा यहां से pinaka rockets को जो है test fire किया है इनके enhanced version को test fire किया है आपको बता दें कि यह जो पिना का है यह 45 km तक का जो लक्ष है उसको भेड सकता है साथी DRDO ने यहां पर 122 mm caliber rockets इनको भी जो है test fire किया है और इनकी जो range है यह है 40 km दे आडियों के अगर हम बात करें तो इसके chairman है जी सती श्रेडी और इसके स्थापना 1958 में की गई थी headquarters न्यू डेली में है केंद्रे मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंग ने किस राज या केंद्र सासित परदेश में मेगा कुंटल चमता वाले बीज प्रसंसकरण सही अंत्र का उधगाटन किया है उप्षन्स आपके सामने हैं सही आंसर होगा option d यूव्यान मिश्टर डॉक्टर जितेंद्र सिंग इनॉगरेटेड मेगा कुंटल कैपेसिटी सीड प्रोसेसिंग प्लांट इन जम्मू एंड कश्मीर जम्मु एंड कश्मीर के कथवा डिस्टिक में किया है मेगा कुंटल कैपिस्टी सीड प्रोसेसिंग प्लांट देखे फ्रेंड जो डॉक्टर जीतेंदर सिंगेन के पास कई सारी रिस्पॉंसिबिल्टी दी हुई है सेंटर गुर्मेंट ने एक तो यह मिनिस्टर ऑफ स्टेट फोर डेवलप्मेंट ऑफ नौर्थ इस्टर्ण रीजन यह इनके पास है रंडी तीक साजेदारी की गोशना की है ओप्शन्स आपके सामने है और सही आंसर होगा ओप्शन B So Tata Group and Airtel has announced a strategic partnership for implementing 5G networks solutions for India So Bharati Airtel जो है जो 5G networks अपना जो launch करेगी तो ये Tata Group इसमें इसकी साहता करने वाला है Bharati Airtel के बारे में आपको जानना चाहिए इसके चेर्मेन सुनिल भारती मित्तल है और MD and CEO India and South Asia के लिए है गोपाल विट्टल और इसका Headquarters New Delhi में है Tata Group के बारे में आपको जानना चाहिए Chairman N. चंद्रशेकरन है और Headquarters Mumbai में है NSTC और निमलिखित में से किस ने Digital Skills Champions प्रोग्राम लोंच किया है सही आंसर होगा Option C NSTC and WhatsApp Has launched Digital Skills Champions प्रोग्राम NSTC इसकी full form important है National Skills Development Corporation तो इसने WhatsApp के साथ मिलकर Digital Skills Champions प्रोग्राम इसको लोंच किया है जो ये प्रोग्राम है Digital Skills Champions प्रोग्राम इसका मकसर है कि जो Indian Youth है जो भारती यूवा है उसको इस तरह के Digital Skills दिये जाएं कि ताकि वो अपने लिए Employment जो है ढूंड सके आपको जानना चाहिए NSTC इसका Headquarters New Delhi में है और इसके MD and CEO Manish Kumar है और इसके Chairman A.M. Naik है साथी WhatsApp जिसका Headquarters USA में है इसके Head है Will Kathar शुक्ष्म लगू और मध्यम आकार उद्यम दिवस किस दिन मनाया जाता है सही आंसर होगा Option D So Micro, Small and Medium Sized Enterprises Day is observed on 27th of June और इस बार 2021 में इसका Theme रहा है MSME 2021 MSME 2021 Key to an Inclusive and Sustainable Recovery यह फ्रेंस 27 है आपर यह याद रखिएगा यह 26 नहीं है जो हमारे PDF पायर्स है उनके लिए इसको करेक्ट कर देंगे ठीक है यह 27 है Micro, Small and Medium Sized Enterprises Day यह 27 को मनाया जाता है चमा चाहूंगा इस एरर के लिए और इसका Theme है इस बार MSME 2021 Key to an Inclusive and Sustainable Recovery किस हवाई अड्डे ने सेवा की गुणवत्ता के लिए वैस्विक पुरुषकार जीता है ओप्शन आपके सामने है और सही आंसर होगा ओप्शन B So, Cochin International Airport has won a Global Award for Quality of Services So, Cochin International Airport जो की केरल में है इसने Airport Council International Director General's Role of Excellence Owner यह जीता है किसलिए Airport Service Quality के लिए आपको जानना चाहिए Airport Council International इसके डारेक्टर जनरल रूइस फैलिपे D. ओलिविरा है और इसका जो हैटकॉाटर से ही मौंट्रियल कैनाडा में है फिच रेटिंग्स ने किस कंपनी की रेटिंग को भारत की सोवरेन रेटिंग से एक पायदान ऊपर BBB में अपग्रेट किया है ओप्शन्स आपके सामने हैं और सही आंसर होगा ओप्शन D So which rating has upgraded Reliance Industries Limited's rating to BBB one notch above India's sovereign rating देखेए जो BBB rating होता है अब यह क्या बताते हैं किसी भी company को जब यह rate करते हैं तो उसका बताते हैं उस company का profile क्या है कई sources से उसके जो है data को निकाला जाता है फिर किस तरह से उसका customer relation है किस तरह से उसका management है किस तरह की health है उस पूरी company की क्या वो सही दिसा में जा रही है वहाँ पर invest करना सही है यह सभी चीजे जो है एक इन सभी को केंदर में रखते हुए इस तरह की rating दी जाती है मान लीजे कि जैसे आप किसी किसी संस्था में donate करना चाते हैं तो पहले आप यह जाचेंगे ना कि वह संस्था जो है legal है कि नहीं है कोई फटजी वाड़ा तो नहीं है तो बस यही सेम concept यहां पर है किसी company में करना चाते है तो customer को एक assurance मिल जाता है उसकी इस तरह की rating देखकर यह जो फिच जो अपनी rating प्रोवाइट कराता है यह BBB हो गया या फिर AA rating हो गया तो इससे पता चल जाता है कि उस company जो है health system कैसा है और किस तरह की वह company है customers के लिए कैसी company है investment के लिए कैसी company है तो यहां पर जो फिच ratings है इसने Reliance Industries Limited को BBB यह rating दी है इससे पहले BBB negative थी और पर ही आ गई है क्योंकि इंडिया की जो rating है यह बी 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 निगेटिव साथ यह आपको जानना चाहिए BBB इसका मतलब है Better Business Bureau Reliance Industries Limited की बात करें तो chairman and managing director Mukesh Ambani है और motto है इसका growth is life headquarters मुंबई में ही है कि नेक्ष्ट कोश्चन है मारे पास इट्स वंडर्फुल लाइफ रोड्स टू हैपिनेस नामक पुस्तक के लेखक कोन है और सही आंसर होगा ऑप्शन सी सो रस्किन बॉंड इस ता ओधर ऑफ ता पुक टाइटर्ड इट्स वंडर्फुल लाइफ रोड्स टू हैपिनेस माइब थ Bri Expresskrit ने जाती lahm dels रस्कीन बॉंड ने जो लिखी हो चैतरब पगत ने लिखी हों अमरत सैनने लिकिए ओंठिक ऐतो यह सब आपको जats enough अरु ने लिख हो यह सभी बुक्स पूछ ले जाती है और आपको जानना चैये जो रसकिन बॉंड है इनको 1992 में साहित अकेडमी ओवर्ड ही मिला था किस नोवेल के लिए जो इनका एक इंगलिस में नोवेल है और 1999 में इनको पदमश्री से भी सम्मानित किया जा चुका है अभिशेक वर्मा किस खेल से जुड़े हुए है ओप्शन्स आपके सामने है और सही आंसर होगा ओप्शन B तो अभिशेक वर्मा इस एसोशेटेट विद आर्चरी तो देखे अभिशेक वर्मा ने क्या किया है आर्चरी वर्ड कप स्टेज 3 जो की परिस फ्रांस में हो रहा है यहां पर इनोंने गोल्ड मेटल जीता है और अमेरिका की क्रिस शॉफ को इनोंने फाइनल में हराया है तो यह जो अभिशेक वर्मा क्या है तीरंदाज है सभी क्रिकेट प्रारूपों में परदारपन करने वाली सबसे कम उम्र की भारती क्रिकेटर कोन बनी ओप्शन्स आपके सामने है और सही आंसर होगा ओप्शन C So, Sephali Verma became the youngest Indian Cricketer to make debut across all cricket formats तो देखिए हरियाणा से आती है Sephali Verma और यह youngest Indian Cricketer बनी है यानि कि ज़ी वो men's cricket about how, या फिर women's cricket की बात हो तो जो भी तीनों प्रारूप है ODI है, Monday International T20 है और Test Cricket है इसमें यह youngest Indian Cricketer बनी है जो तीनों format खेलने वाली जो है player मनी है तो इनकी जो एज है 17 years, 150 days है और अगर हम overall बात करें पूरे वर्ड में तो पूरे वर्ड में ये 5th youngest क्रिकेटर है जिन्होंने ये किरतिमान हासिल किया है और सबसे पहले नंबर पर क्यों है जो सबसे कम उम्र में जिन्होंने परदारपण किया था globally तो ये हैं अफगानिस्तान के मुझीव उर्ड रहमान तो 17 years, 78 days में इन्होंने परदारपण किया था तीनों ही formats में आगे बढ़ते हैं परदानमंत्री नरेंदर मोदी ने किस इस्थान पर जैन गार्डन और काईजन अकादमी का उतखाटन किया ओप्शन्स आपके सामने है और सही answer होगा option D प्राइमिनिस्टर नरेंदर मोदी इन्होगरेटेड जैन गार्डन और काईजन अकेडमी एट एहमदाबाद गुजरात तो एहमदाबाद गुजरात में परदानमंत्री नरेंदर मोदी ने जैन गार्डन और काईजन अकेडमी का उतखाटन किया है आपको बता दें, जैन गार्डन यानि की एक तरह का आप इसको Japanese rogue gardens कह सकते हैं, जैसा ही चंडिगड में rogue garden है, और ये देखिए दोनों ही का जो उद्गार्डन किया है, तो इससे क्या होता है, इंडिया और जापान, इन दोनों की जो relationship है, जो friendship है, उसको और मजबूत करने का क काईजन, इसका मतलब होता है, change for the better, और continuous improvement, तो ये एक Japanese business philosophy है, जिसके तरह कोई भी system या organization की efficiency बढ़ा सकते हैं, और employees की जो productivity है, उसको भी बढ़ाय जा सकता है, का सुभारम किस ने किया, options आपके सामने हैं, और सही answer होगा, option D, so, रवी संकर परसाद launched ITAT-Eद्वार, an e-filing portal of income tax appellate tribunal, तो देखिए रवी संकर परसाद, इनके पास कौन-कौन से ministry है, तो ministry for law and justice, ministry of communication and ministry of electronics and IT, ये तीनों ये आपको जानने चाहिए, कि चर्चा में चले आ रहे हैं ये, और तो इन्होंने जो है, income tax appellate tribunal, ITAT-Eद्वार, इस portal को launch किया है, तो इसके तुरू जो भी संबंदित organization हैं या parties हैं, तो वो जो है, अपनी जो appeals हैं, या फिर documents हैं उनकी और कोई application है, तो उसको electronically file कर सकते हैं, साथ ये आपको जानना चाहिए, कि जो ये ITAT है, income tax appellate tribunal, इसके प्रेजडेंट है, justice p.p. भट, मात्र किशोर और बच्पन के मोटापे की रोग थाम पर राष्टे सम्मेलन किसके द्वारा आविजित किया गया है, options आपके सामने हैं, सही answer होगा, option C, So, National Convention on Prevention of Maternal, Adolescent and Childhood Obesity is convened by Niti Aayog, तो Niti Aayog के जो member है, Dr. V.K. Paul, इनके chairmanship में, ये जो आप एक meet कह सकते हैं, इसको conven किया गया है, साथ ही इसमें जो co-chairmanship है, ये की गई डोक्टर आर हेमलता के द्वारा, जो की director है, National Institute of Nutrition, friends, काफी important है, कई बार exam में पूछा गया है, National Institute of Nutrition, कहाँ पर इस्तित है, इसको आप याद रखेगा, ये है, है है, हैदराबाद तिलंगा ना में, बात करें नीती Aayog की, तो chairperson नरेंदर मोदी है, परदान मंतरीच के chairperson होते हैं, vice chairperson डोक्टर राजीव कुमार है, full-time members तीन है, एक तो डोक्टर V.K. सराशुत, साशी नरेंदर सिंग तोमर, जो की agriculture minister है, rural development minister है, और पंचाइदी राज minister है, सुशीला देवी किस खेल से संबंदित है, ओप्शन साब के सामने है, सही answer होगा, option A, सुशीला देवी is associated with judo, तो देखिए, इंडियन judo का सुशेला देवी, इन्होंने जो है, टोक्ट्यो ओलम्पिक्स के लिए continental quota के थुरू qualify कर लिया है, और ये 48 kg category में compete करती है, S&P Global Ratings ने चालू वित्वर्ष के लिए भारत के विकास अनुमान को 11 पर्तिशत से गटा कर कितना पर्तिशत कर दिया है, options आपके सामने है, और सही answer होगा, option D, S&P Global Ratings cut India's growth forecast for the current fiscal to 9.5% from 11% earlier, तो देखिए fiscal year 22, जब इस तरह से लिखा होता है na F5 22, इसका मतलब है 21-22 की बात की जा रही है, अगर लिखा हो F5 23, यानि कि 22-23 की बात की जा रही है, तो 9.5% इन्होंने कहा है कि रहेगी, क्योंकि जो COVID की second wave है, इसकी वज़े से कई सारी agencies ने भारत की जो GDP forecast है, उसको जो है थोड़ा कम कर दिया है, साथी नोंने एक आय कि जो fiscal year 23 है, यानि कि 2022-23 का जो है, इसके लिए 7.8% भारती GDP growth रहने वाली है, केंद्रे वित्य और Corporate मामलुही मंत्री निर्मला सीतारमन ने हाल ही में किस संगठन द्वारा आयोजीत Global Investors Roundtable में भाग लिया, ओप्शन आपके सामने हैं और सही आंसर होगा, ओप्शन B, So, the Union Minister for Finance and Corporate Affairs निर्मला सीतारमन recently participated in the Global Investors Roundtable organized by USISPF, तो USISPF का मतलब है US-India Strategic Partnership Forum, तो इन्होंने जो है Global Investors Roundtable इसको organize किया और इसको निर्मला सीतारमन ने इसमें participate भी किया है, देखे जो यह USISPF है, यह क्या करता है, इंडिया और US के बीच में जो bilateral और strategic partnership है, इसको मजबूत करने का कारे करता है, क्योंकि दोनों देशों के भी जो भी economic related issues हैं, और entrepreneurship है, employment creation है, innovation है, इन सभी के उपर यह कारे करता है, और समय समय पर इन से सम्मद्निद meeting organize करता रहता है, निमलिकित में से कौन अंतराष्टिय सोरगडबंदन framework समझोते को ratify करने वाला पहला देश बन गया है, options आपके सामने हैं, सही answer होगा, option C, so Denmark has become the first country to ratify International Solar Alliance framework agreement, जानते हैं इसके बारे में, तो देखिए, इस बार क्या हुआ था, 8 जनवरी 2021 को इसमें amendment किया गया था, amendment कई तरह से किये गए थे, मतलब कई सारी clauses में add की गए थी, जिनमें ये था कि जो International Solar Alliance है, इसको जो है, पूरे सभी देशों के लिए इसको open कर दे जाता है, तो उसके बाद से Denmark जो है, उद्देश्य ऐसे देश जो आंसिक तोर पर करकरेखा और मकररेखा के मार्ग में पढ़ते हैं, इनको एक मंच पढ़ लाना है, जो Renewable Energy और Green Energy का समर्थन करते हों, तो इसमें जो है, फ्रांस की और से भी काफी funding दी जाती है उन countries को, जो की solar power plants वगएरा अपने हां लगाना चाते हैं, बात करेंगर हम International Solar Alliance की, तो इसका headquarters Guru Ram Haryana में है, और इसके director general Ajay Mathur है, अगर हम Denmark की बात करें, तो इसकी capital Copenhagen है, और currency है Danish Krone, नेमली की तुमें से कौन अपने energy compact लक्षों की घोशना करने वाली भारत की पहली उड़जा company बन गई है, सही answer होगा option C, so NTPC has become the first energy company in India to declare its energy compact goals, तो NTPC Limited जो की इंडिया की largest power generating company है और Ministry of Power के अंतर गताती है, तो इसने जो है United Nations High Level Dialogue on Energy, इसके तहत अपने energy compact goals को declare किया है, तो किस तरह के goals इसने declare किये हैं, इसने कहाई कि 2032 तक हम 60 GW renewable energy capacity install करेंगे, साथी 2032 तक जो मारा net energy intensity है, इसको हम 10% से reduce करेंगे, साथी आपको जानना चाहिए, NTPC के chairman and managing director गुर्दीप सिंग है, और इसका headquarters New Delhi में है, अंतराश्टिय स्रम संगठन ILO के सासी निकाय का अध्यक्ष कोन सा देश है, options आपके सामने है, सही answer होगा option C, So Sweden is the current chair of governing body of international labor organization, देखे किस वज़े से यह news में है, यह QMCQA बनाये गया है, India's term at chairperson of governing body of international labor organization comes to an end, तो जानते हैं देखे क्या मतलब है, देखे, जो ministry of labor and employment है, इसकी जो secretary है, अपूर विचंद्र, तो यह अब तक जो international labor organization ILO है, इसके governing body के अध्यक्ष के रूप में कारे कर रहे थे, अक्तुबर 2020 से और अब जून 2021 में का कारे कालिये समाप्थ हो गया है, अब इन्होंने यह responsibility जो Sweden की जो permanent representative हैं, United Nations के office में, जेनेवा में, एना जार्ट फेल्ड, इनको यह responsibility देती है, बात करेंट्स ILO की, तो यहां से question आपके exam में पूछ ले जाता है, International Labor Organization, पूछा जाता है कि इसके जो स्थापना है, यह किस वर्स हुई थी, तो 1919 में हुई थी, क्योंकि देखे, काफी पुराना organization है, ठीक है, तो इसके लिए यह पूछ ले जाते हैं, 1919 में, Director General Guy Rider है, और members हैं इसके 187, साधी headquarters इसका जेनेवा, Switzerland में है, किस IIT ने oxygen उत्पाधन सही अंत्रों के परबंदन पर एक online पाठ्टेक्रम शुरू किया है, options आपके सामने हैं, सही answer होगा option B, so IIT कानपुर्ण ने एक प्रोग्राम लॉंच किया है, निम्रिकित में से किस ने EPGS platform लॉंच किया, options आपके सामने हैं, सही answer होगा option A, so LIC has launched EPGS platform, काफी important question है, banking और SSC, जो भी एक्जाम है, सब के लिए ये काफी important question है, तो देखिए, LIC of India ने एक नया centralized web-based IT platform, अपने group business operations के लिए लॉंच किया है, और इसका नाम है EPGS, और देखिए, जो LIC के chairman है, MR कुमार, तो इन्होंने इसको integrate किया है, कहाँ पर, जो मुंबई में इनका जो central office है, योगाक शेमा, यहाँ पर, योगाक शेमा, तो यहाँ पर इसको integrate किया है, तो याद रखेगा, chairman कोने MR कुमार, और देखिए, तो इस portal के through, जो पहली receipt निकल कर आई है, वो इन्होंने सोपी है, IDBI bank के managing director and CEO राकेश शर्मा को, आपको जानना चाहिए, IDBI bank, यह LIC की ही एक subsidiary firm है, LIC के अगर हम बात करें, तो 1 सितंबर 1956 को इसकी स्थापना की गई थी, और आपके exam में, चाहे SSC में तो कई बार पुछा गया है यह question, जो इसका slogan है, पहले तो यही पूछा जाता है, कि slogan किस organization का है, योगक्षिमम व्या मेहम, जिसका मतलब, यह इसका मतलब होता है, तो यह LIC का slogan है, दूसरा question यह पूछा जाता है, कि यह कहां से लिया गया है, तो यह भगवत कीता के 9th chapter से लिया गया है, question options में आ जाता है, कि क्या रिगवेट से लिया गया है, या भगवत कीता से लिया गया है, तो इस तरह से question बन जाता है, और पूछा भी गया है, तो याद रखेगा आप इस चीज़ को किस IIT ने स्टार्टप और जोखिम वित्त पोशन पर एक सोध केंद्र सुरू किया है ओप्शन्स आपके सामने हैं सही आंसर होगा ओप्शन भी So IIT मदरास has launched a research center on startups and risk financing तो देखें इस center का नाम क्या है Center for research on startups and risk financing Crest तो ये launch किया है IIT मदरास में Cabinet ने कर यानि की tax सूचनाओ के आदान परदान के लिए भारत और किस देश की बीच एक समझोते को मंजूरी दी है Options आपके सामने हैं और सही answer होगा Option D So the Cabinet approved an agreement between India and St. Vincent and the Grenadines for the exchange of tax information So the tax information यानि की एक दूसरे country के बीच में जो भी tax related मुद्दे जो है तो उससे related information एक दोनों के बीच में जो है share किये जा सकते हैं क्योंकि इससे पहले इंडिया और इस जो ये St. Vincent and the Grenadines ये है इनके बीच में ऐसा agreement नहीं था साथे आपको जानना चाहिए जो ये St. Vincent and the Grenadines है ये एक Caribbean Sea में आइलेंड कंट्री है और इसी capital किंग्स टाउन है और यहां की करंसी है Eastern Caribbean डॉलर ये आप देख सकते हैं Caribbean Sea में है Tata, the global corporation that built Indian capitalism नामक पुस्तक के लेखा कौन है Options आपके सामने है सही आंसर होगा Option D So, Tata, the global corporation that built Indian capitalism इसके उतर है Mirshia Riano काफी important book है आपके exam point of view से Australian Grand Prix किसने जीता सही आंसर होगा Option D So, Max, what's happened Won the Australian Grand Prix तो देखे Red Bull के लिए जो है कार रेसिंग में पार्टिस्पेट करते हैं और Belgium के हैं तो इन्होंने जीता है Australian Grand Prix जो की Austria Vienna में आयुचित किया गया भारत के Attorney General कौन है Options आपके सामने है और सही आंसर होगा Option C So, KK Venu Gopal Is the Attorney General of India किसलिए ये question लिया गया है देखे Government of India ने Attorney General KK Venu Gopal को फिर से एक साल के लिए reappoint किया है तो ये senior advocate है और 1 जुलाई से इनका फिर से एक साल का कारेकाल शुरू हो जाएगा यानि 2022 जुलाई तक ये इस पत पर रहेंगे साथे आपको जानना चाहिए कि 1 जुलाई 2017 से ये इस पत पर काविज है और ये 15th Attorney General of India है साथे आपको भी जानना चाहिए कि जो Attorney General होते हैं ये इंडिया के highest law officer होते हैं ऐसा कहा गया है Article 76 में तो Central Government के ओर से जो भी cases होते हैं Supreme Court में मान लीजिए तो उनको जो है जो Attorney General होते हैं ये ही देखते हैं जैसे आधार से related case चल रहे हैं कस्मीर से related cases चल रहे हैं तो उसको Attorney General of India ही handle करते हैं साथे आपको जानना चाहिए Attorney General of India का कोई भी fixed term यानि की fixed कारेकाल नहीं होता है और साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि जो Solicitor General तुशार महता है ये जुलाई 2020 में इनका भी कारेकाल Government of India ने 3 साल के लिए बढ़ा दिया था तो ये आपको मैंने आपर एक extra fact बता है ताकि आप फिर से इसको recall कर सके आई होप आप समझ गए होंगे Attorney General के बारे में आगे बढ़ते हैं आगामी ICC T20 विश्व कप जो मोल रूप से भारत में आयोजित होने वाला था कि मेजबानी BCCI द्वारा UAE और किस अन्य देश को दी गई है options आपके सामने हैं और correct answer होगा option B The forthcoming ICC T20 World Cup originally scheduled to be hosted in India is set to be hosted by BCI BCCI in UAE and Oman जानते इस news के बारे में तो देखिए BCCI यानि Board of Control for Cricket in India इसने कहा है कि भारत T20 World Cup को host नहीं करेगा चुकि जो COVID की third wave की जो संभावना है बताई जा रही है उसकी वज़े से फैसला लिया गया है और कहा है कि अब जो T20 World Cup है ये October से November की विंडो में UAE और Oman में host किये जाएंगे Oman जहां पर qualifiers match host करेगा वही पर जो main group matches हैं ये UAE में खेले जाएंगे साथे आपको चानना चाहिए कि BCCI के प्रेजिडेंट है पूर्व भारतिय कैप्टन और क्रिकेटर सुरब गाउगुली और सेक्रेटरी है जे शाह और हैड़कॉर्टर से मुंबई महरास्टर में आगे बढ़ते हैं बारत का पहला स्वदेशी विमान वाहक पोथ किस CPR में निर्माना धीन है ओप्शन्स आपके सामने है और सही आंसर होगा ओप्शन C इंडिया's first indigenous aircraft carrier is under construction at कोचिन सिप्यार लिमिटेड जानते हैं इस कोशिन के बारे में तो देखें डिफेंस मिनिस्टर रायनाथ सिंग ने हाली में कोचिन सिप्यार लिमिटेड जो की कोची केरल में है यहाँ पर विजिट किया क्यों कि यहाँ पर बन रहा है भारत का पहला यह अगले साल सर्विस में कमिशन कर दिया जाएगा यानि include कर दिया जाएगा हाल ही में DRDO द्वारा किस नई PD की परमानु सक्षम बैलिस्टिक मिसाइल का परिक्षन किया गया है ओप्शन्स आपके सामने हैं सही आंसर होगा option C so Agni P which is the new generation nuclear capable ballistic missile was recently tested by DRDO जानतें इसके बारे में तो देखिए Agni P यानि की Agni Prime तो यह एक new generation nuclear capable ballistic missile है जिसको उडिसा यानि बालासोर उडिसा के Dr. APJ अब्दुलकलाम आईलेंड यहां से DRDO द्वारा इसको टेस्ट किया गया है तो याद रखेगा Dr. APJ अब्दुलकलाम आईले ओडिसा में है साथ है आपको जानना चाहिए अगनी क्लास की जो missiles है जो अगनी missiles है उसका एक advanced variant आप कह सकते हैं अगनी P या अगनी प्राइम और इसकी जो range है यह 1000 से 2000 km के बीच में है साथ है आपको जानना चाहिए हाल ही में DRDO ने निर्भय नाम की एक subsonic cruise missile इसको भी जो है test fired किया है और इसकी जो strike range है यह 1500 km है इसको भी जो integrated test range चांदीपूर उडिसा के बाला सोर में है यहीं से इसको test fire किया गया है सभी राज्यों में कौन सा राज्य smart city awards 2020 में शीर्ज पर है ओप्शन्स आपके सामने हैं सही आंसर होगा option B among all states उत्तरप्रदेश topped smart city awards 2020 जानते हैं इस news के बारे में तो देखे ministry of housing and urban affairs इसने इंडिया smart cities awards contest 2020 इसके results जो है जारी किये हैं और इसे बताया गया है कि अगर हम राज्यों की बात करें तो राज्यों में जो टॉप का जो smart city mission project जो सबसे अच्छा जिसने implement किया है वो है उत्तरप्रदेश दूसे नंबर पर है मध्यपरदेश और तीसे नंबर पर है तमिलाडू तो इस रूपोर्ट में बताया गया है कि उत्तरप्रदेश ने जो है बात करें तो इंदोर और सूरत इन दोनों को ही jointly winner बताया गया है और चंडिगड को जो है first rank पर रखा गया है अगर हम union territories की बात करें और भी देखिए इसमें कई सारी categories हैं तो वो काफी सारी हैं तो उसकी जो PDF है हम आपको टेलिग्राम पर provide करा देंगे आप टेलिग्राम ज वरोद्रा तो यह जो है integrated command and control centers इसका जो sustainable business model है इसमें इनोंने top rank हासिल की है निम्रिखित में से किसे brand finance द्वारा इसमें सबसे strongest hotel brand का दर्जा दिया गया है options आपके सामने हैं और सही answer होगा option A so Taj has been rated the strongest hotel brand in the world by brand finance जानते हैं इस question के बारे में तो देखिए brand finance ने एक report जारी की है hotels 50 2021 इस नाम की report है तो इसने बताया गया है जो भारत का जो ताज है यह strongest hotel brand है in the world तो काफी proud moment है साथी आप यह देख सकते हैं top 5 की ताज है पहले नंबर पर इंडिया से फिर है Premier Inn United Kingdom से फिर है Malia Hotels International Spain फिर है NH Hotel Group Spain फिर है Sangrela Hotels and Resorts Hong Kong किस Antrix Agency ने पहले विकलांग Antrix यात्री को न्यूक्त करने का नेड़ने लिया है options आपके सामने हैं सही answer होगा option a so ESA Space Agency has decided to hire first disabled astronaut ESA का मतलब है European Space Agency तो इसने decide किया है कि जो इनका 22 member space program है इसमें ये अब एक disabled astronaut को भी सामिल करेंगे आपको जानना चाहिए जो European Space Agency है इसके head है Joseph Ashubashir और इसका headquarters European Space Agency का Paris France में है अफरिका और यूरोप में नोसैनिक अभ्याज के लिए किस नोसैनिक जहाज को तैनात किया गया है options आपके सामने हैं सही answer होगा option a इसको सितंबर 2021 के अंतर तक जो है अफरिका और यूरोप इन सभी एरियास में ये विजिट करेगी क्यों करेगी इसका परपस भी जान लेते हैं देखिए पहले तो यह बात है कि कहां कहां से जाएगी गल्फ ओफ एडेन, रेट सी, स्वेज कैनाल, मेडिटेरियन सी, नोर्थ सी, बैल्टिक सी तो इन सभी से गुजरते हुए ये अब पहुचेगी अफरिका और यूरोप में जिबोती में इजिप्ट, इटली, फ्रांस, यूके, रशिया, नेदरलेंड्स, मोरोको, आर्क्रि की जो कंट्रिज हैं, स्वेजर्ण, नोर्वे, यहां सभी को विजिट करेंगी, अच्छा, साथी भारत की जो एक्सराइज कोंकन है, जो यूके की जो नेवी है, इसके साथ जो होती है, इसमें भी है पार्टिसिपेट करगा, साथी एक्सराइज वरुन जो है, फ्रेंच-न रखना चाहिए सचिन तेंदुलगर के बाद 22 साल अंतराश्टे क्रिकेट खेलने वाली केवल दूसरी क्रिकेटर कौन बन गई हैं ओप्शन्स आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन ए सो मिथाली राज हैस बिकम ओनली दा सेकेंड क्रिकेटर आफ्टर सचिन तेंदुलगर टूपले 22 इयर्स ओफ वन डे इंटरनेशनल क्रिकेट जानते हैं इसके बारे में तो देखिए मिथाली राज आप जानते हैं भारते कैप्टन है विमन क्रिकेट की तो यह जो हैं सचिन तेंदुलगर के बाद केवल दूसरे क्रिकेटर बन गई हैं जो जिन्होंने 22 साल तक वन डे इंटरनेशनल क्रिकेट खेला है यानि लिमिट 22 साल 91 दिन का रहा है 22 years 91 days का रहा है और अगर हम बात करें मिथाली राज की तो इन्होंने अपना सबसे पहला मैच आइलनेट के खिला था कब खिला था 26 जून 1999 को तो देखिए अब तक क्रिकेट खेल रही हैं और इस तरह का क्रिकेट खेलने के लिए आपकी हेल्थ जो है का और साथ ही आपको बता दें कि अब तक किसी भी विवन क्रिकेटर ने जिसने 6000 ओडियाई रंद जो हैं बनाए हैं वो मिथाली राजी है नियाए मुर्ती रवी विजय कुमार मालीमत को किस उच्च नियालाय के कारेवाहक मुख्य नियादीश के रूप में नियुक्त किया गया है ओप्शन आपके सामने हैं सही आंसर होगा ओप्शन डी तो देखें हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के एक्टिंग चीफ जस्टिस के रूप में नियुक्त किया गया है जस्टिस रभी विजय कुमार मालीमत को यहां पर आप देख भी सकते हैं नोटिफिक्शन प्रेजिडेंट द्वारा इनको एपोइंट किया गया है आर्टिकल 223 इस रिलेट टू एक्टिंग चीफ जस्टिस यानि कि यह पत खाली हो जाता है चीफ जस्टिस का कोई पत खाली हो जाए और उसके लिए कोई आप जो है टेम्टरेरी रूप से आप किसी को महाँ पर नियुक्त कर दें ठीक है तो उसको बोलते हैं एक्टिंग ची हाई कोर्ड में जो जच ट्रांसफर करते हैं उसको बोलते हैं आर्टिकल 222 नियायमूर्थी मुनिश्वर नात्मंदारी को किस उच्च नयाले के कार्यवाग मुख्य नायदेश की रूप में नियुक्त किया गया है ओप्शन साब के सामने हैं सही आंसर होगा ओप्शन डी जस्टिस मुनिश्वर नात्मंदारी एस बिन अपॉइंटेड एस दा एक्टिंग चीफ जस्टिस ओफ अलाबाद हाई कोर्ट तो अलाबाद हाई कोर्ट के एक्टिंग चीफ जस्टिस बनाए गए हैं जस्टिस मुनिश्वर नात्मंदारी और यह जस्टिस संजे यादव को सक्सीट करेंगे जो जस्टिस संजे यादव है यह रिटायर हो चुके हैं आपको बता दे कि अब तक की हाई कोट की हिस्ट्री का सबसे सोर्टेस्ट टैन्योर रहा है जस्टिस संजे यादव का यह केवल 15 दिन के लिए ही एलाबाद हाई कोट के चीफ जस्टिस बने थे ठ 15 देज का यह भी आपके लिए इंपोर्ट है यह देख सकते हैं पंदरा दिन का ही रहा इलाबाद हाई कोट के चीफ चस्टिस संजे यादव का कारेकाल इतिहास में पहले बार गुआ ऐसा नेक्ट ऊप्शन है मरे पास WWF इंडिया में फोरेस्ट फ्रंट लाइन हीरोस के राजदूत के रूप में किसे नामीत किया गया है ओप्शन्स आपके सामने हैं सही आंसर होगा ओप्शन सी सो उपासना कामी नेनी हैस बीन नेम्ड एस ता अमबैस्टर ओफ फोरेस्ट फ्र सुपरिश्टार हैं रामचरण उनकी वाइफ हैं है कि 2021 मलोर का चैंपियंशिप में एक अलगा खिताब किसने जीता है ओप्शन्स आपके सामने हैं और सही आंसर होगा ओप्शन डी सो डैनिल मेडवेदेव वोन दा सिंगल्स टाइटल एड़ ट्वंटिवन मलोर का चैंप जो कि यूएस के हैं इनको हराया है सिंगल्स टाइटल में और डबल्स की बात करें तो डबल्स कौन जीते हैं सिमोने बॉलेली और मैक्सिमो गोण जालिज इन्होंने जीता है डबल्स टाइटल सांखी की दीवस किस दिन मनाया जाता है? उप्शन आपके सामने हैं सही आंसर होगा ऑप्शन D तो देखिए 29 जून को मना जाता है सांखिय की दीवस किस ने मना जाता है क्योंकि इस दिन प्रोफेसर पीसी महाला नोबीस इनकी बड़्थ एनिवर्सरी होती है आपको बता दें इस बार तो हो जारी किस में जो थीम रहा है सांखिय की दीवस का ये है सस्टेनेबल डेलपमेंट कोल यानि SDG सेकेंड एंड हंगर एचिव फूर्ड सिक्योरिटी एंड इंप्रूब्ड नूट्रिशन एंड प्रोमोड सस्टेनेबल अक्रिकल्चर आपको बता दें Ministry of Statistics and Program Implementation इसके जो head है यानि जो इसमें Minister of State with Independent Charge है यह है राव इंदरजीत सिंग नामक पुस्तक के लेखक कौन है options आपके सामने है सही answer होगा option B तो देखें इसमें Emergency के बारे मताया गया है जो कि 1975 से 1977 का जो Emergency का जो पूरा समय रहा जिसे की darkest arts बोला जाता है और इसमें जो है कई लोगों को without trial जो है जेल में भेज़ दे गया था तो उसके बारे में इसमें discuss किया गया है तो याद रिखिएगा important book के असोख चक्रवर्थी द्वारा लिखी गई है the struggle within a memoir of the emergency कि अंतराश्टी उष्ण कटी बंदी दिवस किस दिन मनाय जाता है options आपके सामने है और सही आंसर होगा option c international day of the tropics is celebrated on June 29 so 29 जुन को मनाय जाता है international day of the tropics देखिए tropics का मतलब क्या है आप यह देखिए जो tropic of cancer और यह है tropic of Capricorn इसके बीच का जो एरिया होता है इसको tropics बोलते हैं या फिर torrid zone भी आपको इसको बोलते हैं या फिर tropical zone भी आप इसको बोलते हैं तो sunlight जो है बिल्कुल direct यहां पर पड़ती है और काफी गरम इलाका रहता है साथ-साथ यहां पर seasonal rain भी होती रहती है चोटी और मद्यम कंपनियों के लिए नई सीमा या परिभासा क्या है ओप्शन्स आपके सामने है और सही आंसर होगा option D तो देखिए इसको हम discuss करते हैं detail में यहां पर आप देख सकते हैं mca expense small firm definition raises turnover and borrowing limits देखिए इसको छोड़ दीजे अभी explanation में देखते हैं क्या बात कह रहे हैं तो ministry of corporate affairs इन्होंने क्या किया है जो small and medium companies हैं इनके जो इनका जो दाइरा है उसको expand कर दिया है उसको विस्तार कर दिया है उसके दाइरे में किस बैसिस पर turnover और उनकी borrowing limits के हिसाब से turnover मतलब की एक company पूरे साल में या फिर जो भी समय अवदी है उसमें जितना भी business करती है उसको बोलते हैं turnover तो केवल इसमें total कितना आपने business किया है उसको यहां पर include किया जाता है अब profit का मतलब क्या हुआ turnover profit में अंतर होता है at turnover में आप अपना जो कोस्त है या expenses उसको include नहीं करते हैं आपने totally कितना business किया है यह माहिन नहीं करता है तो देखिए इसमें क्या कि Small and Medium companies होने के लिए ना तो आप कोई बैंक होने चाहिए ना ही financial institutions होने चाहिए या फिर कोई insurance firms नहीं होने चाहिए SMC cannot be banks, financial institutions और insurance firms साथ ही एक आए कि आपका जो turnover है वो 250 करोड रुपे से ज्यादा का नहीं होना चाहिए और जो आपकी borrowings है जो आपने उधार लिया है वो 50 करोड रुपे से ज्यादा का नहीं होना चाहिए तो यहां पर आप देख सकते हैं पहले देखी क्या था पहले turnover केवल जिनका turnover 50 करोड रुपे तक का था वही small and medium companies कह राती थी लेकिन अब इसको बढ़ा कर दिया है 250 करोड रुपे साथी पहले जिनोंने 10 करोड रुपे तक का जिनकी borrowing थी या जिनोंने loan लिया वा था या उधार था उनको इस definition में रखा जाता था लेकिन अब इसको 50 करोड जो है बढ़ा दिया गया है साथी का आये कि small and medium company कोई भी bank financial institution या insurance company नहीं हो सकती है आगे बढ़ते हैं निमली कित में से कौन FATF की gray list में सामिल होने वाला पहला European संग का देश है options आपके सामने हैं और सही answer होगा option A so Malta is the first European Union country to be added to the FATF gray list तो देखिए हाल ही में क्या हुआ है Malta को FATF की gray list में include कर दिया है और इस तरह से यह first European Union country बन गया है जो की FATF की gray list में include किया गया है साथ ही हैती फिलिपिन्स और साउथ सुडान को भी gray list में include किया गया है यह आप देख सकते हैं यह माल्टा तो यह अफरिका है यह और साथ ही आपको जानना चाहिए कि पाकिस्तान काफी समय से gray list की सोभाया पर बढ़ा रहा है माल्टा की अगर हम बात करें तो capital है वेलेटा और currency है यूरो फ्रेंड्स में हापर आपको FATF के बारे में बताना चाहूंगा देखिए यह काफी important है topic आपके लिए FATF आपका चाहे bank का interview हो चाहे आपका किसी PCS का interview हो या कोई भी आप interview देने जाते हैं ठीक है तो हमाँ पर FATF के बारे में पूछ लेते हैं क्योंकि यह चर्चा में रहता है तो देखिए जल्दी सी जानते हैं पहली बात तो यह है 1989 में G7 समीट हुई थी Paris में तो वहाँ पर इसकी स्थापना की गई थी यानि कि एक G7 जो group है उसका एक initiative है किसके खिलाफ है यह money laundering के खिलाफ जो है money को earn किया है जैसे कि drug trafficking हो गया terror funding हो गया यहां से आपने money को earn किया और उसको फिर आपने legitimate source बना दिया यानि कि आपने उसको फिर वैत तरीके से उसको convert कर दिया यानि कि आपने गलत तरीके से काम कमाया और उसको आपने ऐसा दिखाए दिया कि यह white money है ठीक है यानि कि यह मै में इसकार्द चुपा हुआ है तो देखिए FATF इसका सेकरेटरियेट पैरिस में है और भारत ने इसको कब जोइन किया 25 जून 2010 में तो 34 भी कंट्री भारत ही था इसका मेंबर और साथ यह आपको जाना चाहिए अब इसकी जो टोटल मेंबर्शीप है यह 39 है यानि 49 है और सब ब्लेक लिस्ट में जो कंट्रीज को केंट्रीज और ट यह फ हैं इसे अ क्मिटमेंट दिखाती है कि जो है money laundering और terror funding की जो cases हैं उनको कम करेंगे, तो इस तरह की companies आती हैं grey list में, इनको warned किया जाता है कि अगर आप जो है सही कदम नहीं उठाते हैं तो आपको black list में include कर दिया जाएगा, तो इससे क्या होता है, देखिए फरक क्या पड़ता है, अगर FATF ने किसी country ग्रे ADB है, तो यह सभी जब loan देते हैं तो एक बार को सोचते हैं, या फिर अपनी जो loan की जो सीमा है उसको घटा देते हैं, यानि कि total impact पड़ता है जो भी loan यह countries लेती हैं उस पर, साथी जैसे moody's है, SNPA rating agencies है, यह भी अपनी rating इनके लिए थोड़ा खराब कर देती है, import, export पर भी इसर पड़ता है, Natrax का उदखाटन किस भारतिय सहर में किया गया है, options आपके सामने है, और सही आंसर होगा option B, so Natrax has been inaugurated in Indoor, जानते हैं इसके बारे में, देखें, यहां पर आप देख सकते हैं, India gets Asia's longest and words, 5th longest high speed track for automobiles, देखें, प्रकास जावडे करें, आप जानते हैं, Minister of Heavy Industries and Public Enterprises, साथी Environment Minister भी हैं यह, तो इन्होंने Natrax, जो कि एक high speed track है, इसको indoor में inaugurate किया है, तो देखें, इस तरह का track बनाया है, एक ही नहीं, कई तरह की इसमें track हैं, शायद 14th, 14th track हैं, यहां पर अलग-लग तरह से कुछ जिग-जग हैं, कुछ इस्टेट हैं, कुछ में ज आपर जो यह roads हैं, किसलिए बनाई गई हैं, ताकि यहां पर जो cars हैं, उनकी testing हो सके, चाहिए वो two wheelers हो, चाहिए वो four wheelers हो, तो उनकी testing करने के लिए, कि क्या वो जो इस तरह की जो अलग-लग तरह से जो सड़के हैं, उन पर किस तरह से वो perform करती हैं, तो testing के लिए है यह ए इसी परपस के लिए बनाई गई है, तो अपनी speed को भी आपर test किया जा सकता है, तो इसका नाम है National Automative Test Tracks, आप देख लिए सकते हैं, it is a center, it is a one-stop solution for all high speed performance test for widest categories of vehicles, और यह पूरा track 11.3 km का है, ठीक है, अगर दंबाई के इम बात करें, आरके सबरवाल को the order of polar star से सम्मानित किया गया है, यह किस देश का सर्वोच नागरिफ प्रसकार है, ओप्शन सापके सामने है, सही आंसर होगा option C, आरके सबरवाल has been honored with the order of polar star, it is the highest civilian award of Mongolia, और साथ ही आपको जानना चाहिए, जो मंगोलिया है, इसकी capital है, उल्वन बटर, औ और currency है, टॉग रोक, तो आरके सबरवाल, यह CMD है, इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड, EIL के, नोसेना भ्यास, सी ब्रीज, 2021 किस समुद्र में सुरू हुआ है, ओप्शन सापके सामने है, सही आंसर होगा, ओप्शन B, नेवल एक्सराइज, सी ब्रीज, 2021 किक्ट ओफ, इन Black Sea, तो देखिए, अगर आपसे पुछ चाहिए, किसने और्गनाइज किया है, तो mainly यह Ukraine और्गनाइज करता है, इसको, पर यहां पर यह US और यूकरेन, इन दोनों को दिखाया गया है, कि इन दोनों ने इसको और्गनाइज किया है, इन के लावा 30 और कंट्रीज ने इसमें पार्टिस्पेट किया है, कहां पर हुआ है, बलेक सी है, आपके लिए जानना आविशक है, तो देख सकते हैं, और्गनाइज से है, US और यूकरेन, यह है बलेक सी यहां पर, और यह है यूकरेन, अंतराश्टिय संसदिय दिवस, किस दिन मनाया जाता है, ओप्शन्स आपक 30 जून को क्यों मनाया जाता है, क्योंकि 1889 को इसी दिन, इंटर पार्लेमेंटरी यूनियन, आई पी यू, यह काप इंपोर्टेंट ओर्गनाइजेशन है, इसका गठन किया गया था, ठीक है, तो 30 जून 1889 को इस इंटर पार्लेमेंटरी यूनियन का गठन किया गया था, इ IPU के जो प्रेजिडेंट है यानि इसके इंटर पार्लेमेंटरी यूनियन के जो प्रेजिडेंट है यह हैं ड्वार्टे पैश्यो यह पूर्तगाल के और साथ यह आपको भी जानना चाहिए कि 30 जून को ही इंटरनेशनल एस्टेरोइड यह भी मनाया जाता है सरकार ने faster adoption and manufacturing of electric vehicles in India phase 2 को कब तक के लिए बढ़ा दिया है जिसे आप fame scheme भी कहते हैं इसको कब तक बढ़ा दिया गया है इसके second चरण को तो इसको बढ़ा दिया गया है 31 मार 2024 तक जानते इसके बारे में सबसे पहले तो आपको जानना चाहिए fame का मतलब क्या है faster adoption and manufacturing of electric vehicles यह होता है fame का मतलब तो देखे इसका जो यह phase second है यह phase second इसका शुरू हुआ था 2019 में और 2019 से 2022 सक्का यह second चरण है तो अब 2022 से आगे दो साल बढ़ा दिया है यानि 2024 तक इसको बढ़ा दिया गया 31 मार 2024 तक के लिए और साथ ही आपको जानना चाहिए जैसा है मैंने आपको बताया कि जो यह phase two है यह first April 2019 से शुरू हुआ था और जो यह fame India scheme है यह 2015 में शुरू की गई थी यानि पहदा चरण जो है 2015 से 2019 तर चला था तो देखे फेम इंडिया scheme के तहित जैसे कि आप नाम से ही समझ सकते हैं इसमें जो इबसेज हैं इकार से इबाइक से तो इनको बढ़ावा दिया जाता है किस तरह से incentives देकर जो production करती है इन सभी का उनको incentives दे जाते हैं ठीक है अलग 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 तरह की छूट उनको दी जाती है चाहे वो और साथ यह आपको जानना चाहिए फेम इसकीम किसके द्वारा मॉनिटर की जाती है यह डिपार्टमेंट ओफ हैवी इंडस्टीज जो की मिनिस्ट्री ओफ हैवी इंडस्टीज एंड पब्लिक एंटरप्राइज के अंत्रकत आता है किस विभाग ने सफ़ेंग Some patents क्या है ऑप्ष्यस आपके सामने हैं सही आंसर हैं एक उप्शिन prep ओव जस्टीस लॉंच्ट इनफॉर्सिंग कंट्रेक्ट पोर्त तो देखिए दिपार्ट्मेंट ओफ जस्टिस में सेक्रेट्री यहें बरून मित्रा तो इन्होंते enforcing contracts portal इसको launch किया है department of justice जो है ministry of law and justice के अंदर गता है नाम से ही मालूम चलता है तो इस portal में क्या है जो भी देखिए commercial cases है तो किस तरह से उनको जो है functioning की जाए उन commercial cases में किस तरह से आगे बढ़ा जाए किस तरह से उनको disposal किया जाए यानि किस तरह से उनको सुल जाए जाए तो इस से जुड़ा सभी data इस पॉर्डर पर मिल जाएगा निम लिखित में से कौन भारत का पहला rabies मुक्त राज्य बन गया है options आपके सामने है और सही answer होगा option और और आपको पताएगी rabies क्या एक viral disease प्रिवेंटेबल है यानि वेक्सीन अगर हो टीका लगा हो तो प्रिवेंटेबल यह एक डीजीज है और यह जो है आपके ब्रेन पर या फिर इस पैनल कोर्ड जो होती है उसको अफेक्ट करती है और इससे जो हैं मृत्यू तक हो जाती है और एनिमल के बाइट करने से या फिर इस क्रेस से ही होती है आप जानते ही हैं डॉग और साथ ही यह जो है एक आर एन्ने वाइरस है किस फैमिली का रैप्डो वाइरस फैमिली का परदानमंत्री सुक्स्म खाद्य उद्योग उन्नयन योजना किस वर्स लॉंच की गई थी ओप्शन्स आपके सामने हैं और स इस स्कीम ने हाली में अपना एक साल पूरा कर लिया है देखिए जो भी स्कीम आपके मतलब मान लीजा आपका एक्जाम है और उससे कुछ महीने पहरे किसी स्कीम ने फांस साल पूरे कर लिया है तो वहाँ से कुश्चन पूछ ले जाता है तो इसलिए इसलिए इंपोर्ट क्या सकते हैं दुसाजार क्रोट रुप है कितने पांस साल होगे दोजार बीस एककिस से दोजार चोबीस पच्चिस तक के लिए क्या कि इसके उब्जेक्टिव से यह आप देख सकते हैं देखिए तो जो माइक्रो फूड प्रोसेसिंग यूनिट से उनको फाइनेंस करना जो इस छेत्र में जो एंटर्प्राइजेस हैं उनका रिवेन्यू बढ़ाना ठीक है और क्वालिटी ओफ सेफ्टी स्टेंडर्स जो है बराबर बने रहें उसके बारे में यहां पर पुरा फोकस करना तो इस तरह के अब्जेक्टिव्स यहां पर हैं एक संयुक्त प्रद् स्टेंडिंग वस साइंड बिट्विन इंडियन नेवी एंड बी एल फोर क्रियेशन ऑफ जोएंट टेक्नोलोजी इंक्यूबेशन फोरम तो एंडियन नेवी और भारत इलेक्ट्रोनिक्स लिमिटेड जो की बैंगलूर में है इसके बीच में किसलिए यह एक जोएंट टे चेयर्मेन एंडी है M.V. Koftama और हैटकार्टर से बैंगलूरू करनाटका में फैन देखी कभी भी आप अगर आपके पास इस तरह की टर्माएं इंक्यूबेशन सेंटर मान लीजे आ गया तो इंक्यूबेशन का मतलब जनरली क्या होता है मान लीजे कोई स्टार्ट अप है इस टर्ट मतलब है कि पुछ जो है अपना बिजनेस जो शुरू करते हैं तो इस टर Nós चाहिए तो कुछ एक्सपर जो है उसस स्टार्ट अप्स को प्रोवाइट कर आई जाती है राश्टपती रामनात कोविंद ने किस सहर में भारत रत्न डॉक्टर भीमराव मेमोरियल एंड कल्चरल सेंटर की आधारशिला रखी है औप्सेंस आपके सामने हैं सही आंसर होगा औप्सेंट बी प्रेजिडेंट रामनात कोविंद लेट दॉक्टर भीमराव मेमोरियल एंड कल्चर सेंटर इन लखनव कोचिन बंदरगा से सेवेपोर और अजिकल बंदरगाहों तक तटिये पोथ परिवहन सेवा ग्रीन फ्रेट कोरिडोर 2 की पहली जलियात्रा पर लोडिंग परिचालन का उद्गाटन किस ने किया है ओप्शन आपके सामने हैं सही आंसर होगा ओप्शन डी सो मांसुक मांडविया इनवरेटेड द लोडिंग ओप्रेशन ओन द मेडेन वोएज ओफ कोश्टल शीपिंग सर्विस ग्रीन फ्रेट कोरिडोर 2 फ्रॉम कोचिन पोर्टू बेयपोर एंड अजिकल पोर्ट्स जान क्या गया है पहली बार यह सर्विस अब चालू की गई है किसके बीच में कोचिन पोर्ट से शुरू की गई है और कहां तक बेपोर और अजिकल पोर्ट्स के बीच में तो मत्तब कि सामान बेजा जाएगा वह पेड होगा ठीक है आपको अगर सर्विस चाहिए तो आप असे सथिया सब्सक्राइड लंडने कोचontaओं civ में लुट इसले कुछ मेंन आपके सामने हैं सही आंप्शन पाइजमाके उन्टियंग सिच में tut इंटेल इंडिया तो यहां पर जो एस एर भी है इसका मतलब है साइंस एंड इंजिनियरिंग रिसर्ज बोर्ड जो कि डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलोजी के अंतरकत आता है तो इसमें फ्रेंट्स वह है कि जो भी आप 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 इंडिश्टियल इंटेलिजेंस या फिर मशीन लर्निंग के तुरू कि यह से रिलेटेड जो भी जानकारी है या फिर इससे रिलेटेड जो भी स्टेडिस करना चाहते हैं उसमें यह हैल्फुल रहेगा फंड फोर है जल्सिंगर और पैट्रिक जल्सिंगर कहें गें इंको गैट्रिक जल्सिंगर नहीं पैट्रिक जल्सिंगर और है से कैलिफोंडिया युनाइटेड स्टेट्स में इंडियास पावर एलिट क्लास कास्ट एंड कल्चरल रिवल्यूशन नामक पुस्तक की लेखक कौन है ऑप्शन्स आपके सामने है और सही आंसर होगा ऑप्शन भी सो संजय बारू इस ता ओथर ऑफ दा बुक टाइटल इंड इंडियास पावर एलिट क्लास कास्ट एंड कल्चरल रिवल्यूशन कि क्वार्टन खेल किस देश में आयजित किये गए ऑप्शन्स आपके सामने हैं और सही आंसर होगा ऑप्शन भी सो क्वार्टन केम्स हैल्ड इन फिनलेंड तो देखिए किसलिए चर्चा में हैं जो इ और यहां पर गोल्ड चीता है जर्मनी के जोहांस वेटर्ण और साथ ही आप सभी करंट अफेल्स फंडा को टेलिग्राम पर भी जोइन कर सकते हैं यहां पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट कोई जसा हम आप सभी करिए डालते हैं साथ ही डिसकसन ग्रूप में आप किसी भी कोश्चन का सॉल्यूशन पा सकते हैं दोस्तों आपर हमारे करंट अफेल्स की प्लेलिष्ट दी गई है इसको आप जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ या जो भी फैलो एस्पिरेंट से उनके साथ शेयर जरूर करें और आज का वीडियो सेशन आपको कैसा दागा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा थैंक्यू गाइस